नमस्कार में पेड़ा दोस्तों मैं स्वरुकुमार्सिन सिर्डी में आपका हारी सुद करता हूँ आसा करता हूँ कि आप लोगों पड़ा है ये बहुत अच्छी से चल रही होगी आज हम लोगों पड़ने वाले हैं दोस्तों 2020 से लेके 2022 तक की जितनी भी एक्जाम हो चुकी है दोस्तों रेलवे से रिलेटेड वो सभी एक्जाम में जो कोशन पूछी गई थी वो सभी एक्जाम का ये निचोर 75 प्रशन है दोस्तों और ये काफी इंपोर्टेंट प्रशन है क्योंकि ये बिल्कुल अप्टू डेट प्रशन है तो आगे आने वाली जितनी भी एक्जाम है 2022, 23, 24, 26, 26 सभी एक्जाम की दुष्टिकों से ये आतीम महत्पुन होगी दोस्तों और ये सभी 75 प्रशन को हम लोग एक ही वीडियो में कम्प्लीट करेंगे इसलिए वीडियो दोस्तों लॉंग बनेगी तो आप लोग घबराईएगा नहीं ये 75 प्रशन को हम लोग दो भाव में बाटे हैं पहले हम लोग 3500 कोस्टन का बिल्कुल जो कोस्टन पूछी गई है उसको करेंगे दोस्तों उसके बाद 4000 कोस्टन यानि 40 प्रैक्टिस सेट दिया गया है और उसमें टोटल एक प्रैक्टिस सेट में 100 कोस्टन है यानि 4000 question का हम लोग practice set करेंगे जो काफी important है दोस्तों और ये काफी important video होगी अगर आप मेरा सेयसन मानते हैं दोस्तों तो अगर आपका exam है तो exam देने से पहले ये सभी question को आप लोग पढ़ जरूर लीजिएगा दोस्तों और ये सभी question काफी अपने आप में important है चली दोस्तों हम start करते है start करने से पले एक सुमला दोदीजी का एक course है जिसे आप लोगों के बिछा मखना चाहेंगे इस course को हमेशा अपने मन में रखेगा लहणों से डर का नोका पार नहीं होती कोशिस करने वालों की हार नहीं होती नयने चीटी जबदाना लेकर चलती है चटती दीवारों पर सोवार फिसलती है मन का विश्वास रगों में सास भरता है चटकर गिरना गिर कर चटना नहीं अखरता है आखिर उसकी महनत बेकार नहीं होती कोशिस करने वालों की हार नहीं होती कोशिस करने वालों की हार नहीं होती एक आंतिम पंक्ती है दोस्तों वो सफलता एक चनोती है इसे स्विकार करो और सपलता एक चनोती है इसे स्विकार करो, क्या कमी रह गई? देखो और सुधार करो. जब तक नसपलो निंदि चैन को उत्यागो तुम, संघरसों का मैदान छोर कर मत भागो तुम, कुछ किए बिना ही जय जय कार नहीं होती, कोशिस करने वालों की हार नहीं होती, कोशिस कर याद रखिएगा दोस्तों महिनत कभी वेर्थ नहीं होता है महिनत का फल जो भी होता है बहुत ही अच्छा होता है और बिना महिनत का दोस्तों कुछ भी नहीं मिलता यह आप अच्छी तरह से याद रखिएगा दोस्तों बिल्कूल आप लोग महिनत कर सकते दोस्तों क्यों न कैसे नी निकलता है एक जाम 100% निकलेगी दोस्तों हम guarantee के साथ काते दोस्तों सिर्फ दोस्तों आप लोग अपने जिन्दगी के लिए एक वर मन और जिद के साथ एक वर भीर जाईए और हमसे जितना होगा दोस्तों हम हमेशा आप लोगों के साथ रहेंगे दोस्तों जितना हो सकेगा हम कुछ न कुछ आप लोगों के लिए पढ़े नियू नियू बुक का दोस्तों हम लाते रहेंगे दोस्तों बिल्कूल अगर दोस्तों ये मेरा महिनत आपको अगर पसंद आता होगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दिजिएगा दोस्तों, share कर दिजिएगा, कम से कम एक दोस्तों को इस चैनल से जो ने का प्रयास कीजिएगा, आसा करते हैं दोस्तों, इतना help आप जरूर कर दिजिएगा, चलिए दोस्तों हम start करते हैं, रेलवे एंटी पेसी, आठाई दिसंबर दोहजार बीस को फसिप में जो कोशन पूछा गया था, चलिए वो देखिए, और ये पहला सेट है दोस्तों, समानी विग्याँ से देखिए कौन-कौन कोशन आया था, किसी पदार्थ की मातरा को मापने के लिए, निमलखित में से कि मल्टी बेरल रोकेट सिस्टम है, पिना का है दोस्तों, पिना का डियाँ द्वारा विक्सित एक मल्टी बेरल रोकेट सिस्टम है, और याद रखेगा पिना का सोदेसी तकनिक से डियाँ द्वारा विक्सित किया गया है दोस्तों, उबन्तु क्या है, ये उबन्तु क्या है Ubuntu एक operating system है दोस्तों Ubuntu याद रखेगा Computer और Internet के domain में URL का full form क्या होता है URL का full form uniform resource locator होता है दोस्तों Uniform resource locator इसका full form होता है URL का निमलकित में से कौन सहजीवी समंद को दर्साता है सहजीवी समंद को कौन सा दर्साता है दोस्तों तो याद रखेगा ये काई जिसको में लोग लीचेन कहते हैं या सहजीवी समंद को दर्साता है निमलकित में से कौन सा रोग वीसानो से होता है याद रखेगा वीसानो से कौन सा रोग होता है दोस्तों Chicken pox option के अनुसार ये वीसानो से होता है chicken pox चिकन पॉक्स ये वाइरस से होता है दोस्तों और ये याद रखेगा वैरिसेला जोस्टर वाइरस के द्वारा होता है चिकन पॉक्स निमलखित में से किस माध्यम में से धोनी नहीं जा सकती है धोनी किस में से नहीं जा सकती है दोस्तों तो निर्वात में नहीं जा सकती है क्योंकि धोनी को चलने के लिए माध्यम की आवे सकता होती है यानि ठोस द्रव और गैस रहेगा तब धोनी चल सकती है निर्वात में इनट में नहीं चल सकती है दोस्तों प्रकास में ऐसा कंडिसन नहीं है प्रकास निर्वात में भी चल सकती है सेरी कल्चर सद निमलकित में से किसे समन्दित है सेरी कल्चर सद सेरी कल्चर ये रेसम की खेती के लिए दोस्तों समन्दित है और रेसम प्रोटीन का बना होता है ये आप समझ जाएए दोस्तों बिल्कुल रेसम प्रोटीन का होता ये कोशन पूछा गया है यदि किसी व्यक्ति का द्रमान पिर्थवी की सता पर साट केजी है द्रमान के बारे में चर्चा है दोस्तों तो चंद्रमान की सता पर उस वेक्ति का द्रमान कितना होगा आपको पता ही है द्रमान कहीं भी चेंज नहीं होता है चेंज क्या होता है दोस्तों वेट यानि भार चेंज होता है द्रमान चेंज नहीं होता है तो जीतना हैं दोस्तों, 60 common यही ही होगा, अगर पुछा जाता दोस्तों भार तो भार वो चेंज हो जाता है कंप्यूटर के किस भाग को उसका मस्तिस के कहा जाता है तो मस्तिस के कहा जाता है दोस्तों, cpa को cpa को perform central processing unit है, याद रखे central processing unit होता है नेक्स्ट अब हम लोग समानी अध्यान के बारे में देखेंगे निमलखित में से कौन सा राजी पुर्वत्तर भारत के सेवन सिस्टर राजियों का सदसिन नहीं है सेवन सिस्टर्स तो याद रखे यह दोस्तों सिक्किम नहीं है सिक्किम नहीं है यह आप याद रखेगा क्या क्या सेवन सिस्टर्स में आता है दोस्तों अरुनाचल परदेश, असम, मेघाले, मनिपूर, मिजोरम, नागालेंड और तिरपुरा कोहीं दोस्तों सेवन सिस्टर कहा जाता है ये सिक्किम सेवन सिस्टर में नहीं आता है फिर से देखिए सेवन सिस्टर में अरुनाचल परदेश, असम, मेघाले, मनिपूर, मिजोरम, नागा लेंड और तिरपुरा आता है सेवन सिस्टर में किस सिख गुरु ने खालसा पंद की अस्थापना किया था खालसा पंद की अस्थापना स्री गुरु गोविन सिंग ने किया था दोस्तों कब किया था 1699 इसे में किया था दोस्तों बेसाखी के दिन किया था सब्रिमाला मंदीर कहां इस्तित है तो ये दोस्तों केरल में इस्तित है सब्रिमाला मंदीर और यह मंदीर भगवान आयप्पा को समर पीत है दोस्तों आयप्पा भगवान आयप्पा निमलकित में से कौन सा असमारक दिल्ली में इस्तित नहीं है दिल्ली में इस्तित नहीं है option के नुसार बुलन दर्वाजा दोस्तों दिल्ली में इस्तित नहीं है बुलन दर्वाजा पते पूर्शिक्री उतर पर्देश में दोस्तों इस्तित है बाकी सब दिल्ली में अलाई दर्वाजा, इंडिया गेट, हुमायू, कमकवाई ये दिल्ली में इस्ति थे दोस्तों 15 नमर है महत्मा गादी ने सावरमती से लेकर दांडी तक परसीत नमक मार्च शुरू किया था और दांडी गुजरात के किस जीले में, देखिए जीला पूछा गिया है दोस्तों, इंपोटेंट है, बताइए इसका क्या होगा अंसर तो याद रखिएगा, इसका राइट अंसर हो जाएगा दोस्तों ये नवसारी जिला में, महत्मा गादी ने सावरमती से लेकर दांडी तक परसीत नमक मार्च शुरू किया था दांडी गुजरात के नवसारी जिले में इस्तित है दोस्तों कब इस्टाट किया था, आपको पता ही है, 12 मार्च 1930 इसवी को गांदी जी ने अपने 78 समर्थकों के साथ सावरमती में जो इस्तित है दोस्तों, आसरम से लेकर ये 384 किलोमेटर दांडी के लिए परस्तान किया था और ये सावरमती से लेकर जो किया था, तो ये किस जीला में दोस्तों, नवसारी जीला में जीला भी पूछा गिया है, अब डिपली अंदर से कोशन पूछा जाता है, तो आपको भी बिल्कुँँ एलर्ट रहना है सुराज मेरा जमसीत अधिकार और मैं इसे लेकर रहूँगा, ये किस ने कहा था, तो याद रुखेगा बाल गंगा धरतिलक ने कहा था, ये जी कोशन लेकिन बारबार रेपीट होता है सुराज मेरा जमसीत अधिकार और मैं इसे लेकर रहूँगा बाल गंगधर तिलक ने दोस्तों कहा था इन कलाप जिंदाबाद समराजवाद का नास हो यह भगसी ने कहा था दोस्तों सरप्रोसी की तबना अब हमारे दिल में है यह रामपरसाद बिस्मिल ने कहा था दोस्तों और एक है सारे जहां सच्छा हिंदुस्तान हमारा यह मुहमद इकबाल ने कहा था सभी important है एक अपरिल 2009 से किन दू बेंकों को बेंक ओव बरोधा में विले कर दिया गिया बेंको बरोधा में विले कर दिया गिया है इलाभाद बेंक का विले इंडियन बेंक में कर दिया गिया ये भी आपको याद रखनी चाहिए और आंध्रा बेंक का विले यूनियन बेंक आप इंडिया में किया गिया आंध्रा बेंक का विले और येंटल बेंक आप कोमर्स और युनाटेट बेंक आप इंडिया का विले पंजाम नेसल बेंक में किया गिया है Syndicate Bank का विले केंरा बेंक में दोस्तों किया गिया है Important है और वर्तमान में भारत में साजुने छित्रों के बेंकों की संखिया 12 हो गिया है कब तो ये विले के बाद दोस्तों तो इसका अंसर हो जाएगा क्या विजिया बेंक और देना बेंक का विले बेंक और बरोदा में कर दिया गिया भारत में केंडरीय आलो अनुसंधान संस्तान यानि CPRI कहां इस्तित है CPRI ये सिमला में इस्तित है दोस्तों भारत में केंडरीय आलो अनुसंधान संस्तान कहां इस्तित है तो सिमला में इस्तित है निमलखित में से कौन सा देश विमेश्टेक का सदसी नहीं है विमेश्टेक का सदसी नहीं है तो यह मालदीप दोस्तों विमेश्टेक का सदसी नहीं है आपको बता दू विमेश्टेक का सदसी देश है दोस्तों भारत थाइलेंड म्यानमार नेपाल बंगलादेश सिरलंका भूटान, तो ये उप्जन कन्योसार मालदिप नहीं होगा दोस्तों, फीर से देखे भी मैस्तिक का सदस्टे, भारत, भारत, थाईलेंड, म्यानमार्ट, नैपाल, बंगलादेश, सिरलंका और भूटान, प्रार्थनों समाज के संस्थापक कौन थे, प्रार्थनों समाज के स प्राग्वे और बोलिविया दोस्तों ये अस्तल डूद देश है प्राग्वे और बोलिविया दचिन भारत के दचिन अमिर्का के दो अस्तल डूद देश है दचिन अमिर्का के और बोलिविया दचिन अमिर्का का सबसे बड़ा अस्तल डूद देश है ये ताप लोगों पताई है अब दचिन अमिर्का का सरवादिक नगरी कड़ी देश रूगवे है दोस्तों किस भारतिय राज की मुकी भूमी कितर ट्रेखा सबसे लंबी है सबसे सरुब कर दोस्तों सामील है तो याद रखिएगा कोंसी लिमितेड है को्ल इंद्या लिमिटेड है क़्ोल इंपोर्टेंट है याद रखिएगा महरतन केंद्रिये साजने की छितरक उपकरणों की सुची में कोली इंडिया लिमिटेड दोस्तों सामिल है दी नमर हो जाएगा भारत के किन दो सहरों के बेच पहली सेमी हाई इस्पीड ट्रेन वंदे भारत एक्सप्रेस चलती है नेक्स चितरकला और पट चितरसेली निमलखित में से किस राज की सबसे पुराणी और लोगपिडिये कला है तो ये हो जाएगा दोस्तों उडिसा चितरकला की पट चितरसेली निमलखित में से किस राज की सबसे पुराणी और लोगपिडिये कला है तो ये उडिसा की है दोस्तों निमलेकित में कोन भारत के सबसे युवा रास्पती थे आप्शन के नुसर बताईए दोस्तों तो ये स्री निलम संजीवा रेड़ी ये भारत के सबसे युवा रास्पती थे दोस्तों युवा रास्पती और आपको पता ही है भारत के राजपती का पध है अनुचेद बावन में युवर्नी थे दोस्तों और अंतराष्ट नियाले के अस्थापना हेग में 1945 में की गई थी यह याद रखेगा गोवी मरु अस्थल निमलखित में से किस महादुप में इस्थित है गोवी मरु अस्थल तो गोवी मरु अस्थल जो है दोस्तों यह कहां इस्थित है एसिया महादीप में इस्थित है गोवी मरु अस्थल का विस्तार मोंगोलिया और चीन में है दोस्तों राश्त्रणगने के लेखक कौन है? राश्त्रणगने के लेखक कल्धन है राश्त्रणगने के लेखक पानिपत का दूसरा यूद अकवर और हेमू के बीच किस वर्स में हुआ था? किस वर्स में हुआ था? 1556 में पाणिपत का दूसरा युद अकवर और हेमू के बिच किस वर्स हुआ था 1556 में नेमलिकित में से कौन सा देश संयुत राश्टुरक्षा परिशद का 28 सदस से नहीं है तो ये दोस्तो जापान नहीं है जापान नहीं आपको पता ही अस्ताई सदस देश कौन-कौन से हैं दोस्तों अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन है तो इसके लिए ट्रिक याद रखेगा प्रेस तो फ्रांस हो गया रूस, अमेरिका, चीन और इंगलेंड ये सभी देश दोस्तों सामिल है और ये जापान सामिल नहीं है ये इंगलेंड को ही युनाटेट किंग्डम कहते हैं या फिर ब्रिटेन कहते हैं लोकसवा की सदस्यों की अधिक्तम संखियां कितनी है अधिक्तम संखियां हो सकती है दोस्तों 552 ये आप याद रखेगा लोकसवा की सदस्यों की अधिक्तम संखियां 552 हो सकती है लेकिन लोकसवा में अधिक्तम 530 सदस्ये राजियों की निर्वाचन छित्रों से वो अधिक्तम 20 सदस्य संगिये छित्रों से निर्वाचित किये जाते हैं वर्तवान लोग सवाकी सदस्यों की संगिये कितनी हैं दोस्तों 545 है और ये दोस्तों 300 कोशन का यहाँ पे आंसर है आप लोग मिला लीजिएगा और फस सेट में दोस्तों कितना आपका सहिवा कितना गलत हुआ आप लोग बताईएगा और इस सेट में क्या क्या important point है दोस्तों इसे अब हम लोग पढ़ेंगे जो की काफी important है भोतिक रासी और इकाई है ये याद रखेगा परदीप्त घनतों का एसाई एकाई क्या है लक्स है परदीप्त घनतों का एकाई होता है लक्स चुम्बक्य प्रेरन का एकाई होता है दोस्तों टेसला कारी उर्जा और उस्मा का होता है दोस्तों जूल कारी उर्जा और उस्मा का एसाई मातरक जूल होता है आविर्ती का हर्ज होता है और सो प्रेरन का क्या होता है गुनांका हेनरी होता है परदीप्त घनतु का लक्स होता है चुम्बक्य प्रेरन का टेसला होता है कारी उर्जा और उसमा का जूल होता है आविर्ती का हर्ज होता है और सो प्रेरन गुनांका क्या होता है हेनरी होता है चुम्बकिये फ्लक्स का दोस्तों बेबर होता है याद रखेगा चुम्बकिये फ्लक्स का बेबर एक साथ है टेस्ट और दुस्ते साथ है बिमारी याद रखेगा सिख टेस्ट जो किया जाता है डिप्थरिया रोग में सिख टेस्ट किया जाता है दोस्तों डिप्थरिया रोग में, विडाल टेस्ट किया जाता है टाइफ हाइड में, याद रखेगा, विडाल टेस्ट किया जाता है टाइफ हाइड में, वेशन एस्टेन टेस्ट किया जाता है प्लेग में, और लेप्रो, लेप्रो मीन टेस्ट क किया जाता है प्लेग में लेप्रो मिन टेस्ट किया जाता है कुछ रोग में अमेस टेस्ट किया जाता है दोस्तों कैंसर के इलाज में और रोज वालर टेस्ट किया जाता है गठिया बुखार में रोज वालर टेस्ट गठिया बुखार में नेक्ट परमुक अनुसंधान संस् दोस्तों लखनों में केंद्रिये अवजदी अनुसंधान संस्थान है लखनों में केंद्रिये चमरा अनुसंधान संस्थान का है चेन्नई में केंद्रिये चमरा अनुसंधान संस्थान है दोस्तों चेन्नई में भारतिये सरवेच्छन संस्थान है देहरादुन में भारतिये मोसम वैद साला है पूने में भारती मोसम वैद साला है दोस्तों पूने में इंडियन लाख रिसर्स संस्तन है राची में इंडियन लाख रिसर्स संटर है दोस्तों राची में भारत की परमुकराज्यों की लोगकला के बारें पढ़ेंगे जो की काफी इंपोर्टेंट दोस् सभी को याद रखनी है, सभी लोककला है, महराष्ट की लोककला रंगोली है दोस्तों, महराष्ट की लोककला रंगोली, राजस्थान की लोककला पर्मकृप से मांडना, उतर पर्देश का चोकपुर्णा, उतर पर्देश का लोककला है दोस्तों, चोकपुर्णा, बिहार का म महराष्ट का रंगोली, राजस्थान का मानना, उतरपर्देश का चोकपूर्णा, बिहार का मदुबनी पैंटिंग, और मदपर्देश का माच, असम का ओजापाली, असम का ओजापाली लोग कला है दोस्तों, आंधपर्देश का बुर्रा कथा, याद रखेगा ये, इंपोर किया था दोस्तों, वो देखिए क्या आया था सकेंट सिप्ट में, पहला कुस्त ने, निवन में से कौन कम्पूटर में सहायक मेमोरी या सकेंडरी मेमोरी या सकेंडरी मेमोरी या एक्जिलरी मेमोरी का हिस्सा नहीं है, देखिए नहीं है, बताइए, तो यह होगा दोस्तो प्रोम नहीं है प्रोम कम्पूटर में सहाएक मेमोरी या सेकेंडरी मेमोरी का यह हिस्सा नहीं होता है दोस्तों प्रोम का फुलपम क्या होता है दिया रखे प्रोग्रामेंबल रीड ओनली मेमोरी प्रोग्रामेंबल रीड ओनली मेमोरी और ये अस्थाई बंडारन की इलेक्ट्रोनिक युक्ती है दोस्तों इंपोर्टेंट है याद रखेगा PROM का फुल्पम क्या होता है प्रोग्रामेबल, रीड अनली मेमोरी ये हिसा नहीं है, बाकि सब है दोस्तों, मेगनेटिक टेप है CD-ROM में floppy disk है ये सभी है भारत का पहला पर्मानौ उर्जा station के अस्थापना कब किया गया था तो ये 1979 इसी में भारत का पहला पर्मानौ उर्जा station के अस्थापना 1989 इसी में दोस्तों किया गया था इंपोर्टेंट है याद रखेगा निवन में से कौन अधीसरासी है अधीसरासी है दोस्तों अधीसरासी द्रमान एक अधीसरासी है बाकी सब दोस्तों सदीसरासी है याद रखेगा द्रमान एक अधीसरासी है बाकी सब सदीसे संबेग बल वेग विस्थापन तोरन आवेग ये सभी क्या है सदीसरासी है जबकि द्रमान दोस्तों ये एक अदीसरासी है याद रखेगा अदीसरासी देखे क्या दूरी हो गया चाल समय छेतरफल कारिय उर्जा तापमान विशिष्ट उस्मा गुप्ट उस्मा विदुधारा प्रिष्ट नाव दाव आधी दोस्तों ये सभी क्या है यह दोस्तों अदीसरास दोस्तों ब्वाईल के नियम अनुसार दोस्तों और पता हीए ब्वाईल के नियम अनुसार क्या होता है भी अनुकर्णौपाती क्या होती है वणभाई पode जो Σत kita मोण पर गैस का आयतन दाब के विदकर्नुपाती होता है तो ये हो जाएगा बॉयल के नियम के अनुसार निक्ष निमलखित में से क्या परिसंचन तंत्र का अंग नहीं है क्या नहीं है दोस्तों परिसंचन तंत्र का अंग नहीं पूछा गया है याद रखेगा ये बड़ी आंत नहीं है बड़ी आंत दोस्तों नहीं है बड़ी आंत नहीं है रख्थ परिसंचन में भाग लेने वाले सभी अंग परिसंचन तंत्र कालाते हैं ये तो आप लोगों पता ही है हिर्द है रख्थ है धमनिया है दोस्तों कम्पूटर की भोतिक अस्मिर्ती से संग्रहित परी नाम निकालने की परिकिडिया को जाना जाता है। क्या नाम से जाना जाता है? तो याद रखेगा, यह Output Process के नाम से। Taxonomy का जनक किसे कहा जाता है? Taxonomy का जनक। तो यह Karl Lineus को Taxonomica जनक कहा जाता है दोस्तों, सापेक्स्ता का सिध्धान्त किसे समन्दीते? सापेक्स्ता का सिध्धान्त यह समदित है अलबर्ट आइस्टीन से याद रखेगा सापेक्स्ता का सिध्धान्त अलबर्ट आइस्टीन ने दिया था दोस्तों सापेक्स्ता का सिध्धान्त नेक्स्ट भावा परवानु अनुसंधान के अंदर यानि बार के कहां इस्तित है तो ये इस्तित है दोस्तों मुंबई में याद रखेगा मुंबई में इस्तित है ये नेक्स्ट सुझना प्रोदित्की में NIU का पुन रूप क्या है तो ये Network Interface Unit है सुजना प्रद्रती में NIU का पुन रूप है Network Interface Unit सेव से समन्दित रोग को DAS के रूप में जाना जाता है किसकी रूप में जाना जाता है Fire Blight के रूप में सेव समन्दित रोग को Fire Blight के नम से जाना जाता है Lycan यानि Lichen जिसको QIV काते है एक ऐसा जिव है जो DAS की चिताबनी देता है किसकी चिताबनी देता है दोस्तों तो ये वायू परदोसन की चिताबनी देता है Lycan एक ऐसा जिव है जो वायू परदोसन की चिताबनी देता है और आपको पता ही है दोस्तों ये SO2 और CO के परतिल लाइकन से अधिक सविदन सिल होता है दोस्तों गेंस्ट आब हम लोग इसी का पढ़ेंगे समानी अध्यान देखे क्या है निमनने के में वखीत में से कौन सी पर्योजना उत्राखड में इस्तित है उत्राखड में नुम्म्केंует उसे चौरी चिपे बेटिस भारत में कौन लाया था, तो इसका अंसर होगा इंदुलाल यागनिक लाया था दोस्तों, आपको पता ही है जो तिरंगा जंडा एस्टुगार में मेरम भिकाजी कामा ने फाराया था दोस्तों, उसे चौरी चिपे बेटिस भारत में इंदुलाल ने लाया था इंपोर्टेंट है यहां भीगाची कमा मी भोसराय स्टूडेंट माढ़के आगे बढ़ गए होंगे यहां तो कामा दिया ही है दोस्तों तो इसका होगा इंदुलाल यागनिक भारत के समीधान में नेमलकित में से कौन से सविधान संसोधन में नारिकों के मोलिक कर्टवियों को सामिल किया गिया है तो यह हो जाएगा 42 में समीधानिक संसोधन अधिनियां 1996 भारत के समीधान में नेमलकित में से कौन से सविधान संसोधन में नारिकों के मोलिक कर्टवियों को सामिल किया गिया है 42 में समीधानिक संसोधन अधिनियां इनमें से कौन सा प् नश्पावन में अस्थापन हुआ था और 1959 इसमें से यह दिया जाता है хорошо मघारा स्परी स चमकता हुआ सता क्या कहलाता है दोस्तों तो याद रखिएगा परभा मन्डल कहलाता है इसका deze insert or mr we would do matter किन वर्सों के बीश्किवा था इंप्रटेंट है स्वेकिस सेач बीच हुआ थो नीस मुपालबिद्रोड और मुपला विद्रोड के मलमावार् के चेटर में हुआ था। 19 вып.21 ने और इस विद्रोग का नेत्रत किस ने किया था। अली मुसलियार ने किया था। यह भी important है। भार सरकार ने इंद्धानोस फ्रेमोवर के कार्यकरम के सुरवात किसलिए की थी ? कुछ बता देते हैं दोस्तों जो इंपोर्टेंट है बारबार पूछा जाता है दचिन कोरियाम की मुद्रा वान है दोस्तों राजधानी सियोल है माली की मुद्रा फ्रेंक है दोस्तों माली की मुद्रा फ्रेंक है मालदीब का मुद्रा रूपिया है भुटान की मुद्रा न ये सिराज दोला ने लड़ा था दोस्तों सिराज दोला ने इस्ट इंडिया कमपणी के खिला प्लासी का यूद लड़ा था और आपको पता ही हैं प्लासी का यूद 23 जोन 1757 इसी को अंग्रेजों के सेनापती रवट क्लाइब और बंगाल के नवाब सिराज दोला के बीच रखेगा कोंसे राष्ड ने पांच वार को अंड वेल्ट की में जुन कि थे पांच वार और तहिक ये आस्ट्रिया नहीं किया था इस्ट्रिया आपको पता यह दैस्टेट पॉल्टendum अ संगार कि स्थित को हुए था कि किस तितिक हुआ था तेथे अपड़ी 1919 को आपको पता ही है डाक्टर सत्यपाल और सेपोदिन किचलू की गिर्पतारी के विरोध में वो रही जनसभापा जनरल डायर ने अंधा दूंद गोलियां चलवाई थी दोस्तों कब तो तेरे अपड़ी 1919 को इसे ही कहा जाता है जलियावला बाग नरसंगार जलि 1911 में वही था लोड़ चैंप स्पोर्ट के समय उठीम रोलेक एक्ट पारित हुआ था और जलियावला बाग नरसंगार भी हुआ था दोस्तों निम्न में से उर्रग करंती से कौन सा रंग समंदित है उर्रग करंती से तो यह हो जाएगा भूरा रंग समंदित है उर्रग कर जाता है जै मंडल पृत्वी गरह का चेत्र जहां जीवन मोजूद है उसे जै मंडल चेत्र कहा जाता है यह तो एजी है दोस्तों निम्न कित में से कौन से राज में विधान परिशद है अब बताईए इंपोर्टेंट कोसन है दोस्तों तो यह आंद परदेश में इसे कहाँ इस हीए कहां इस दिता है ये नम्टी निञार्क मैनास डिपरिशियेसन यानि मुल्ली हरास होता है दोस्तों निन्न प बड़ाबर NNP बड़ाब होता GNP minus depreciation यानी मुलिहराज नेक्स्ट भारत की सविधान सवा का विचार पहली बार किस ने दिया था? ये पहली बार किस ने दिया था? तो ये दिया था MN रॉआएने दोस्तों भारत की सविधान सवा का विचार पहली बार पुछा जाते हो? MN रॉआएन ने दिया था, important है दोस्तों नेक्स्ट है, इनमें से कौन परसीद संतुरवादक है? संतुरवादक है, तो सीव कुमार सर्मा दोस्तों, ये संतुरवादक है सीव कुमार सर्मा नेक्ष उन्चासमी समांतर डैस के बीच सीमा रेखा है उन्चासमी समांतर रेखा तो यह हो जाएगा अमिर्का और कनाडा के बीच सीमा रेखा है दोस्तों उन्चासमी समांतर रेखा इंपोर्टेंट है और इसका आंसर है दोस्तों 35 कोशन का और इस सेट में जो जो इंपोर और इसे स्किप नहीं करनी है दोस्तों सिमा रेखा और रेखा है बहुत इंपोर्टेंट है मेगमोन रेखा भारत और चीन में है दोस्तों काफी कोई याद भी होगा और रेड़ टीप रेखा भारत और पाकिस्तान के बिचे डुरन रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बिचे बहुत डेर सारे स्ट्रेंट य तरौर्या एबं दचिन कोडिवां के मध्त रेखह और 2024 मी अकछांस रेखह भारत और पाकिस्तान। रेड क्लीप रेखा भारत और पाकिस्तान के बिच डुरन रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बिच हीडन बर्ग रेखा जर्मानी और पॉलेंड के बिच अर्थिस्वी समान्ता रेखा उतर कोडिया एवन दचिन कोडिया के बीच 24 नी अक्छांस रेखा भारत और पाकिस्तान के बीचे अब देखिए उर्वरक क्रांती यह भूरा रंग से समन्दीते दोस्तों काफी इंपोर्टेंट यह सभी को अपलोग देखिएगा माइन में रखिएगा हरित करांती खद्यान उत्पादन से समन्दीते दोस्तों हरित करांती स्वेत करांती दूर उत्पादन से समन्दीते स्वेत करांती पिली करांती, खादी तेल, खादी तेलों और तिलान फसलों की उत्पादन को बरहानी से समन्दी थे दोस्तों पिली करांती, पुझाजा पिली करांती तो तेलों और तिलान से समन्दी थे, नेली करांती, मतस्ची उत्पादन के विर्धी से समन्दी थे नेली करांती, गुल गोल करांती का समन्द आलू उत्पादन से गोल करांती का समन्द और सुन रेशा करांती का समन्द जूट उत्पादन से समन्द ते सुन रेशा करांती का समन्द रजत रेशा करांती का समन्द का पास उत्पादन से समन्द ते रजत रेशा करांती का समन्द लाल करांती यह important है दोस्तों ignore नहीं करना है इसको बिल्कुल next अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों railway NTPC 29 दिसंबर 2020 को फसिप में जो कोशन आया था वो देखिए दोस्तों पहला कोशन है पहले हम लोग समानी विज्ञान के बारे में पढ़ेंगे निवन में से किस रखता समोवाले लोगों को सारभूमिक प्राप्त करता माना जाता देखिए language थोड़ा अलग है दोस्तों बताए इसका क्या होगा बिल्कुल AB प्लस होगा दोस्तों निवन में से किस रखता समोवाले लोगों को सारभूमिक प्राप्त करता यानि universal एकसेब्टर है दोस्तों युनिवर्सल डोनर पुछा जाए तो डोनर पुछा जाए तो ओ होगा ओ माइनस दोस्तों आपको बता दूँ ओ में antibody होता दोस्तों ओ गूरुप जो है उसमें antibody हो थूंबा को डेस की उपस्तिती कारण रोकेट लॉंच के लिए आदर्स अस्तल के रूप में जाना जाता है यह चुना गिया है दोस्तों यह होगा इक्वाटोरियल इक्वाटोरियल इलेक्टोजेस्टस थुंबा को इलेक्टो टोडियल इलेक्टो जेस्टस की उपस्तिती कारण रोकेट लॉंच के लिए आदर्स अस्थल के रूप में दोस्तों चुना गिया है याद रखे हैं यह इंपोर्टेंट है दोस्तों नेक्स्ट पीत पीत ड्यास द्वारा स्रावित होता है पीत किसके द्वारा स्रावित होता है पीत तो यक्रित द्वारा स्रावित होता है जमा होता है दोस्तों पितासे में नित्र लेंस की अतिधीक वक्रता ठेठापन डियास के कारण बन सकता है किसके कारण बन सकता है निकर द्रिश्ची दोस के कारण नित्र लेंस की अतिधीक वक्रता ठेठापन डियास के कारण बन सकता है निकर द्रिश्ची दोस यानि दोस्तों निकट दुरिशी दोस्तों में निकट की वर्सतों दिखाई देगा दूर की नहीं देगा और इसे दूर करने के लिए अब ता लेंस की आप सकता होती है निकट मेंसे कौन सा वेब ब्रॉजर नहीं है इंपोर्टेंट है ये काफी बार एक जाम में पूछा गिया है तो याद रखेगा गूगल वेब ब्रॉजर नहीं है दोस्तों गूगल वेब ब्रॉजर नहीं है बाकी सब है देखिए सबसे पहले वेब ब्रोजर का विकाश टीम बर्न सली ने 1991 एसरी में किया था ठीक वरतवार में कुछ परचलित वेब ब्रोजर है जिसे आपको याद रखनी है दोस्तों क्या है इंटरनेट एक्स्प्लोरर है मोजिला फायर फॉक्स है ओपेरा है दोस्तों और एपल सफारी है गुगल एक सर्च इंजन है दोस्तों ये वेब ब्रोजर नहीं है नेक्स्ट चूने के पानी का रासानिक सुत्र क्या है चूने के पानी का तो ये होगा केल्सियम हाइड ओक्साइड ये है दोस्तों बूजा हुआ चूना केल्सियम हाइड अक्साइड और अम बिना बुजा हुआ चुना केल्सियम अक्साइड होता है दोस्तों ये आप याद रखेगा अब हम लोग पड़ेंगे समानी अध्यन इस सेट में देखिए युनिस्को द्वारा संची अस्तुप को विस धरुवर अस्तल कब घोसित किया गया था कब किया गया था उनिसो नवासी एस्वी को युनिस्को द्वारा संची अस्तुप को विस धरुवर अस्तल में उनिसो नवासी में घोसित किया गया था अच्छे UNESCO का platform क्या होता है UNESCO का मुख्याले कहा UNESCO का मुख्याले पैरिस में है दोस्तों 16 नमबर 1945 को क्या गया थे इसकी अस्थापना UNESCO का platform होता है United Nation Educational Scientific and Cultural Organization Important याद रखेगा किस देश में सबसे सफल सहकारी क्रिसी है सबसे सफल सहकारी है किस देश में तो यह है Denmark में Denmark देश में सबसे सफल सहकारी क्रिसी है Important है STTP का पुनरूप क्या है STTP का तो यह होता Hypertext Transfer Protocol Hypertext Transfer Protocol इसका फुलफोम होता है कमुडेस के किस आदिवेशन में सुराज की प्राप्ति का आवान किया गया था 1906 कमुडेस के 1906 के अदिवेशन में सरपर्तम सुराज की प्राप्ति का आवान किया गया था 1906 में नहीं बारे नमर देखिए पुरा तात्विक खुदाई के बारे में Ernest Meket द्वारा लेकित पुष्टक का क्या नाम है Important है बताईए तो इसका होगा फर्दर एक्स कवेंसेंस एंड मोहन जुदरो इसका पुष्टक है दोस्तों किसका Ernest Meket का जपान में जपान के समराट अकिवीतो द्वारा राजगदी के त्याग के साथ सुरू हुए नए समराजी की यूग को टैस के रूप में जाना जाता है अकिवीतो द्वारा राजगदी के त्याग के साथ सुरू हुए नए समराजी की यूग को रीवा के रूप में जाना जाता है और इससे पले जपान में क्या हिसोई यूग था दोस्तों यह रीवा यूग भारत की पाली सुपरफास्ट train का क्या नाम है सुपरफास्ट ये डेकन कुईन भार की पाली सुपरफास्ट ट्रेन का क्या नाम है डेकन कुईन किस परसीद लेखिका ने माधवी कुट्टी उपनाम का इस्तिमाल किया मादवी कुट्टी उपनाम का इस्तिमाल किया तो ये होगा कमलादास किस परसिद लेखिका ने मादवी कुट्टी उपनाम का इस्तिमाल किया था कमलादास ने दोस्तों किया था सांसद आदर्स ग्राम योजना के प्रेर्ना स्रोत कौन सा है दोस्तों तो ये महतमागादी 600 आधरस गाम योजना के प्रेणना स्रोत हैं ये इन में से भारत के किस वायसराय ने निरवाचित अस्थानिय सरकारी निकायों के शिजन की पहल की थी को समत किया था किस ने लौड रीपर ने किया था लोड रिपर ने, रूर, रूर छेतर डैस का सबसे महत्पून ओद्यूगिक छेतर है, रूर छेतर, तो यह किसका है दोस्तों, जर्मनी का, याद कि रूर छेतर जर्मनी का सबसे महत्पून ओद्यूगिक छेतर है, रूर छेतर, जियेश्टी किस तरह का कर है, जियेश्टी, ये तो पॉपलर है बताइए तो इसका राइट अंसर होगा वो परत्यच कर दोस्तों GST कबसे लागू हुआ है GST एक जुलाई 2017 से ये लागू हुआ है GST का फूल पर्म क्या होता है दोस्तों Goods and Service Tax होता है यादर के Goods and Service Tax GST पर्मग्रूप से तीन परकार के होते हैं C GST, SGST और IGST बस इतना ही इसमें याद रखेगा Next भारती सभीदान में स्वतनुता समानता बंदूद की अबधारनाय किस देश से गरहन की गई है पहरति समिदान में सुतनुता, समानता और बंधुद की अबधर नाएं किस देश से गरन की गई है फ्रान से गरन की गई है नेक्स्ट 5857 की विद्रों के दोरान भारत में ब्रिटिस महिलाओं को समर्पित एक पैंटिंग इन मेमोरियल किसने बनाई थी ये किस ने बनाई थी? इंपोर्टेंट ने बताईए एक किसका? तो इसका राइट अंसर हो जाएगा जोसेप नोयल पेटर ने बनाया था 1857 की बिदरों के दोरान भारत में ब्रिटिस महिलाओं को समरपित एक पेंटिंग इन मेमोरियल क्या नाम है इन मेमोरियल जोसेप नोयल पेटर ने बनाया था इन मेमोरियल भारत का पहला सुपरकम्पूटर कौन सा है तो यह है दोसो प्रम 8000, प्रम 8000 चिस्ती सिल्सिला के सब सब महतपुन सिख्षकों में से एक सेक मयो दिन चिस्ती की दारगा कहा है तो यह है अजमेर में भारत का सविधान दिवस किस दिन मनाया जाता है भारत का सविधान दिवस किस दिन तो 26 नवंबर को मनाया जाता है क्योंकि भारत का सविधान 26 नवंबर 1949 को बन कर तयार हुआ था इसलिए 26 नमोर को मनाय जाता है भारती राष्ट कॉंग्रेस का गटन किस ने किया था किस ने किया था ए ओ हुम ने किया था इन में से कौन सी भारत की सबसे उजी चोटी है कौन सी है दोस्तों तो कंचन जंगा इन में से कौन सी भारत की सबसे उजी चोटी है कंचन जंगा है नेमलखीत में से कौन सा एक बाग सनक्षी थे बाग सनक्षी थे कौन सा तो जीम कारवेट नेसल पार्क बाग सनक्षी थे दोस्तों नमर्गीत में से कौन सा एक बाग स्रक्षित है जीम कारवेट नेसल पार्क है इंपोर्टेंट है यह तो आपने जानते ही हैं बताए कमेंट सक्सेंट में हम बता ही देते हैं दोस्तों उतराखन में है चन्दियान दो को लांच करने के लिए किस लांच यान का उप्यों क्या गया था इंपोर्टेंट है बहुत ही इंपोर्टेंट है बताइए तो यह होगा GSLV Mk3 M1 GSLV Mk3 M1 चन्दियान दो को चन्दियान वन जो लांच हुआ था दोस्तों PSLV XL C11 के द्वाड़ा हुआ था दोस्तों और 42 जुलाई 2019 को लॉंच किया गया था GSLV MK3 के द्वाड़ा important है दोस्तों मंगल यान जो 5 नमबर 2013 को लॉंच हुआ था PSLV XL CL25 के द्वाड़ा ये हुआ था next है और गगर यान दोस्तों आपको पता ही गगर यान 2021 को दिसंबर 2022 में भेजा जाएगा दोस्तों GSLV MK3 के द्वाड़ा ये लॉंच होगा इसका अंसर है और इस सेट में क्या का important point है जिससे आपको याद रखनी है वो देखी Digital India योजना Digital India योजना 1 जुलाई 2015 को शुरुआत हुआ था Digital India योजना 1 जुलाई 2015 पर्धनमंत्री जन्धन योजना 28 अगर 2014 जितना अभी हम बताएंगे इतना आपको यादर होनी ही चाहिए पर्धनमंत्री जन्धन योजना 28 अगर 2014 को स्वक्च भारत अभियान 2 अक्टुबर 2014 को शुरू हुआ था मैकिन इंडिया 25 सितंबर 2014 को हुआ था अटल पैंसन योजना 9 माई 2015 को सुरू हुआ था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना 22 जन्धनी 2015 को हर्याना के पानी पसे दोस्तों सुरू हुआ था और सुकर्णिया समर्णी योजना काफी इंपोर्टेंटे 22 जन्धनी 2015 को हुआ था इसका स्वाट इसकीन ले लिजिए दोस्तों देखिए डिजिटल इंडिया 1 जुलाई 2015 को सुरू हुआ था परधनमंती जंधन योजना 28 सगत 2014 को स्वक्ष भारत अभियान 2 अक्टूबर 2014 को मैकली इंडिया 25 सितंबर 2014 को सुरू हुआ था अटल पेंसन योजना 9 माई 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 22 जन्वरी 2015 को हर्याना के पनिपस से सुरू हुआ था सुकनिया समर्दी योजना 22 जन्वरी 2015 को सुरू हुआ था और हिर्दय योजना 21 जन्वरी 2015 को सुरू हुआ था हिर्दय योजना उद्यस इसकता हेलिटेज सिटीज का विकास करना उरान योजना इंपोर्टेंटे दोस्तों 17 अपेल 2017 को सुरू हुआ था उरान योजना अब हम लोग पड़ेंगे Εक साइड़ है ए सिल्सिला दुने साज़ा साइड इसके संस्थापक चिस्टि पबंदो की सिल सिल आ की सुछवाड़ावर्दी सिलसिला के संश्वाड़ा शुमस्तापक पाया भीडिन ब्लशंदी ओध चेंग संुंत्र ये दिखेंब चंदर्यान 2 को लौंच करने के लिए GSLV Mk3 M1 लांच यान का परियोग किया गया था याद रखेगा चंद्रियान 1 22 अक्टवर 2008 को लांच किया गया चंद्रियान 1 रोकेट इसका था PSLV XL C11 था दोस्तों नेक्ट इसरो इसके परमुक थे उस समय जी माधवन नाथ थे चंद्रियान 1 में और्विटर एवं इंपैक्टर का उपयोग किया गया था भारती सोवियत संग अमिर्का एवं जपान के बाद चंद्रिमा के सतप पहुँचने वाला फूर्द देश बना है दोस्तों भारत याद रखेगा लेंडिंग पॉयंट था इसका जमहार पॉयंट इसका लेंडिंग पॉयंट था चंद्रियान 2 बाएश जुलाई 2019 का लांच किया गया दोस्तों चन्यान 2 रोकेट था इसका जेसल्वी एमके 3rd M1 और इस रोकेट का नाम फेट वाय या बहावली भी था दोस्तों फेट वाय या बहावली लेंडिंग पॉइंट था इसका चन्रमा का दच्छनी धुरुब दोस्तों इसका लेंडिंग पॉइंट था लेंडर का ना इसका रोकेर था भारत दुनिया का पहला दिस्वना जो पर्थम प्रियास में ही मंगल यान पर उत्रा था दोस्तों भारत याद रखेगा अभे गगनियान इसमें मनुस्य को पारिवार एस्पेस में भेजा जाएगा गगनियान में और इससे पहले राके सर्मा एवं कल्पना चाबला को विदेशी धर्ती से भेजा गया था ठीक है और गगर्यान के तहत सबसे पहले योम मेत्र नामक रोबोट को भेज कर जाच किया जाएगा दोस्तों याद रुखे गगर्यान के तहत व्योम मेत्र दिसमबर 2021 में जबकि मनुस्य को दिसमबर 2022 में भेजा जाएगा रोकेट देखिए जी एसलवी एमके थर्ट के द्वारा इंपोर्टेंट है ये भेजा जाजुचका है नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी 29 दिसमबर 2020 को सकेंड स्रिप में जो कोशन पूछा गया था वो देखिए पहले हम लोग समाने विग्यान के पाड़े में देखेंगे पहला कोशने निम्बू के रसका प्येच मान लगभग कितना होता है लगभग कितना होता है निम्बू का रसका दोस्तों लगभग दो होता है लगभग पुछा जाए तो दो होता है निम्बू का रसका लगभग दो नेक्स्ट और मानब रक्त का क ये 2 से 4 इसका pH value होता है, gastric juice का 1 से 3 के बिच होता है, vinegar का 2.4 से 3.4 तक होता है, अगे हम लोग एक्जेक्ट सब का बिल्कुल पढ़ेंगे, ब्रायोफाइटा निमलखित में से किस वनस्पति से समंदित है ब्रायोफाइटा, ये किस समंदित है मार्केंसिया से, ब्रायोफाइटा मार्केंसिया वनस्पति से ये समंदित है, ब्रायोफाइटा, निक सिरिलंका, देखे, स्रिंखला में 4 परतिरोधकों, जिन में से परतिक 1 वटे 4 ओम का है, का उपियोग करते हुए अधिक्तम कितना परतिरोध बनाया जा सकता है, तो इसका राइट अंसर क्या होगा, इसका राइट अंसर होगा, एक ओम दोस्तों, एक ओम ही बनाया जा सकता है, अधिक्तम परतिरोध, इसके लिए आपको फर्मुला एक याद रखनी पड़ेगी दोस्तों, तब ही आप निकाल पाईएगा, आरवन बड़ाबर होता है, आरटू बड़ाबर आरथरी बड़ाबर आरफोर होता है, तो इसी में हम लोग एक बड़े चार ओम रखेंगे, तो आज आएगा लाश्टम दोस्तों, एक ओम हम लोग रखके ही देखते हैं, आरएस पुछा है न दोस्तों, ठीक है, आरएस पुछा है, तो आरवन, आरवन भी एक बड़े चार ही रखेंगे, आरटू भी दोस्तों, एक बड़े चार ही, और आरथरी भी एक बड़े चार ही, आरफोर भी एक बड़े चार, यहनी दोस्तों, इसका LCM 4 होगा, 1234 ही, 4, इसको कटाएंग दोस्त एक ओम ही होगा ना नेक्स्ट पाइथन एक डेस है पाइथन एक क्या है पाइथन एक प्रोग्रामिक भासा है दोस्तों पाइथन पाइथन एक प्रोग्रामिक भासा है मायोपिया वाले वेक्ति की द्रिष्टी को ठीक करने के लिए किस परकार की लें रोगा दोस्तों अपसारी लेंस का प्रियो माईपिया वाले व्यक्ति के दिश्ठी को ठीक करने के लिए अपसारी लेंस के आवे सकता होती है और अपसारी लेंस को ही दोस्तों अब तर लेंस काते हैं याद रखिएगा नेश्चे इंटेल और कोड आई-9 एक प्रकार डेस है प्रम् rib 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 brug एक रोग जजो द्यास की कमी के कारण होता है इसंप पता ही है निमलकोटNY मेंसे कौनसा ससे होता है option के है की नोसर बताएये तो इसका यूड परण से आप 528 यूड़ाद होता है दोस्ति है जीवानुस होता है next समानी अध्यन अब हम लोग पढ़ेंगे देखी निमलकिती में से कौन सा एक UNESCO 20 धरोर अस्तल नहीं है कौन सा नहीं है तो यह जंतर मंतर नई दिल्ली दोस्तों यह नहीं है UNESCO के 20 धरोर अस्तल में जंतर मंतर नई दिली सामिल नहीं है ये याद रखिएगा अजनता की गुफाय उरंगाबाद सामिल है रानी की वाव पाटण ये सामिल है और सुरी मंदिर को नार्ग दोस्तों ये सामिल है हुमाय नामा डेस द्वारा लिखी गईी थी, हुमाय नामा किसकी द्वारा, दुगुल बदन बेगम के द्वारा हुमाय नामा लिखी गईी थी तो इसकर आइटाम से रोगा गूर्ट एनसर्न सर्मिस टेक्स और जीएष्टी लागव हुआ था एक जुलाई 2017 सत्रह से आपको पता ही है दोस्तों यह एक परकार का ओपर तेख्च कर रहे हैं दच्छीन अमिर्का का सबसे बड़ा देश कौन सा है दच्छीन अमिर्का का यह भी हम लोग चर्चा कर चुके हैं तो इसका होगा दोस्तों ब्राजिल दच्छीन अमिर्का का सबसे बड़ा दे अस्थान कहां इस्तित है यह लखनों में भारत का केंदरी अस्थान लखनों में इस्तित है निमलकित में से कौन सा अस्थान युरेनियम के खनन के लिए परसीद है युरेनियम के खनन के लिए जादो गोड़ा दोस्तों परसीद है आपको पता ही है भारती युरेनियम निग ताप्ती नदी अरब सागर में युनिस्को का मुख्याले कहां इस्तित है युनिस्को का मुख्याले पैरिस में इस्तित है आपको पता ही अभी जेस्ट हम बताएं दोस्तों युनिस्को का मुख्याले पैरिस में और युनिस्को का फुलपम होता है युनाटेड नेशन एज के अध्य हैmaya एक परशीज दियातरी इवने बटु तम डेयस का मुल निवासीथा इवने बटु तम यह मुरकों का दुस्तों निवासी था इवने बटु था कब आये ता भारत 1333 सिंपें मा राता किसके सासंकाल में मुहमद पीन दुगलक के सासंकाल में आया था नेक्ष निम्रकित में से कौन सा देश सार्क का सदसी है बताईए सार्क का सदसी देश है तो यह अफगानिस्तान है आपको बतादू दोस्तों सार्क में टोटल मिला के दोस्तों आठ सदसी देश है क्या आठ मालदीप, स्रिलंका, भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटाउन थे था बंगलादेश और सार की अस्थापना कब हुआ था आर दिसम्बर उनिसोपचासी को सार की अस्थापना हुआ था सार का फुलफॉम क्या होता है दोस्तों साउथ एसियन एसोसियेशन फोर रीजिनल कॉर्पोरेशन इसका फुलफॉम होता है आर भारती सभ़धान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है तो इसका राइट आइड वह कोई कहा जाता है दोस्तों तो इसका ए नमबर आंसर होगा भारती सविधान के जनक के रुप में डाक्टर बीमरा अंबेत को जाना जाता है ठीक है नहीं जातक कता है डैस समधिते किसी समधिते जातक कता है बोध धर्म से समधिते जातक कता है कावेरी जल्बी बाद डेस के बीचे कावेरी जल्बी बाद करनाटक और तमिलाडू के बीचे दोस्तों कावेरी जल्बी बाद मातमा गादी ने डेस में भारती राष्ट कमड़े से सत्र की अधेक्सता की थी तो ये होगा बेलगों मातमा गादी ने डेर्स में भारती राष्ट कमड़े से सत्रकिया देखता की थी बेलगों में गीत गोविन किस ने लिखा था गीत गोविन किस ने लिखा था दोस्तों तो ये जैदेव ने लिखा था गीत गोविन तेक्या गीत गोविन नेक्स्ट भारत में संप्रादाई की चुनाव परनाली सबसे पहले डेस द्वारा शुरू की गई थी सबसे पहले तो मारले मिन्टोरी फॉर्म उनिस्तो उनिस में शुरू की गई थी केविनेट मिसन वर्स डेस में भारता आया था कब आया था 1946 से स्वी में केविनेट मिसन आया था 1946 से स्वी में और ये 29 कोशन का आंसर हम दे देते हैं और दोस्तों इसमें क्या-क्या इंपोर्टेंट पोईंट था जिससे आपको याद रखनी है इसे हम लोग देखते हैं दोस्तों देखिए अभिज़स हम लोग चाचा किये हैं सौट इसकीन ले लिजेगा इसका मानव रक्त का pH value 7.36 से 7.42 के बीच होता है दोस्तों आसु का pH value 7.4 यानि 6.5 से 7.6 के बीच होता है दोस्तों आसु का pH value 7.4 तो नहीं होगा यानि 2-4 के बीच गेस्ट्रिक जूस का होता है एक से 3.4 के बीच दोस्तों विनेगर यानि सिर्का का 2.4 से 3.4 के बीच होता है अधिकी vitamin है एक साइट 2 से साइट कमी से होने वाला रोไ। a का रासानी की नाम पता ही है redine kulर है दोस्तों और इसकी कमी से रतिन ऩी या जिरो प्थेल्मियां होता है विटामिन E की कमी यानि आखोस समधित रोग होता है दोस्तों विटामिन C का इसकर भी एसिड इसका रासानिक नाम है और इसकर भी बिमारी भी होता है विटामिन E का रासानिक नाम दोस्तों टेकोफिरोल है और इसे जनन सक्ति का कम होना होता है जनन सक्ति का कम होना विटामिन K का फिलोक्विनोर इसका रासानिक नाम है रत का थक्का नो बनना इसमें रत का थक्का नहीं बनता है विटामिन K के कमी के कारण विटामिन D का केलसी फिरोल इसका रासानी के नाम है और रिकेटस या ओस्टियो मेलेसिस नमक रोग होता है विटामिन D के कमी के कारण याद रखेगा नेक्स्ट भारती सर्वेक्चन संस्तन का है दोस्तों देहरादुन में भारती पेट्रोलियम अनुसंधान संस्तन का है देहरादुन में पलाजमा अनुसंधान संस्तन का है गांधी नगर में राष्ट ये गन्ना अनुसंधान संस्तन का है लखनों में नेसल डेरी रिसर्स इंस्चुट का है करनाल में नेक्स्ट कुछ पुछित तक है दोस्तों अश्धियाई के लेखक पाननी, रमायन के लेखक वालमिकी, माभारत का वेद वियाश, अर्थसास्त का चानक के, इंडिका का मेगा इस्धनीज, पंच्चतंत ह्ग, विश्ront शर्मा इंपॉर्टेंट है इजी भी है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है अश्द्याई के लिएक पानरी रमायण के लिएक लिएक गुवाल में की महाभारत का वेध वियाज अर्थसास्त का चानक के इंडिका का मेगाई स्तिनिज पंचितंत्र का विशनल सर्मा और महाभास का पतन जली बुद्चरिद का असगोस मुद्राराक्षस का विशागदत मुद्राराक्षस का विशागदत अब हम लोग परेंगे railway anti-pacy 30 December 2020 को first system जो question आया था वो देखिये दोस्तों क्या question आया था important है दोस्तों तो पहला question है निमलकीत में से क्या तंत्रिका तंतुओं से बना होता है तंत्रिका तंतुओं से बना होता है जो पर्तिवर्ती किरियाओं के बीच मध्यस्ता करता है और आवेगों को मस्तिस तक और मस्तिस से विभीन भागों तक ये पहुचाता है तो इसका राइट अंसर होगा दोस्तों बिलकूर मेरुरज्यू से निम्रखित में से क्या तंत्रिका तंतुओं से बना होता है ठीक है कौन से तंतुम से बना होता है मिरुरज्यों से जो पर्तिवर्ति किरियाओं के बेच मतिस्ता करता है और आवेगों को मस्तिस्क तक और मस्तिस से विभीन भागों तक पहुचाता है याद रखेगा इसको दोस्तों मिरुरज्यू मेडूला अबलागेंटा का पिछला भाग होता है दोस्तों मिरुरज्यू नेक्स्ट निम्लकीत में से कौन सी भारत की उपगरह अधारी समर्धन पर ना ली है तो वह है दोस्तों गगन याद रुखिया गगन यानि गगन का फुल फॉर्म एक तरह से कहा जाए जिपियास एडेड जियो एग्यू एग्यूंट इसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों गगन का नेक्स्ट प्लास्टिक प्लास्टिक में निम्लकीत में से किसका उप्योग किया जाता है प्लास्टिक में तो याद रुखियागा एथलीन का प्लास्टिक में किसका एथलीन का नेक्स्ट निम्लकीत में से किसे प्रानी जगत के अंतरगत वर्गी ख्रित किया जाता है वर कि रेकटर अपसरा आरहे है भारत्म नियमित पर्थम नाव की रेक्टर अपसरा है याद रखेगा अपसराbecue उनिस्वा सक्षार इस inspiring. यह मान हुआ था दोस्तों निम्लखित में से कौन सा एक ओजेवी घटक नहीं है ओजेवी घटक नहीं है देखिए नहीं पूछा गिया है तो नहीं में बेल्कुल अच्छी तरह से सचित हो जाना है दोस्तों तो हरा पोधा नहीं है निम्लखित में से कौन सा एक ओजेवी में सामिल नहीं है क्या जम्मू और कसमीर में इस्तित जमू और कसमीर में दाची गाम राश्ट्य उद्यान जम्मू और कसमीर में यह तो आप लोगों पता भी है नमलकित में से कौन, भारत में केंदर राज समंदों से समंदित नहीं है, देखिए नहीं है, केंदर राज समंदों से समंदित नहीं है, कौन दोस्तों नहीं है, कोठारी आयोग दोस्तों नहीं है, कोठारी आयोग नहीं है, यह आप याद रखिएगा और मा की साव है सरकारी आयोग है केंडराज से राजमनार समिती भी है माहा वीसपोर्ट सिध्धानत यानि बिग बैंग थिउरी का परती पादक यह तो आप लोग जानते ही बताएए इसका होगा दोस्तों जोर्जी एल लेवेंटरे है दोस्तों एल लेवें तरह ये बिग बेंग थियोड़ी का है महा विस्पोटक सिध्धान्त आये बिग बूस थियोड़ी पूछेगा अर्थसास में बताइए क्या होगा इसका राइट अंसर क्या है सोर प्रभाब मंडल यानि सोलर कोरोना का परचेन और अध्यन करने हैं तो भारत के व अधिती एल वन एक किलो वाइट कितने बाइट के बराबर होता है कितने बाइट के बराबर होता एक हजार चोविस बाइट के बराबर एक किलो वाइट के बराबर होता एक हजार चोविस के बराबर नेमलखित में से कौन से राज में विधान परिशद नहीं है देखिए ब पोद्तरपरदेस का और यह नहीं होगा यह के이다 चैनल pops और यह कहां इस्तित है जमू कasmуск मेंwasser तिते जोजीला टेनल प्रोजेक्ट। की गठन के समय मतलब वाइसराय कौन था दोस्तों कौन था वाइसराय योज यानी फ्रांस में नेक्स्ट, महासाहितिक क्रिती मिर्च का टिकम का लेखा कोन है, मिर्च का टिकम का लेखा कोन है, सुद्रक है दोस्तों मिर्च का टिकम का लेखा, भग्मान महावीर का मूले नाम दोस्तों वर्दमान था, भग्मान महावीर का, आको पता ही इन्होंने 30 वर्षों की उम्रे मे के मिर्थु के पासे अपने बड़े भाई नंदी वर्धन से अनुमती लेकर सन्याज जीवन को स्विकारा था ठीक है और यह जैन धरम के 24 वित तिर्थन करते दोस्तों महाविर स्वामी रिपबलिक पुस्तक के लिखक कौन है रिपबलिक पुस्तक के लिखक क्या होगा इसका किसी जोड़ता आर्क्टिक महासागर को परसंत महासागर से जोड़ता है किसी चट्टान के नत्व वलन को क्या कहा जाता है अभी नती किसी चट्टान के नत्व वलन को क्या कहा जाता है अभी नती कहा जाता है नेमर्खित में से कौन सा एक प्राजिन बोध गरंत है दोस्त विशिष्टा दोएत दर्सन के संस्थापक कौन थे विशिष्टा दोएत तो याद रखेगा ये रामानुजा चारी होगा विशिष्टा दोएत दर्सन के संस्थापक कौन थे रामानुजा चारी थे असम और अर्णाचल परदेश को जोडने वाला भारत का सबसे लंबा सरक सहर रेलपूल क्या कहलाता है? सहर रेलपूल ये कहलाता है बोगी बील ब्रीज दोस्तों असम और अर्णाचल परदेश को जोडने वाला भारत का सबसे लंबा सरक सहर रेलपूल क्या कहलाता है? प्रशासनिक राजधानी कौन सी है दचीन अमिर्का की दोस्तों कौन सी यह प्रशासनिक राजधानी इंपोर्टेंट है इसका होगा दोस्तों पृतोरिया परिटोरिया परिटोरिया प्रिटोरिया प्राषिण आमिर्पयाभ़े और इसका यह संतन रहोगी है, प्रॉटिन का इंतला है स्टारीन क्या है एक का है poles नाइलोन का Using बारत में निरंवित परतम नाव कह रीक्टर अपसरा है अब इसके बारे में देखिए भारत वनियमें पर्थम नाभी के रियक्टर पता ही है अपसरा है दोस्तों अपसरा अनुसंधार रियक्टर है ये और अपसरा कि अस्थापना बार्क मुंबई में की गई है अपसरा कि अस्थापना उनिसो चपन मुहीते दोस्तों सायरस ये भी है दोस्त छीरी का 1990 मौह था। धुरूब का। ये भी materia है। धुरूब का। और बका टा। धुरूब का हुआा था। अस्थापनगॐतो राश्ट सफ्था का अगा है घुरूआ। रलएयोर्ण का ने पतिता लिकलेशेयें सरे क्था दोश्था मंगरती नाम है पाखल वण जीव अभ्यारन तेलगना में पंचमडी अभ्यारन बद पर्देश में नेक्स्ट एक साइड संगेटन और मुख्याले काफी इंपॉर्टेंट दोस्तों याद रखनी है कॉला में जो भी यह दोस्तों सभी इंपॉर्टेंट है Amnesty International का मुख्याले लंदन में है CI Vikaas Bank का मुख्याले मनिला में NATO का मुख्याले Brussels में Red Cross की मुख्याले दोस्तों जनेवा में SAR का मुख्याले Cattvando में Interpol का मुख्याले Lyons में दोस्तों Interpol का मुख्याले Important है सभी European उर्जा आयो का मुख्याले जनेवा में European उर्जा आयो का Next एक साइड पुस्तक दूसरे साइड है लेखक Important पुस्तक के सभी दोस्तों पंचतंत के लेखक विश्नु सर्मा है प्रेम वाटिका के लेखक रस्कान है दोस्तों बुद्चरितरम के लेखक असगोस है बुद्चरितरम के लेखक कदामरी के लेखक बान भट है साहित लहरी के लेखक सूर दास है कुमार समभवम के लेखा कारिदास हैं दस कुमार चरित्रम के लेखा दंडी है important है दोस्तों next है अब है एक साइड पुस्तक दूसरे साइड लेखा के important समी पुस्तक है the world as I see it Albert Einstein की पुस्तक है दोस्तों the world as I see it ऐसे तो पुस्तक बहुत सारा है दोस्तों प्रिंस्पया के लिखा कै दोस्तों मियन क्याम के लिखा कैIs मिन क्याम के लिखा कै अडोल्प हिटलर देखिए the world as I see it कैनल वाहिए इसे न है प्रिंस्पया कर देखिर लिखा की न्यूटन पेडाईज लास्ट लेखाग जॉन मिल्टन है वार एंडपीश के लेखाग लिए टॉल अस्टा है मदर इंडिया के लेखाग कैथरीन मैयो है दा पोल्टीस के लेखाग अरस्टु है मिरकें के लेखाग एडॉल फिटलर है हम रिपीट करने हैं दोस्तों बहुत सारे स्टुडेंट को बिल्कुल दोस्तों वो बिल्कुल बोरिंग होता होगा बोर बिल्कुल नहीं होनी है दोस्तों जितनी बार रिपीट हो रही है यह अच्छी बात है दोस्तों अच्छी तरह से आपको याद हो जाएगी जिसको इस पिर बीच में।ट यहां फिर बीच में। अलग का जावा सागर एवं बंगाल की खारी के बीच है फोलोरीडा मेक्सिको की खारी एवं अट्लांटिक के बीच है पाक बंगाल की खारी एवं मन्नार की खारी के बीच है नेक्ष परमुख दर्शन एवं परवर्तक है जिसे आपको याद रखनी है दोईत वाद के संस्थ का कनाधिया उलुक है उत्तर मिमानसा का बाद्रायन है दीखिए हो नहीं है उप्शन में देखिए उसके बाद पूर्प्लि मिमानसा का जैमनी है इंपोर्टेंट इसको याद रखिएगा दोस्तों नेक्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी 30 दिसम्बर 2020 को सकेंड स्रिप्ट में जो कोसन आया था वो देखिए दोस्तों क्या कोसन आया था सकेंड स्रिप्ट में पहला कोसन है एक विलियन चॉक पॉडर के साथ अभी क्रिया करने पर एक गयस का निर्मान करता है जिससे चुने के पानी का रंग दूधिया हो जाता है और उस विलियन को क्या कहते हैं तो इसका राइट अंसर होगा ठोटे दोस्तों ठीक है एक विलियन चॉक पॉडर के साथ अभी क्रिया करने पर एक गयस का निर्मान करता है जिससे चुने के पानी का रंग दूधिया हो जाता है उस विलियन में दोस्तों होता है क्या होती है होती है यानि हाइड्टो क्लूरिक अमल कोहीं ही दोस्तों मिट्रिक अमल भी काते हैं इंपोर्टेंट होगा इसका और कुछ नहीं हो सकता अप्शन के नुसार मिठेन का पर्तिक चिन क्या है सिएज फोर है मिठेन का दोस्तों नेक्स्ट है मिठेन मार्स गया साब को पता ही है कंप्यूटर फिल्ड में अबजेक्ट लिंकिंग एंड एमडंडिंग बलकि यह साइई का यह तो नूटन होती है केल्विन पेमाने पर पाने का ही हमांग क्या है क्या होती है 273.15 Kelvin होती है भारत का पहला उपगरा आड़िभर्ट आंत्रिश यान कब पर्चे पित किया गया था कब पर्चे पित किया गया था दोस्तों तो याद रखेगा 29 अपरिल 1975 को किया गया था 29 अपरिल 1975 को एक दोस्तों फ्रमुला देते हैं बिल्कूल ये दोस्तों डिग्री सेल्सियस को फूर्ण हाट में Kelvin जो चेंज होता है इसे आपको याद रखनी है स्वाट फ़र्म में ऐसे तो C बाई 100 होता है लेकिन 5 याद रखेगा मैनस F मैनस 32 बाई 9 होता है इसे 180 होता है 9 कट क्या आता है दोस्तों बराबर K मैनस 273 273 बटे 5 हो जाएगा दोस्तों ये तीनों यादि डिग्री सेल्सियस को फूर्ण हाट में चेंज करना है तो ये तना ही लेना है दोस्तों अगर डिग्री सेल्सियस को Kelvin में करना है तो C बाई 5 एकोल टो K मैनस 273 बटे 5 करना है ऐसे इसका पुन रूप कहा जाए तो C बाई 100 होता है ठीक है बराबर F मैनस F मैनस 32 बटे 180 होता है दोस्तों बराबर K मैनस K मैनस 273 बटे क्या होती है एक सो होती है ये होती है दोस्तों इसको याद रखेगा कनवर्शन में आपको कोई दिकत नहीं होगा दोस्तों नेक्ट कोसिका की खोज किस ने किया था कोसिका की खोज किस ने किया था रोबर ठुक ने कोसिका की खोज किया था भारत का सबसे नया नावी के उर्जा सेंतर कौन सा है तो यह है दोस्तों कुड़न कुलम है दोस्तों कुड़न कुलम आई कुड़न कुलम कहा है कन्या कुमारी तमिलाडू में आपको पता ही है दोस्तों भारका सबसे नया नावी के उर्जा सिंद्र कौन सा है कुड़न कुलम है कि अंशल बरगत के पेर का व्नसपतिक नाम के आप ये भी कोशन पूछा गया है तो सभी को आपको याद रखने है जो भी ये वरेटेड्ड है दोस्तों या बेचना, डेस नाम से जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है, तो e-commerce के नाम से जाना जाता है, electronic रूप से समन खरेदना या बेचना e-commerce के रूप में जाना जाता है, अंग्रेजों ने मेसुर के साथ कितने यूद लड़े थे, मेसुर के साथ, कितने यूद लड़े थे सहएत के छेत में 1901 से इसकी अस्ठापना हुआता, भोत्य के छेत में 1901 चेकि सह विज्यान की विचेत में 1901 शांति की छेत में 1901 लेकिन अर्थास्त में जो हुआता, 1930 में ईसकी अस्ठापना फेस्वुक के संस्थापक कोण है फेस्वुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग है स्वक्ष भारत मिशन कम सुरुक किया गया था स्वक्ष भारत मिशन 2 अक्टबर 2014 को स्वक्ष भारत मिशन सुरुक किया गया था देहज परतिसेद अधिनियम कब लागु किया था आपको पता ही है केरल ही है सबस्जारा 100% हो गया है दोस्तों केरल कुलेरू जील किस भारती राज में इस्तित है कुलेरू जील किस भारती राज में इस्तित है कुलेरू जील तो ये इस्तित है दोस्तों आंध पर्दिस में कुलेरु जील किस राज में है आंध परदेस में कॉलेरु जील गदरपाटी के ससनस्थापक कौन थे गदरपाटी के तो यह हर्दियाल थे गदरपाटी के ससनस्थापक 1931 में निमलखित में से कौन इंडियान नेसल कॉंग्रेस के अध्यक्ष थे तो कौन थे अध्याच वल्ला भाई पटेल 1911 में निमलखित में से कौन Indian National Congress के अध्याच थे वल्ला भाई पटेल सार्क में कितने सदस्य देश स्वामिल है सार्क में किसे सदस्य देश स्वामिल है तो ये 8 है दोस्तो 8 अच्छे बताईए सार के सथापना कब हुआ तो दोस्तो 8 दिसंबर 1950 को हुआ था सार का भूलपम क्या होता है The South Asian Association for Regional Corporations याद रखिएगा और इसमें कौन-कौन 8 सदस्य देश है दोस्तो भारत पाकिस्तान, बंगलादेश, भूटान नेपाल, सिरलंका, मालदीप और अफगानिस्तान भारत, पाकिस्तान, बंगलादेश, भूटान नेपाल, सिरलंका, मालदीप और अफगानिस्तान याद रखिए कब अस्थापना होई थी तो 8 दिसंबर 1950 को ये भी आपको याद रखनी होगी दोस्तों भारती राष्ट कोंडेश का पाला अधिवेशन कब आयोजित किया गया था पाला अधिवेशन तो ये दिसंबर 1880 में किया गया था भारती आमत्रिक्ष अनुसंधान समीतिका गठन कब किया गया था कब किया गया था तो ये किया गया था 1962 में भारती आंतिश अनुसंधान समितिय का गठन कब किया गया था, 1922 में किया गया था, स्वनीम चतरभूज योजना का सुवारम किस ने किया था, तो यह अटल वियारी वाजपई ने किया था दोस्ता स्वनीम चतरभूज पर्योजना की सुर्वात, आरके नरायन का पहला उपन पन्यास कौन सा है दोस्तों तो याद रखेगा, स्व чудी और फ्रेंट्स, आरके नरायन का पहला उपन्यास है, नेवन में से भुधबड का सास्ती निर्त्र कौन सा है, तो बिलकुल कूछिपूरी आंध्परदेश का सास्ती निर्त्र कूछिपूरी, ठीक है, नेक्स्ट है राजसभा के कितने सदसी होते हैं राजसभा के राजसभा के धायसों सदसी होते हैं दोस्तों अधिक्तम नेक्स्ट है भारत के सभीधान के किस भाग में भारत के नारिकों के मोलिक अधिकार मोजुद हैं किसमें दोस्तों तो भागतीर में मोली का अधिकार है आगे हम लोग सभी के बारे में चाचा करेंगे भागतीर में मोली का अधिकार है दोस्तों सेवाचित्र किसी अर्थवेस्ता के ड्यास का एक हिस्सा है सेवाचित्र ये त्यक्ति एक छित्र का दोस्तों हिस्सा है सेवाचित्र ताजमाहल पडिसर का निर्मान लगवाग कब शुरू किया गया था ताजमाहल पडिसर का निर्मान कब शुरू किया गया था 1632 दोस्तों शुरू किया गया था लक्षदीप दीप समु और अनमान निकवार दीप समु के समुद तट सहीत भारत के समुद तट की लगवा कुल लंबाई क्या है क्या है दोस्तों याद रखेगा 7570 किलोमेटर लक्षदीप दीप समु और अनमान निकवार दीप समु के समुद तट सही भारत रत्न का प्रावधान कब पेस किया गया था बताईए तो ये 1954 इस भारत रत्न का प्रावधान अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों इस सेट्स रिलेक्टेड जो भी important point है दोस्तों जिसे आपको हमेशा याद रखनी है पेरियार जिलका है केरल में है पेरियाल जिलका है दोस्तों केलर में है लोनार जिलका है महराष्ट में चिलका जिलका है उरिसा में जिलका जिलका है उडिसा में हुसेन सागर जिलका है आंध पर्देश में डिडवाना जिलका है राजस्थान में लोक्टक जिलका है दोस्तों मनिपूर में पुलिकट जिलका है तमिलाडू में खूर पताल जिलका है दोस्तों उत्राखण में खूड पताल जिलका है उत्राखण में अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों एक साइट सूची यानि विसे उसके बाद है दोस्तों भाग उसके बाद है अनुचेत देखिए इंपोर्टेंट है संंग इभम उनके परचेत जो होते हैं दोस्तों यह किस में है तो एक में है यह भाग एक में अनुचेत एक से चार तक है भाग दो में दोस्तों नारिकता है आनुचेत पांस से एक क्यारह में मोली क अधिकार भाग 3 में दोस्तो अनुछेर 12 से 35 में राज के निति नितसकत्वे का भाग 4 में अनुछेर 46 से 51 में संगीय सक्तिका विस्तार है दोस्तो भाग 5 में अनुछेर 52 से 151 में राज सक्ति का विस्तार है दोस्तों भाग 6 में अनुचित 152 से 237 के बीच 237 के बीच पंचाहती राज भाग 9 में दोस्तों यादर के भाग 9 में 243 से 243 के मुर्धुन्त 9 तक है देखे फिर से दोस्तों इसको संग एवाम उनके छेतर है भाग 1 में अनुचित 1 से 4 में भारत राज्यों का संग भाग 1 में है न दोस्तों अनुचित 1 में है नारिकता दोस्तों भाग 2 में अनुचित 5 से 111 में मोली कदिकार भाग 3 में है अनुचित 12 से 35 में राज के निती ने सकत तो है भाग 4 में अनुचित 36 से 151 में राज सक्ति का विश्तार है भाग 6 में अनुचे 152 से 237 में पंचायती राज भाग 9 से समंदिते 243 से 243 के मुर्धंत 9 तक है और अपातकारीन उपबंद दोस्तों अपातकारीन उपबंद भाग 88 में है याद रखिये अनुचे 352 से 360 तक है अपातकारीन उपबंद सविधान सवस्वदन की परिकेडिया भाग 20 में है अनुचे 368 में है अनुचे 368 में काफी यह इंपोर्टेंट थी नेश्ट अब हम लोग पढ़ेंगे एंटी पीसी रेलवे एंटी पीसी एक्जाम डेट है चार जन्वरी चार जन्वरी 2021 को फस्रिप्न जो कोशन पूछा गया था वो कोशन देखिये दोस्तों मानव शरीर में कौन सा अंग पीत रसका उत्पादन करता है पीत रसका उत्पादन करता है यह तो आप लोग बता सकते हैं बताइए तो इसका राइट अंसर होगा अप्शन नमर सी यानि याक्रीत पीत रसका उत्पादन करता है याक्रीत लेकिन जमा होता है दोस्तों पीत गर्ब क कशर डेस है क्या है मादा पर्जनन अंग है प्रोर्याब लेंग्वेज जावा का मंज़त द्वारा किया था यह GEMS120 की द्वारा है Hepatitis A, किसकी कारण होता है Hepatitis A, तो यह होता है दोस्तों, विस्वानों के कारण है Hepatitis A, ठीक है, और यह यक्रित को परभावित करता है, इसे याद रखनी है, भारत में पाला नावी के विदुत सेंद्र कहां स्थापित किया गया था, कहां स्थापित किया गया था, ठीक है, नेक्स्ट है, इंसेट 1B को कब शुरू किया गया था, इंसेट 1B को कब शुरू किया गया था, 1983 सिविव में इंसेट 1B को शुरू किया गया था, भोतकी की कौन सी साखा इस्तिर तरल पदार्थ के गुंधरमों से ये समन्दित है, तो ये समन्दित है, हाइडो संबंदित हैं मानव सरीर की pH range कितनी होती है घ्र बताएं तो यह 7.35 से 7.45 के बीच होती है दोस्तों अब हम पढ़ेंगे समानी अध्यन सरदार सरुबर बांध किस नदी पर बना है किस नदी बना है नर्मदा नदी पर सरदार सुरुबर इंद पूछा यू ऐart उटक्र मत्यों थला ईूरा पूछा अरिक ऑस सब्सक्षाइन खाए नवक्लेकर अंदिट्स में-देरे में-पराब चश्चरू में गुदावी नदी का उद्गम किस अस्थान से होता है गुदावी नदी का उद्गम तो ये होता है ब्रहमगिरी की पहाड़ियां से गुदावी नदी का उद्गम गांधी सागरबान किस राज में इस्थिते गांधी सागरबान ये मद परदेश में इस्थिते दोस्तों साच साची के अस्तुप का निर्मन किस ने कर आया था? निर्मन किस ने कर आया था नेक्ष्ट है फोखरन पर्मानूपरिक चण दो का court-nom क्या था दो क्या कोड कोड माką प्रेशन सकती पोखरन परवान उप्रेक्षन code नम क्या था आप्रेसेशन सकती अकवर करकर शंवर्ट już 1556 बना था दोस्तं राजा-रभी वरермा एक परशित 10TH एए एपरसित क्या चित्रकार थे क्या थे दोस्तों चित्रकार 1857 के विद्रों को अंग्रेजों ने आखिरकार कब दवाया था कब दवा दिया था दोस्तों तो यह दवाया था 1969 में अंग्रेजों ने दवा दिया था 1857 के विद्रों को आर्टी आई अधिनियम का परभावी हुआ था आर्टी आई अधिनियम ये अक्टुबर 2005 में परभावी हुआ था आर्टी आई अधिनियम किस उद्योग में कच्छे माल के रूप में चूने के पत्थर का उप्योग किया जाता है तो ये सिमेंट में किस उद्योग में आयू का नोबेल विजेता है मालाला यूसूफ जाई है कहा जाता है कि 1906 में भारत का पर्थम रास्ट ये धुवच ड्यास में पहरा आया गया था तो ये भी कलकटा में ही क्या गया था कोलकाता में ही क्या गया था दोस्तों नेक्स्ट हिंदुस्तान रिपब्लिकन इसोसियेशन की गठान कब क्या गया था कब क्या गया था 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिकन इसोसियेशन की गठान 1924 में क्या गया था पर्थम पंच वसी योजना का मुख्य ध्यान डियास पर था, मुख्य ध्यान किस पर था, किरिसी छेतर में, पर्थम पंच वसी योजना का मुख्य ध्यान था दोस्तों, किरिसी छेतर पर, परसिदी हिंदी उपनियास तमस, किसने लिखाता तमस, तमस लिखाता बेशन सानी परसिद हिंदी उपन्यास किसी लिखाता है बिश्म सानि ने सर्यूद राश्च सुरक्षा परिशत में कितने ओस्थाई सदस हैं और अस्थाई सदस यह तुद्धस तें पांच 28 सदस हैं दोस्तों आपको पताईएं पांच में कौन-पूर्ण गिंति आता है बताईए A.C. England या फिरुटेर्ड A.C. को United Kingdom कहते हैं दोस्तों Next Simon Commission कब भारत आया था Simon Commission कब भारत आया था 1938 Cum пом D. Bacon दोस्तों भारत आया था लेकिन Simon Commission का गठन हुआ था 8 November keyboard 1927 को ये गठन हुआ था December 217प ये गठन हुआ था Perdicella भारत का सबसे बड़ा था 1921 दोस्तों भारत ने पहली बार भाग लिया था और ये 33 कोशन का अंसर दे दे देते हैं दोस्तों और इस सेट में क्या क्या इंपोर्टेंट पॉइंट है जैसे आपको याद रखनी है वो देखी तरापूर परमानु विदुत गिरी का है महराष्ट में तरापूर परमानु विदुत गिरी का है दोस्तों महराष्ट में है राजस्तान परमानु विदुत गिरी का है रावत भाटा में नरूरा परमानु विदुत गिरी का है बुंदेल सहर उत्तर परदेश में नरोडा परमानु विदुत गिरीका है बुंदेल सहर उत्तर पर्देश में काकरा पारा परमानु विदुत गिरीका है सुरत गुजरात में काकरा परमानु विदुत गिरीका है सुरत गुजरात में केगा परमानु विदुत गिरीका है करनाटक में देखिए दोस्तों, तरापुर्ग परमानु विदुद्गरी का है महरास्ट में, राजस्थन परमानु विदुद्गरी का है रावत भाटा में, नरोडा परमानु विदुद्गरी का है बुलंद सहर उत्तर परदेश में, काकरापारा परमानु विदुद्गरी का है सुरत गुज्रात में केगआ परमानु विदुद्गरी का है करना टक में इंपोर्टेंट है दोस्तों नेक्ष्ट PHP value नेश्ट Dash April में निम्वू का PHP valuebelsे 2.2 से 2.4 के बीच होता है सिर्का सर्का का 2.4 से 3.4 के बीच होता है सिर्का का स्राव का 2.8 से 3.8 से 3.8 के बीच होता है मानवरक्त का 7.3 से 7.5 तक होता है कि बीच होता है दोस्तों अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी चार जन्मरी 2021 को सकेंड सिप्मी जो कुस्षन आया था वो देखिए दोस्तों समाने विज्ञान का कुस्षन हमारे सरी में वसा संचायक उत्तक कौन सा है वसा संचायक उत्तक दोस्तों हमारे सरी में कौन सा है तो याद रखेगा तो एडी पोज उत्तक है एडी पोज उत्तक जो होता है ये वसा संचायक उत्तक होता है दोस्तों यानि बी नमबर होगा इसका नमबर 2020 तक प्राथ जनकारी के नुसर भारत में कितने परिचारित नावे की उर्जार रियक्टर हैं कितनी हैं दोस्तों 22 हैं कितनी है 22 हैं दोस्तों 22 टेलिकॉम छितर में ISP का पुनरूप क्या है ISP का पुनरूप क्या होता है तो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर न्यूटन के गती के पर्थम नियम का अनिनाम क्या है दोस्तों इसका अनिनाम है जिलतु का नियम न्यूटन के गती के पर्थम नियम का अनिनाम है जिलतु का नियम ट टेक्सोल किस पेर से निकला जाता है टेक्सोल निकला जाता है सूची ब्रिक्ष यानि इयो से निकला जाता है टेक्सोल दोस्तों किस से निकला जाता है सूची ब्रिक्ष यानि इयो से निकला जाता है जी सेट थर्टीवन क्या है यह एक दूर संचार हो पगरा है जी सेट थर छे नोबल गैस है दोस्तों कौन-कौन हिलियम, नियोन, आरगन, किप्टोन, जेनोन जेनोन और रेडोन हिलियम, नियोन, आरगन, किप्टोन, जेनोन और रेडोन दोस्तों ये छे हैं इसको याद रखेगा MS Office 2010 की Excel वर्ग बुक में डिपॉल्ट तोर पर कितने sites सामिल होती है कितने sites इसमें सामिल होती है default रूप में कितने sites होते हैं दोस्तों तेन sites होते हैं मात्र इस समान एडियन से देखे क्या पुछा गया था paintside anne, unit score आता तोρ enforce होता दोस्तों ठीक है 875 में मुहम्डन एगलो ओरियंटल कोलेज की अस्थापना किस ने कि थी जो बाद में अलिगर मुस्लिम विस्विद्याले बना बताईए तो ये हो जाएगा दोस्तों सयद अहमद खान 1875 में मुहम्डन एगलो ओरियंटल कोलेज के अस्थापना किस ने की थी जो बाद में अलिगर्ड मुस्लिम विस्विद्याले बना सयद अहमत खान ने किया था परख्यात समाय सुधारक और महिला सिक्षा के लिए कार करने वाली पंडित रमा 22 सोती किस भाषा की महान विदूसी थी तो ये संस्कीत की दोस्तों वर्तमार में सभिधान के 18 अनुसोची में कितनी भासाईं समली थे कितनी भासाईं समली थे दोस्तों 22 भासाईं समली थे दिली में जमा मस्जिद का निर्मान किस वर्ष में पूरा हुआ था जमा मस्जिद का निर्मान तो ये हुआ था 1656 में जमा मस्जिद भारत का सबसे बड़ाब मस्जिद है दोस्तों और जमा मस्जिद को किसे बनाया था दिली में साजाहाने बनवाया था भारतिर जब्यंक की अस्थापना कब की गई थी भारतिर जब्यंक की अस्थापना तो ये की गई थी दोस्तों अप्रेल 1935 सिसी में की गई थी भारतिर जब्यंक की अस्थापना 2011 की जनगना की अनुसार भारत का लिगणुपाद क्या है यानि एक हजार पूरुस पर 943 ही महिला हैं जो कि काफी कम है दोस्तों राजभासा अधिनियम धारतीन के माध्यम से संक की राजकी कारियों के लिए अंग्रेजी भासा के निरंतन इस्थिमाल को किस वर्स में कि माध्यम से संकी राज किये कारियों के अंग्रेजी भासा के निरंतन इस्तिमाल को किस वर्स में लागुक किया गया था उनी देंसार भारत के नोगम् हों की कुल लमबाई लगभाग कितनी है तो याद कि 14,500 किलोमेटर है दोस्तों भारती अंतर देशिये जलमार्ग प्राधी करन के अनुसार भारत के नोगम्मी अंतर देशिये जलमार्गों की कुल लंबाई लगभग कितनी है तो 14,500 लगभग है दोस्तों संबर जिल कहां इस्तित है संबर जिल कहां इस्तित है तो यह संबर जिल दोस्तो राजस्थन में इस्तित है नेक्ट वर नात्मक इतिहास की पूझतक इंडिया आप्टर गांधी किस ने लिखे इंडिया आप्टर गांधी तो राम चंद्र गोहा जी ने लिखे हैं दोस्तो र दाम yolkativa ने फटेपूर्शिक्री इस्तित बुलं दर्वाजा अक्वार दुआरा ट्यास पर अपने विजय के पर्तिक के रूप में बनवाया गया था तो तो ये हो जागा दोस्तों गुजरात फतिपूर्शिक्री इस्तित बुलंत दरवाजा अकबर दुआरा डेस पर अपनी विजय के परतिक के रुप में बनवाया गया था गुजरात भारत के राश्पती दौळा लोक सभा में एगलो इंडियन समुदाई से कितने सरस्य मनोनित किये जाते हैं भारत में पहली ब्रेटिस परिसीदेंसी की अस्थापना कहां की गई थी दोस्तों तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सूरत में की गई थी भारत में पहली बेटिस प्रसिदेंसी की अस्थापना कहा की गई थी सुरत में भारत में स्वेट करांती का जनक किसे माना जाता है स्वेट करांती का जनक तो ये वरगीज कुरियर को माना जाता है स्वेट करांती का जनक फस्लों के लिए निमलखित में से कौन सा निका नियुंतम समर्थर मुल्य की अनुसंसा करता है फस्लों के लिए तो याद के C.S.C.P. संसद द्वारा निसुलक और अनिवारी सिक्षा का दिकार अधिनियम किस वर्स में पारित किया गया था? 2009 में संसद द्वारा निसुलक और अनिवारी सिक्षा का दिकार अधिनियम किस वर्स में पारित किया गया था? 2009 में गांधी असमिर्ती एवं दर्सन समिती G.S.D.S. का गठन कब किया गया था? कब किया गया था दोस्तों तो सितंबर 1984 में गांधी अस्मिर्ती एवं दर्शन समिती G.S.D.S. का गठन कब किया गया था सितंबर 1984 में किया गया था भारत में प्रोजेक्ट टागर किस वर्ज शुरुक किया गया था एजी है लेकिन बहुत बार कोशन ये पूछा गया है 1973 में दोस्तों कब तो 1973 में भारत में पहले यातरी रेलगाली कब चली थी 2830 में दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस किन सहरों के बीच चलती है तो नई दिली से कट्रा के बीच विद्वा पुनर विभा की अनुमती देने वाला कानून हिंदु विद्वा पुनर विभा अधिनियम किस वर्स पारित किया गया था किस वर्स किया गया था 1856 में तियाल कि विद्वा पुनर विभा की अनुमती देने वाला कानून हिंदु विद्वा पुनर विभा अधिनियम किस वर्स पारित किया गया था तो 856 इम दोस्तों पारित किया गया था इंपोर्टेंट है इसको याद रखेगा और विद्वापुनर अधिनियम जो यह इस्वर्चन्द विद्यासागर के अथक परियास से किया गया था इंपोर्टेंट है यह भारत देश का दचिंतम बिंदू कौन सा भारत देश का दचिंतम बिंदू पूछा है इंपोर्टेंट है तो इसका हो जागा दोस्तों इंद्रा पोईंट ये ग्रेट निकोबार दिफसमों में दचिंतम मिंदू लेकिन भारत का भूमी का दचिंतम मिंदू अगर पूछा जाए तब वो जाएगा दोस्तो कन्या कुमारी में केव केमोरीन ठीक है सुसिल कुमार ने किस खेल के लिए ओलम्पिक पदक जीता था किस खेल के लिए कुछती के लिए जीता था दोस्तों कुछती के लिए अब इसका आंसर है और इस सेट से क्या-क्या इंपोर्टेंट जिसे आपको याद रखनी है वो देखे चीटी के डंक में मेथनोईक अमल पाए जाता है जिसे फॉर्मीक अमल करते हैं मेथनोईक अमल को हिं दोस्तों फॉर्मीक अमल भी कहा जाता है फॉर्मीक अमल का रासैिनौ club एच-C-O-H होता है प्राक्यृतिक शुरुत अमल देखे टमाटर में औकजेलिक अमल पाया जाता है, इमली में टार्टेरिक अमल पाया जाता है, संत्रा में सिट्रिक अमल पाया जाता है, सेव में मेलिक अमल पाया जाता है, चीटी के डंक में फर्मिक अमल पाया जाता है, चीटी के डंक में, मनुस्य का पेट में फर्मिक अमल पाया पुस्तक एकसाईड है देखिये क्या है बहुत यह इंपोर्टेट पूस्तक है देखिए दर इनसाइडर पीवी नरसिंभारों ने लिखा है लग्चा पुस्तक तसलीमा नशरी ने लिखा है दोष्टों दाउन दा मेमोरी लेन Mother Tracer ने लिखा है, दोस्तों, राजीव सोनिया गानी ने लिखा है, Mother Tracer नवीन चाला ने लिखा है, Mother Tracer, An era of darkness P.S. Nepal ने लिखा है, यादर की An era of darkness V.S. Nepal ने लिखा है, The God of small things अरुंदाती राय ने लिखा है, The God of small things अरुंदाती राय ने, Fasting, Festing, Anita देशाय ने, Fasting, Festing, Anita देशाय ने, और Straight from the Heart, Kapil Dev ने लिखा है दोस्तु, काफी important book है, फिर सिर देखिए the insider p.b. नरसिम्भरों ने लिखा है लज्जा पुस्तक तसलीमा नसीर ने लिखा है down the memorialine Mother Tracer ने लिखा है Rajiv Sonia Gandhi ने लिखा है Mother Tracer Nafeen Cavena ने लिखा है दोस्तों an era of darkness V.S. नाइपाल ने लिखा है the god of small things Arunthati Rae ने लिखा है fasting fasting锁मoka जो इस मिने लिखा है दोस्तों इंपोर्टेंट है और ओपेन ओपेन आंद्रे आगासीन लिखा है ओपेन नेक्स्ट अब हमलों पड़ेंगे रेलवे एंटी पिसी पना जन्वरी दो जारी किसको फसिप में जो कोशन पूछा गया था वो देखें पहले हम लो साइंस के बारे में देखेंगे फुलों के अंडा से के अंदर छोटे मन के जैसे सरचना वो क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है दोस्तों तो इसका राइट आंसर होगा बिल्कुल बीजानू कहा जाता है फुनों के अंड़ासे के अंदर छोटे मन के जैसी सरचनाओं को क्या कहा जाता है बिजानू कहा जाता है कंप्यूटर की छेत में LIFO का पुनरूप क्या है LIFO का पुनरूप तो याद रखेगा last in first out last in first out इसका फुलपम होता है इन मेंसे कौन सी computer की एक विसेस्ता नहीं है कौन सी नहीं है दोस्तों important है नहीं को आप लोग पाली headline लगा लिजिए तो यह हो जागा दोस्तों intelligence को सेंट नहीं है बाकी सब है speed है, curiosity है, data stretch है लेकिं intelligence को सेंट दोस्तों नहीं है यह याद रखेगा बाकी सब है next निमलखित में से कौन सी भारती खद्यान दुनिया की सबसे बड़ी uranium खद्यानों में से एक है क्या होगा इसका अंसर तो यह होगा याद कि तुमाला पली खद्यान निमलखित में से कौन सी भारती खद्यान दुनिया की सबसे बड़ी uranium खद्यानों में से एक है तुमाला पली खद्यान निमलखित भारती खद्यानों में से बड़ी खद्यानों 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 उप्यों कारवन डाय ओक्साइड और जल के रूप में करते हैं इन जीवों को क्या कहा जाता दोस्तों इन जीवों को सोप पोसक कहा जाता है कुछ जीव अकारसनीक सुरतों से प्रात सधान खाल समागडी का उप्यों कारबन डाइ ओकसाइड और जल के रूप में करते हैं इन जीवों को क्या कहा जाता है सो पोसक कहा जाता है पोधो में प्रोटीन और अनियोगी कों के संसलेशन में किस आवसक्ततों का उप्योग किया जाता है नाइटोजन का पोधों में प्रोटीन और अनियोगीकों के संसलेशन में किस आविसक्ततों का उप्योग किया जाता है नाइटोजन का सुचनाओ का संचे नीरोन के किस भाग में होता है किस भाग में होता है दोस्तों तो यादे कि दुरोमासल में होता है सुचनाओं के संचे नीरोन के किस भाग में होता है दुम्रासल में होता है समानी परिस्तितियों में पेट की आंतरिक पुरत को अमलकी किरिया से कौन बचाता है अमलकी किरिया से तो बलगम यानि मक्कस बचाता है दोस्तों समानि परष्टित्यों में पेट की आंध्रीक पिरत को अमलकी किरिया से कौन बचाता है? बलगम बचाता है नेक्स निमलकीत में से कौन सा देश सउध्राश शरक्षा प्रिषट के अस्थाइश सदसी है? चीन है ये तो आप लोगें पता है हम पाचों बता दिये हैं दोस्तों next फ्रेसे स्ट्री किया दोके फ्रेस दोस्तों कुलीन जमिनदारी के पतन के बारे में सत्जित राय के परसिद फिल्म कौन सी है कौन सी है दोस्तों important है यह होगा जल साघर जल साघर है दोस्तों क्या है कूलीन जमिंदारी के पतन के बारे में सत्य जीत रहे की परसिद फिल्म कौनसी है तो जल साघर है अंतराश्ची निरती दिवस कब मनाया जाता है अंतराश्ची निरती दिवस दोस्तों 29 अप्रिल को मनाया जाता है अंतराश्ची निरती दिवस भारत्म राजिब पुनोडगत अयोग के अस्थापना कब हुई थि? वेख्या के लिए लोग पिति दोस्तों, गया लाल के लिए? नेक्ट एक अलग अंदर के लिए हुए आंदोलन को क्या कहा जाता है? दोस्तों क्या कहा जाता था इंपोर्टेंट है बताइए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल विसा लांध्र आंदोलन एक अलग आंद्र के लिए हुए आंदोलन को क्या कहा जाता था विसा लांध्र आंदोलन कहा जाता था उनिसो तेरह में साहित के लि तो किस ने किया था? तो किस ने किया था? अली बंदों ने खिलापत अंदलोण करने तो किया था? निम्रकेद में से कौन सी Input Device नहीं है? Input Device दोस्तों कौन सी नहीं है? तो ये Plotter दोस्तों नहीं है, Track Ball है, Light Pain है और Trudge Screen है लेकिन Plotter नहीं है प्लोटर क्या है दोस्तों एक आउटपूट डिभाईस है कुल लागत पर्थी एकाई उत्पादन लागत को जाना जाता है किस नाम से तो ये औसत लागत के नाम से उपनिवेसिक सासन की अस्थापना निवर में से सबसे पहले कहां हुई थी ये कहां हुई थी दोस्तों तो ये हुई थी बंगाल में उपनिवेसिक सासन की अस्थापना निवर में से सबसे पहले कहां हुई थी बंगाल में तमील नव वर्स को किस नाम से जाना जाता है तमील नव वर्स को तो यहाँ देखेगा वरुसा पिरापू के नाम से जाना जाता है पुर्वी तटका सबसे पुराना कृतिम बंदरगा कौन सा है सबसे पुराना कृतिम बंदरगा चे नई बंदरगा है दोस्तों पुर्वी तटका सबसे पुराना कृतिम बंदरगा एक अर्थसास्त में पुझी श्ट्रोक के विर्धी सुध निवेस या नए पुझी निर्मान द्वारा मापी जाती है जिसे डैस के रूप में वेक्ट किया जाता है सुध निवेस बराबर सकल निवेस मैनस मुल्य हराज सुध निवेस बराबर होता है सकल निवेस मैनस मुल्य हराज भारती राष्टी आंदोलन के दोरा निवन में से किसे मसीनों और प्रोदित्कियों का महिमा मंडल नहीं करने के कारण माना समाज का परतिक माना गया था ये हो जाएगा दोस्तों चर्खा भारती राष्टी आंदोलन के दोरा निवन में से किसे मसीनों और प्रोदित्कियों का महिमा मंडल नहीं करने के कारण माना समाज का परतिक माना गया था चर्खा होगा दोस्तों निवेस ने किया था किसने किया था महतमा गादी ने लंदन में संपन हुए दूसरे गुल में सम्मेलर में कंग्रेस का परतिने थे तो किसने किया था महतमा गादी ने वस्तों के निडियात और आयात के संतुलन को डेयस के रूप में संद्रभित किया जाता है किसकी रूप में किया जाता है दोस्तों तो यह देखिए व्यपार संतुलन की रूप में वस्तों की निरियात और आयात के संतुलन को डेयस की रूप में संद्रवित किया जाता है व्यपार संतुलन की रूप में डेयस में भारत के तत्कारी राश्ट पती दौरा पहली वात्या भत्ती का उद खाटन का राउल केला एस्टिल प्लांट का सुवारम किया गया लागो होने के समय वर्दमान का राजा कौन था पत्य राज तेई इह हुझाएं धोस्तों, ब्रिदिस्वर मंदीर तंजावूर का कौंसा मंदीर में चोल वास्तो कलाका उधारन है, जिसका निर्मान समडाठ्ट, यू राज-राज पर्थम ने करवाया था, ब्रिदिस्वर मंदीर यूएन के उस पर्मुख अंग की पहचान करें जो 1994 में निलंबित हो गया था 1994 निलंबित हो गया था दोस्तों नियास परिसत सेट्स अप सेफराण पुस्टक के लिखा कौँ है इसके लिखा कें सबा नकमी यूएन के आठवे नहीं महासचीव कौन थे कौन थे दोस्तों तो बान की मून ये आठमें महस्ची थे UN के भारत का सोमा आंत्रिच अभियान कब सुरू किया गया था कब सुरू किया गया था सितंबर 2002 दोस्तों सुरू किया गया था नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों पहले विज्ञान देखेंगे निमलकित में से कौन सा मुख्य उत्तक है जो किसी पोधों में इसकी जरों से पत्यों तक जल पहुचाता है क्या होगा इसका अंसर तो इसका राइट अंसर है दोस्तों बिल्कुल जाईलाम जाईलाम भोजन के पाचर में क्या मदद करता है भोजन के पाचर में क्या मदद करता है दोस्तों तो इसका राइट अंसर होगा बिल्कुल लाड मदद करता है भोजन के पाचर में लाड टेलिफोन के संदर में ADSL का पुनरूप क्या है ADSL का पुनरूप दोस्तों symmetrical digital subscriber line symmetrical digital subscriber line है दोस्तों ADSL का पुनरूप निम्ड में से कौन सा antivirus software है antivirus software है तो यह दोस्तों नॉट्टॉन यह antivirus software है नॉट्टॉन नेक्स्ट इंटरनेट तक पहुँचने के लिए निम्लखित में से किसकी आवसकता है किसकी आवसकता है तो unique यह IP address की यह आवसकता होती है वो जोन के एक अनुमें auction के कितने परमानों मुझुद होते हैं तीन दोस्तों मुझुद होते हैं कितने मुझुद होते हैं तीन मुझुद होते हैं तीन उस परिक्रिया का नाम बताइए जिसके द्वारा कोई एकल कोशे का स्वेंग को दो भागों में विभाजित करती है तो यह हो जाएगा दोसो बाइनरी विखंडन उस परिक्रिया का नाम बताइए जिसके द्वारा कोई एकल कोशे का स्वेंग को दो भागों में विभाजित क भारती आंतिच अनुसंधान संगटान यानी इसरो ने अपने चंद्र अनवेसन मिसंचंद यान दो के लिए किस परचेपन यानका उपियोग क्या था दो बाडा कोसन आया हैं बताइए दोस्तों तो यह होगा जीयसलवी-मके-थड जीयसलवी-मके-थड एम-वन जीयसलवी- भारत सासन अधिनियम 1935 ने पहली बार डेस की विवस्ता दी थी निमलकित में से कौन संयुक्त राशपर्नाली का बारी निरक्षक निका है निमलकित में से किस राजा ने कसी में चतूर्थ बोध संगीती का आयोजन किया किस राजा ने किया कनिस्क ने किया निमलकित में से किस राजा ने कस्मीर में चतूर्थ बोध संगीती का आयोजन किया कनिस्क ने निमलकित पहाडियों में से किसकी पस्चिमी सिमा पर भारतिय रेगिस्तान है तो यह हो जागा दोस्तों अरावली क्या हो जागी अरावली स किस रूप में मनाती है किस रूप में मनाती है 21 जुन को तो याद रखिये अंतराष्र योग दिवस के रूप में मनाती है 21 जुन को निमलखित सुतनता सैनानियों में से किसे सिमांद गांधी के नाम से जाना जाता है सिमांद गांधी के नाम से खान अब्दुलकपर खान को जाना जाता है दोस्तों निमलखित में से कौन सा सीत मरवस्तल है सीत मरवस्तल कौन सा है पेंटागोनिया दोस्तो सीत मरवस्तल है गरीवी हटाओ किस राजनितिक के नेता का नाराथा गरीवी हटाओ तो ये हो जाएगा दोस्तो इंद्रागांदी का नाराथा गरीवी हटाओ पोंगल पक्छी गनना निमलखित में से किस राज की पहले पोंगल पक्छी गनना तो य यह हो जागा दोस्तों तमिलाडू की भारत में वस्तु एवं सेवाकर GST कब लागू किया गया था एक जुलाई 2017 को लागू किया गया था दोस्तों एक जुलाई 2017 को नेक्स्ट है एलिफेंटा की गुफाएं कहां इस्तिते एलिफेंटा की गुफाएं यह इस्तिते भारत में टैस और समन्द गतिविधियों है तो रीन के सम्विवित्रन में सबस अधिक हिसेदारी वने जिप बैंकों की है तो यह हो जाएगा दोस्तो नेक्स गवर्नर जेनरल लॉड डल होजी ने किस समराज को चेरी कहा था अधिस समराज को चेरी कहा था लॉड डल होजी ने 1964 में रेलवे हर्ताल का नेतरतु किस ने किया था तो यहाद रखे जॉर्ज फणाडिस ने किया था रेलवे हर्ताल का नेतरतु पहली याथरी रेलवे ट्रेंड बंबे और ठाने के बीच कब चलाई गयी थी कब चलाई गए थी अठाट सो तिरपने से में चलाई गए थी दोस्तों लोड़ल होजी के ससनकाल में निमलखित में से कुन लंदन में पहले गोल में सम्मिलन में सामिल नहीं हुआ था कुन दोस्तों सामिल नहीं हुआ था तो इसका राइट अंसर क्या होगा दोस्तों तो इस प्राचिन असमारकों और प्रवात्तात्रिक अस्थलों और अपसेस अधिनियम 1958 के अनुसर कोई भी स्रचना मुर्थी कला सिला लेक आधी जो कम से कम डैस वर्सों से अस्थित में हैं प्राचिन कहलाता है। भारत का सबस्वरा साजुनिक छेतर का बेंक कौन सा है। तो यह स्टेट बेंक ओफ इंडिया। इस याई विकास बिंग का मुख्याले किस देश में हैं दोस्तों। तो यह है फिलिपिन्स में स्याई विकास बिंग का मुख्याले। नेक्स्ट उट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। इस धारना से लिया गिया है दोस्तों। यह हो जाएगा बिल्कुल उटों का उप्यों रेगिस्तान में प्रिवहन के लिए किया जाता है। इसलिए उट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है। एक वार्षिक संस्कृति कुस्टब है तो मनिपूर। क्या होगा दोस्तों मनिपूर। पर्थम बोद संगती 483 इसे में हुआ था राजगिरी में हुआ था आजासतरु का ससंकाल था। और दूसरा बोद संगती 233 इसापुर्व में हुआ था दूसरा बोद संगती ये वैसाली में हुआ था कालासो का ससंकाल था। दूसरा बोद संगती 233 इसापुर्व में हुआ था वैसाली में कालासो का ससंकाल था। और तीसरा बोद संगती 250-255 के बीच हुआ था पुर्व इसापुर्व के बीच हुआ था दोस्तों ये पाटली पुत्र में हुआ था आसो का ससंकाल था। दूसरा बोदसंगतिय से दिया जाता है दोस्तों एक्यावण ऐसा पूरक के बीच हुआ था वही में भूआ था पॉल्गस पातली पूत्र में ये असोक के ससनकाल में पर्थम, सोड़ी, चतुरत बोध संगती, इस भी के पर्थम सदीम हुआ था, इस भी के पर्थम सतावदी में ये कस्विन हुआ था, कनिस का सासन काल था दोस्तों, ये काफी ये इंपोर्टेंट है, नेक्ट एक साइड राज, दूसरे साइड उत सब, देखें, तिरपुरा म खर्जी पुजा लाई हरवा मना जाता है, तिरपुरा में, मिजोरम में चपचार कुट मना जाता है, नगालेन में होनबिल मोत्सु मना जाता है, असम में अंबुबाची मेला बीहु मना जाता है, पसिमंगाल में बसंद उत्सब, किरल में ओनम मना जाता है, करनाटक में उगादी मनायाता है। कर्णाटक में उगादी मनाया जाता है। पर एंटी पीसी साल जिनमरी 2021 को फ़सिपनी जो को सनाय था वो देखिए कम्पूटर पर रिमोट लोंगिन की सिवधा कौन परदान करता है तेलेनेट करता है तेलेनेट का मतलब होता है दोस्तों टेलिफॉन नेटवर्क धनावेशित आयन को डेस कहा जाता है क्या कहा जाता है तो ये धनायन कहा जाता है दोस्तों सोसंतंत्र से समंदित विभीन रोग किस परकार के परदूसन के कारण होते है वायू परदूसन के कारण खास दिनेखला के तिसरे पोसी अस्तर में निमलकित में से किसे सामिल किया गया है किसे समिल किया गया है दुइतिय उभोकता को समिल किया गया है उस ततो का नाम बताइए जिसका electronic विन्यास 287 है वो कौन सी है दोस्तों मतलो 8,2,10,7,7 यानि क्लोरीन होगी याद रखेगा क्लोरीन होगी तो next peripheral IO में कितने output होते हैं कितने होते हैं तो याद रखेगा 256 होते हैं 256 प्रियावरन और 1 के संदर में WCCB का पूर्ण रूप क्या होता है WCCB का पूर्ण रूप याद रखेगा wildlife crime control होता है निमलखित में से कौन सा कारवन का एक अपरूप है कारवन का अपरूप दोस्तों हीरा है option के अनुसार समानी अध्यन से देखिए 1922 इस्वी में गांधी जी दुवाड़ा और सयोग अंदोर्न अस्तकित करने के मोखी कारण क्या थे मोखी कारण उत्तर परदेश में चोड़ी चोड़ा पूलिस एस्टेशन में ओगर भीर दुवारा आग लगा दी गई थी याद रखिएगा important है भारत में कितनी संगटन संयोग राष्ट के अंग है कितनी संगटन है तो ये 26 संगटन संयोग राष्ट के ये अंग है भारत के त्री चलन नाविक्य सक्ति कारिकरम के अस्थापना किसने की थी किसने की थी डाक्टर हूमी भावा न की थी त्री चलन नाविक्य सक्ति कारिकरम की अस्थापना महत्मा गांधी ने Lord Evin को लिखे अपने पत्र में कितनी मांगे की थी जिनमें से कुछ को गांधी Evin समझता के रूप में सिकार किया गया था एक ग्यारा किये थे दोस्तों एक ग्यारा वर्ल्ड बुक एंड कोपिराइड डे कम मनाया जाता है कम मनाया जाता है 23 अप्रिल को वर्ल्ड बुक एबं कोपिराइड डे मनाया जाता है 1922 में वो सहयोग आंदरोन की नित्रत्यों किसने किया था किस ने किया ता महत्मा गांदी ने भारती राष्ट कपके पहले मुस्लिम अध्यच क Bett पहले मुस्लिम अध्याइच कों थे तो याद रखिएगा बदब्धु दिनतियव थे भारत के आंत्यिच्पारिक regarde के जनग किसे माना जाता है तो विक्रम सरभाई को मना जाते आंतिज कारिक्रम का जनक नेक्ष्ट भारत ने अपने पहले परमानुब्रम का परिक्षन कब किया था याद रखेगा 1904 में गया था रॉलैक्ट एक्ट डेस में पारित किया गया था भारत में राष्टी पंचेति राजदिवस कम मनाया जाता है 24 अपरिल को राष्टी पंचेति राजदिवस मनाया जाता है भार सरकार के इनिमलकित में से कौन सी विवस्था भारत में परत्यक्षी विदेशी निवेस FDI को आक्रशित करने के लिए नहीं है कौन सी नहीं है दोस्तों देके नहीं है तो ये है कौन-कौन वो देख लेते भार सरकार ने FDI प्रस्तावों के अनुमोधन तंत्र को सरल बनाया है ये तो है दोस्तों और FDI के प्रस्तावों को आवेधन प्राप्त होने के 10 दिनों के भीतर स्विकृति दे दी जाती है ये भी दोस्तों सही है भारे सरकार ने घुसना की उदी मिता पाठ करम का परमंधर राज सरकारों द्वारा किया जाएगा ये बिल्कुल गलत है और गलत को ही दोस्तों ढूरना था तो यही सही होगा राजियों को सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम को मजबुत करने पर धिहां देना चाहिए ये तो सही है निक्से भारत ने किस पंजवसिय योजना के दोरन मिसित अर्थवेस्ता का विकल पुचुना मिसित अर्थ विएस्ता का दूसरी पंजवसिय योजना में चुना कौन सा सहर स्वर्निम चतरभूज राजमार्ग नेटवर्क यानि गोल्डेन कॉडिलेटरल हाइवे नेटवर्क का हिस्सा नहीं है कौन सा दोस्तों नहीं है तो ये हैदराबाद नहीं है मुंबई, कॉलकाता और दिल्ली है लेकिन हैदराबाद दोस्तों नहीं है वे परसिद भारतिय महिलाव वकील कौन है जिनोंने भारतिय दंड सहीता IPC की धारा 370 की विरुद कानूनी लड़ाई का नेतरित्व किया दोनिया का सबसे व्यस्त समुदरी मार्क कौन सा है सबसे व्यस्त तो याद रखे उतरी अट्लांटिक समुदरी मार्क यानि दा नौर्थ अटलांटिक सी रूट है दोस्तों दोज़र 11 के जंगना के अनुसार 10 भारत का सबसे अधिक आवादी वाला राज है तो याद रखेगा उत्तर परदे सबसे अधिक आवादी वाला राज है निमलखित में से क्या कम्पीटर का एक घटक नहीं है क्या नहीं है दोस्तों ये कागच नहीं है तो ये ALU है CPU है और मेमोरी है लेकिन कागच नहीं है द्वित्य विश्यूद से प्रभावित देशों में बच्चों और मताओं को आपातकालीन भोजन और स्वास्त देखवाल परदम करने के लिए सवयुक्त राश द्वारा कौनसी एजंसियां मनाई गई थी कौनसी मनाई गई थी यूनिसेफ दोस्तों मनाई गई थी याद रखेगा खिलापत आंदोलन का नेतरित्तों किस ने क्या था खिलापत आंदोलन का नेतरित्तों सौकत अली और मुहमद अली ने क्या था सौकत अली और मुहमद अली ने इस सेट का इंपोर्टेंट पॉइंट देखे दोस्तों कंग्रेस का मदरास अधिवेशन हुआ था 1887 में इसके अध्यक्ष बदरूदिन तयव जी थे कॉंग्रेस के मदरास अधिवेशन 1887 हुआ था बदर उदिन तयव इसके अध्यक्ष थे कलकत्ता अधिवेशन 1896 हुआ था कॉंग्रेस का और इसमें 200 रहिमतुला स्याने इसके अध्यक्ष थे पर मदरास अधिवेशन हुआ था 1913 में नवाव सीयड मुहमद बहादूर अध्यक्ष थे बोंबाई विशेश अधिवेशन 1917 रे में हो था हसन इमाम यहां के अध्यक्ष थे अहमदाबाद में जो हुआ था दोस्तों दिल्ली विशेस अधिनियम अधिवेशन का 1923 सी में हुआ था और अबूल कलम आजाद यहां के अध्यक्ष थे याद रखेगा मदरास अधिवेशन 1927 में हुआ था डाक्टर म. अंसारी अध्यक्ष थे रामगर अधिवेशन 1940 से 45 तक हुआ था दोस्तों अबूल कलम आजाद अध्यक्ष थे नेक्स्ट है देश और प्रिक्षन वर्स के बारे में देखिए युएसे युएसे ने प्रिक्षन किया था पर्मानु बंका प्रिक्षन किया है वो आठों देखिए दोस्तों युएसे ने किया था पर्मानु बंका उनिसो पैतालिस में रूस ने किया था इंपोर्टेंट चीज़े याद रखेगा अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी साथ जनमरी 2021 को सकेंड सिर्प में जो कुशन आया था वो देखे वन क्रम के कौन से दो रंग इसके दोनों सिरों का निर्मान करते हैं इसके दोनों सिरों का निर्मान करते हैं इंपोर्टेंट है बताईए तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों बैगनी और लाल कहने के मतलब वन क्रम में उपर होता है लाल नीचे होता है बैगनी दोस्तों याद रखे वीब ग्योर आपको पता ही है दोस्तों वीब ग्योर तरंग धहरी सबसे ज़्यादा होता है किसका लाल का सबसे कम किसका होता तरंग धहरी बैगनी का होता दोस्तों याद रखे बैगनी का सबसे कम होता है नेक्स्ट है दोस्तों सुतंत्र अस्तित्यों के सक्षम जीव की सबसे छोटी एकाई क्या होती है सबसे छोटी एकाई होती है कोसी का या दोखें कोसी का सबसे छोटी एकाई होती है यह सुतंत्र अस्तित्यों के सक्षम जीव की सबसे छोटी एकाई कोसी का आकास गंगा के निकर्तम इस्पारल गलेक्सी कौन सी है इस्पारल गलेक्सी दोस्तों तो यह है यावे पिन वील गलेक्सी पिन वील गलेक्सी सोरी सोरी एंडुमेडा गलेक्सी है दोस्तों एंडुमेडा गलेक्सी आकास गंगा के निकर्तम इस्पाइरल गलेक्सी कौन सी है एंडरमेडा गलेक्सी है M दिरमान की कोई वस्तू भी वेक से गतिमान है तो इसके संबेग को डेस द्वारा वेक्ट किया जाएगा संबेग बराबर आप फिर मुला जनियेगा बस हो गिया दोस्तों संबेग बराबर क्या होता है M भी होता है यानि दिरमान कुना वेग तो इसका राइट अंसर सिंपल सा M भी हो जाएगा दोस्तों गति जुर्जा बराबर हाप M भी होता है और इस्तिती जुर्जा बराबर M जी एच होता है दोस्तों गरेलु मक्ही का जीव वेग्यानिक नाम क्या है? गरेलु मक्ही का है दोस्तों, म्यूजिका, डोमेस्टिका भटियों जैसे अप्रिक्चा करें तो उचताप मानमा अपने के लिए निमलखित में से किस यंदर का उप्योग किया जाता है? किस यंदर का उप्योग किया जाता है? तो इसका राइट अंसर होगा दोस्तों, पायरोमीटर का उप्योग किया जाता है चार तत्वे सुचिबद किये गए हैं, जिन में से तीन किस तरीके से समान है और एक संगत है, वो संगत का चेन किजिए वो संगत हो जाएगा दोस्तों इसमें sodium ठीक है, आरगन, helium और neon ये दोस्तों क्या है ये inert gas यानि एक novel gas है और ये sodium inert gas नहीं है ये एक तरह से दोस्तों क्या है ऐसा धातू है दोस्तों जिसे चाकू से काटा जा सकता है sodium का sodium का atomic number 11 होता है नियोन का दोस्तों 10 होता है helium का 2 होता आरगन का 8 होता है नेक्स्ट सी प्लेन सिवा का परचलन या परचलन करने वाला प्रायदीप ये कौन सा है दोस्तों तो याद रखेगा अनमान और निकोबार प्रायदीप है स्री प्लेंग सेवा का परचलन करने वाला प्रायदिप है भारत के समीधान के लागू होने के समय इसे मुल्ता कुल कितने अनुचित थे कितने अनुचित थे दोस्तों 395 अनुचित थे निम्लखित में से कौन सा साजनिक छेत उपकरम एक महरतन है तो यह है दोस्तों भेल एक महारतन है दोस्तों नेक्स्ट पाखन वनिजीव अभ्यारन कहां इस्तित्थ है पाखन जो है इस्तित्थ है दोस्तों यह वरंगल में इस्तित्थ है पाखन वनिजीव अभ्यारन भार के पर्थम रेलवे यूनिवर्सिटी कहा इस्तित है दोस्तों ये इस्तित है बरोधरा गुजरात में राश्टी ग्रामेन स्वास्त मिशन किस वर्स में सुरुक किया गया था किस वर्स में सुरुक किया था 2005 में राश्टी ग्रामेन स्वास्त मिशन असोक ने प्राचिन्तम प्राप्त अभिलेक निम्न में से किस लिपी में लिखे गए हैं तो प्राचिन्तम बताइए दोस्तों ये हो जाएगा बिल्कुल ब्राहमनी में लिखे गए हैं असोक के प्राचिन्तम अभिलेक सब आटिफिसियल इंटेलिजेंस किस ने गढ़ा आटिफिसियल इंटेलिजेंस तो जॉन मेक कार्थी ने भारत के समुधी मार की पहली बार खोज डेस ने किया पहली बार खोज किस ने किया था दोस्तों तो पूर्द गालियों ने पहली बार किया था, कब किया था ये तो आप लोगों पता ही है दोस्तों, 17 मई 1498 को किया था, निम्रिखित में से कौन भारती राष्ट कमुरेस के चरंपन थी, नेता नहीं थे, चरंपन थी नेता दोस्तों नहीं थे, तो कौन सुर्यान नाथ बनर जी नहीं थे, लाल बाल पाल तो थे ही, और विपिन चंद्रपाल थे, श्री अर्विंद घोस थे दोस्तों, और बाल गंगाधर ती लगती, ये अर्विंदो घोस है, ये दूसरा है दोस्तों, नेक्चे हर्याना में भार सरकार दुआरा, किस अस्थान पर नाविके सेंत्र लगाया जा रहा है गोरकपुर में सेत्व भारतम कारकरम किस वर्ष शुरू किया गया था किस वर्ष किया गया था 2016 में सेत्व भारतम कारकरम किस वर्ष शुरू किया गया था 2016 में शुरू किया गया था क्वार्जाइट 10 का परकार का एक सेल होता दोस्तों क्वार्जाइट तो यह जो होता है रुपांतरित से रोता है क्वार्जाइट निम्लकित में से कौन से राज पाकिस्तान की सीमा से सटे हुए हैं पाकिस्तान की सीमा से सटे हुए हैं ABC होगा दोस्तों यानि गुजरात, पंजाब, राजस्थान ट्रीक है इसका पंगु राज, पंजाब, गुजरात, राजस्थान और जमु कस्मीर URL क्या है? URL क्या है? तो ये एक इंटरनेट पर प्रदसित वेव पेज का एड्रेस है URL और URL का फॉल्फॉर्म होता दोस्तों, Uniform Resource Locator नेक्सट भारत के खिलापत आंदोलन के बारे में क्या सहिए खिलापत आंदोलन के? ये तुर्की सुल्थान के समर्थर में एक आंदोलन था भुगोल का जनक किसे माना जाता है? भुगोल का जनक तो याद रखेगा एटों इस्फिनीश को मना जाता है भुगोल का जनक नवे पुरुशकर देने वाले संसथा स्वीडिस एकर्मी डेस्ट से समंदी थे दोस्तों तो इसका राइट अंसर होगा सहहईत से समंदी थे स्वीडिस एकर्मी भारत माला परियोजना किस से समन्दित है भारत माला परियोजना राजमारगों से समन्दित है दोस्तों येलो वेस्ट विरोध किस देश से समन्दित है ये समन्दित है फ्रांस से समन्दित है दोस्तों फ्रांस से निमर्खित में से कौन सा एक एप्लिकेम्ट स्वक्ट्वियर है राज सभाके पहले सभापती कौन थे? डाक्टर सर्पोली राधा किसन थे डाक्टर सर्परली राधा किसन निमलखित व्यक्तियों में से कौन संतूर वाद ये यंत्र से समन्दित नहीं है तो ये हो जाएगा दोस्तों उस्ताद अमजद अली खान नहीं है बाकि सब है दोस्तों तरुन भटाचारी है भजन सुपारी सुपोरी है पंडित सीव कुमार स ये है संतूर वादक से समन्दित लेकिन उस्ताद अमजद अली खान नहीं है क्योंकि उस्ताद अमजद अली खान जो है दोस्तों ये सरोध वादक से समन्दित है अंतर सरकार संधी अधारित संगठन कौन सा है जिसका मुख्याले भारत में इस्तित है आई ऐसे ऐसा माना ज तो यह हो जाएगा दोस्तों, 1962, 1962 हो जाएगा, ऐसा मना जाता है कि भारती अंतिश्च कारकरम 10 में भारसर कारदुआडवारा, इनको इस पार की अस्थापना के साथ सुरू हुआ है, तो 1962 होगा, संग के मन्तरी पड़िसद में पितने मंतरी सांमिल किये जा सकते हैं अब देखिए दोस्तों इसका important point यह आपको वीबग्योर तो आपको पता होनी चाहिए नैचे से उपर दोस्तों तो सबसे उपर का रंग होता है लाल जिसमें दोस्तों तरंग धेरी सबसे ज़्याद होता है सबसे कम तरंग धेरी बैगनिक होता है नीचे होता है बीच का रंग हरा होता है दोस्तों लाल के बाद नीचे नारंगी उसके बाद पीला होता है तब हरा होता है तब निला तब ज वेग्यानिक नाम है दोस्तों पेंथरा टैग्रिस, मौर का वेग्यानिक नाम है पाभू क्रिस्टेसस, मक्ही का वेग्यानिक नाम है मस्का डोमेस्टिका, मस्का डोमेस्टिका, गाय का वेग्यानिक नाम है बौस इंडिकस, बौस इंडिकस, बकडी का वेग्यानिक नाम है के कहा है आंद परदेश में यह कोवारा जो है दोस्तों आंद परदेश जेदपूर यह महराष्ट में यह प्रस्तावित है दोस्तों सभी महाबासवारा राजस्थान में बनेगा चुटका मद परदेश में बनेगा कवाली आंद परदेश में बनेगा कोवारा आंद परदेश म आठ जनमरी 2020 को फस्ट में जो कोसन आया था वो कोसन देखिए निमन में से कौन गयर संक्रमक रोग का उधारन है दोस्तों तो याद रखेगा वो हो जाएगा बिल्कुल उच रक्त चाप उच रक्त चाप बांकी सब नहीं है देखिए उच रक्त चाप हो जागा इसका अंसर आपको बता दूँ उच रक्त चाप गयर संक्रमक रोग का उध तिवर रोग जिस रोग की अब धी कम होती है उसे तिवर रोग करते हैं जैसे खांसी जुकाम ये तिवर रोग में आता है दोस्तों नेक्स निम लखीते में से किसमे CFC होते हैं CFC किसमे होता है कलोरो फ्लोरो कारवन तो यह पर सितकों में दोस्तों होता है CFC CFC का पुल्पम कलोरो फ्लोरो कारवन होता है जो ओजोन छिदर का मुखी चिमेबार है दोस्तों नेक्श बेवसाइड द्वार बनाई गई एक छोटी टेक्स्ट फाईल जो उसे श्टेसन के लिए वह अस्थाई रूप से उपियो करता कि एक कम्प्यूटर में संग्रईत होती है वह कालाती है किन पोधों से रख्तचाप का उप्चार किया जा सकता है रक्त चाप का उपचार तो किया जा सकता है दूसरों सर्प गंधा से निम्लिकित में से किन पोधों से रक्त चाप का उपचार किया जा सकता है सर्प गंधा से किया जा सकता है डेवलू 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 का अविस्कार किस ने किया था किस ने किया था टीम बननसली नहीं किया था उस मिशन का नाम था ये जिसमें इसरो ने सुरी का अधिन करने का विचार किया तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों आदिती एल वन आदिती एल वन नेक्स्ट निमलखित में से एक अमल और चार के बीच समानता है तो वो हो जाएगा दोस्तों अमल और चार को जल में मिलाने की परकिरिया उसमा छेपी होती है गुलकोच की अनू डेस में तूटते हैं गुलकोच की अनू दोस्तों पायरुविक एसीड में तूटते हैं नेक्स्ट मात्रा के संदर में विस्व की सबसे बड़ी मेठे जल की जील कौन सी है तो याद रखिएगा सुपरियल जील है तो सुपरियल जील है नेक्स्ट एन्फिल्ड राइफल्स लाने के लिए कौन उतरदाई है जिनमें 24 वाले कार्दोसों का उपयोग होता था जो 1857 व है फल्स लाने के लिए कौन उतरदाई है जिनमें चल्वी वाले कार्दोसों का उपयोग होता था जो 1857 विद्रोक तत्कालिन कारण बना था हेन्री हर्डी नेमर्खित में से कौन सा एक आसियम देश का संस्थापक सदस्य है तो यह मलेसिया है दोस्तों इंटरपोल का तो याद रखेगा इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों भगवान सीव को हम भी का विरुपाक्ष मंदिर किसे समर्भित है भगवान सीव को किसी भारती राज के पास ताप उर्जा से सरवाधिक सक्ती उत्पादन छमता क्या है तो याद रखे महराष्ट किस भारती इस बाइस के पास ताप उर्जा से सरवाधिक सक्ती उत्पादन होता है तो महराष्ट का होता है निमलखीत में से किस एक निकलियर रिसर्च रियक्टर का संचालन भवावां परवान अनुसंधन के नत्रुआ किया गया है दुरू का किया गया है नाट 7 जो एक नाट की कला के विशे में एक परसीद गरंते किस ने लिखा था तो याद रखे भरत मुनी ने लिखा था नाट सास्तर जो की नटकिये कला के विशे में एक परसीद गरंते किस ने लिखा था भरत मुनी ने भारती सविधान का कौन सा अनुचेद साजनी के रोजगार में समान अफसर का अ पुरुस का खिताब किस देश ने जीता है तो भारत ने जीता है भारत का दूसरा उज़ समयधानिक पद कौन सा है उप राश्पती है भारत के कौन से राज में कोईले का सरवादिक भंडार है कोईले का सरवादिक भंडार है दोस्तों तो ये जारकन में है कोईले का सरवादिक भंडार नेक्से भारत में पहली यात्री रेलगारी का संचालन किसके बीच हुआ था ये हो जाएगा दोस्तों बंबई और थाने के बीच हुआ था भारत में पहली रेलगारी का संचालन या मैं क्या है ठास भारत में जॉन। एक ऐसा मेला है जहां वस्तु विनिमय परनाली का उप्योग अभी तक किया जाता है यह मिला भारत के कौन से राज में होता है तो यह मिला असर में होता है दोस्तों भारत में जोन भील मिला एक ऐसा मिला है जहां वस्तु वीनिमाई पर्नाली का उपियोग अभी तक किया जाता है यह मिला भारत के कौन से राज में होता है असर में होता है विदेशी धर्तिपा फाराया जाने वाला परतम भारती धोज विखाजी कमदवारा 1907 मेंmetro 9-10 फाराया गया था जर्मनी में फाराया गया था गंप्युटर चेत में फोर्ट्रोन किसके लिए पडिउक्त किया जाता है फोर्ट्रोन तो याद रखिएगा फर्मुला ट्रंसलेशन के रूप में किया जाता है नेल्सेट भारत में राष्ट विग्यान दिवस कम मनाय जाता है राष्ट विग्यान दिवस 1988 फरवरी को भारत में मनाय जाता है अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी आर्ट जन्मरी दोहड़ी किसको सकेंड सिफ्ट में जो कोशन आया था वो देखें कोशन पहला कोशन है गती के तीने नियम इनमें से किसके द्वारा परतिपादित किये गए थे तो ये किये गए थे दोस्तों सबसे बड़ा उर्जा है को प्रकास थन्स लेशन के लिए तो कारबन ड्यक्साइड किय आवे सकता होती है बकी निख्श्ट उस बोध गरंत का नाम बताएए जिसमें तिलभुजों के लिए नियमों का उललेक है तिलभुजों के लिए तो विने पिटक उस बोधगरंद का नाम बताईए जिसमें तिर्वुजों के लिए नियमों का उलेख है विने पिटक सविधान में अनि देशों से उधार लेने की विसेस्ताओं की आलोचना करते हुए किस ने कहा था सविधान के मोलिक विचानों के संदर में किसी को भी कार नहीं है तो डक्टर भीम रांबेदकर ने कहा था इन में से किस भारती राज में है दोस्तों तो याद रखेगा ये तमिलाडू में तमिलाडू में सबसधी पवन उर्जा उत्पादन होता है नेक्ष महत्मागांदी ने राजिती में किसको अपना गुरू माना था किस भारत के पहले सफल परमानु परिक्षन का कोड नाम क्या है इसका कोड नाम इसमाइलिंग बुद्धा है याद रखेगा इसमाइलिंग बुद्धा है भारत के पहले सफल परमानु परिक्षन का कोड नाम 27 अगस्त 1947 को सभिधान सवा की बहस में किस ने कहा मेरा मानना है कि अलग निर्वाचन छेत अर्व संख्यकों के लिए आत्म घाती होंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल गोविन बलंपंत 37 गस 1947 को सभी धान सभा की बहस में किस ने कहा मेरा मानना है कि अलग निर्वाचन चेत अर्फ संख्यों के लिए आत्म घाती होंगे गोविन बलंपंत ने कहा कंप्यूटर का जनक किसे माना जाता है चाल्स बैवेच को मना जाता है कंप्यूटर का जनक रोलेक्ट एक्ट के अंतरगत निमलखित में से कौन सा एक उपाय अपनाया गया था तो ये हो जाएगा दोस्तों मुकदमी के बिना करावास रोलेक्ट एक्ट के अंतरगत निमलिखित में से कौन से एक उपाय अपनाया गया था मुकदमे के बिना कारावाज नौविल पुरुषकार विजेता के लास सत्यार्थी इन में से किस संगठन से जुरे हुए है बचपन बचाओ आंदोलन निमलिखित में से कौन सी रचना मुनसी प्रेम चंदर दुवारा लिखी गई है तो यह हो जाएगा सेवा सदन सेवा सदन मुनसी प्रेम चंदर दुवारा लिखी गई है सेवा सदन नेक्स्ट बेल का पून रूप क्या होता है भारत है भी इलेक्टिकल्स लिमिटेड होता है नेक्स्ट कोबोल का पून रूप क्या होता है तो याद रखे common business oriented language वाचेतर जहां किसान के वल सबजियों में विससग्यते मतलब रखते हैं इस परकार की खेती क्या कहलाती है इस परकार की खेती याद के ट्रक फार्मिंग कहलाती है वाचेतर जहां किसान के वल सबजियों में विससग्यता रखते हैं इस परकार की खेती को ट्रक फार्मिंग क रहा जाता है उन्हें इसका डी नमर होगा नेक्स्ट ओकुसल स्रेमिकों के प्रवास का निमलखित में से क्या कारण है निमलखित में से कारण है दोस्तों निर्धनता ओकुसल स्रेमिकों के प्रवास का निमलखित में से क्या कारण निर्धनता 1920 में किस आंदोलन को वसायोग आंदोलन के साथ जोड़ा गया था खिलापत आंदोलन को जोड़ा गया था विस्ट का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है सबसे लंबा रेल मार्ग दोस्तों ट्रांस साइबरियन रेल बेल मार्ग है ट्रांस साइबेडियन याद रखेगा विश्व का सबसे ज़्यादा लंबा है असम में सबसे पहला तेल का कुवाँ कहों खोजा गया था तेल का कुवाँ तो ये डिगवोई असम में निमलकित में से किस दरोड अस्थल में वास्तुकला के दर्विर अस्थापत के सेली है तो ये है दोस्तो हमपी में याद रखेगा हमपी में निश्ट किस अस्थन को नरसरी अवदा बंगाल आर्मी कहा जाता है तो ये होगा दोस्तो अवद किस अस्थन को जहांसी में सतार नदी के पास किस परशिध करमतिकारी ने पंडित रवी सा हड़ी संकर ब्रहमचारी उपनाम का इस्तमाल करते वे सिवीर अस्थापित किया था तो ये चन्दसेकर आजाद ने किया था दोस्तों 1920 के दसक में जहांसी में सतार नदी के पास किस परसीत करांती काड़ी ने पंडित हरिसंकर ब्रहमचारी उपनाम का इस्तमाल करते वे सिवीर अस्थापित किया था चंसेकर आजादने किया था अब इस सेट में क्या-क्या इंपोर्टेंट है वो देखी दोस्तों सटकट बटन है जिसे आपको हमेशा याद रखने है एप वन जो होती है ये हैल्क विंडो खोलना होता है दोस्तों एब फाइब से किरिये विंडो को रिफ्रेस करना होता है नेक्स्ट अब देखिए इधर है PD, वर्स और स्विचिंग डिवाइस देखिए पर्थम PD का जो कंप्यूटर था वो वेक्यूम ट्यूब पर अधारी था 1946-1956 में ये था दोस्तों पर्थम PD याद रखेगा देखिए PD 1956-1963 यहाँ ट्रांजिस्टर टेकनोलोजी इसमें चलता था ट्रांजिस्टर टेकनोलोजी स्विचिंग डिवाइस था दोस्तों और तीरतिये PD जो था 1974-1971 इसमें एंट्रिग्रेट सर्किट यानि IC चिप था चतूर्थ PD जो था 1971-1981 विराथ एकी क्रिट सर्किट यानि LSI था पंचम PD जो था 1980 अब तक दोस्तों यह अल्ट्रा विराथ एकी क्रिट सर्किट है यानि ULSI अब देखिए पर्थम PD अच्छो वही है दोस्तों ULSI अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटे पेसी 9 जनवरी 2021 को फसिप में जो कोशन आया था वो देखिए पहले हम लोग समानी विज्ञान के बारे में देखेंगे पहला कोशन है दोस्तों आवधनीक आवरसारी में तत्तों को डैस उर्धवादर अस्तमों में विन्यासित किया गया है तो ये हो जाएगा दोस्तों अठारे में किया गया है और आठारमा तक तो आपको पता ही हैं दोस्तों आठारमा जो ये ग्रूप या फिर हमलोग कर सकते समूझ है उसमें नोवेल गयस है तारे रात को आसमान में क्यों टीम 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 आते हैं तारे तो प्रोटीन बनाते हैं तो प्रोटीन बनाते हैं तो प्रोटीन बनाते हैं तो प्रोटीन बनाते हैं तो प्रोटीन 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 दंद चिक सकों दुवारा मरीजों के दौतों के बेरे परतिवीम देखने के लिए किस परकार के दरपन का उपयोग किया जाता है तो याद रखेगा अबतल दरपन का नेक्ष्ट उस असमारक का नाम बताईए जो एक प्रतात्वीक अस्तल के सफल जिन्र दौार और सरक्षन का परमान है तो वो है दोस्तों साची अस्तुप उस असमारक का नाम बताईए जो एक प्रतात्वीक अस्तल के सफल जिन्र दौार और सरक्षन का परमान है साची चेटपल की देश्टी से विश्व का छटा सबसबरा देश कौन सा है उस्ट्रेलिया है पेरिस इस्थित इंटरनेशनल इंस्टिट औप एजुकेशनल प्लानिंग संयुकत राष्ट के किस संगठन का ये अंग है तो ये है दोस्तों युनिस्को का अंग है पेरिस इस्थित इंटरनेशनल इंस्टिट औप एजुकेशनल प्लानिंग संयुकत राष्ट के किस संगठन का अंग है युनिस्को का अंग है चिपको अंदोलन की तरह नेमलखित में से किसका लक्ष उत्तरकनर जीले में वनों की रक्षा करना था तो ये हो जाएगा दोस्तों एपको अंदोलन चिपको अंदोलन की तरह नेमलखित में से किसका लक्ष उत्तरकनर जीलों में वनों की रक्षा करना था तो एपको अंदोलन भारत के वनिजीन स्रक्षन अधनियम 1972 में कितनी अनुसूचियां है कितनी अनुसूचियां है दोस्तों तो याद रखेगा छे अनुसूचियां है 1972 में सैनिक विद्रो के दोरान गवर्ना जेनरल कौन थे सैनिक विद्रो के दोरान लॉड केनिंग थे दोस्तों सैनिक विद्रो के दोरान गवर्ना जेनरल कौन थे लॉड केनिंग नेक्स्ट किस नदी के विस्तार छेतर को राष्टी जलमार्ग दो कहा जाता है तो याद रखिएगा ये ब्रहम पूत्र के विस्तार छेतर को कहा जाता राष्टी राजमा जलमार्ग नमर दो नेक्स्ट डेस ने ब्राहमनी और ख्रोश्टी लिपयों को वेंख्यंकित किया जिनका उपयोग पहले के सिलालेखों के लिखन में किया जाता था तो ये हो जाएगा दोस्तों, जेम्स प्रिंसिप, डेयर से में ब्राहमनी और ख्रुष्टी लिपियों को वेक्षनकित किया, जिनका उवियोग पहले के सिरलेखों के लेखर में किया जाता था, जेम्स प्रिंसिप, इनमें से कौन एक संचार प्रोटोकॉल है, संचार लाल भादो सासरी और अयूब खाने किये दोस्तों, किसी भी कंप्विटर सिस्टम का मस्तिस्क किसे कहा जाता है, किसे कहा जाता है, सीप्यो को कहा जाता है, याद रखेगा, सीप्यो को कहा जाता है, गेट का उत्राधिकारी संगठन कौन सा है, गेट का, डेवलू टीओ है परिवर्तन की एक परिकिरिया एक समय के बाद समाज की जन संख्या में परिवर्तन की एक परिकिर्या सुजना और संचार प्रोदित की यानि IST जो अभी RMSA के अधिन एक क्रित है को डियास वर्स में लॉंच किया गया था डियास वर्स में लॉंच किया गया था दोस्तों 2004 में लॉंच किया गया था सुचना और संचार प्रोदर्द की IST जो अभी RMSA के अधिन एक क्रिते को डेस वर्स में लॉंच किया गया था 2004 में ओपे का मुख्याले कहा है ओपे का मुख्याले विया नामे है भारत की पहली मानव चलित आंतरिच उरान का नाम क्या है मानव चलित आंतरिच उरान का नाम क्या है दोस्तों तो यह गगन यान है क्रितिम उर्वरक पहली बार डेल सताब्दी के दोरान नेमित किये गए थे तो यह हो जाए उनिसमी सताब्दी के दोरान किये गए थे पॉल्टिक्स अप जुगार दा कॉालिसिस हैंड़ुक के लिखा कौन है दोस्तों तो याद रखेगा यह सवा नकवी है सवा नकवी है दोस्तों दा कॉालिसिस हैंड़ुक के लिखा पॉल्टिक्स अप जुगार दा कॉालिसिस हैंड़ुक इन में से भारत के किस वैसराय ने निर्वाचित अस्तानिये सरकारी निकायों के सिजन की पहल की थी तो यह हो जायेगा दोस्तों लॉड रीपन होई थी वायो स्रक्षन एवं पर्दोसन अधिनियम के स्थापन उनिसो 81 होई थी दोस्तों प्रयावरन स्रक्षन अधिनियम 1986 वन जीव स्रक्षन अधिनियम 1972 वन आधिनियम जल स्रक्षन एवं पर्दोसन अधिनियम 1974 वायो स्रक्षन एवं पर्दोसन अधिनियम 1981 प्रयावरन स्रक्षन अधिनियम 1986 वन ये जीव स्रक्षन अधिनियम 1972 वन अधिनियम निफ्ट इसपातसियंत्र और सहयोगी देश देखिए भिलाई इसपात सेंद्र दोस्तों यह चारो जारकर में है यह भी सोवियल संग के सहयोग से बना है और दुर्गापूर इसपात सेंद्र पसी मंगाल में यह तिरतिय पंचबसी योजनाम बना है दोस्तों इसपात सेंद्र पसी मंगाल में दोस्तों यह तिरतिय पंचबसी योजनाम बना है तिरतिय पंचबसी योजनाम बना है सिर्फ यह तिरतिय पंचबसी योजनाम है बाकी तुनोंगर रिखेंघ पॉलिक्स ओप जुगार सव रहें कर दिकैं है और रूसint alors पॉर्फिल्ड माधुरी विजय लिखे हैं नेक्स्ट है रेलवे एंटी पीसी नोजर्णमरी 2021 किसको सरकेंट स्रिप्ट में जो कोशन पूछा गया था वो देखें दोस्तों पहला कोशन है वीडियो ग्राफिक्स एरे याने भी जी ए रंगीन ग्राफिक्स प्रदसित करने की एक परनाली है यह किसके दोरा विख्सित की गई है किसके दोरा दोस्तों यह विख्सित की गई है तो याद रखेगा ये IBM के द्वारा ये विक्सित की गई है IBM के द्वारा एक वयस्क मानव सरीर में हड्डियों की संख्यां कितनी होती है हड्डियों की संख्यां कितनी होती है 206 होती है दोस्तों GSLV का पुन रूप क्या है GSLV का पुन रूप याद किएगा Geosynchronous Satellite Launch Vehicle Geosynchronous Satellite Launch Vehicle है नेक्स्ट इस ब्रहमान में मोजुद परतीक वस्तो जो पदार्थ से निमित है उसे वेग्योनिकों ने क्या नाम दिया है दोस्तों वेग्योनिकों ने क्या नाम दिया है तो याद रखेगा द्रभी नाम दिया यानि मैटर नाम दिया है OCR का पुन रूप क्या है OCR का पुन रूप दोस्तों Optical Character Recognization है किस परकार की कोईले में कारवन की परतिसता मात्रा सरवादिक होती है तो यह हो जाएगे दोस्तों Anthracite किस परकार की कोईले में कारवन की परतिसता मात्रा सरवादिक होती है Anthracite चुई मुई यानि टच मी नॉट प्लांट जो होता है दोस्तों पोधिका वेग्यानी की नाम क्या है इंपोर्टेंट है मिमोसा पूडी का मिमोसा पूडी का नाम है मादा एनाफ्रीज मच्छर इन में से किस रोग का वहाक है दोस्तों तो यह है मलेरिया का वहा के मादा एनाफ्रीज मच्छा। किनसासी परदेश दादर वो नगर हेवेली से होकर परभावित होने वाली परमुक नदी कौन सी है। तो याद रखेगा दवन और गंगा है। दवन और गंगा। 1857 में अंगरेजों ने मुगल वन्स के अंतिन सासक डियास को सता से बरखास्त किया था। तो याद रखेगा अटल वियारी बाजपई। इन में से कौन भारत के एक राज की मुखमंदरी होने के सासत एक सुपर्तिष्टित आयो के अध्यक्ष भी थे। तो ये हो जागा दोस्तो बिंदे सुरी परसाद मंडल। इन में से कौन भारत के एक राज की मुखमंदरी होने के सासत एक सुपर्तिष्टित आयो के अध्यक्ष भी थे। पिंदे सुरी परसाद मंडल। आर्थिक विकास का एक अच्छा संके तक डैस में निरंतर विर्दी है। पुलवावा में आतंकी हमला कब हुआ था। इम्पोर्टेंट है दोस्तों। नेक्स्ट, भारत के सविधान के अनुसार संग के रक्षा बलों का पर्मुक कौन होता है, भारत के सविधान के अनुसार संग के रक्षा बलों का पर्मुक कौन होता राश्पती, भारत की पर्थम महिला राश्पती कौन थी, पर्तिभा पाटिल जी, भद्रावनिजीव अभ ये करनाटक में इस्तित दोस्तों करनाटक में भारत में स्वेत करांती मुलता किस राज से शुरू हुई थी स्वेत करांती ये गुजरा से शुरू हुई थी दोस्तों स्वेत करांती बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभ्यान के एक हिस्से के रूप में बालिकाओं के जुठ होकर सुतनता मिलने के बाद देश में नियोजित अर्थविष्टा की अस्थापना के लिए एक सहीवद प्रस्ताव का मौसदा तयार किया था। उस मौसदे को किस नाम से जाना जाता है दोस्तों। तो याद रखे कि दबॉम्बई प्लान। सन 1944 में भारत के बड़े उद्योग पतियों ने एक जुठ होकर सुतनता मिलने के बाद देश में नियोजित अर्थविष्टा के अस्थापना के लिए एक सहीवद प्रस्ताव का मौसदा तयार किया था। उस मौसदे को किस नम से जना जाता है द बंबई प्लान के नम से। डेश की हिंसक घटना के बाद गांधी जी द्वारा वो सव्यूग अंदुरन वापस ले लिया गया वापस ले लिया गया चोड़ी-चोड़ा। चोड़ी चोड़ा डेयस भारत का पहला सरक्षित वन है दोस्तों सत्पूरा राष्टी उद्यान सत्पूरा राष्टी उद्यान नेक्स्ट डेयस उनिसो पेटाली से युएन को लीग ओप नेशन्स से उत्राधिकारी के रुप में अस्तापित किया गया था तो ये होगा उलुवर कोटम है मिनाक्षी अंबर मंदिर है पदनाम पूरम पैलेस है दोस्तों नमक आंदोलन कम से कम तीन कारणों से उलेखनी था नेमर्खित में से कौन सा उन में से एक नहीं था दोस्तों बताए कौन सा नहीं था इंपोर्टेंट है तो इसका राइट आंसर हो लगी यह नहीं था बांकि सब था नहीं है दोस्तों यह पहली राष्टबादी गतिविदी थी जिसे महिलाओं ने बड़ी संख्या में भाग लिया था यह बिल्कूल सही है इस आंदोलन से अंग्रेजों को यह मौसूस होने लगा था कि उनका सासन हमेशा के लिए नहीं र अलजिरिया है वेनेजवेला नैजिरिया और अल्जिरिया हैं किसख़ गृू के नियंतरन पर सुपी संत्हाजत मियामीर ने अमरिस्तर में स्वण मंदिर श्री हर मंदिर सहीब की अधर सिला रखी थी तो यह हो जाएगा दोस्तों सीरी गृृँ अरजुन देव जी स्री हर्मंदिर साहिब की अधर सिला रखे थी तो स्री गुरु अर्दू अर्जुन देव जीन सहीत राष्ट अमेर्का का कौन सा राजी पहले रूस का भाग था तो ये हो जाएगा दोसो अलास्का सहीं तो राज अमिर्का का कौन सा राज पहले रूस का भाग था अलास का विसाल गिलहरी किस राज की राज की पसू है तो ये हो जाएगा दोस्तों महराष्ट विसाल गिलहरी किस राज की राज की पसू है महराष्ट की है आंत्रिक्ष में जाने वाली भारती मुल्की पहली मैला कौन थी तो कौन थी ये कलपना चावला थी आंत्रिक्ष में जाने वाली भारती मुल्की पहली मैला कौन थी कलपना चावला निम्न में से कौन सी 1973 से भारत में बागों की आबादी को वेवारी अस्तर पर बनाए रखने के लिए भारसरकार दोरा संचाली ती योजना है दोस्तों तो ये हो जाए प्रोजेक्ट टाइगर निम्न में से कौन सी 1973 में भारत की में बागों की आबादी को वेवारी अस्तर पर बनाए रखने के लिए भारसरकार दोरा संचाली ती योजना है प्रोजेक्ट टाइगर है The God of Small Things उपनियास किसने लिखा है तो ये लिखा अरुन्धती रहा है The God of Small Things उपनियास निम्लखित में से किसने सोदेसी आंदोलन के माध्यम से उपनियवेसिक सासन के लिए एक उदारवादी क्रमिक और प्रेरक दिष्टिकोन की वकालत की थी तो ये हो जाएगा दोस्तों गोपाल किष्ण गोखले क्या निम्रकित में से किसने स्वोदेसी आंदोलन के माध्यान से उपनिवेसिक सासन के लिए एक उधारवादी क्रमिक और प्रेरक देश्टिकोन की वकालत की थी गौपाल किष्ण गोखली एक किलो बाइट में कितने बाइट होते हैं तो ये एक हजार चोविस बाइट होते हैं आपको पता ही हैं एक हजार चोविस बाइट होते हैं और एक हजार चोविस किलो बाइट में एक एमबी होता है एक हजार चोविस एमबी बराबर एक जीवी होता है एक हजार चोविस जीवी बराव एक टीवी होता है दोस्तो, नेक्स्ट है अब देखिए इस सेट का important point। एक साईट है दोस्तों वनस्पती कि नाम वनस्पती। सेव का विग्यानिक नामे मेलस डोमेस्टिका निक्ट एक साइड एक कीट दोस्ते साइड होने वाली बीमारी घ्रिलू मक्य से देखिए हैजा अतिसार सुजाक कोड़ टैफाइड तपे दिखोता है मच्छर से मलेरिया फालेरिया डेंगु जवार पित जवार जपाणी इनसे फ्लैटिस होता है और सिंट फ्लाई से कलाजार और फूरे का रोग होता है खटमल से टाइफानस रिपलेशिंग जवार होता है उत्पाद है आंच्ट ग्रेकरणांति . अब देख़े. ही जब पुश्टक के शलमान रसदी तू यस एंडë मन्त एंड ट्वेंटी एट नाइट्स के लिख़ा के लिखा के अडा सलमान रसदी और एंग ट्रवीची लिख़ा के विनोद मेहतं अच्छा पुल कड़िदी करले इसके लेखक, नेक्ष रेलबे एंटीपेसी, दस जनवरी 2021 कि इसको फासिप्ट में जो कोशन पूछा गया था, वो देखिए दोस्तों, समान डेटा प्रकार के सलगन डेटा के एक सेट को क्या कहा जाता है, इसका इंपोर्टेंट, इसका राइट आवसर हो जाएगा, शमान डेटा प्रकार के सलगन डेटा को एक सेट को क्या कहा जाता है, कहा जाता है क्या कहा जाता है दोस्तों याद रखे गाशोड़ कहा जाता है स्चाओ्णिल की में से धातो को स्वेशो का जाता है नेमलखित में से किस उपकरण का उपयोग वSmnt-प्रud js to के माध्यान से मिर्दा की प्रकृतिकों रटा बढ़ने वाली फसने कहलाती है फलीदार फसने कहलाती है हमारी जीवा पर कौनसा अभी गरही इस्तित होता है दोस्तों तो याद कर रस संवेदी होता है इंपॉर्टेंट है याद रखेगा परतियक विडिक में बरी संख्या में निस्यधन इकायां होती है उन्हें डेस कहा जाता है क्या कहा जाता है तो विक्रानू कहा जाता है परतियक विल्यक में बड़ी संख्या में ने स्यदन इकाई यह होती है। उन्हें विक्रानू कहा जाता है। मानव शरीड की सबसबरी ध्हमनी कौन सी है। सबसे बड़ी धमनी दोस्तों महा धमनी है मानव सरीड की निम्रकीत में से कौन सा कलपक में परमानो अनुसंदान है तो अस्थापित अनुसंदान रियक्टर है तो यह है दोस्तों कामिनी ने मुलखीत मेंसे कौनसा कल्पक का में परमानु अनुसंदान है तो अस्थापित अनुसंदान रियक्टर है कामनी है निफ्ट हीद्धए का जो समंद कार्टियोलोजी से है वही समंद का deed से है किस से है दोस्तों तो याद रखेगा नेफ्डोलोजी से है निफ्ट सरकार के कुल वियाँ और रिइन को छोड़कर कुल परापतियों के बीच के अंतर को task कहा जाता है क्या खायत राजकोसिय घाटा, सरकार के कुल विया और रीन को छोड़कर कुल प्राप्तियों के बेच के अंतर कुड्यास का आजकोसिय घाटा, अर्दसुस्क जलवाईव परस्तितियों और अपक्रिस्ट मिटिम उगाई जाने वाली वह फसल जो खादी फसल के साथ साथ चा कि फसल भी है तो क्या है वो मक्कह है भारत 1972 में अपना पड़ी चालंग आरम करने वाले बोकारो इस्टिल प्लांट की अस्थापना किस देश र Wars से किया था यानी यू किस रा शक्या से किया था था बोकारो इस्टिल प्लांट Baptist पंचबसी योजनाम बना था नेक्स दोस्तों नियुयार्क में आइकोनिक मैडिसन स्क्वाइर गार्डन में कुष्टी करने वाले यह वाली पर्थम भारत्य पहलमान कौन बने या बनी दोस्तों तो यह हो जाएगा बजरंग पुनिया बजरंग पुनिया छित्रीय हवाई सं स्था और स्विधा जनक बनाने के लिए संचालीत योजना का नाम क्या है क्या है उलान नाम है दोस्तों उलान नितियायों के पहले अध्यच कहन थे तो इसका राइट आउंसर होगा नरेल मोदी थे दोस्तों नरेल मोदी नेक्स्ट इंटर्निशनल एटोमिक एनरजी एजनसी का सीजन किस वर्स क्या गया था किस वर्स क्या गया था उनिसो संतावण में क्या गया था निमलखित में से किसने संताल विद्रो और अठार संतावण की विद्रो के दोरन अंग्रेजों की सहायता की थी अंग्रेजों की साहिता के थी महराजा महताब चंद आंत्रीच अनुसंधान के लिए भारती राष्टी समीति का गठन कब क्या गिया दोस्तों त्यादर रखेगा 1962 में लोगपिडिये कालपनी को पनियास चंदरकांता की रचना किस ने किया था नमबर 1944 में संप्रादाइक समस्याओं पर गांधी जिन्ना चर्चा विफल होने के बाद एक नियाएक धाचे में संप्रादाइक समस्याओं की जांच करने के लिए गयर पक्षिय सम्मिलन की अस्थाई समिति दोरा कौंजी समिति नियूद की गई थी नमबर 1944 में संप्रादाइक समस्याओं पर गांधी जिन्ना चर्चा विफल होने के बाद एक नियाएक धाचे में संप्रादाइक समस्याओं की जांच करने के लिए गयर पक्षिय सम्मिलन की अस्थाई समिति दोरा कौंजी समिति नियूद की गई थी समिति इकोनोमी औभ पर्मानेंस के लिखा कोन है कोन है दोस्तों तो याद रखेगा जैसी कुमारप्पा है नेक्ट दूती पंजवसी विजना की रूप रेखा किस ने तयार की थी किस ने तयार की थी तो PC महलोब इस ने तयार की थी पर्तम हेराल्डोमल नेक्ट पिर्थुई सिकर समिलन के रूप में किसे जाना जाता है तो ये रियो सिकर समिलन को जाना जाता है इस्ट इंडिया कंपणी द्वारा किस वर्षनास थाई बंदोबस्त को अमल में लाया गया था तो ये होगा 1793 दोस्तों नेक्स्ट हैं कि रूप में प्रस्तावित किया जा रहा है भारती का मख्या मंदिर किस राज में इस्टित है का मख्या मंदिर दोस्तों ये असम में इस्टित है का मख्या मंदिर असम में इस्टित है मुगल कालीन परशीद गायक तानसेन किस भारती संकित सहली से समध रखते हैं तो यह होगा धुरूपल से Next Click of Rome के द्वारा The Limits True Growth का प्रकासन कब किया गया था तो यह हो जाएगा दोस्तों कब किया गया था 1972 में क्लब आफ रोम के द्वारा दा लिमिट्स ट्रू ग्रोथ का प्रकासम कब किया गया था 1972 में भूमी का ववा भोतिक विस्तार जिस पर फसले बोई और काटी जाती है उसे निमलखित में से किस नाम से जाना जाता है खादी पदार्थ वस्तर जेसे उतपाद एवा मनुरंजन जेसी स्विधा ये सेवाओं को उनके अंतिम उपभकताओं द्वारा खड़िदे जाने पर ड्यास कहा जाता है क्या कहा जाता है उपभोग वस्त में खाद पदार्थ वस्तर जेसे उतपाद एवा मनुरंजन जेसी सेवाओं को उनके अंतिम उपभकताओं द्वारा खड़ तरस्ताग्चित किया गया था भीम्रा अंबेदकर वारली लोकचित्रकारी किस राज की लोग कला का एक रूप है तो यह हो जाए दोस्तों महराष्ट वारली लोक चितरकाली किस राज की लोक कला का एक रूप है महराष्ट का एक रूप है दोस्तों नेक्स्ट अगर योजना और उद्देश है ग्राम उजला योजना ग्रामिन छित्रों में स्वास सुधार हैं तो यह चलाया गया दोस्तों ग्रामिन पडिवारों को ब्याज सबसिडी से हैं दोस्तों अब देखें दोस्तों कुछ मंदीर है कहां कहां है वो देखें कैदारनात मंदीर उत्राखण में हैं दोस्तों मंधिर अम्रिस्ट्र में दिलवारा मंदिर मॉंट आबू में और मिनाक्षि मंदिर तमिलाडू में महा कलेश्वर मंदिर दोस्तों उज्झेन में है नेखिने महाबोधी मंदीर बोध गया में है निख्ट अब इदर चितरकला है दोस्तों और यह किस रास्त समनी से वो दिखे Ma ineffective क लाप करा बिहार से समनी थे पिथूरा चितरकला घुज्रात नमद पर्देश वा करा चृत लौाँ क्लमी कारी चितरकला आंद पर्देश समनी दोस्तों निक्षब परमानों उर्जा सेंत्र और इधर इस्तिति है देखिए तरापूर परमानों उर्जाय सेंत्थेशन दोस्तों महराष्ट में रावत भाटा परमानु उर्जासेंद राजस्थान में नरोरा परमानु उर्जासेंद ये उतर पर्दिश में केगा परमानु उर्जासेंद करनाटक में काकरा परमानु उर्जासेंद गुजरात में काकरा परमानु उर्जासेंद दोस्तों ये गुजरात में कुड़न कुलम परमनु उर्जासियंत तमिलाडू में, कलपक्कम परमनु उर्जासियंत ये भी तमिलाडू में याद रखेगा सभी इंपोर्टेंट है नेक्ट एक साइड है केन, दुस्य साइड है अस्थान इसरो उपगरा अनुपरियोग केंदर कहा है बैंगलूरू में विक्रम सरावाई आंतरिच केंदर कहा है तुरुवननदपूरं में सतीज दवन आंतरिच केंदर कहा है स्रीहरी कोटा में आंतरिच अनुपरियोग केंदर कहा है अहमदाबाद में अंत्रिच अनुप्रियों के अंदर कहा हैं दोस्तों अहमदाबाद में, द्रव संचालीत पदती के अंदर कहा हैं महंदरग्री में, पर्मुक नियंतरन स्विधा के अंदर कहा हैं हसन करनाटक भपाल मद पर्देस में, राष्ट दूर सम्मेदी संस्तन कहा हैं हैं हिदराबा में अठार संतावन के नायक और चिद्र बक्त खां दिली के नायक थे दोस्तों बक्त कां दिली के नायक थे कुवर सिंग आरा के नायक थे कुमर सिंग दोस्तों आरा के नायक थे नाना साहिब ये कानपूर के नायक थे और मनी राम दिवान असम के नायक थे मनी राम दिवान लखनों के थे दोस्तों नायक बग्त क्रां दिली के नायक थे अठार संताबन की करांती का दोस्तों ये नितरित किया था कुमर सिंग आरा के नितरित किया था नाना साहिब कानपूर के नितरित किया था मनी राम दिवान असम में नितरित किया था बेगम हज़त महल लखनों मे निक्ष सवेधानी की प्रावधान और सुरोत है, वो देखँए मूलिक अधिकार लिया गया दोस्तों की अधिकार पत्र से राज की नितीने सक्ता तो लिया गया आईडिस के सविधान से राज की नितीने सक्ता तो लिया गया आईडिस के सविधान से मंत्री मंद्रीय सरकार लिया गया बेटीस सविधान से केंदराज समंद लिया गया कनाडा के सविधान से केंदराज समंद लिय गया कनाडा के सविधान से निश्रेलवे एंटीपीसी दस एक यानि दस जन्मरी 2021 को सकेंड शिप्टम जो को सनाया था वो देखिए बताइए इसका क्या अंसर होगा दोस्तों तो इसका राइट अंसर होगा ए नमर यानि सुक्ष में जीवो द्वारा खड़ाब किये गए भोजन को खाने से कोबोल का पुन रूप क्या है तो याद रखेगा इसका पुन रूप है common business oriented language common business oriented language देएस दो या अधिक पदार्थों का एक समांग मिसन होता है तो इसका राइट अंसर होगा विलियन देएस दो या अधिक पदार्थों का एक समांग मिसन होता है दोस्तों विलियन क्या क्या है वो देखिए टेडो फाइटा है दोस्तों टेडो फाइटा इस वर्ग के पोधों का सरीर जर तना और पत्यों में विभाजित होता है उसके बाद ब्रायो फाइटा भी है ब्रायो फाइटा जो होता दोस्तों इस वर्ग के पोधों का पादप वर्ग का उभेचर क कहा जाता ब्रायोप फाइंटा को और जिम्लों ऐस्पर्म भी है दोस्तों जिम्लों स फर्म में जैसे इस्प्रूस वा फर हो गया कोनी फर्स हो गया पाइनस हो गया तथा सएकस है ठीक है दोस्तों यदि बिल गेट्स की बात मानी जाती तो विंडोज ओपरेटिंग सिस्टम को किस नाम से जारी करने की योजना थी दोस्तों याद रखिएगा यह होगा इंटरफेस मेनेजर यदि बिल गेट्स की बात मानी जाती तो विंडोज ओपरेटिंग सिस्टम को किस नम से जारी करने की योजना थी इंटरफेस मेनेजर के नम से नेश्ट मीना मता कन्वेंशन को किस भारी धातों के उत्सजन पर धियान दिलाने के लिए 2013 में जपान में आयोजित किया गया था तो ये होगा दोस्तों पारा मीना मादा कन्वेंशन को किस भारी धातों के उत्सरचन पर धियान दिलाने के लिए 2013 में जपान में आयोजित किया गया था पारा पैनेसिलिन की खोज किस ने की थी पैने सीलिंग की खोज दोस्तों अलेकजंडर फ्लेमिन ने की थी निक्स्ट है अस्थानिक प्रजातियां पोधों और पसों की वे प्रजातियां है जो ड्यस हैं तो ये होगा दोस्तों एक विसेस छेत्र में पाए जाती है भारती नाभी के कारिकरम का जिनक किसे माना जाता है किसे माना जाता है डाक्टर होमी भावा को भारती नाभी के कारिकरम का जिनक किसे माना जाता है डाक्टर होमी भावा को मना जाता है नेक्सट है कौन सा सरकारी संगतन भारती पर्ति भूती बजार में से क्रिय सवी निवे ने किया था दोस्तों प्राचिन समय में किसी वेक्ति को किसी वेक्ति को वस्तु के साथ तोला जाता था और उसी भार मातरा के समान उस वस्तु को दान कर दिया जाता था इस पर्था को क्या कहा जाता था दोस्तों इस पर्था को तूला भार कहा जाता था तूला भार याद र बिहार और नेपाल के मितला चेतर में किस भारतिये कला रूप का परचलन है भारतिये कला रूप का परचलन है दोस्तों मधुवानी पैंटिंग मधुवानी पैंटिंग नेक्ष दोज़ार बीस में इंडियन प्रिमेर लिंग आईपियल का कौन सा संस्क्रन खेला गया कौन सा संस्क्रन दोस्तों तेरमा संस्क्रन दोज़ार बीस में इंडियन प्रिमेर लिंग आईपियल का कौन सा संस्क्रन खेला गया तेरमा संस्क्रन ख हैं यह नहीं है संदूर राश्ट्रोध ये पाकिस्तान के खेवरदर्रा के पास इस्ति थे दोस्तों में झाल पक्रम राश्ट्रोध्या भारत मीं है नि regulatory तो झाल के नाम से जाना जाता था विद省 की समरेतन लिमिटेट को, किस नवरतन कंपणी को वीजाग इस्टिल के नام से जाना जाता था, तराष्ट इस्पाद निगम लिमिटेट को जाना जाता था, भारत और पकिस्तान के बेच उनिज़ साथ में हुई सिंधु जल संदि, पर किस सहर में हस्ताक्चर किये गए हैं, तो ये हो ज पुटभ चंग का मकवरा नहीं है पुतर पर्दे से निमर्कित में से कौन सा समारक नहीं है सबतर जंग का मकवरा दोस्तों नहीं है बाकिस अब ताजमाल यह सारनात का अस्तुप है वर्ला इमाम बरा है निम्रकित में से कौन से नदी अफिरका में नहीं है, आप्शन के नुसार, तो अमेजर नदी ये अफिरका में नहीं है दोस्तों, अमेजर नदी ये याद कि पेरो में एंडीत प्रवस्य इसका उद्गम होता है दोस्तों, अमेजर नदी का, ये नहीं है वहाँ, ठीक है अफ यह है कौन सा पटिका भारतों स्रीलंका को अलग करता है कौन सा पटिका अलग करता है भारतों स्रीलंका को तो याद रखेगा पाक जलडूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूर निम्लकित मेंसे किसे भार्दी सुतनता के पाले यूद के तोर पर जाना गया था तो यह हुझा आगा दोस्तों 1857 का बिद्रो किस देश में दुनिया का सबसे लंबा लिखी समिधाण है तो यह है दोस्तों भारत में यह पता ही है इंग्लिस चेनल तेर कर पार करने वाली पहली महला कौन थी उसका नाम था गट रूड एडरले नेक्स्ट निमलकीत मैं से कौन सी घटना 3750 की प्लासी की लडाई में अंग्रिजों की जित के बाद घटी तो ये हो जाएगा दोस्तों British East India Company के वेपार का विस्तार Next World Wide Wave में पंजी कृत पहला डोमीन नाम क्या है तो www.symbolics.com www.symbolics.com Next निम्लकित में से किस ने स्वधेशी आंदोलन के माध्यन से उपनिवेशिक सासन के उगरवादी विरोध का वकलत नहीं की तो ये हो जाएगा दोस्तों गोपाल किष्ण गोखले नहीं की लाल अलाजपतराई किया था बाल गंगाधर तिलक किया था विपींचंदर पाल किया था मतलल लाल बाल किया था लाल बाल पाल लेकिन गोपाल दोस्तों नहीं किया था या देखे गोपाल किष्ण गोखले नहीं किया था अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी एक ग्यारा जनवरी दोजाड़ी किसको फर्स सिप्म जो को सनाया था वो देखी आधनिक विदू जनरेटर डेस सिधान्त पर कारी करते हैं किस सिधान्त पर दोस्तों ये कारी करते हैं तो इसका राइट अंसर क्या होगा तो याद रखेगा इसका राइट अंसर हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल C नमर यानि विदू चुमक के प्रेरण के सिधान्त पर कारी करते हैं गर्ने के पोधे डेस को रसानिक उर्जा में बदलने वाली प्रभावी परिवर्तन कों में से एक है तो ये क्या होगा दोस्तों इसका अंसर तो बिल्कुल B नमर यानि सुरी के प्रकास सवसंजयोजक बंद दो परमानों के बीच इलेक्टरनों के सहज़दारी के प्रिणाम सुरूप निर्मित होते हैं ताकि दोनों पूरी तरह से भरे हुए डेस कोस को प्राप्त कर सके तो ये दोस्तों बाहतम कोस को प्राप्त कर सके बाहतम कोस को प्राप्त कर सके बाहतम हो डेस कहा जाता है आपके क्या कहा जाता है दोस्तों तो याद रखेगा समंजन कहा जाता है समंजन next है किसानों की तोचा को किट ना सकों के परभाव से बचाने के लिए डेस द्वाय एक ट्रोपिकल जेल विक्सित किया गया था एस्टेम जेल विज्ञान और पुनर योजी चिकिजा समस्तन के द्वारा निमिकित में से कौन सा एकल चिप अधारित उपकरन है जो अपने आप में एक पुन प्रोसेसर है और अंक गनित और तरकी के संचालन करने में सक्षम है तो यह हो जाए दोस्तों Micro Processor मिट्डी का तेल लाल्टेन की बच्ती में इन में से किस गुण के कारण उपर चरता है किस कत्व के कारण दोस्तों यह उपर चरता है किसकत्व के कारण रक्त डैस उत्तक का एक परकार है रक्त स्योंजी उत्तक का एक परकार है दोस्तों गितात्मक कविता माई मदर एट 66 किस ने लिखा है 66 तो कमला दास ने लिखा है दोस्तों इन में से किसे भारती सिनेमा के जनक के रूप में जाना जाता है तो दादा साहिब फालके को भारती सिनिमा की रूप में जाना जाता है नेक्स्ट अंतर राज विवादों में समन्निवे के लिए भारत के समिध्धान के निमलखित में से किस अनुचित के तहत एक अंतर राज प्रिशत का गठन किया गया है तो यह हो जाए अनुचित 263 क्या अंतर राज विवादों में समन्निवे के लिए भारत के समिध्धान के के निमलखित में से किस अनुचित के तत एक अंतर राज जीए प्रिशत का गठन किया अनुचित 263 साची अस्तुप डैस सहर के पास इस्तित्य साची अस्तुप भपाल के पास इस्तित्य दोस्तों साची अस्तुप 1991 में ब्राजिल में आयोजित हुई United Nations Conference on Environment and Development को किस नाम से जाना जाता है तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों पिर्थवी सीकर संविलन के नाम से जाना जाता है यू एन के आटमे महासची बान की मून मुलता कहां की निवासी थे बान की मून तो यह दचिन कोडिया की निवासी थे दोस्तो बान की मून निम्लखित में से किसने टिपनी की थी कि दचिन अफिरका ने महत्मा गांधी को बनाया था तो याद रखेगा तो चंदरन देव नेशन ने किया था निम्लखित में से किसने टिपनी की थी कि दचिन अफिरका ने महत्मा गांधी को बनाया था चंद्रन दिव नेशन ने किया था भारत में किंग जोज पंचम और कुईन मेरी की स्वागत के लिए 1911 में गेटवे ओप इंडिया को प्रमपारीक डैस सेली में बनवाया गया था तो इंडो सार सेनिक में बनाया गया तो गुजरात इस्तित जुनागड के गिर्नार पहाणियां डैस आमों की किस्म के लिए ये परसीद है तो ये हो जाया के सर के लिए दोस्तों परसीद है गुजरात इस्तित जुनागड के गिर्नार पहाणियां डैस आमों की किस्म के लिए परसीद है के सर के यह परसीद है निमलकित में से कौन सी e-shopping वेब साइट नहीं है e-shopping वेब साइट नहीं है तो www.twitter.com नहीं है बाकिस सब है www.paperpeer.com है www.flipcart है www.jebong.com यह सब है लेकि www.twitter.com नहीं है दोस्तों क्योंकि यह एक social media site है दोस्तों निष्ट आंतराष्ट्य के परवणु उर्जाइजिस कि अस्थापना किस वर्ष की गई थी उनिसो संतावण में एक अलंग संकाय के रूप में माइक्रो या माइक्रो एकोनोमिक्स के संस्थापक जनक के रूप में किसे जाना जाता है। तो ये हो जाएगा दोस्तो अगस्थ उनिस्थापक जनक के रूप में किसे जाना जाता है। दुनिया की बाकी देशों के साथ किसी एक देश के लेंदेन को संक्षिव में बताने वाले खातों के समूं को डैस कहते हैं। क्या कहते हैं तो याद के भुकतान सेस कहते हैं। बंगाल के नवाव सिराज दोला प्लासी की लराय में किस वर्स हारे थे। किस वर्स हारे थे। 1757 इसी महारे थे। 1929 के महमंदी दा ग्रेट डिप्रेशम ऑफ 1929 इनमें से किस छेत्र में शुरू हुई थी। राष्टि करन के बाद इंपरियल बैंक ओप इंडिया। का नाम बदल का भारती एस्टेट बैंक कर दिया गिया भारती एस्टेट बैंक कर दिया गिया उनिसो पचपन वर्स उनिसो पचपन में राश्टिकरन के बाद इंपरियल बैंक ओप इंडिया का नाम बदल का भारती एस्टेट बैंक कर दिया गिया 1905 वर्ष ड्यास में 36 गाट उतराखन और झारकन राजयों का गठन हुआ था तो यह 2000 में वर्ष यह 25 год उतराखन और जारकन राजयों का दोस्तों के अठ्वा था अर्थसास के संदर्व में SLR का पूर्ण रूप क्या है, SLR का पूर्ण रूप क्या है, तो या देखे कि Statutory Liquidity Ratio, Statutory Liquidity Ratio इसका फुलपर्म होता है, SLR का, यानि Statutory याद रखेगा, Statutory Liquidity Ratio दोस्तों, इंपोर्टेंट है याद रखेगा, अब देखे कि कुछ का स्वाट फॉर्म है, वो याद रखेगा, CRR ये स्वाट फॉर्म है, इसका फुलपर्म होता है, Cash Reserve Ratio, IFSC, IFSC का फुलपर्म होता है, Indian Financial System Code, Indian Financial System Code, और NEFT का पुनरूप होता है, दोसों, National Electronic Funds Transfer, NEFT का फुलपर्म होता, National Electronic Funds Transfer, RTGS का होता है, Real Time Gross Settlement, Real Time Gross Settlement, अब हम लोग पढ़ेंगे, Railway NTPC, 11 जनमरी 2001 को, 2021 को, सकेंड स्रिप्ट में जो कोशन पूछा गया था, वो देखे, मैगनेसियम के लिए पर्युक्त पर्ति क्या है, मैगनेसियम के लिए, तो मैगनेसियम के लिए क्या है, दोस्तों, तो याद रखिये, इसका राइट उसर होगा, Mg, आपको बता दू, Mg यानि मैगनेसियम, इसका Atomic No.12 होता है, दोस्तों, एक नाम और एक ओदित्य रसारिक पर्तिक होता है, विटी कल्चर क्या है, विटी कल्चर क्या है, तो एक अंगूर की खेती है, दोस्तों, विटी कल्चर, अंगूर की खेती, PSLV का पुनरूप क्या होता है तो याद रखिया का PSLV का पुनरूप होता है Polar Satellite Launch Vical Ending Machar इन में से किसका वहाख है? Ending Machar तो याद रखिया डेंगू का वहाख है दोस्तों Ending Machar डेंगू का वहाख है रेगिस्तान में यात्रियों को अकसर पानी फेले होने का द्रिष्टी भ्रह्म होता है जहाँ वास्ता में कुछ नहीं होता है इसे क्या कहा जाता है दोस्तों तो याद रखिया इसे मिर्ग मरीची का कहा जाता है निमलखित में से कौन सा मरुवस्तल भारत में इस्तित नहीं है कौन सा नहीं है तो यह सिंदो घाटी का मरोस्तल भारत में स्थित नहीं है इस पिती घाटी सित मरोस्तल है थार मरोस्तल है कच का रन भी है दोस्तों नेक्ट विस्व मरोस्तली करन और सुखा रोग थम दिवस किस दिन मनाया जाता है किस दिन मनाया जाता है तो याद रखे है 17 जुन को विस मरु अस्तली करन और सुखा रोग थम दिवस किस दिन मनाया जाता है 17 जुन को मनाया जाता है एपल कंप्टर के से स्थापक कौन थे? तो याद रहें, स्थिब जोब्स थे एपल कंप्टर के स्थिब जोब्स दिसंबा निंसों निंस्ट्िसमें लाहोर में, आविभी। कंग्रेस का वार्षिक आडिवेशन इनमें से किस वज़़ा से महत्पून था? इंपोर्टेंट है याद रखेगा साजहां की बेटी डेष ने साजाना बाद याने दिली में स्थापित नई राजधानी की कई वास्तों सिल्प प्रियोजनाओं में भाग लिया था तो यह होगा दोस्तों जहां आरा ने भाग लिया था एसिया का सबसे बड़ा उध्यान इंद्रागांधी मेमोरियल ट्यूलीप उध्यान किस सार में इस्तित है किस सार में इस्तित है स्री नगर में दोस्तों ये इस्तित है भावा परमानु अनोसंधान केंद्र का पुर्व नाम क्या था इसका पुल्व नाम क्या था तो याद रखेगा परमानु उर्जा परतिस्ठान ट्रामबे इसका पुल्व नाम था दोस्तों यानी C नमर इसका होगा निमलखित में से कौन सा दुनिया का सबसे लंबा पेर है सबसे लंबा पेर है दोस्तों तो वो है Redwood Redwood सबसे लंबा पेर होता है निमलखित में से किस कमपणी ने 2005 में वेक्तिकत कम्पीटर बनाना बंद कर दिया था तो ये हो जागा दोस्तों IBM बन कर दिया था निमलखित में से किस कंपनी ने 2005 वेक्तिगत computer बनाना बन कर दिया था IBM Fortron का पूर्ण रूप क्या है Fortron का पूर्ण रूप है दोस्तो Formula Translation Fortron का पूर्ण रूप क्या है Formula Translation नाम है सहींतर राश्षतरक्षा परिष्छत में DAS है क्या है तो याद रखेगा 5 अस्थाई और 10 अस्थाई सदस्य है दोस्तों विशस्वास अगर्थन WAHो का मुख्याल हैं कहाँ इस्टित हैं निर्सर्म सिक्षा अब यान भाड़ सरकार का एक पर्मुख कारिकरम है जिसके थाथ डैस के आयो वर्की बच्चों को मुप्त एवं अनिवारी सिक्षा परदान किये जाने का को उनका मोली का दिकार घोशित किया गिया है दोस्तों इंपोर्टेंट है तो यह होगा 6-14 वर्स के बीच इनमें से कौन सा अठार सुतिरपन में अंग्रेजो द्वारा भारत के लिए किये गए सबसे महतपूर योगदानों में से एक है जिसमें लोगों को लंबी दूरी की यात्रा करने में सक्षम बनाया है बताइए क्या होगा दोस्तों तो बिल्कुल रेल मार्ग इनमें से कौन सा अठार सुतिरपन में अंग्रेजो द्वारा भारत के लिए किये गए सबसे महतपूर योगदानों में से एक है जिसमें लोगों को लंबी दूरी की यात्रा करने में सक्षम बनाया रेल मार्ग दवाई टाइडर नामक उपनियास के लेखक कोन है तो अर्विन अडिगा है अर्विन अडिगा पर्थम पंजबसी योजन डैस में भार सरकार ने देश की अर्थवेश्था को गरिवी के चक्र से बाहर निकालने समधी प्रियास किये हैं तो यह हो जाएगा दोस्तों 1951 से पर्थम पंजबसी योजन डैस में भार सरकार ने देश की अर्थवेश्था को गरिवी के चक्र से बाहर निकालने समधी प्रियास किये 1951 से चपपन सजदिय पर्णाली में राष्टपती द्वारा विधाई नियाईक एवं अपातकालिन सक्तियों का उप्योग वास्तर मे किया जाता है भारतिय राष्ट कंग्रेस आई एंसी के इन में से किस अधिवेशन में पहली बार राष्टगान गाया गया था पहली बार तो याद रखिएगा 1911 के कोलकाता अधिवेशन में भारतिय राष्ट कंग्रेस आई एंसी के इन में से किस अधिवेशन में पहली ब गांधी जी का डेस के खिलाप अभियान प्रेस पर बेटी संसर्शीप और पेसी के बिना नजरबंदी के जवाम में था रॉलेक्ट एक्ट विशु प्रियावरन दिवस कम मनाया जाता है विशु प्रियावरन दिवस तो 5 जुन को विशु प्रियावरं दिवस मना जाता है 5 जुन को कौन सा विटामिन रख्त का थका जमने के लिए आवसक प्रोटीन और केलसियम को सेक्रिय करता है तो ये हो जगा विटामिन के कौन सा विटेमिन रख्त का थका जमने के लिए आवसक प्रोटीन और किलसियम को सिक्रिय करता है विटेमिन के नेक्ष्ट अधिक उचाई वाले छित्रों में बर्ब की सफाई नेमन में से किसके द्वारा की जाती है बर्ब की सफाई तो सीमा सरक संगठन के द्वारा अधिक उचाई वाले छित्रों में बर्ब की सफाई नेमन में से किसके द्वारा की जाती है अपनी भूमी पर वानिजीक और गैर वानिजीक उदेशों के लिए विरिक्ष उगाते है तो यह हो जाएगा दोस्तों, क्रिसी वानिकी, डैस वा प्रिक्रिया है जिसके तहत किसान अपनी भूमी पर वानिजिक और गैर वानिजिक वो देशों के लिए रिक्ष उगाते हैं, क्रिसी वानिकी, क्रिसी वानिकी नेक्ट इनमें से कौन सी संस्ता भारत में बीमा उद्यों को विन्यमित करने बढ़ावा देने और उसका क्रमिक विकास सुनिशित करने के लिए जिम्मेदार है तो ये हो जाएगा दोस्तों तो IRDAI इन में से कौन सी संस्ता भारत में बिमा उद्योग को विन्यमित करने बढ़ावा देने और उसका क्रमिक विकास सुनशित करने के लिए जिम्मेदार है तो IRDAI पर्धरमंतिर नरे दिमोदी दुबारा विमुदरी करन नोट बंदी की घोसना कब की गई थी? नोट बंदी की घोसना आठ नावंबर 2016 लगो की गई थी? नहीं है तो कौन सी नहीं है? मुदरा इस्पिती नहीं है दोस्तों निरक्षरता है, बाल विवा है और वो क्या अस्प्री सित्ता है? एक समाज सुधारा के रूप में गांदी जी का मनना था कि भारतियों को समाजिक बुराईयों से छुटकरा पाना चाहिए निमलकित में स कौन सी समाजिक बुराईयां नहीं है? मुदरा इस्पिती नहीं है निमलकित में से कौन सा सहर मदपरदेश में नहीं है? और वो है दोस्तों कारेपाली का सरकार का वहा अंकोंसा है जो मुख्य रूप से करोयानियन और परशासन समंदी कारियों का निर्वहन करता है कारेपाली का करता है दोस्तों याद रखेगा और इसे सेट का important point देख़िए मरकरी आपको पता है इसका symbol होता है SG इसका atomic number होता है मरकरी का 80 दोस्तों सोना का ये यू जिसको औरम कह जाता है और इसका जोत्रों एटोमिक नमबर होता है 79 इसका एटोमिक नमबर होता है लेड यानी सिसा सिसा का एटोमिक नमबर होता है दोस्तों कितना बेरासी होता है सिसा का और सोडियम का एटोमिक नमबर कितना होता है दोस्तों याद रखेग यह सभी को याद रखिएगा दोस्तों नेक्स्ट एक साइड रोग है दूसरे साइड कवक जिवानु है सुजाक रोग गोनो कोकस गोनो रोही के कारण होता है सुजाक रोग गोनो कोकस गोनो रोही के कारण होता है टिटनस बेसिलस टेटिनी के कारण होता है प्लेग बेसिलस पेस्टिस के कारण होता है यह जा विब्रियो कोलेरी के कारण होता है विस्व आद्रभूमी दिवस दो फरवरी को मना जाता है विस्व वन दिवस 21 मार्च को मना जाता है विस्व जल दिवस 22 मार्च को मना जाता है पिर्थु दिवस 22 अप्रिल को मना जाता है ओजोन प्रत स्रक्षन दिवस 16 सितंबर को मना जाता है भारत के पर्मुक उद्यान के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे लाल बाग, लाल बाग कहा है बैंगलुरू में, लाल बाग कहा है दोस्तों बैंगलुरू में, साली मार बाग कहा है स्रीनगर में, बूद जेंती पार कहा है नई दिली में, बूद जेंती पार कहा है दोस्त चंडिगर में निसांत बाग कहा है स्री नगर में निसांत बाग कहा है दोस्तों स्री नगर में सिकंदर बाग कहा है दोस्तों सिकंदर बाग लखनों में सिकंदर बाग कहा है लखनों में अलफ्रेड पार्क कहा है दोस्तों इलहाबाद में इंपोर्टेंट काभी लालबाग सालिमार बाग सीरनगर में, बूल जैंती पार्क नई दिली में, विरिंदाबन गार्डन मेसुर में, मुगल गार्डन नई दिली में, रोग गार्डन चंडिगर में, निसांत बाग सीरनगर में, और सिकंदर बाग लखनों में, अलफ्रेड पार्क इलहाबाद में है, निश् जरलीना का निवानवर्ष से 1971 पुर्णिवावन का निवानवर्ष से 1972 द्रोग का निवानवर्ष से 1980 नेक्ट मैनबुकर प्रुसकार पने वाले भारती है देखे भारती लेखक वो उनकी पूस्तक जो मैनबुकर प्रुसकार पाए हैं बहुत ही इंपोर्टेंट है यह विएस नैपल मेंद्बुकर पुरुषकार पाये हैं तो याद रखे इन अप्फ्री एस्टेट के लिए 1971 मेंसे मेंद्बुकर पुरुषकार दिया गया और उन्धती राय दो गॉर्ट ऑफे समल्टिंस के लिए 1997 मेंसे मेंद्बुकर पुरुषकार मिला था रुन्धती राय को दो गॉर्ट ऑफे समल्टिंस के लिए 1997 में मेंद्बुकर पुरुषकार मिला था सिल्मान रश्दी को मिर्नायर चिल्यन के लिए 1981 में मेंद्बुकर पुरुषकार मिला था किरंद्यसाई को दा इन हेरिटेस ऑफ लॉस 2006 के लिए मेंबुकर पुरसकार मिला था दोस्तों अब हम लोग परहेंगे रेलवे एंटी पिसी बारे जनवरी 2021 को फस्रिप्ट में जो कुस्सन आया था वो देखिए निमलखित में से क्या नाविके उर्जा उत्पादन का परमुख खत्रा है तो यह है भंडारन और परिकिर्णन भंडारन और परिकिर्णन सरकरा को अलकोहल में परिवर्थित करने की परिकिर्या निमलखित में से क्या कहलाती है तो यह किनवन कहलाती दोस्तों किनवन छोटी आत के आंत्रिक दिवारों पर अंगली लुमा सरचना पाई जाती है क्या कहलाती है ये क्या कहलाती है तो ये कहलाती है दोस्तों वीली कहलाती है चोटी आनत के आंत्रिक दिवारों पर अंगली नुमा सरचना जो पाई जाती है उसे वीली कहा जाता है और ये वीली चोटी आनत में अब सोसन छित्र को बढ़ाने का कारी करता है दोस्तों विली निम्रखित में से कौन सी उनस्पतियों में पर्चन परजनन अंग होते हैं यह किस्मी होते हैं तो यह होते हैं दोस्तों जल तप्तिया में जल तप्तिया में होते हैं निम्लखित में से कौन सा भारत का सबसे पुराना नाविकिये अनुसंधान रियक्टर है सबसे पुराना तो यह दोस्तों आपसरा आपको पता ही आपसरा 1956 में इसके अस्थापनों हुआ था नेक्स निम्रकित में से कौन सा सब्द पसु बेभार के जेविक अंधियन का सबसे अच्छा वर्णन करता है तो वो करता है यह दखेगा इथोलोजी एथोलोजी एक मानक पेवाने वाले आधुनिक मरकरी थर्मामेटर का विसकार किस ने किया था किस ने किया था डेनियल ग्रेवियन फोरेन हाइट ने किया था यानि फोरेन हाइट ही ने किया था दोस्तों सारजनी के चेतर के P.S.E. का कुछ हिसा बेचकर सारजनी के चेतरों के चेतर के निजिकरन की पर करिया को किस नाम से जाना जाता है किस नाम से विन्वेस के नाम से जाना जाता है तो कोन भाहरत से अलग होता है दोस्तों स्रिलंका ये भाहरत से अलग होता है बुकरपुशकवार जितने वालिपाली भारतिय महला का नाम निम्लिकित मेंसे क्या है तो यह अरुंधती राय है दोस्तों Sir Williams Jones ने DAS में सियाटिक स्टाइसी की अस्थापना की थी तो यह की थी दोस्तों 1784 में 1784 में की थी निम्लिकित मेंसे किस में जेनेटिक इंजिनिरिंग स्वामिल है जीन करांती में दोस्तों निम्रखित में से कौन सा असमारक किंग जॉर्ज पंचम और कुईन मेरी का भारत में स्वागत करने के लिए बनवाया गया था जो गुजराती सेली से प्रभावी था गुजराती सेली से गेटवे ओफ इंडि निम्रखित में से कौन सा असमारक किंग जॉर्ज पंचम और कुईन मेरी का भारत में स्वागत करने के लिए बनवाया गया था जो गुजराती सेली से प्रभावी था गेटवे ओफ इंडिया नादिसा ने डेयस में भारत का हमला किया था और दिली में लूट पाट की थी नादिसाने तो याद रखेगा 1749 सिस्वी में 1749 सिस्वी में पूस्तक बहरूपी गांधी किसने लिखी है किसने लिखी है दोस्तों तो याद रखे अनुबंदो उपाधिया लिखी है अनुबंदो उपाधिया ने लिखी है नेक्स्ट केरल में मोपला बिद्रो मलावार ब स्थिथे दोस्तों आजनता की गुफाएं भारतिय निर्वाचन आयोग के अनुसार राजनितिक दल चुनापुर्व किस अबदी में अपना घोसना पत्रचारी नहीं कर सकते हैं तो यह नहीं कर सकते दोस्तों है तो 1620 किलोमेटर की है 1620 किलोमेटर कंप्यूटर और इंटरनेट के छित में डेवलू 3C का पुन रूप क्या है डेवलू 3C का पुन रूप वर्ड वाइव वेव कंसूर्ट्रियम है दोस्तों भार सरकार द्वारा जलकरांती अभियान किस वित्तिय वर्ष के दोरण राय भोई कितलवंडी वर्तमान नंकाना सही में डेस में हुआ था तो याद रखेगा ये 1469 इसलिम हुआ था 1469 में सोलमी लोकसभा के अध्यच का नाम क्या था सुमित्रा महाजन याद रखेगा सुमित्रा महाजन इसका नाम था नेक्स्ट भारत में दो सदनों लोकसभा और रासभा द्वारा प्रस्तुत और पारित किये गए सभी विधयक डेस के अनुमोधन के बाद ही लागू हो सकते हैं तो ये होगा दोस्तों राष्टपती भारत में दोनों सबनों लोकसभा और रासभा द्वारा प्रस्तुत और पारित किये गए सभी विधयक डेस के अन मेरा बिंदु मना जाता है मरियाना खारी एम आर्टीपी अधिनियम 1979 में निमलखित में से एम आरा एम आर्टीपी का कौन सा पुन रूप सही है कौन सा पुन रूप दोस्तों सही है तो इसका राइट अंसर होगा बिलकुल याद रखेगा भारती समीधान के नुसार पंचाहत सदसी होने के लिए आवसक नियुनतम आयू कितनी है आवसक नियुनतम आयू 21 साल है नेक्स्ट है इस ही हम हुई थी दोस्तों 1995 में निश्ट इनमे से कौन सा एक देस भुदपुर्व USSR का हिस्टा नहीं था तो यह दोस्तों फिल्लेंड नहीं था रूस था जर्जिया था और मालडोवा था लेकिन फिल्लेंड दोस्तों नहीं था इस रो ने IRS डेटा प्राप्त करने के लिए अपने अंटर्टिका के भारती इस्टेसर में डेस की अस्थापना की है, किस की अस्थापना की है दोस्तों, तो यह AGEOS की, AGEOS की, निमिलकी दिमें से किस अलाज में परसित सुरी मंदिर इस्थित है, परसित सुरी मंदिर दोस्तों यह उडिसा में इस्थित है, याद गया नेशो हमाए ट्रॉम में अस्थापित किया गया था एनएसी में किया था रिश्त्र KP California नेशनल अंडियान मतलं कांग्रेस सरिस्का राश्टी तृए दूसरा है दोस्तों यह National Informatics Center है NIC और आपको पता ही है वो भारती राष्ट कंग्रेस की अस्थापना 1885 हुगा था वो दूसरा है सरिस्का राष्ट उध्यान डैस में अस इस्तित है सरिस्का राष्ट उध्यान यह राजस्थान में इस्तित है दोस्तों एकसल में दाई और सक्रिय सेल के साथ चेनित सेल को भरने के लिए किस सरकट कुझी का उपियोग किया जाता है तो यह होगा दोस्तों कंट्रोल प्लस आर का किया जाता है Ctrl प्लस R का Next Richter निर्मान वर्श Apsara 1956 में निर्मान हुआ था Cyrus का 1960 में निर्मान हुआ था Jarlina का 1961 में निर्मान हुआ था दोश्तों और पूर्णिवाँ वन का 1932 में निर्मान हुआ था Draug का 1885 में निर्मान हुआ था Next अभिसकार और यंत्र है वायो दाप मापी के विस्कार हैं दोस्तों याद रखे टोरिंसली यानि एवो गलिस्ता टोरिंसली है दोस्तों वायो दाप मापी के विस्कार है सिमेंट के विशाणINE Sab Eleven है डीजल एंजन के है, रिडॉल्प डीजल पिस्तोल के हैं दोस्तों सेमवल कोल्ट और तार के हैं सेमवल मोरस तार के हैं दोस्तों सेमवल मोरस है मलक्का जलसंदि अन्दमान सागर एबां दचिंचिंसागर को जोड़ती है इंपोर्टेंट है दोस्तों ये नेक्स लेखा की कृणिती और वर्स वियस नेपॉल की कृणिती है तो इन अफ्री एस्टेट 1971 में किया था इसकी मतलब इसको लिखा था तो वियस नेपॉल के इन अफ्री एस्टेट सलमा रजदी का Midnight Children The God of Small Things अरुंधती रहा है अरुंधती रहा है 1997 यह सभी को दोस्तों मान यह दूसरा है किरन देशाई The Inheritance of Loss किरन देशाई The Inheritance of Loss इसके लेखा के हैं दोस्तों किरन देशाई और White Tiger का अर्विन अटिगा 2008 में In a Free State Midnight Children The God of Small Things अरुंधती रहा है The Inheritance of Loss किरन देशाई White Tiger अर्विन अडिगा यहाद रखे हैं दोस्तों संस्तापक और स्थापना वर्स आत्मी सभा के संस्तापक ने दोस्तों राजा रहा मोहन दाए कब तो 815 एसे में क्या था संती और स्थापना क्या था सरसयद हमद खाने आत्हार सो चों सटीमें समाज की स्थापना क्या था जोतिवाठले ने 1873 में अत्मी सभा के अस्थापना क्या था राजा राम मोहन दाए ठीक है तत्वोधनी सवाज का दद्देवेन नौथ टाइगोड और इसके बाद सैंटिफिक सोसाइटी का सरसयद अहमाद खां सत्य सोदक समाज का ज्योतिवा फूले दोस्तों नेक्स्ट है पूस्तके हैं समाचार पत्रें लेखक और संपादक हैं देखिए बंदी जीवन सचिंदर नाथ सन्याल भारत भारती मेथली सरंगुप्त निल दरपन दिन बंदू मित्र संबाद कोमुदी राजाराम होंडा है इंडिया फो इंडियांस चितरंजन्दास आंदोलन है समय है दोस्तों या देखि तेलंगना अंदोलन भाता उनिसेयालीस से एक्यावन में गुफाएं इस्तित, आप देके बाग गुफाएं मदपर्देश मिश्तित, एलोडा की गुफाएं महरास्ट मिश्तित, बराबर गुफाएं बिहार मिश्तित, और चंदा देवी की गुफाएं चतिसगर मिश्तित, एलिफिंटा की गुफाएं मुंबई मिश्तित, बदामी गुफा करनाटक मिश्ती थे बदामी गुफा करनाटक मिश्ती थे वरहा गुफाएं महावली पूरा मिश्ती थे दोस्तों नेक्स्ट बोड़ा गुफाएं आंद परदेस मिश्ती थे भीम बेटका मद परदेस राइसेन में है भीम बेटका मद परदेस में है दोस्तों नेक् राष्टि जल्मार नमऔर 2 की 891 किलो मेटर है। नेक्ष संगठन और अस्थापना वर्षे अंतराष्टी स्रम संगठन अस्थापना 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 गेवलादेव राष्ट उद्यान राजस्थान में भरतपूर में केवला देव राष्ट उद्यान राजस्तान भरतपूर में है बांदवगाद राष्ट उद्यान मदपर्देश सहदोल में है घाटपरवा पक्षी अभ्यारन करनाटक बेलगाउं में है गीर माता कुंदुवा अभ्यारन उरिशा केंदरपारा में है सोटकट कारी के बारे में देखिए Ctrl P plus N अगर क्लिक करेंगे कमप्यूटर में तो नया वर्क भूक खोल जाएगा धोसतों Ctrl P plus O करेंगे तो पहले से बनाए गए वर्क भूक खोलना Ctrl P plus O Ctrl plus W वर्तमान विंडो को बंद करना है Ctrl plus W Ctrl plus D वर्तमान सेल के नीचे के सेल में वही डाटा डालना है Ctrl plus D Ctrl plus G किसी विशेस सेल में जाना Ctrl plus G को किलिक किया जाता है Next आप हम लोग पढ़ेंगे Railway NTPC 12 January 2021 को 2nd सिफ्ट में जो कोशन पूछा गया था वो देखिए दोस्तों पहला कोशन है वो परिवर्तित प्रकास के माध्यम की छमता को इसके संदर में भी व्यक्त किया जाता है किसके संदर में व्यक्त किया जाता है तो इसका right answer हो जाएगा दोस्तों प्रकासिय संघंता वो प्रिवर्थित प्रकास के माध्यम के छमता को किसके संदर में व्यक्त किया जाता है याद रखेगा इनमें से कौन सा पोधों की विर्धी मापने के लिए पर्यूगत उपकरन है तो याद रखेगा कौन सा है दोस्तों क्रेसको ग्राप इनमें से कौन स से बीज में भुरून होता है जो उचित परिस्तितियों में अंकुरित हो जाता है और इस परिक्रिया को इन में से किसके रूप में जाना जाता है किसके रूप में दोस्तों अंकुरन के रूप में पोधे से बीज में भुरून होता है जो उचित परिस्तितियों में अंकुरि पहली पीडी दोस्तों किस पीडी की कम्पीटर भारी वेक्यूम ट्रिव अधारित और महगेते तो पहली पीडी की कम्पीटर मनुस में निम्ड में से किसकी अक्सिजन के लिए उच आत्मियता है उच आत्मियता है तो ये हेमोगलोबिन गोलिय दर्पन की प्रावर्तक सता का केंदर बिंदू क्या कहलाता है दोस्तों धुरूब यानी पूल कहलाता है नेक्स्ट पुझी के नियमित मुल्य च्छ को समायोजित करने के करम में किये गई सकल निवेस के मुल्य को क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है तो याद रखेगा मुली हरास कहा जाता है कुल इस्तिर लागत और कुल परिवर्तनिय लागत का योग क्या कहलाता है तो याद रखेगा कुल कीमत कहलाता है परसिद लोग येत कजरी कहा लोग पिरिये है कजरी कहां लोग पिरिये दोस्तों उत्तर परदेश में कजरी लोग पिरिये है www.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w.w में उतपादन शुरू हुआ था तो इसका राइट अंसर होगा दोस्तों भिलाई इस पातर स्यंद्रे इनमें से किस इसपातर स्यंद्र की अस्तापना 36 गट के दुर्ग जिले में रूसी सहयोक से की गई थी और इसमें typore उनसरट में उत्पादन सुरू हुआता, भिलाए इस फात सयंत्र, इन में से किसकी अस्तपना League of Nations के अस्थन पर की गई थी, तो यह होगा सयंकिराष्ट, इन में से किसे Milkman of India किसे कहा जाता है दोस्तों, याद रखे किसका रायट अंसर बर गीच कोडियर को कहा जाता है सर्विसे में कार किया और भारत के कई विवीद छेत्रों में महत्पून सर्विक्षन एबं खोज किया तो यह फ्रांसिस बुकानन ने किया 1948 में वैसिक वेपार को विनेमीद करने के लिए गट की अस्थापना की गई थी अधर का पूर रूप क्या होता है गट का तो जनरल एग्रीमेंट औन टैरिप्स एंट ट्रेड इसका फुर्पवम होताहरा दोस्त वैल्ट ऑफ नेशंस नाम पूश्तक किसी ने लिखा है तो यहाद एड़ाम इसमित ने लिखाए wealth of nations नमा पुष्टग मनोरा का कीला कहा इस्तित्त है तो यह इस्तित्त है दोस्तो मनोरा का कीला तमिलाडु में इनमें से कौना राज बुकसाइट का सबस्बरा उत्पादक है? तो यह है ओरिसा इन में से कौन सा राज़ बोकसाईट का सवसबण उत्पादक है उरी साथ जब लोगों को बजट के माद्यम से वित्पोसित किया जाता है और साजनिक वस्तों को किसी भी परतेफ्टबुक्तन से मुख्ट उपलब्ध कराया जाता है तो इसे क्या कहा जाता है तो इसे दोस्तों साजनिक प्रावधान कहा जाता है। पन्यास अंटेचेबल किसके द्वार लिखा गिया है अंटेचेबल ये लिखा गिया है दोस्तों मुलकराज अनंद के द्वारा लिखा गिया है अंटेचेबल मुलकराज अनंद के द्वारा नेक्स्ट इन में से किस रेशेदार फसल का पडियोग मोटे कप्रे बेग थेले औ तरणने के लिए किया जाता है जूट का भारत के सविधान का कौन सा अनुचिद राजपाल की नियुक्ति से समय दित हैं मानवधिकार इमनेस्टी इंटरनेस्टल नामक संगठन इनमें से किसकी स्रक्षा पक्केंदरीत है मानवधिकार दोस्तों next कौनसा आंदोलन सांतिपुर्ण होने के लिए प्रियार्त नकरात्मक था लेकिन परभावी होने के लिए प्रियार्त साकारात्मक है तो यह हुजा है दोस्तों ओस सहीयोग आंदोलन कौनसा आंदोलन सांतिपुर्ण होने के लिए प्रियार्त नकरात्मक था लेकिन प्रभावी होने के लिए प्रियार्त साकारात्मक है तो ओस सहीयोग आंदोलन अरुंधति राय को किस पुस्तक के लिए बुकर पुरुषकार से सम्मनित किया गिया है तो याद रहे कि The God of Small Things 1793 मास्थाई बंदो वस्ती लागू होने के समय बंगाल के गवनर जिनर्डल कौन था बंगाल के गवनर जनरल लॉड कानवालिस था 1793 मास्थाई बंदो वस्ती लागू होने के समय बंगाल का गवनर जनरल कों था लॉड कानवालिस जै जवान जै किसान का परसीद नारा किसने दिया था किसने दिया था लाल बहादू सास्त्री जय जवान जय किसवन का परशिद नारा किस ने दिया था लाल बहादू सास्तरी भारत में सीमा सरक संगठन याने बी आर ओ की अस्थापना कब की गई थी माई 1960 में की गई थी कों 2000 साल 882825 तक भारत में रहे जिनकी पेंटिंग आम लोगों के रोज मरा के जिवन के प्रिद्रस्य और द्रस्यों को चितित करती है तो यह हो जाएका दोस्तों जौर्च चिन्नेरी कौन 23 साल 802-725 तक भारत में रहे है जिनकी पेंटिंग आम लोगों के रोज मर्रा के जीवन के प्रिद्रिस्य और द्रिस्यों को चित्रित करती है तो यह दोखे जॉर चेननेरी नेच्स्ट है अब दोखे पीडी और हार्डवेयर पर्थम पीडी में जिर्वात ट्यूब था धोस्तों ठीक है और 2-3 पीडी में ट्रांजिस्टर का पर्योग हुआ था संगठन और मुख्याले Amnesty International का मुख्याले लंदन में, Amnesty International का मुख्याले दोस्तों, लंदन में, एस याई विकास बेंग का मुख्याले मनिला में है, युनिसेव का मुख्याले नियार्क में है दोस्तों, ओपेक का मुख्याले वियना में है, और नाटो का मुख्याले ब्रुसेल्स में है, युनेपी का मुख्याले नेरोवी में है, एमनेश्टी इंटरनेशनल का मुख्या बिद्रोहिक कभी है काजी नजूल इसलाम बिद्रोहिक कभी है नेपोलियन बोना पाट लिटिल कारपुरल है दोस्तों नेपोलियन बोना पाट लिटिल कारपुरल के नाम से जाना जाता है और एनी बेसेंट माता बसंत के नाम से जाना जाता है गोल्ड इस्टोन अग्रेंड मेन ओफ इंडिया के नाम से जाना जाता है इस श्रीधरन और रितु करी धाल ये रॉकेट वुमेन ओफ इंडिया के नाम से जाना जाता है काजी नजरूल इस्लाम विद्रोही कभी के नाम से जाना जाता है और नेपोलियन बोनापार्ट लिटिल कार्पोरर के नाम से जाना जाता है एनी बसंट माता बसंद के नाम से जाना जाता है और Glade Stone Grand Man of Britain के नाम से जाना जाता है फूरसोत्तम दास्टेंडन राजश्री के नाम से जाना जाता है और East Shridharan Metro Man of India के नाम से जाना जाता है रितु करिधाल Rocket Woman of India के नाम से जाना जाता है पूस्तक और लेखाग The World, The World as I Seat Albert Einstein लिखे हैं दोस्तों The World मतलब Age I Seat के कौन लिखे हैं Albert Einstein और Airport Arthur Halley लिखे हैं Divine Comedy Important है दाते लिखे हैं Divine Comedy दोस्तों दाते लिखे हैं Principia Newton लिखे हैं Paradise Last John Milton लिखे हैं Farewell to India Edward John Thompson लिखे हैं Leaders Richard M. Nixon लिखे हैं और कीला दोस्तों महरगड का कीला राजस्थान कीला है अस्थान है महरगड का कीला राजस्थान में है गौलियर का कीला मद पर्देश में है चितुरगड का कीला राजस्थान में है सोनार का कीला राजस्थान में है कांगरा का किला हीमाचल पर्देश में कुंबलगड़ का किला राजस्थान में मेरगड़ का किला राजस्थान में गौलियर का किला मद पर्देश में चित्वरगज का किला राजस्थान में सोनार का किला राजस्थान में कांगरा का किला हिमाचल पर्देश में है कुंबल गट का किला राजस्थन में है गोची का किला तमिलाडु में सेंट जॉर्च का किला मदरास में लूई का किला पांडिचेरी में रोतास गट का किला बिहार में रोतास गट का किला बिहार में है इनकलाप जिन्दावाद भगस सिंग का नरा है दोस्तों इनकलाप जिन्दावाद भगस सिंग ने दिये थे वंदे मातरम बंकिम चंचे टोपादिया ने दिये हैं दोस्तों वंदे मातरम जै हिंद स्वास्चन बोस ने दिये हैं जय जवान, जय किसन, जय विग्यान, जय अटल वियारी बाजपई ने दिये हैं, दोस्तों, जय जवान, जय किसन, जय विग्यान, नेक्स्ट, वापस वेदों की और लोटो, वेदों की और लोटो दोस्तों, तो स्वामी दयानन ससुत्ती ने दिये हैं, गड़िवी हटाओ, इंद्रा गांधी ने दिये हैं संपून करांथी जे प्रकास नारायन इन क्लाप जिंदावाद भगत सींग वंदे मातरां बंकिम चंट बंकिम चंट चिटोपाद दिया जै हिंद सुवासन बोस जै जवान जै किसान जै विग्यन अटल भी आरी बात पई वापस वेदों की औ अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों रेलवे एंटी पेसी तेरा जनवरी दो हाड़ एक इसको सिप्ट्र जो कुस्तन आया था वो देखिए दोस्तों क्या आया था उस वी सुपरसीद वेज्ञानी का नाम बताए जिसे सपेक्षता के सिध्धान के लिए जाना जाता है सपे काइस्टिन को सपेक्षता का सिध्धान के रूप में जाना जाता है । एक सेट जो उप्यो करताओं को फाइलों तक पहुँचाने और संशुदित करने की अनुमती देता है कि रूप में जाना जाता है तो याद रखेगा डाटा बेस मनेजमेंट सिस्टम प्रस्पर सम्मोदित फाइलों का संगरा और प्रोग्राम का एक सिट जो उप्यो करताओं को फाइलों तक पहुंचाने और संसोधित करने की अनुमदी देता है कि रूप में जाना जाता डैस मोजूद होते हैं मीथें दोस्तों मोजूद होते हैं पदार्थ की प्रकृति से समन्दित मुलभूत सिधान्त किसने परतिपादित किया था तो याद रखे हैं जॉन डाल्टन ने पदार्थ की प्रकरति से समंदित मुलभूत सिधान्त किस ने पर्तिपादित किया था जॉन डाल्टर ने निमल्कित में से कौन सा सिधान्त और उर्जा परनालियों से समंदित है तो फोटोवल्टाइक परभाव दोस्तों नेक्स्ट अब इन में से किसने अपने समराज को संगटी तेवं मजबूद बनाने के लिए सिंदु घाटी से लेकर मंगाल में इस्थित सोनार घाटी तक साही रोयल सरक का निर्मान कराया था जिसका नाम बेटिस काल के दोरन बदल का जीटी रोड कर दिया गया जीटी रोड निम्रकेत में से किस बैंक की अस्थापना 1770 में भारत के कलकता में येरोपिया प्रमंदन के अधिन की गई थी बैंक ओप हिंदुस्तान भारत के उस अस्थान का नाम बताई है जहां सुने मिल का पत्थर यानि जीरो माइल स्टोंस मतलब देखा जा सकता है जिसने बलवा पत्थर से बने चार घुरों युकत एक अस्थम की आकिरती बनी हुई है तो ये क्या हो जागा दोस्तों नागपूर क्या होगा नागपूर नेक्ट प्रोग्राम्बिंग भासा सी प्लस प्लस का विकास एटी एंड टी बेल लेबोरेटिज में बेंजने और इस्ट्रा इस्टूप दोरा डैस के दसक के प्रारम में क्या गिया है तो ये हो जागा दोस्तों भारत के स्टेच्व अप यूनिटी तो ये इस्टित है दोस्तों गुजरात में सयूत राष्ट दिवस पर्टि वर्स कि स्थिति को मनाया जाता है तो ये 24 सक्टुबर को सयूत राष्ट दिवस मनाया जाता है अन्रेट चेश सारवधीक जनसंक्यावाले देश किस में स्थित थे एस या में इस्तित थे नीती आयो का गठन डेस 2015 को भारती योजना आयो को समत करके उसके अस्थन पड़ किया गया तो यह हो जाएगा दोस्तों एक जन्मड़ी गों किया एक जन्मी 2015 को किया नीती आयो नेक्स्ट भारत रत्म पुरुषकार से समझाएग होगा दोस्तों बी नंबर यानि 935 को एक अप्री 935 को ने में से कौन सा भारतिय संसद का एक अंग नहीं है एक अंग नहीं है तो राज विरह गवर्रेंस अब लोग सब्सक्रा र centuries 8 दोस्तों नेक्ट 1798 में निम्ल में से कौन गवर्णर जिनरल बना और कलकत्ता में अपने लिए एक विसाल महल गवर्रमेंट हाउस का निर्मान किया तो यह हो जाएगा दोस्तों लॉड वेली जिली ने किया लॉड वेली जिली ने फतेपूर सिक्री इस्तित बुलंदर वाज के निर्मान किस नहीं करवाया था ऐकरक वर्तित मैं किस ने करवाया था अकवर मेंघ्ट में निम्ल खित में से किस सहर को भारत में महलों के सहर स्पि्प यह जाता है कि सोतन भारत के पहले गुवना जन्रल कौन थे? सोतन्ध भारत के पहले गवना जन्रल ल्र लोर्ड मांट बेटन थे दोस्तों नेश्ट पदार्थ की प्रिकिर्थिशे समझे पुलभूत सिधां किस्ने पर्थी पादित किया था? तो यहाद कि जॉन डाल्टन में किया था, पदार्थ की प्रिकृति से समझे मुलभूत सिधान किस ने पर्तिपादित किया था, जॉन डाल्टन ने किया था, इनमें से किस वर्स के दोरान लोकसभा और राजी विधान सभा चुनाओ के लिए मतदान की आयू को 21 वर्से घटा कर 18 वर्स किया था, तो यह 1988 में, इनमें से किस वर्स के दोरान लोकसभा और राजी विधान सभा चुनाओ के लिए मतदान की आयू को 21 वर्से घटा कर 18 वर्स किया था, 1988 में, उस व्यक्ति का नाम बताईए जिसे 1815 में भारत का पहला सर्वेयर जेनरल न्यूक्त किया गया किया था तो क्या होगा इसका अंसर दोस्तों, किसी किया गया था, यानि 57 सका डी नमर हो जाएगा दोस्तों यह कहा इद रखियेगा त्रू वनत पुरा में किततना विक्रम सारभाइ आंत्रिक्प्रिश के अंदर नेक्स्ट मेगा लो पुलीस एक ग्रीक सब्ध है जिसका अर्थ महंसर इसे डैस 1922 लोग पूर ये बनाया गया था तो ये हो जाएगा दोस्तों जीन गौट मेन जीन गौट मेन नेक्स्ट किसकी अधिक्स्ता में भारती राष्ट कमडेस ने 31 दिसंबर 1929 को लाहोड अधिवेशन में पून सोराज को अपना अंतिम लक्षी घुसित किया जवहा लाल नहरू नेक्स्ट आधार एक बारे अंकी विसित संकिया है जिसे टेस्ट द्वारा जाड़ी किया जाता है किसके द्वारा दोस्तों यूनिक आइडिन्टिफिकेशन ऑथरिट्री अप इंडिया के द्वारा किया जाता है पर्थम पंचबस की यूजना 1951-56 की यूजना का मौस्वधा तियार करने में सामिल युवा अर्थ सास्तरी कोन है युवा अर्थ सास्तरी कोन है के यादगे के एन राज है के एन राज है के एन राज है दोस्तों के एन राज तो इसका राइट अंसर होगा दोस्तों लॉड डल होजी ने अवद राज को किया था नैक्स्ट विशस्वा संक्रटन का मुख्याली इन में से किस अस्थान पर है किस अस्थान पर जनेवा में भारत कितनी भार पुरोसों के आईसेसी क्रिकेट वोल्ड कब के एक दिवसी अंतराष्टे प्रारुप OTI के फाइनल तक पहुचा तो ये क्या होगा दोस्तों इसका आंसर तो इसका राइट आंसर होगा 36 का 36 का आप लोग कमेंट सक्षिन में बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा 36 का नेक्स्ट है अब इस सेट का इंपोर्टेंट पॉइंट के बारे हम लोग पढ़ेंगे विज्ञान की सखाएं और जनक अनुवांसिकी का जनक को है मैंडल है वर्गीगी का जनक के रोस लिनियास है पाधप किरिया विज्ञान का जनक एस्टिपन हेल से दोस्तों पाधप किर जनक वांड वियर है अनुवांसिकी का जनक मैंडल है वर्गीगी का जनक के रोस लिनियास है पाधप किरिया विज्ञान का जनक एस्टिपन हेल से भारती वनस्पते विज्ञान का जनक विलियम रोक्स वर्ग है आधुनी के भुरून विज्ञान का जनक वांड वियर है य इस्वर का निवास अस्थान प्रियाग को पांच नदियों की भूमी पंजाब को बुनकरों का सहर पानिपत को कहा जाता है आंत्रिक सहर बैंगलूरू को कहा जाता है भारत का डेट्राई पिथम पूरा को कहा जाता है और पहारी की मलिका नेत्रहाट को कहा जाता है पहारी की मलिक का नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पिसी 13 जन्मरी 2020 को सकेंड शिप्ट में जो आया था वो देखिए निम्लिकित में से किस उपगरा को भारत की पाली समर्पीत बहुत रंगदरिये आंतिची वैद साला के रूप में जाना जाता है बताए इसका क्य अंसर होगा दोस्तों तो इसका राइट अंसर होगा तो इस्टो सेट को इस्टो सेट निम्लिकित में से किस उपगरा को भारत की पाली समर्पीत बहुत रंगदरिये आंतिची वैद साला के रूप में जाना जाता है इस्टो सेट को जाना जाता है कम्प्यूटर में डाटा को process करने के लिए इन में से किस भास वाशा का उपयोग किया जाता है किस भासा का तो binary भासा का उपयोग किया जाता है दोस्तों निमखित चुनक्कराण्विद्चुंब के प्रियरन की घटना पर अधारित है तो यह हुग है काई है ATP इन में से कौन सी अधिकांस कोसी काई परिकरियाओं के लिए उर्जा मापन की काई है ATP है निम्रखित में से कौन सा उर्जा का प्रमपारिक स्रोत नहीं है उर्जा का प्रमपारिक स्रोत नहीं है प्रवंचकी नहीं है दोस्तों कोईला है प्राकृतिक गैस है पेट्र विछ आवरां रहीत होते हैं नेक्स्ट विबलसारा इन में से संगीत वादी यंद्र से समनहिए थे दूस्टो भी बलसारा भी सारा पीयानों से समझी थे हुमायु नामा के माध्यंघ से मुगलकालिन दुनिया की जलग देखने को मिलती है यह पूस्तक किसने लिखिये हुमायु नामा किसने लिखिये दोस्तों गुलबधन बेगाम ने लिखिये शोवियत गनराज याने यू-S.S.R. के उस पहल उस पहल उन्ता की घोशना किया लिज़फू उन्या ने किया वर्स उनिंगातर में भारत में कितने बेंकों किया गया था तो 14 बैंकों का वर्ष 1979 में भारत में कितने बैंकों का राष्ट करन किया गया था 14 का UNDP का पुन रूप क्या है UNDP का पुन रूप है दोसरे United Nations Development Program United Nations Development Program है नेक्स्ट है इनमें से कौन सा चिपको अंधोलों के प्रात्मिक उद्देश है चिपको अंधोलों के तो पेरो और वनों को बेचना इन में से कौन सा चिपको अंतलन का प्रात्मिक उद्देश है तो पेरों और वनों को बेचना किर जोर्ज तीर्टिये ने मदरास में उच्तम न्याले की अस्थापना किस वरस में कराई थी मदरास में किस वरस में कराई थी दोस्तों अठाड़ा सो में करवाई थी याद रखेगा आठारस तो ने करवाई थी इंपोर्टेंट है परसी जलिया वाला बाग इनमें से किस सहर में इस्तित्य परसी जलिया वाला बाग यह अमरी सहर में इस्तित्य परसी जलिया वाला बाग दोस्तों JNNURM का पुनरूप क्या है इसका पुनरूप क्या है तो जवालाल नहीरू नेसल अर्बन रेनुवल मीशन हिंद सुराज नाम पूस्तक इन में से किसे लिखी है किसे लिखी है महतमा गांधी ने लिखी है हिंद सुराज नाम पूस्तक इन में से किसे लिखी है महतमा गांधी लिखी है, हैदराबाद में इस्तित डैस रिमोट सेंसिंग उपगरा डाटा मतलो अधिग्रहन एवं परसंसकरन डाटा परसार एरियल रिमोट सेंसिंग और आपदा परमंदन हेतो निर्नयन सहयों के लिए जिम्यदार है तो इसका राइट अंसर क्या होगा दोसों, नेस्नल रिमोट सेंसिंग सेंटर यानी NRSC ASCII का पुनरूप क्या है तो इसका पुनरूप है American Standard Code for Information Interchange ASCII का पुनरूप है American Standard Code for Information Interchange Next भारती मनक्स में IST गिंडविच मादिस में से डेस आगे है सारे पंच घंटे दोसों आगे है इनमें से किस वर्ष में INC के लाहर सत्र में पुनरूप सुराज को भारती राष्टे कोंग्रेस के लक्ष के रूप में सिकार किया गया था तो इसका अंसर होगा दोस्तों 1929 में क्या इनमें से किस वर्ष में INC के लाहर सत्र में Indian National Congress के लाहर सत्र में पूर्ण सुराज को भारती राष्ट कुंडेस के लक्ष के रुप में स्विकार किया गया था 1929 में 2011 की जनकरना के अनुसर भारते महला सक्षतर का परतिसत लगवा कितना है तो याद रखे 55.46% 65.46% है भारती राष्टिक परनाली के तहत इन में से किसे महलाओं के लिए आरक्षन की वेश्था परदान की गई है किसमी की गई है दोस्तों तो याद रखेंगा इसका राइट अंसर होगा पंचायती राज संस्थान पत्थर की बनी निर्ति करते हुए प्रूस की मुर्ती नत्राज किस अस्थन पर पाई गई थी किस अस्थन पर पाई गई थी हरपा में पत्थर की बनी निर्ति करते हुए प्रूस की मुर्ती नत्राज किस अस्थन पर पाई गई थी भारत का इन में से कौन सा राजी बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है बॉक्साइट का तो वो डिसा दोसों सबसे बड़ा उत्पादक है बॉक्साइट का इन में से कौन भारती समिदान के मोसदा समिती के सदस्य नहीं थे कौन नहीं थे दोस्तों तो याद रखेगा A.V. ठकर नहीं थे बाकी सब थे सेयद मुहमद सदुल्ला भी थे, एन गौपाला स्वामी अयंगर भी थे, डाक्टर के एम मुनसी भी थे दोस्तों लेकिन A.V. ठकर नहीं थे सेयुक Washrat की इन में से कौन सी एजन्सिय अंतराश्टी स्रम अधिकारों का संवरधन करती है कौन सी एजन्सिय अंतराश्टी स्रम अधिकारों का संवर्धन करती है ILO, dash और dash sound effect फाइलों के दो परकार हैं जिन्हें Microsoft PowerPoint में जड़ा जा सकता है तो यह हो जाएगा दोस्तों, dot wave file, dot mid file, यही दोन होगा दोस्तों, dot wave file और dot mid file, देखिए अब इसमें important point, स्वास्चन बोस, इंडियन इस्ट्रेगल लिखे है, इंडियन इस्ट्रेगल के लिखक स्वास्चन बोस, भार दुरुदसा के लिखक भारतेंटु हरिस्चंद, भारत भारती के लेखक मैथली सरंगोप्त, नील दरपन के लेखक दिल बंदु मित्र, कंग्रेस का इतिहास के लेखक पट्टाभी सितारमया, इंडिया फोर इंडियांस के लेखक CR10, और इंडिया डिवाइदें के लेखक डाक्टर राजिन परसाद, इंडिया डिवाइदें के लेखक, डाक्टर राजिन परसाद, नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगा, आर आर भी, मतलब एंटी पीसी, रेलवे एंटी पीसी, सोला, जनवडी 2021 को फसिपन, जो कुसन आया था, वो देखिए, डियास एक परसी तार है, दोस्तों, जिसे सामें देखा जा सकता है, डियास कोसिपा की एक परकार की, अपसिष्ट निस्तारन पर नाली है, वे किसी भी बाइस समागरी के साथ-साथ, खराब हो चुके कोसिकांगो को पचा कर को साप रखने में मदद करते हैं, तो इसका क्या होगा दोस्तों, तो जानी, ओधातु, ओधातु दोस्तों, ओधातु, ओधातु को विदुत्रिनात्मक्तत्तों के रूप में जाना जाता है, क्योंकि वे इलेक्ट्रोन गरन करके रिन आविसित आयन बनाते हैं, ओधातु, नेक्स्ट, निमलेखित में से कौन सा एक इन्पूट डिवाइस है, इन्पूट डिवाइस क्यों सा है, तो ओप्टिकल करेक्टर रिडर, ये इन्पूट डिवाइस है, ओप्टिकल करेक्टर रिडर, खवुली भूत की विज्ञानी, डैस ऐसे पहले जिवित वेक्ती बन गए, जिनके नाम पर नासा ने आंत्रिक्ष यान का नाम रखा, और इन्होंने 1958 में सरपर्तम सोरपवन के अस्तित में सिधामतिक रूप दिया था, ये हो जाएगा दोस्तों, यूजिन पारकर, यूजिन पारकर, निकसंचित सब सोनार का पुन रूप क्या है, सोनार का पुन रूप क्या है दोस्तों, साउंड नेविगेशन एन रेंजिंग, sound navigation and ranging निम्रकित में से कौन सा personal computer का एक भाग नहीं है परस्ट कम्पीटर का एक भाग नहीं है USB दोस्तों नहीं है CPU है RAM है रोम है लेकिन USB नहीं है नेक्स सत्रासो बाबन में किस अमिर्की विग्यानिक ने यह बताया कि बिजली करकना और आपके कपरों से चिंगार ही निकलना वास्ता में एक ही पड़िःटना है तो यह हो जाएगा दोस्तों बेंजामिन फ्रैंकलीन एक साभागार में धोनी का सातल लिए धोनी के परवर्तन के पुनरावर्ती का पड़िणाम है और इसे डैस कहा जाता है क्या कहा जाता दोस्तों अनूरन कहा जाता अनूरनन निम्लखित में से कौन सा सेपरेट सीट का एक उधारन है सेपरेट सीट का Microsoft Excel Microsoft Excel है next है दूरी और समय के मामले में भारतिया रेल नेटवर्क की सबसे लंबी दूरी तै करने वाली रेल गारी कौन है तो यह है विवेक एक्सप्रेस दूरी और समय के मामले में भारतिया रेल नेटवर्क की सबसे लंबी दूरी तै करने वाली रेल गारी है विवेक एक्सप्रेस दोस्तों भारत महरित करामति के सफलता पुरवक्निस्पादन करने का सरे डियास को जाता है किसको जाता है तो याद रखेगा यह में जनता के रूंब रूह हुए थे तो यह हो जाएगा दोस्तों बनारास हिंदू विश्विद्याले की अस्थापना पर दोस्तों नेक्ट वर्स डेस में स्वेज नहर को खोल दिया गया और इसे विश अर्थवेस्ता के साथ बंबई भरतमान मुंबई के समन्दों को और अधिक मजबुत्ती मिली दोस्तों तो ये हो जाएगा 1879 वर्स 1879 में स्वेज नहर को खोल दिया गया और इसे विश अर्थवेस्ता के साथ बंबई भरतमान मुंबई के समन्दों को और अधिक मजबुत्ती मिली किस वर्स में ततकालीन सहंसा जोर्ज पंचन ने दिल्ली को अधिकारी के रूप से बिर्टिस भारत के राजधानी घोसित किया था 1911 होगा दोस्तों 1911 सहींत राष्ट युएन के अस्था अपना राष्ट संग के उत्राधिकारी के रूप में 24 अक्टूबर डैस को की गई थी 24 अक्टूबर 1945 को की गई थी निम्रकित में से किस देस की थलसीमा भारत के साथ नहीं जूरी हुई है भारत के साथ तो यादर के सिर्यंका नहीं जूरी हुई है ये भारत के साथ दोस्तों जल से जूरी हुई है पानी से नेक्स्ट है महराष्ट और गुजरात राजियों के गठन डैस में हुआ था कब हुआ था 1960 में हुआ था दोस्तों सेंत राष्ट का गठन मानव जाती को स्वन में ले जाने के लिए नहीं बलकि मानवता को नर्क से बचाने के लिए किया गया था यह कठन किसका है तो यह कठन है दोस्तों डेग हेमर एसकोल जॉल्ड का है दोस्तों डेग हेमर की चॉल्ड का है बहुत ही इंपोर्टनेट है द ने दिया था लाल भादू सास्त्री ने दिया था दोस्तों लाल भादू सास्त्री ने ऐसी वस्त में जिने उपभुकता की तत्काल अर्शक्ता की पूर्ति करने के लिए नहीं बलकि अनि वस्तों की उत्पादन करने के लिए लाया जाता है ड्यास कहलाती है दोस्तों ये पंथियों भारती राष्ट कोंग्रेस के उगर सुधारवादियों और डैस के लिए एक संयुत राज ने देखके मंच परदान किया था तो यह हो जाएगा दोस्तों मुस्लिम लिंग तो यह हो जाएगा दोस्तों दर्चिन अफ्रिकासा स्थाई रूप से भारत लोट गए थे दोस्तों 1915 स्वी में महत्मा गांधी गुजरात पर अपने जीत का जस्न मनाने के लिए अकवार ने फतेपूर सिक्री में भारत के सबसे उचे परवेश द्वार गेटवे याद के गेटवे का दुसरा नाम है दोस्तों बुलन दर्वाजा याद रखे गुजरात पर अपने जीत का जस्न मनाने के लिए अकवार ने फतेपूर सिक्री में भारत के सबसे उचे परवेश दुआर गेट ऑफ मैगनिफिसेंस का निर्वान कराया था इस गेट वें का दूसरा नम क्या था बुलन द्रवाज निक्स जर्मनी के कुल इसपात का उत्पादन 80% इसके ड्यास चतलब पर निर्वर है तो याद रखिएगा सोव्यत संक्रेंग से दोस्तों की गई थी डैस भारत का सबसे ब़ा और एसिया का दूसरा सबसे ब़ा मिट्टी का बांध है और इस बांध का नाम केरल के राजा महावली के पुतर के नाम پर लखा गया था तो यह होगा दोस्तों बानासूर सागर बांध डेस भारत का सबसे बड़ा और एसिया का दूसरा सबसे बड़ा मिट्टी का बांध है और इस बांध का नाम किरल के राजा महावली के पुत्र के नाम पर रखा गया था याद रखेगा बाना सूर सागर बांध निक्ष उन्नत भारत अभियान किस से समन्दित है उन्नत भारत अभियान ये किस से समन्दित है दोस्तों तो याद रखेगा ये समन्दित है उच सिक्षन संस्थानों की मदद से ग्रामिन भारत की विकास करना उची सिक्षन स्थानों की मदद से ग्रामीन भारत का विकास करना किस बेटिस भोतिक विज्ञानी को इलक्ट्रोनों की खोज से समदित उनके कार के लिए 1906 में भोत्की के नोवेल पुरुषकार से समदित किया गया था तो ये जेजेट थॉम्सन को दोस्तों किया गया था जेजेट थॉम्सन भोत्की विज्ञानी के इलक्ट्रोनों की खोज से समदित उनके कार के लिए 1906 में भोत्की के नोवेल पुरुषकार से समदित किया गया था दोस्तों नेक्ट भारत में पहला रेडियो कारिकरम किस वर्स पर सारित किया गया थे यह किया गया थे 1923 स्विम्य में भारत के उपर्धनमति 1997 से89 तक डेयर से कौन थे तो यह थे दुष्घ जीवन नाम याद रखेगा जग जीवन नाम भारत के उपरदन मति 1997-89 तक कौन थे जगजी वन डाम थे इवे बील निमलखितमें से किसी समण दिते है इवे बील यह समण दिते है माल की एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर आपूरती International Court of Justice में इस्तित थै इंट्रनेशनल कोर्ट अब जस्टिस डेस में ये इस्तित है ये इस्तित है दा हेग में दोस्तों दा हेग में भारती जंगनाथ 2011 के नुसर किस राज का जंसक्या घनत नियुंतम है अवनाचर पर्दिश का उत्राखन के कुमाओं छेतर में तलवार के साथ किये जाने वाले ल पर ये निरति को डेस खा जाता है छोलिया खा जाता है छोलिया इस रो में चंद्रियान वन आंत्रिश यान को डेस में पर छेपित किया और इसे चंद्रमा पर ठोस बर्ब की उपस्तित की पुष्टी करने के लिए विशिष्ट रूप से सुसजित किया गया था तो इसका सब्सक्राइब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी सोलाज नमरी दोहार एक इसको सकेंड सिप्टम जो कुस्टन आया था वो देखिए पहला कुस्टन है इंसुलेटर का एक उधारन नहीं है बताइए तो यह कौन नहीं है तो मानव सरी दोस्तों इंसुलेटर का एक गांच है रवर है और हीरा है नेक्स्ट सितल पे में फ्रीज याद रखिएगा संसनाइट उत्पन करने के लिए निम्रखित में से क्या मिलाया जाता है क्या मिलाया जाता है क्या मिलाया जाता है सितल पे में फ्रीज संसनाइट उत्पन करने के लिए निम्रखित में से क्या ओपेरा है लेकिन विकिपीडिया दोस्तों नहीं है निम्रखित में से कौन सा मानव रख्त में मुझूद एक वर्नक है जो ऑक्षियन को हमारे फेपरों से सरीर के सभी अंगों में ले जाता है तो हेमोगलोविन दोस्तों ले जाता है निक्षचान्द की सता पर सुरक्षित उतरने वाला पहला यान कौन सा था तो लूना नाइन था दोस्तों लूना नाइन गुर्दे का विफलता का समय समय पर गुर्दे के मसीन पर इलाज किया जाता है और इस परकिरिया को क्या कहा जाता है इस परकिरिया को दोस्तों हीमोड स्ट्यान नाथबोस का नहीं है निम्रकित में से किसका समद्ध भारतिय आंतिच्कार क्रम से नहीं है द्यास ग्रंथी को है पतले डंठल से लटकी हुई होती है और मानव सही की महश्टर गरंथी कहलाती है दोस्तों तो ये है पिचुट्री गरंथी मचलियों के बारे में निम्लखित में से कौन सा कथन सही नहीं है मचलियों के बारे में तो याद रखेगा मचलियों में दोरा परिसंचनतंद होता ये सही नहीं है बाकि सबसे ये मचलियों के गलफरों के द्वारा रक्त को पंप किया जाता है और यहां ओक्सिक्रीत होता है मचलियों की हिर्दे से होकर रक्त एक चक्र में केवल एक ही बार प्रभावित होती है मचलियों की हिर्दे में केवल दो कक्ष होते हैं दोस्तों कितने कक्ष होते हैं दो कक्ष नेक्स्ट भारत के समीधान का कौन सा अनुछे संसथ को समीधान में संसुधन करने के सक्ति देता है संसुधन करने के सक्ति देता है अनुछे 368 देता है दोस्तों अनुछे 368 निमलखित में से किस सहर को the queen of the Arabian sea के नाम से जाना जाता है कोच्ची को निमल्खीत में से कौन सा आर्थिक भूगोल का उपचितर नहीं है उपचितर नहीं है तो राजनितिक भूगोल दोस्तों यह नहीं है बाकी सब है प्रियतन का भूगोल है संसाधनों का भूगोल है क्रिसी का भुगोल है नेक्स्ट नील की ब्लाट क्रिसी के खिलाब महत्मा गांधी दोवरा प्रेइत परमूख विध्रों का नाम क्या है बताइए तो यह है दोस्तों चम्पारन सत्यागरह नेक्स्ट 1857 की विध्रों में अपने सभी स्वेत अधिकारियों की हत्या में कौन सी पैदल सेना इंफेंट्री मतलब बटालियन सामिल थी दोस्तों ये होगा 41 मी नेटिव इंफेंट्री एक तालिसमी नेटिव इंफेंट्री अठासो संताबन की विद्रों में अपने सभी स्वेत अधिकारियों की हत्या में कौन सी पैदल सेना इंफेंट्री बटालियन सामिल थी एक तालिसमी नेटिव इंफेंट्री राश्टी ग्रामीन स्वास्त मिशन कब शुरू किया गया था 12 अप्रिल 2005 को राश्टी ग्रामीन स्वास्त मिशन कब शुरू किया गया था 12 अप्रिल 2005 को शुरू किया गया था निक्स श्री गुरू रामदास जी अंतराची हवायाड़ा कहां इस्तित है ये कहां इस्तित है अमरी सर में वेदो को इंडो आर्यन सभेता का सरपर्तम सहायतिक अभी लेख मना जाता है और इसमें सामिल चार वेदों के नाम रीग वेद, सामवेद, यजुर वेद और डेय से अठर वेद है अठर वेद, कामगारों का उखयो, उजय योगता प्रार्त कुसल हो और जो मांसि कारी करता है, क्या कहलाता है तो याद रकhal़ेगा सफेद पोस कारी करता, भारत में राष्ट मनादिकार आयोकी अस्थापना किस वर्स की गई थी, किस वर्स दोस्तों की गई थी ने परसीद जुलू जंजाती किस देश से समंदी थे दच्छीन फिरकासे भारती राष्ट कोंग्रेस के परतम अध्यच का नाम क्या था तो क्या था दोस्तों वेमेंस चनर बनर जी भारती राष्ट कोंग्रेस के परतम अध्यच का नाम क्या था वेमेंस चनर बनर जी नि लिए कर्मा को नहीं किया गया था दोस्तों नेक्स्ट है वाई आई एम हिंदू नमपूस्तक किस ने लिखी है तो याद रखेगा ससी थरूर वाई आई एम हिंदू किस ने लिखी है ससी थरूर इस इंडिया कमपणी ने बंगाल और बिहार पर दिवानी अधिकार किस वर्स प्राप्त किया किस वर्स किया दोस्तों तो याद रखेगा 1765 में East India Company ने बंगाल और बिहार पर दिवानी अधिकार किस वर्स प्राप्त किया 1765 में नमलकीत में से कौनसा अस्तल सिंदुगाटी सबित्ता का हिस्सा नहीं है तो नहीं है दोस्तों तिये हो जागा तो उरुक नहीं है बाकि सब हर पालो थल मोहन जुदरू है उरुक नहीं है डैस भारत के पर्थम और एक मात्र कारिकारी परधन मंतरी मतलब एक्टिंग पीम थे दोस्तों तो क्या होगा इसका अंसर याद रखे गुलजारी लाल लंडा थे गुलजारी लाल लंडा भारती रुपिय का नया मुद्रा पर्थिक अधिकारिक तोर पर किस वर्ष अपनाया गया था किस वर्स अपनाया गया था 2010 में भारतीय रुपिया का नया मुद्रापर्तिक अधिकारिक तोर पर किस वर्स अपनाया गया था 2010 में भारत में 1770 में अस्थावित पहले बैंक का नाम क्या था पहले बैंक का नाम बैंक ओफ हिंदुस्तान था नेक्स्ट है इंटरनेट TCP IP नामक एक प्रोटोकॉल का उप्योग करके अम मतलग काम करता है TCP IP का पुनरूप क्या है इसका पुनरूप है दोस्तों Transmission Control Protocol और इंटरनेट प्रोटोकॉल Transmission Control Protocol और इंटरनेट प्रोटोकॉल नाम है नेक्स्ट है अमल और प्राकर्तिक श्रॉत औक जनीक अमल याद रखे रखे dato तमाटर एंजोब कर आ तरह Cल पाए जब जाता हैं और सिर्का में हिसे टृनुमिक अमल पाए जाता है और उसके बाद नेटल का डंक में फोर्मी कम लपायाता है टामाटर में और जली कम लपायाता है इमली में टाटरी कम लपायाता है और सिरका में दोस्तों एस्टी कम लपायाता है सेव में मेली कम लपायाता है नेटल का डंक में फोर्मी कम लपायाता है इंपोर्टेंट है द स्थापना 1994 ह्यों है जेर यांग वो डेविर फिलो ने किया यह की याहोगि सहापक कुकर में जेरा यांग वो डेविर फिलो उनिस सो च्राच नएं अमेजॉन यॉण डॉट कॉม कया संस्थापक जय बजोस से मुराद मतलव उमिदियार ने किया और उसके बाध है ये डिटिंडाट कम का Anon the GYoff प्यंचनदूं की भूमी पंजाब है वुणकरों का सहर पनीपत है बूंकरों का सहर पानिपत है थे हालोंगर मदुरहिए तो यहारों का नगर दोस्तों मदुरे है Queen of Decan पूने है पूर्व का Paris जेपूर है इस्वर का निवा सस्तन प्रियाग है पांच नदियों की भूमी पंजाब है बुनकरों का सहर पानिपत है तो यहारों का नगर दोस्तों मदुरे है Queen of Decan पूने है पूर्व का पैरिस जेपूर है और खुस्वुओं का सहर कनोज है दोस्तों कनोज है नेटाजी सुवास्चन बोस अंतराष्ट विवान चेतर कहा है कोलकाता में नेटाजी सुवास्चन बोस अंतराष्ट विवान चेतर कहा है कोलकाता में नेक्स्ट केंपे गोड अंतराष्ट विवान चेतर कहा है बैंगलुरु में राजिव गांदी अंतराष्ट विवान चेतर कहा है है हिदराबाद में इंपोर्टेंट है यह सभी याद रखेगा, काफी इंपोर्टेंट है दोस्तों, नेक्स्ट एक साइड पुस्तक, दुस्रे साइड लेखक है, Uddle Town है, लेखक हैं, मैंका गांधी हैं, सुटेबल व्धूअ है, सुटेबल व्ध व्धून व्धू गोल्डेट टू लाइप्स के लेखक विक्रम सेथ है, लेट स्किल गांधी के तुसार गांधी है दोस्तों, लेट स्किल गांधी के लिखक हैं तुसार गांधी, स्लेक्शन डे के लिखक हैं अर्विन अडिगा, स्लेक्शन डे के अर्विन अडिगा, माई लाइब के बिल क्लिंटन, दा रोड अहेट के बिल गेट्स, दा रोड अह रोड अहेट के बिल गेट से हैं दोस्तों इसके संस्थापक नेक्स्ट है अब देखे सुची वन और सुची दो है मांडा कहा है दोस्तों जम्मुकस्वी मांडा कहा है जम्मुकस्वी में यह सभी हरपास्तली अस्थान है दोस्तों मांडा जम्मुकस्वी में दायमाबाद मह महराश्ट में काली बंगा कहा है राजस्तान में मांडा जमुकस्वी में दायमाबाद महराश्ट में काली बंगा राजस्तान में राखी गड़ी हर्याना में राखी गड़ी कहा है हर्याना में है रोपर पंजाब में यादर कि रोपर पंजाब में है रोपर पंजाब में है आलम गिरपूर उत्तर पर्देश में हैं, लोथल गुजरात में, काफी यह इंपोर्टेंट है दोस्तों, नेश्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलबे एंटी पिसी, 17 जनवरी 2021 कि इसको फसिप में जो कोसन आया था वो देखिए, पहला कोसन है, निमलकित में से कौन सा विकल प्लास्टर आप पैरिस के बारे में सत नहीं है, यानि गलत को ढूलना है दोस्तों, बताए क्या होगा इसका आंसर, सत नहीं है, प्लास्टर आप पैरिस सफ्यद होता है, यह बिल्कुल सही होता है, और यहीं नहीं है, पानी से के गिले होने प्लास्टर आप पैरिस में प्रश्ट के लिए प्लास्ट और पैरिस का उपयों किया जाता यह भी सही है निम्लिकित में से कौन सा विकल्प विदुधारा के तापन प्रभाव का उधार नहीं है यह भी दोस्तों नहीं है तो याद रखें पंक्य की कारिसिलता नहीं है है क्या तो विदुध इस्तरी है बल्ब है विदुध केतली है लेकिन पंक्य की कारिसिलता नहीं है डेस एक पोधा है जो जंगल में उगता है और इसकी पत्तियों पर नूकिले रोम होते हैं जो गलती से छुझाने पर दर्द का कारण बनता है दोस्तों वो क्या है बताए तो वो है दोस्तों बिच्चू बुटी यानि दोस्तों नेटल क्या है नेटल नेक्स्ट वोल्ट मीटर एक ऐसा यंत्र है जो डेस की उपस्तिति के का पता लगा सकता है दोस्तों वोल्ट मीटर तो यह हो जाएगा विभांतर वोल्ट मीटर एक ऐसा यंत्र है जो विभांतर की पस्तिति का पता लगा सकता है याद रखेगा भारत का कौन सा बायोस्फेर रिजर्व दोह अठारें बायोस्फेर रिजर्व युनिसको के विशु नेटवर्क में सामीन होने वाला भारत का एक ग्यार्मा बन गिया है एक ग्यार्मा बन गिया है दोस्तों कंचन जंगा बन ग के अंदर नाविकी उर्जा के विकास समझेत कौन सा भारतिय संग्ठन कोलकता में इस्तित है पड़िवर्थी उर्जा सैकलोटरोन के अंदर है फ़लों में मिठेपन के लिए कौन सी सरकरा उतरदाई है कौन सी सरकरा तो फ्रुक्टोज दोस्तों उतरदाई है फ्रुक्टोज नेक्ष्ट विदुधाराम अपने के लिए पडिक्त होने वाले यंत्र को डेस कहा जाता है क्या कहा जाता है आमीटर कहा जाता है दोस्तों आमीटर नेक्ष्ट इस रो के सबसे सकते साली रोकेट जी एसलवी एमके थर्ड को डेस उपनाम दिया गिया है क्या उपनाम दिया गया है तो फेट वाय का नाम दिया गया है फेट वाय कागरो सेवा सेवा छेतर की डैस गतिविदियों का एक हिस्सा है तो यह हुगा दोस्तो तिर्तिय गतिविदियों का एक हिस्सा है वह कौन सी भारते चितरकला से लिए जिसमें सुध सोने और किम्ती प और इसमें हिंदू द्यवताओं विसी सुरूप से भगवान किष्ण को दर्साया गिया है तो याद किया तंजोर पेंटिंग में नेक्ष्ट बॉंबई डेकन में पहली राजस्वे बंदो बस्ती का संचालन किस वर्स में हुआ था किस वर्स में हुआ था दोस्तों 1820 में हु से प्रात सिकायतों की जांच कर सकती है दोस्तों तो यह हो जाएगा लोगपाल भारती राजमार्क संपड़ के उत्तरदचिन और पुरुपस्चिन इडेवलोप कोरिडोर डैसम एक दुसे को परतिछेदित करते हैं तो यह होगा दोस्तों जहांसी क्या होगा जहांसी विश्क की पहली रोबोट कौन थी जिससे किसी देश की पुर्ण नागरिकता हासिल हुई है तो यह हो जाएगा दोस्तों कौन थी तो यहाद एकर डी नमर यानी दोस्तों सोफिया नमर कित में से कौन सी परवत स्रिंग खला वलीद परवतों का ये उधारन है वलीद परवतों का उधारन है हिमाले दोस्तों नेक्स जनसंक्या विर्धी के सिध्धान को किसने विक्षित किया था माल्थस ने किया था माल्थस ने उनिए 144 में भारती प्रातत्व सर्वेक्षन के महा निर्देशक के रूप में किसने पदभार समाला और हर्पा की खुदाई का जिमालिया तो यह हो जाएका दोस्तों रेम ने, रेम यानी हुईल्स ने भारती प्रातत्व सर्वेक्षन के महा निर्देशक के रूप में किसने पदभार समाला और हर्पा की खुदाई का जिमालिया रेम ने लिया दोस्तों रेम हुईलर ने, भारती निर्यात संगठन के महा संग दोड़ाव विक्षित मोवाइल एप जो अंतराष्ट वेपार करने के लिए आवसक जनकारी की एक विस्त्रित स्रिंग लाप परदान करता है तो उसे डैस कहा जाता है दोस्तों, उसे क्या कहा जाता है तो यहाद कि निर्यात मित्र कहा जाता है भारती निर्यात संगठन के महा संग दोड़ाव विक्षित मोवाइल एप जो अंतराष्ट वेपार करने के लिए आवसक जनकारी की एक विस्त्रित स्रिंग लाप परदान करता है उसे डैस कहा जाता है निर्यात मित्र कहा जाता है सहिंत राष् इनने में से किस स्विस पे सेवर्टनेस खिलारी ने आठ विबलंडन किताब औला गातर पांच यूएस वपरण खिताब जितकर एक रिकोर्ड बनाया रोजर फेडर ने बनाया डेस भारत का सबसे लंबा राजमार्ग हैं दोस्तों सबसे लंबा राजमार्ग है एनाच फोर्टी फोर्ट परसीद सिंदु घाटी अस्तल मोहन जुद्रों की खुदाई किस परख्यात भारती पुरातत वे विद द्वारा की गई थी भुमत सागर और लाल सागर को कौन सी नहर जोड़ती है याद रखेगा सोज नहर जोड़ती है इंपोर्टेंट है दोस्तों नेक्स्ट डैस भारती है वर्दी धारी सेनिकों को विर्ता के लिए यूद के दोरान दिये जाने वाला उच्तम सम्मान है याद रखेगा प्रमबीर चक्त निम्न अस्तरिय वस्तों निमलकित में से किसे समन्दित है ये ये समन्दित है आय परभाव ज्याद मजबूत है और परती अस्तापन परभाव से निम्न अस्तरीय वस्तों निम्लखित में से किसे समंदित आय परभाव ज्यादा मजबूत है परती अस्तापन परभाव से राष्ट्री राजमार्क NH-44 की इन दो अस्तानों को आपस में जोड़ता है NH-44 तो स्रीनगर से कन्या कुमारी को जोड़ता है दोस्तों टोटल यह 345 किलोमिटर इसकी लंबाई है निम्लखित में से कौन सा हरपास्तल सिल्प कलाओं के उत्पादन से समंदित नहीं है नहीं है दोस्तों तो याद रख्या यह मांडा नहीं है बाला कोट है चनुदरो है नागिस्तोर है लेकिन मांडा नहीं है रावल किला भिलाई बोकारो विस्थाका पतनम आधि डैस के केंदर है दोस्तों यह किस के केंदर है लोहा और इसपात उद्यों का ये केंदर है दोस्तों फोर्ट विलियम का निर्मान इस इंडिया कमपणी ने करवाया था और इस किले के निर्मान अर्स्तल के लिए डैस को उजारा गया था कौन सी को दोस्तों उजारा गया था तो गोविनपूर को उजारा गया था, गोविनपूर को उजारा गया था, निमखित में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है, कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है तो इन्स्टाग्राम एक सर्च इंजन नहीं है दोस्तों, ये तो एक सोसल साइट है, याहू है, गुगल है और बि मिर्तु दंड की सजा में पाए हुए वेक्टी को छमा फांसी अस्तगन या सजा में कमी कर सकते हैं। संयुक्त राष्ट की विसिष्ट एजनसी है जो अंतराष्टी अस्तर पर स्वास समंदी मामलों का निर्देशन और समन्नवे करती हैं। युएस ओपन ये सभी ओपन हैं दोस्तों येस ओपन अठाष्टी में स्थापन हुआ था और फ्रेंच ओपन अठाष्टी में और अस्ट्रियन ओपन 1905 में। इस टार्ट होता है विव लंडन से और लास्ट होता है अस्ट्रियन ओपन से दोस्तों। अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी 17 जनवड़ी 2021 को सकेंड सिप्ट में जो कोशन आया था वो देखिए दोस्तों क्या कोशन आया था। पहला कोशन है हलकी और और जोलन सील होने के कारण डैस गैस का उप्योग गुबारों को उराने के लिए किया जाता है तो याद रखिएगा ये होगा हिलियम गैस का उप्योग किया जाता है निमलकित में से कौन सा अमल आयवास का एक घटक है आयवास का एक घटक है बोरीक अमल दोस्तों आईवास का एक घटक है बोरिक अमल निक्ष निम्लकित में से कौन सी उपगरा सिवधा अत्याधुनिक डेटा अधिकरहन परनालियों से सुसुजित है जो विभीन उपगरहों से डेटा प्राप्त करती है तो ये हो जाएगा दोस्तों इनमें से कौन सा तरल पदार्थ आंत से अभसुशित वसा को ग्रहन करता है और अतिरिक्त कोशी कि ये अस्थनों से वापस रक्त में लिये जाता है दोस्तों तो ये हो जाएगा याद रखेगा लसिका क्या हो जाएगा लसिका Next Case Memory कहां इस होती है मानव के आमासे में कहौनसा अमल उत्पन होता है तो याद रखेगा Hydrochloric wonder के अमल उत्पन होता है Next, भारती समिधान के किस अनुचित के दाःत साजनिक निवजन के मामलों में अफसरों की समनता की गारेंटी परदान की गई है तो यह हो जागा अनुचित 16, भारती सभीदान के किस अनुचित के ताता साजुनिक नियोजन के मामलों में अफसरों की समन्ता के गारेंटे परतान की गई अनुचित 16, नेक्ष्ट एओ एक विसेस एजंसी है जो UN की ओर से कार करती है और इसका पुन रूप क्या है, इसका प इस एजंटा पर हस्ताक्चर किये गए थे, जो वैसिक सतत विकास को प्राफ करने से समन्दीत है, तो यह किसे समन्दीत याद रखेगा दोस्तों, इंपोर्टेंट एजंटा 21, एजंडा 21, नेक्स्ट है, दस नमर इन में से कुमसा, याद रखेगा IPBES का सही पुन रूप ह साइस पॉलिसी प्लेटफॉर्म और बायो डैवर्सिटी एंड एको सिस्टम सर्विसिस, पंचमधी बायो इस्पियर रिजर्व, इन में से किस राज में ये इस्तित है, किस राज में है दोस्तों, मद पर्देश में है, इन में से कौन सी बिर्टिस भारत, यानि 1773 से 1911 की राजधानी थी दोस्तों, तो ये हो जाएगा कलकत्ता राजधानी थी, पर्चिद बाघा बॉर्डर कहां इस्तित है, ये अमरी सर में इस्तित थे दोस्तों, बाघा बॉर्डर, नेक्स्ट है, इन से आएबी को कब पर्चेपित किया गया था, इन में से कौन India the future is now, पुस् नेक्स्ट सर्या कानून, डेय समुदाय से समंदेते हैं सर्या कानून, तो ये मुस्लिम समुदाय से समंदेते हैं सर्या कानून दोस्तों, आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए सरकारी नोकडियों और उची सिक्षा में 10% अरेक्षन लागू करने वाला, पहला सा भारत के दुतिये पर्धान मंत्री लालबादु सास्त्री का असमा रख है दोस्तों विजय घाट है याद रखें विजय घाट प्राथ विद बीभी लाल ने मेरट जी लेके हस्तिनापूर में तो यार्षेगा 1951 से बावण में करवाई थी आनंद्पूर सह 사진 प्रश्ता पिरत किया गया था नेक्स्ट बावण ने इब्रहायम लोधी को कब हराया था बावण ने तो यह 1526 शवी का पणिपत का पर्थम यूद में नेक्स्ट है वो सयव और खिलापत अंदुरन कभ सुरू किये गए थे कभ सुरू किये गए थे 22CC में डियस में dark boundary वाले cell को active cell कहा जाता है तो यह हो जाएगा दोस्तों तो MSXL DS में dark boundary वाले cell को active cell कहा जाता है MSXL ONGC इन में से किस छेतर के अंतरगात आता है ONGC नेक्ट परदान की गई सेवाओं के एवज में सेवार निर्वती के समय नियोकता द्वारा कर्मचारी की को दी जाने वाली रासी को क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है तो याद रखेगा उपदान कहा जाता है गरैंटियोटी कहा जाता है पर्थम लुग सभाचिना कभ आयुजित किये गए थे इसका लाईट अंसर होगा दोस्तों 28 का बिल्कुल डी नूमर भुँ आकिरती विज्ञान कहा जाता है अब इस सेट का इंपोर्टेंट पोइंट देखी। अब इस सेट का इंपोर्टेंट देखी। अब इस सेट का इंपोर्टेंट देखी। अब इस सेट का इंपोर्टेंट देखी। महत्मा गांधी का समाधी अस्तल राजगाट है। इंद्रा गांधी का सकती अस्तल है। मुरारजी दसाई का अभएगाट है। राजिव गांधी का वीर भूमी है। अटल वियारी वाजपाई का सदेव अटल है। महत्मा गांधी का राजगाट है। जमालाल नेरु का सांती वन है। इंद्रा गांधी का सकती अस्तल है। मुरारजी दसाई का अभएगाट है। राजिव गांधी का वीर भूमी है। अटल वियारी वाजपाई का सदेव अटल है। भीम रामबेतकर का चेत्रा भूमी है। नेक्स्ट के युदि, पक्ष और वर्स पाणीपत का पर्थम यूद इबराहीम लोदी और वावर के बीच हुआ था 21 अपटल 2527 को खानवा की यूद राना–संगा और वावर के बीच हुआ था चंदेरी का यूद मेदनी राय और वावर के बीच हुआ था 29 1528 को चेदनी का याद कि चंदेरी का यूध मेदनी राय और बावर की बिच्छवा था 29 जन्वरी 528 को घांगरा की यूध महमद लोधी और बावर की बिच्छवा था 6 माई 529 को घांगरा की यूध महमद लोधी और बावर की बिच्छवा था 6 माई 529 को हुआ था अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी 18 जनवरी 2021 को फासिप में जो कोशन पूछा गया था वो देखिए निमलखित में से कौन सा कंप्यूटर वाइरस नहीं है लेकिन मुल रूप से कंप्यूटर भासा है दोस्तों मुल रूप से ये कंप्यूटर भासा है इंपोर्टेंट बताइए इसका क्या आंसर होगा तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये नमर यानि पाइथन नमर रेकित में से कौन सा कंप्यूटर वाइरस नहीं है लेकिन मुल रूप से कंप्यूटर भासा है तो कि नेंखे नेंट पक्षियों के अधियन को क्या लग्वा जाता है इम पोर्टेंट है और निथी अलोजी का सिर्णों का निमलखित में से कौन सा अनुक्रम सही है कौन सा अनुक्रम दोस्तों सही है तो ये होगा अंतरग्रहन, पाचन, अपसोसन और उत्सरजन अंतरग्रहन, पाचन, अपसोसन और उत्सरजन निमलखित में से कौन सा कंप्रिटर का एक हाड़वेर घटक नहीं है बताएए को नहीं है तो यह memory नहीं है keyboard है दोस्टों printer माऊ से लेकिन memory नहीं है हरे पोधे और कुछ जीवानों अपने भूजन का निवान स्वेंग करते हैं वे निमलखित में से कौन सी पोशन के पड़िकरिया अपनाते हैं कौन सी अपनाते हैं दोस्टों सो पोशी पोशन सो साधित करते हैं दोस्तों बिल्कूल नेक्स्ट किस परशित वेक्ति को करो या मरो का नड़ा देने के लिए जाना जाता है तो महत्मा गांधी को जना जाता है दोस्तों महत्मा गांधी एक मात्र पक्षी का नाम बताइए जो पीछे की और उर सकता है पीछे की और तो यह है पार्थिक योजना की योजना तयार किया तो यह हो जाएगा दोस्तों एमेन रॉय ने किया एमेन रॉय ने किया नेक्ष्ट 1916 में कॉंग्रेस के लखनू अधिवेशन में निरमपंती और चरमपंती दोनों विचाधारा के नेता एक जूठ हुए थे और इसकी अधिक्सता ड विद्वान ने जियोग्राफी सब्द सिजित किया था जियोग्राफी सब्द तो यहां दोई एरेटो इस्थ्रिज ने किया था परधन मंतरी ग्रामिन यानि दिसा PMG Disa का कारे करम में Disa का पुन रुप क्या है दिसा का पुन रुप क्या है दोस्तों Direction सक्षरता अभिएन फार्सी विद्वन अलब्रोनी अभ्गानिस्तार और भारत पर हमले के दोलन किस आक्रमनकारी के साथ था किस आक्रमनकारी के साथ था मुहमद गजनवी के साथ था कुना निमलखित में से किस देश की मुद्रा है कुना किस देश की मुद्रा है कुना तो ये क्रोएसिया की मुद्रा का नामे कुना क्रोएसिया की मुद्रा का नामे कुना याद रखिएगा लॉड करजन दुआरा बंगाल विभाजन के निर्ने का वास्त्रीक कारक किसे माना जाता है। अंगरेजों की फुर्द डाल और राजकरों की निती। आगरा का लाल किला किस मुगल सम्राड दुआरा बनवाया गया था तो यह होगा अकवर के दुआरा दोस्तों बनवाया गया था आगरा का लाल किला नेक्स निमलकित में से कौन सा एक अंतराष्ट संगठन नहीं है तो यह रक्षा अनुसंदान और विकास संगठन दोस्तों नहीं है यानि याद रखिए Defense Research and Development Organization नहीं है DRDO जिसको बोलते हैं बाकि सब है बाकि सब है तो विस प्रियाटन संगठन है आर्थिक सायोग तथा विकास संगठन भी है ये बी है परशित होन्विल महसब भारत के किस प्रुवतर के राजियों के लिए ये महतपूर्ण है दोस्तों तो ये नागालेन के लिए महतपूर्ण निम्ल्खित में से कौन सा सहर द गॉल्डेन ट्रायंगल नामक प्रियतन प्रियोजना का हिस्सा नहीं है। तो यह होगा दोस्तों बिलकुल C नमर लखनाओ नहीं है, बाकी सवे जेपूर, आगरा, दिल्ली है। वरनी गती विद्यों का समन्निवियन करने वाला अंतराश्टी संगठन कौन सा है दोस्तों तो संयुकत राश्पडियावरन कारिक्रम निवन में से कौन अस्थानी सरकार का हिस्सा नहीं है तो नदी प्राधिकरन नहीं है नगर पाली का है जिला परिशद है ग्राम पंचायत है नेक्स उनिजच अन्थान में भारत में परमानु विसपोटक उपकरनों का प्रिक्षन डेज में किया गया था पोक्रण में बिहार का चंपारन मातमा गांधी दोरा वर्स डेज मे किया गए सत्यागरह की साक्षी था दोस्तों तो ये होगास cierto बिहार का चमपारन मातमा गांधी दुवारा वर्स डेयस में किये गे सत्यागरह का सक्षिता उनिसो सत्र है भारती संसत के परतेक सदन को बुलाने और अस्तिकित करने का अधिकार किसे है किसे है दोस्तों तो याद रखेगा यह राष्टपती को राष्टपती को है अनुछी तो एकस्वार्ट के तहथ बैचिंग भुटिया डेयस के समर्थन में उलम्पिक मसाल रीले को ले जाने से इनकार करने वाले परतम भारती खिलाडी थे दोस्तों तो यह होगा दोस्तों तीबती सुधनता आंदोलन बायचिंग भुटिया स्टिबती सुतंता आंदुरन के समर्थन में उलम्पिक मसाल रीले को ले जाने से इनकार करने वाले पर्तम भारते खिलाडी थे निमलखित में से कौन सा दर्रा पस्मी घाट के सिकर पर ये इस्तित है और मुंबई को पूने से जोरता है ये हो जागा दोसों भोड घाट दर्रा नेक्ट सोतंतर भारत की पहली निर्वाचित संसद कव से अस्तितमाई ये कव से अस्तितमाई तो याद रखेगा 1952 से निमलखित में से कौन सा पसू अक्सर देखा जाता है कौन सा पसू बेल दोस्तों देखा जाता है याद रखेगा बेल नेक्स्ट है पूस्तक The Taste of My Life किस की दुआर लिखी गई है The Taste of My Life ये युराज सिंग की दुआर लिखी गई है The Taste of My Life निमलखित में से कौन सी railway line अरब सागर के समनंतर चलती है अरब सागर के समनंतर कोकन railway दोस्तों अरब सागर के समनंतर चलती है निमलकित में से किस राज में रेलवे लाइनों की लंबाई किलोमीटर में सबसे अधीक है बताइए तो यह हो जाएगा दोस्तों उत्तर पर्दिस में सबसे अधीक है राश्टपती किस समुदाय के दो सदस्यों को लोगसवा में नमकिंत कर सकता है दोस्तों तो याद रखे एगलो इंडियन को लोगसवा में कर सकता है राश्वा में बारे ठोको अब इसका देखिए important point दोस्तों देखिए oulogy में पक्षियों के अंडों का दिन किया जाता है उलोजी में पक्षियों के अंडों का दिन किया जाता है। किया जाता है स्विर्येन की मुदराक नामें, दोस्तों, करोणा, next, एक साद उससब, दूसने सादे राज याके अन्सासिट पर दीज, दैखें, खीरभवानी मेला जम्मुकस्मी मेन लगता है, लगता है, और उसके बान मीम कुट मीजोरम मेन लगता है, और उसके बाद धानु जात्रा उरिसा में नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट पुष्टक और लेखाक देखिए गोल्डन हेट्रिक बलवीर सिंग लेखाक हैं गोल्डन हेट्रिक के लेखाक बलवीर सिंग हैं ब्रेड मेन बेस्ट के लेखाक रोलेंड पैरी हैं और आइडल्स के लेखाक सुनिल गवास करें इडल्स के लेखाक सुनिल गवास करें हाउ आई पले गोल्ड के लेखाक टाइगर उटस हैं इम्पोर्टन है गोल्डन हेट्रिक के लेखाक बलवीर सिंग हैं ब्रेड बेन बेस्ट के लेखाक रोलेंड पैरी हैं और आइडल्स के लेखक सुनिल कवास कर हैं नेक्श थॉमस देखिए थॉमस रोबर्टसन समिती निसे एक रेल परमंदन समिती से यह समिती है रेल बैस समिती समिती यह समिती है दोस्तों एकवर्द समीती 1902 रेल बजट को समानी बजट से पिर्थक करनी है तो समन्धित है एकवर्द समिती 1926 रेल बजट को समानी बजट से पिर्थक करने ही तो समन्दित है वेज़ूट समिती 1936 यातायात में सुधारे ही तो ये समन्दित है वेज़ूट समिती 1936 यातायात में सुधारे ही तो समन्दित है पहला कोशन ओधातू के गुन धर्मों के बारे में निमलकित में से कौनसा विकल्प समणता सत्त नहीं है सत्त नहीं है दोस्तों बताईए तो ये चालक सत्त नहीं है और बाकी सब है हलके पदार्त भंगोड मंद एवं दिप्ति रहत ये सभी है दोस्तों एसिया पर संत छेत्र में निम्न में से किस देश के पास सबसे बड़ी घ्रेलू संचार उपगरा परनाली है तो ये है दोस्तों याद रखेगा भारत के पास अपना प्यार देश भारत के पास है चनियन 2 के लेंडर का नाम किस वेग्यानी के नाम पे रखा गया तो ये रखा गया विक्रम सराभाई के नाम पर दोस्तों निसलफाइड के अशकों को अत्रिक्त वाइकी उपस्तिती में अत्रिख गर्म करके आक्साइड में प्रिवर्थित किया जाता है इस परिक्रिया को क्या कहा जाता है दोस्तों तो याद रखेगा इस परिक्रिया को भर्जन कहा जाता है भर्जन यानि रोस्टिंग कहा जाता है दोस्तों URL ये कुछ URL है दोस्तों ठीक है http slash www.d2h.com slash login.php में कौन सा घटक वेपेज के साथ की पहचान करता है बताइए तो ये slash login.php करता है दोस्तों यही इसका होगा अंसर नेमलकित में से कौन तार्युक्त broadband नहीं है तार्युक्त broadband नहीं है तो इसका right अंसर होगा बिलकुल satellite दोस्तों ये नहीं है satellite बाकि सब है dial up है, cable है, digital subscriber line है नेमलकित में से कौन सा कथन गलत है कथन गलत बताएए कौन सा है तो रक्ट ग्यानेंद्रियां input में मदद करता है ये बिलकुल गलत है दोस्तों बाकि सब सही है रक्ट सरीर को भीमारी से बचाता है रक्त carbon dioxide को सरीर की कोशिकाओं से फेपरों तक ले जाता है ये सही है रक्त oxygen को फेपरों से सरीर के आने भागों में मतबले जाता है ये भी सही है निवर में से कौन सा एक कोशिक ये जिव काला आजार नमक रोग का कारण है बताईए इसका राइट answer होगा दोस्तों lese mania ये एक को सिखिये है नेक्ट शरीर मोख़ी के पुस्व के शूरी की और घूमने की परक्रिया को क्या कहा जाता है नेक्ट वीटी कल्चर के द्वारा निम्न में से किस भारतिय राज में सरवाधिक उत्पादन होता है वेटी कल्चर के द्वारा तो ये महराष्ट में होता है मनुस्यों में बोनेपन के लिए निमलखित में से क्या उतरदाई है दोस्तों मनुस्यों में तो ये प्यूस गरंती उतरदाई है होमी जे भाबा का भी है सेकर वसुका भी है दोस्तों धनुरवेद यजरवेद का उपवेद है इसका समझ नीम में से किस से है इसका समझ दोस्तों युद कोसल से है धनुरवेद का युद कोसल से है नेक्स्ट है पर सुल्क और वेपार पर समनेता समझ होता किस वर्स अस्तित में यह स्थितमा आए था 1948 में नवन में से कौनसी पुर्स तक मेगा स्थीनिज निजिये एंडी का लिखी दोस समय ने यू एनसांति सेना को वर्स ड्यष में संति के पुरुषकार दिया गिया तो यह होगा दोस्तों 1988 पुरुषकार दिया गिया 1988 में निमर्खित में से कौन सा भारत का पहला बड़ा लोह और इस्पातर सेंद्र है तो यह हो जागा दोस्तों टिसको है टिसको सबसे बड़ा है टिसको पहला बड़ा है दोस्तों बेटी सासन के दोवन भारत का अंतिम गवर्नाज जिन्रल और भारत का पहला वायसरा है कौन बना कौन बना तो ये होगा लॉड केनिंग बना बेटी सासन के दोवन भारत का अंतिम गवर्नाज जिन्रल और पहला वायसरा है बना लॉड केनिंग भारत के सरवोचन न्यालाए की पहली भारति महला न्याधिस कौन थी? तो ये कौन थी दोस्तों याद रखेगा फातीमा बिबी थी संगीत के छत में पुलिदिजर्ब पुरुशकार जितने वाले पहले रेपर का नाव क्या है? याद रहे है ओवडत के कि दवाब से है निमल्खित में से कौन सा wise assistant नहीं है तो ये option के अनुसर होगा दोस्तों तो ये करवा नहीं है, या करवा नहीं है, बाकि सब है, Alexa है, Siri है और Cortana है, लेकिन करवा नहीं है बिलकुल निमलखित में से किसे विश्व के सर्वोच यूद छेतर के रूप में जाना जाता है सियाचिन गलेसियर सिंदु घाटी सवेता के निवन में से किस अस्थल को सबसे पहले खोजा गया था सबसे पहले हरपा को खोजा गया था सिंदु घाटी सब था कि निम्ड में से किस अस्थल को सबसे पहले खोजा गया था हरपा को खोजा गया था दोस्तों निम्लकित में से किस सहर को पुर्व का एस्कोटलेंड कहा जाता है पुर्व का एस्कोटलेंड किसे कहा जाता है तो यह देखिएगा सिलोंक को पुर्व का एस्कोटलेंड कहा जाता है सिलोंक को भारत में विधान सवाचुना में उपरोक्त में से कोई नहीं मतलब नोटा वि परिवार या अल्पकालिक स्रीमिकों का उप्योग किया जाता है यह सभी सही है यह पूछा गया था सही नहीं है दोस्तों तो यह एक नमर सही नहीं है नीती आयोग भार सरकार का एक पॉलिसी थिंक टेंक है इसने डैस को मतलब परतियस्थापित किया किसको किया दोस्तों तो योजना आयोग को यह परतियस्थापित किया दी नमर होगा इसका तीस नमर है निमलकित में से कौन सी निर्थी सेली राजस्थान से समन्दित नहीं है कौन सी राजस्थान से समन्दित नहीं है लाबनी नहीं है दोस्तों क्योंकि ये चो लाबनी है ये महराष्ट का है दोस्तों गंगोर राजस्थन का है घूमर भी राजस्थन के कालवेलिया भी दोस्तों राजस्थन का है लेकिन लाबनी राजस्थन का नहीं है भार सरकार का सर्वोच विदी अधिकारी कौन होता है सर्वोच विदी अधिकारी दोस्तों भारत का महन्यवादी होता है सर्वोच विदी परडियोग किया जाता है इस्पीन के उस पेसे वर टेनेस खिलारी का नाम बदाइए जिसे king of clay के रूप में जाना जाता है king of clay के रूप में राफिल नडार प्रेरा king of clay के रूप में जाना जाता है काफी यह important और इसका answer है दोस्तों अब हम लोग इसका important point पढ़ेंगे देखे क्या है अंतराश्टी हवायद्डा का नाम है सहर है कहा है लाल भादु सास्त्री अंतराश्टी हवायद्डा का है वरनसी में लाल भादु सास्त्रिय अंतराष्टी हवाई डाका है वार नसी में हैं राजिव गांधी अंतराष्टी हवाई डाका है है हिदराबाद में देवी आहलेबाई हुलकर अंतराष्टी हवाई डाका है इंदोर में देवी आहलियवाई हुलका अंतराष्ट हवाई डाका है इंदोर में हैं सेख उल आलम अंतराष्ट हवाई डाका है स्रीनगर में गोपिनात बार्दोली अंतराष्ट हवाई डाका है गोहाटी में दाबो लीम अंतराष्ट हवाई डाका है गोवा में डाबोली मंतराच हवाइटा का है गोवा में याद रखे हैं सभी important है दोस्तों खिलारी का नाम है और उसका उपनाम है देखें पीटी उसा का उपनाम तो आप लो जानते हैं पाइली एक्सपेस उरन पड़ी golden girl पीटी उसा का उपनाम है पाइली एक्सपेस उरन पड़ी golden girl मि श्रील का सिंग का उपनाम है फ्लाइंग शीक इथान ठोर्प का है तारपीडो और सरगई बुपका का है पोलवाल्ट का बागसा पेले का है दोस्तों बलैक परल पेले कहा ब्लैक परल आंध्री अगासी का है डेनिस डिमिनोस डॉन ब्रेड मेन का है दा डान याद हैं मड़ी 2021 को फ्षीप्टरी गरंथी का अगर लोब से सरावित होती है मनुस्तें सरीर में सबसे छोटी गरंथी पिटरी गरंथी है। निम्लकीत में से कौन सा प्रकास के अपवर्तन का उधार नहीं है। तो ये अस्त होते वे सुरी का रंग लाल होना ये अपवर्तन का उधार नहीं है जैसे ही कलर का चर्चा हो जाए जो दोस्तों कलर साथ होते हैं लाल हरा पिला जो भी कलर साथ होते हैं दोस्तों ये कलर का चर्चा जैसे ही हो जाए तो बेलकुल दोस्तों इसका राइट अंसर ह परिकिर्णन के कारण और इसके अलावा कलर के अलावा जो भी हो आप वर्तन का उधारन होता है दोस्तों जैसे अकास दिखाई देता है अप वर्तन के कारण लेकिन अकास का रंग नीला दिखाई देता है नीला कलर है न दोस्तों तो वह परिकिर्णन के कारण सोरी दिखाई का निर्मान ये भी अपवर्तन का उधारन है कलर के अलावा जो भी होगा दोस्तों अगर वो दिखाई देता है तो अपवर्तन के कारण और कलर लाल हरा पिलाल जो भी है तो उससे के अलावा सभी अपवर्तन के कारण और यह कलर हो जाएगा तो परिकिर्णन के कारण याद र याद रखेगा क्योटो प्रोटोकॉल क्योटो समेलन जेपान के क्योटो सहर में वर्ष 1997 में हुआ था यह आप याद रखेगा दोस्तों 1997 में चूनी के पानी में कारवन डायोकसाइड गैस प्रभावित करने से डैस के निर्मान के कारण यह दूदिया हो जाता है तो केलसियम कारवनेट का निर्मान हो जाता है और यह दूदिया हो जाता है दोस्तों केलसियम हाइड्रोकसाइड यह बुजा हुआ चुना है दोस्तों केलसियम हाइड्रोकसाइड यानि CAOH का होल्टू बीना बुजा हुआ चुना केलसियम ऑकसाइड है दोस्तों केलसियम ऑकसाइड ब एक प्रकार होता है हार्डिक्स एक पेटाबाइट एक पेटाबाइट बड़ाबड कितना होता है option के नुसर बताइए तो यादर खेड़े एक पेटाबाइट बड़ाबड दोस्तों एक हजार चोविस टेराबाइट होता है एक हजार चोविस टेराबाइट कम्प्यूटर सब्दावली में CLI का पुनरूप क्या होता है CLI का पुनरूप होता है command line interface command line interface CLI का फुलफ़म होता है NaCl और NH4Cl यानि sodium chloride और ammonium chloride के mission को पिर्थक करने के लिए निमलखित में से किस विदी का उप्योग किया जाता है तो और्धुपातन विदी का उप्योग किया जाता है और्धुपातन क्या होता है दोस्तों तो यादर के ठोस से direct gas में बदल जाता है उसे ही दोस्तों हम लोग और्धुपातन करते है equatorial plate पर कोशिका के केंदर में गुनसुत्रों का स्रक्षन metosis यानि mitosis के किस चरण का ये गठन करता है तो ये किस चरण का गठन करता है metafage का दोस्तों गठन करता है metafage का किसी प्रिपत में विदुदारा के प्रभाव की दिशा को दर्शने के लिए किस उपकरन का उप्योग किया जाता है तो गेलवेनो मीटर का उपियोग किया जाता है, गेलवेनो मीटर पर, और याद रखेगा, गेलवेनो मीटर विदुधारा के चुमब के प्रभापड ये अधारीत होती है, गेलवेनो मीटर, नेक्से समानी अध्यन के बारे में देखिए, किस भारती राज में सबसे अधिक अब्रक भंडार है यहां भंडार है दोस्तों यह पूछा गिया अब्रक भंडार है तो हो जाएगा आंद पर्देश क्या हो जाएगा आंद पर्देश अब्रक उत्पादर में बिहार भारत का दूसरा अग्रणी राज है दोस्तों बिहार पहला है उत्पादर की भंडार में आंद परदेश है यह आप याद रखिएगा निमलकित में से कौन सा संयुकत राश्व सतत विकास लग छे जिमेदारी पुर्ण खपत और उत्पादन से समंदित है SDG 12 है SDG 12 है दोस्तों अच्छे SDG का फुलफों क्या होता है तो याद रखिएगा Sustainable Development Goals इसका फुलफों होता है निमलकित में से कौन सा मंदीर मोजुदा चोल मंदीरों में से एक नहीं है एक नहीं है तो वो दोस्तों कंप हरेस्वर मंदीर ये नहीं है जो वर्तवान में अस्तित्वन नहीं है बाकि सब दोस्तों ये मोजुदा चोल मंदीरों में से एक है यानि गंगाई कोड चोल पूरम है और विर्देश्वर मंदीर है एरावती से स्वर मंदीर है विसमें गिहूं का सबसे बरा उत्पाधक देश कौन सा है सबसे बरा तो एक अनिनाम है विकरामा दीतिये चंद गुपत दिती का अनिनाम है विकरामा दीतिये लॉट अलहोजी ने भारतीराजियों को हरपने के लिए निमलखत में से कौन सी निती अपनाई थी कौन से निति अपनाई थी तो याद रखेगा वेपगत का सिध्धांत अपनाई थी वेपगत का सिध्धांत निमलकित में से कौन से जन जाती नागालेंट से समंदित है नागालेंट से समंदित है रेगमा दोस्तों नागालेंट से समंदित है रेगमा next educi band किस बनाये गया है educi band पर इसीया का सबस्य बरों बश टर्मिनल कौणसा है कौणसा है तो चनई में इस्तित चनई मौपसील बश टर्मिनल है याद रखेगा परसिस संस्कित नाटक शोपन वास वदतम किस ने लिखा है फास ने लिखा है तो याद रखेगा स्वपनवासवदतम भास ने लिखा है दोस्तों नेक्स्ट किसी वयस्क दुवारा किये गए और कुसल मानिविये कार के लिए परतेक परिवार को एक वितिये वर्स में कम से कम 100 दिन का गारेंटी सुधा परिस्रमिक अधारित रोजगार परदान करना भारी सरकार के किस परमुक कारिकरम का ये उद्देश है तो याद रखेगा ये उद्देश है दोस्तों मनरेगा का उद्देश है ये आप ही याद रखेगा भारत की कोड सेक्टर इंडस्ट्रीज में निमलखित में से क्या सामिल नहीं है क्या सामिल नहीं है दोस्तों तो ये चीनी सामिल नहीं है कच्चा तेल सामिल है उर्वरक भी सामिल है और सिमेंट भी सामिल है सविधान के किस अनुछेद के तहत भारत का उच्तम न्याले मोलीक अधिकारों के परवर्तन के लिए रीट जारी कर सकता है रीट जारी कर सकता अनुछेद 32 के तहत याद रखेगा अनुछेद 32 के तहत कर सकता है भारती सभीधान के अनुछेद 32 में सभीधान के उपचारों के अधिकार का वर्णन है दोस्तों, सर्वोच न्याले और उच न्याले को पांच परकार के रिट जारी करने की सक्ति अनुछेद 32 में दिया गिया है, लोकसभा अध्यक्च का चुना किसके द्वारा किया जाता है किसके द्वारा किया जाता है दोस्तों लोगसभा अध्यच का चुना है यह important है तो इसका right answer क्या हो जाएगा दोस्तों 24 का तो 24 का राइट अंसर हो जाएगा दोस्तों बी नमर यानि लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा किया जाता है लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा लोकसभा अध्यज का चुना किया जाता है अफिरका में विक्टोरिया जल पर पात किस नदी पर ये इस्तित है किस नदी पर इस्तित है तो जैमबेजी नदी पर ये इस्तित है जैमबेजी नदी पर काक्तिय राजवंस का अंत नेमलखित में से किस के द्वारा किया गया था तो दिली सल्तनत के द्वारा दोस्तों किया गया था काक्तिय राजवंस का मतलब खातमा एक तरह से नेक्स्ट अंत लॉड चेंट सफोर्ड ने उनिस में जलियावला बाग की घटना की जाज के लिए किस समीति का गठन किया था लॉड चेंट सफोर्ड ने तो हंटर समीति का गठन किया था लॉड चेंट सफोर्ड ने जलिया वला बाग हत्याकन कब हुआ था दोस्तों तेरे अप्री निमलखीत भारतिय समिधान के अनुचेदों में से कौन से अनुचेद में राजियों में विधान पडिशिदों के गठन के लिए प्रावधान किया गिया है तो अनुचेद 179 में किया गिया अनुचेद 179 में अनुशेद 119 की तहथ संसत किसी राज में विधान पडीसाद का गठन या विगठन कर सकती है दोस्तों भारत का पहला वाइसरा है कौन बना था कौन बना था भारत का पहला वाइसरा है तो Lord Canning बना था Lord Canning अब ये एक जगा आंसर है दोस्तों नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पिसी 29 जनवरी दो जाड़ी किसको सकेंड सिप्ट में जो कोशन पूछा गया था चलिए इसको देखते हैं पहला कोशन है किस भोतिक विज्ञानी की के सम्मान में धोनी के आविर्ती के SI मात्रक के नाम दिये गया है तो इसका अंसर हो जाएगा दोस्तों हेंडिक रुडॉल्फ हर्ज याद रखें हेंडिक रुडॉल्फ हर्ज यानि आविर्ती का SI मात्रक क्या होता हर्च होता इसी के नाम पर ये रखा गया है जेम्स चेडविक ने किस उप परमानुयकन की खोज की थी जेम्स चेडविक ने जेम्स चेडविक ने दोस्तों निट्रों की खोज की थी याद रखेंगा निमलकित में से कौन सा shortcut की किसी फाइल को copy करके Dextro पर paste करने के लिए पड़यों किया जाता है तो वो किया जाता है control plus C देखे, control plus C अब प्लस control plus B control plus C copy होता है, control plus B paste होता है दोस्तों यानि B number इसका right answer हो जाएगा B number Next किस वर्स में भारत सरकार ने पहले भारती चंद्रमिसन चंद्रियान वन के लिए इसरो की प्रस्ता को मंजुरी दे दी थी बताइए तो इसका आंसर हो जाएगा 2003, 2003 में 2003 में भारत 2003 में दोस्तों याद रखेगा 2003 में भारत सरकार ने पहले भारती चंद्रमिसन चंद्रियान वन के लिए इस लोग के प्रस्ता को मंजुरी दे दिया था उस सोडियम योगी का नाम बताइए जिसका प्रयोग पानी की कठोरता को अस्थाई रूप से हटाने के लिए किया जाता है तो ये हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट सोडियम कार्बोनेट यानि Na2CO3 into 10S2 जिसको आम भासा में हम लोग क्या करते है वासिंग सोडा करते है निमलकित में से किसका उपियोग धातू की खंडों में दरारों और दोसों का पता लगाने के लिए किया जाता है किसका प्रयोग किया जाता है तो याद प्राधोनी यानि अल्ट्रा साउंड का प्रियोग किया जाता है अंडमान टिल जन्तों की परजाति की किस सरीनी का ये उधारन है अंडमान टिल ये है अस्थानिक परजाति का ये उधारन होता है निम्रखित में से किस का समन्द भारत में हुई स्वेत करांती से नहीं है स्वेत करांती से दोस्तों नहीं है तो नॉर्मर बॉरलोग का समन्द स्वेत करांती से नहीं है नॉर्मर बॉरलोग का समन्द भारत में हुई स्वेत करांती से नहीं है यह स्वेत करांती से नहीं है आनंद का है अमूल का भी है डाक्टर वरगीच कुरियर का भी है स्वेत करांती से नन्वार बर लोग यह हरित करांती से समन्दी थे दोस्तों उस रसाइन विज्ञानी का नाम बताईए जिसने यह सीध किया कि किसी तत्यों का पर्मानु कर्मांक उसके पर्मानु दर्मान की तुलना में अधिक मोलिक गुन है जिसके कार्ण मैंडलिप का आवर्थ सारनी में संसुधन किया गया था तो यह हो जाएगा हैंरी मोसले हैंरी मोसले दोस्तों पर्मानु कर्मांक के अधार पर इसका क्या है दोस्तों प्रियडिक्टेबल हैं पर्मानु कर्मांक उनिसोच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् से कौन सा एक audio file का extension है तो वो है dot wma, next है भारत में रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? तो याद रखेगा, क्या है दोस्तों भारत में रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम तो सी नमर यानि काली मिट्टी ही है भारतम रेगुर मिट्टी का दूसरा नाम काली मिट्टी है काली मिट्टी नेक्स्ट है खोल के भीतर से निकलने वाले अर्क जिसका तकनिकी नाम सोप यानि याद की नेक्री है को इनमें से किस नाम से जाना जात तो मदर और परल के नाम से जाना जाता है खोल के भीतर से निकलने वाले अड़क जिसका तक्निकी नाम सोप है को इन में से किस नाम से जाना जाता है तो मदर और परल के नाम से जाना जाता है अधिकारियों सहेत सिल्प उत पादन के लिए ये समर्पित्था ये हो जाएगा दोस्तों चुनुद्रो याद रखेगा चुनुद्रो चुनुद्रो सिंदु नदीतर पर अवसित अस्तल है ये पाकिस्तान में वर्तमान में है दोस्तों निमलकित में से कौन सा टेनिस्टुरामेंट कले कोट पर खेला जाता है तो रोलेंड गेरोस याद रोलेंड गेरोस ये कले कोट पर खेला जाता है इंपोर्टेंट है नेक्स्ट कर्तन यानि स्लास एवं दहन यानि बर्न किरिसी परनाली को भारत के किस राज में बेवर के रूप में जाना जाता है इन में से कौन सी कमपणी गूगल की स्वामित वाली कमपणी है तो अलफाबेट इंक है उस नेता का नाम बताईए जिसके विरोत के कारण 1928 में कॉंग्रेस और मुसिल्म लिंक के बीच समझोते की सभी उम्मीदे समार्थ हो गई थी तो ये हो जाएगा दोस्तों MR जैकर MR जैकर मतलब अठाड़े का बी नमर होगा MR जैकर भारती चुना आयोकिया स्थापना कब की गई थी भारती चुना आयोकिया स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी प्रभावती गुप्थ है उडिसा के कोरापूट जीले के पंच पट माली के किस खनीच के विशाल भंडार मोजूद है तो यह हो जागा दोस्तों बॉक्साइट का विशाल भंडार मोजूद है उडिसा के कोरापूट जीले के पंच पट माली में खनीच का विशाल भंडार ह उदाईने ने मगत की राजधानी को किस सहर से हटा कर पाटली पूत्र में हस्तांत्रित किया था उदाईने तो इसका राइट अंसर होगा दोस्तों राजगीर याद रखेगा राजगीर किस योजना के तहत गरिवी रेखा से नीचे आने वाले पडिवार के 60 वर्स या उससे अधिक आयू के सभी लोगों को पैंसन परदान की जाती है तो यह होगा दोस्तों क्या IGNO इंगो या दखे इनो इनोप्स हो जाएगा IGNO-APS किस योजना के तहत गरिवी रेखा से नीचे आने वाले पडिवारों के 60 वर्स या उससे अधिक आयू के सभी लोगों को पैंसन परदान की जाती है IGNO-APS या इसका फूल फॉम क्या होता है दोस्तों इंद्रा गांधी नेशनल ओल्ड एज परसन इसकी में इसका फूल फॉम होता है नेक्स्ट उन गुफाओं का नाम बता ये जो पसिम भारत में धारा पूरी नामक दूइब पड़ी इस्तित है जिने 1987 में युनिसको द्वारा विस धरोर का दरजा परदान किया गया था विस धरोर का दरजा तो एलिफेंटा की गुफाई हो जाएगा दोस्तों 1987 में युनिसको का द्वारा विस धरोर का दरजा परदान किया गया था एलिफेंटा गुफागो नेक्स्ट है कौनसा भारतिय हवाई अड़ा दुनिया का परतम हवाई अड़ा है जो पून तोर पर सौरूर जासे संचाली थे पून तोर पर तो यह हो जाएगा कोचिन अंतराष्टी हवाई अड़ा कोचिन अंतराष्टी हवाई अड़ा उस भारतिय सास्ति निर्ति सेली का नाम बताईए जिसके समद में मननेता है कि भगवान बर्मा ने भरत नामक एक परसिद मुनी को इसका ज्यान कराया था जिनोंने बाद में इस पवितर निर्ति को नाटि सास्त्र नामक संस्कीत गरंत में वर्नित किया ये तो आप लोग जानते ही हैं दोस्तों तो भारत नाटियम भारत नाटियम नेक्स्ट है भारत नाटियम कहां का है लोक निर्ति है दोस्तों बताईए भारत नाटियम ये सास्ति निर्ति एक त से बताइए कहां powin डूब के संदर में नेमलखी तुम्हाग तीन मुल अधिकार है याद रखियेगा निमलख्यतमें से किस भारती इस्टिल्प्लांट का प्रवंधन करने के यह Depart याद रखेगा दुईत्नी पंचवसी योजनाम इसके अस्थापना हुई थी वीपो डेवलु आईपी ओ का मुख्याले का मुख्याले कहा है तो जनेवा में है MP LADS MP LATS क्या है यह क्या है तो यह इसके भाड़ सरकार दोड़ा शुरू की गई जो संसद को उनके निर्वाचन छेत्रों में कार करने के सक्षम बनाती है दोस्तों MP LADS याद रखेगा इंपोर्टेंट है एपी ग्राफी का क्या अभी प्रा है तो सिलालेकों के अध्यान निम्न में से किसका समन्द भारत में हुई स्वेत करांती से नहीं है स्वेत करांती से नहीं है तो नॉर्मर बरलोग का समन्द स्वेत करांती से नहीं है दोस्तों नॉर्मर बरलोग तो आप लोगों को पता है ही ये किसे नॉर्मर बरलोग ये हरीत करांती से समन्दी थे दोस्तों और नॉर्मर बरलोग का समन्द भारत में नहीं है ये कहां का अमिर्का के किडिसी विग्यानिक थे ये अनन्द अमूल डाक्टर वर्गीच कुरियर ये स्वेत करांती से समन्दित है ये repeat question है इन में से किसने भारत के वित मंत्री का पद नहीं समाला है option करनुसार बताईए तो विके किशना मेनन दोस्तों नहीं समाला है विके किशना मेनन क्या है विके किशना मेनन ने 1962 के चिन यूद के करण पद से त्याग पदर दे दिया था दोस्तों विके किशना मेनन next अब इसका आंसर है दोस्तों और इस सेट में क्या का important point था जिसे आपको याद रखनी है वो देखी computer समदीत new अगर कुछ भी default को खोलेंगे दोस्तों control plus N shortcode की को click करना होगा open करेंगे तो control plus O, control plus O important है save करेंगे तो control plus S, control plus S से save होता है print करेंगे तो control plus P, control plus P से print होता है cut करेंगे दोस्तों control plus X, cut करेंगे तो control plus X, copy करेंगे तो control plus C, control plus C से copy होता है paste करेंगे control plus B, control plus B से paste होता है undo करेंगे तो control plus Z से undo हो जाता है control plus Z से अब यह important point आपको याद रखनी है एक साइड है अस्थांतरन क्रिसी के अस्थानी नाम, दुस्य साइड है दोस्तों चेतर, मिलपा, मिलपा अस्थांतरन क्रिसी के अस्थानी नाम है और यह किस चेतर से समझ लिता है, यूकाटन और ग्वाटे मल में है यह दोस्तों, यूकाटन और ग्वाटे मल में यह क्रिसी परचलित है। कुमारी किर्सी का प्रकार केरल के पसिमी घाट पहाडी छेत में होता है दोस्तों कुमारी और कमन विंगा और धा भी ये उरिसाम होता है। याद रखेगा। तो ये हो जाएगा दोस्तों तरंग संचार याद रखेगा तरंग संचार धूर संचार विभाग द्वारा जारी किये गए पॉटल का नाम है। तो विदू चुमबा के छेत उत्सचन समंधिक मानदन्डों का अनुपालन की जाच करेगा ये दोस्तों तरंग संचार। उस परसीद जीव विज्ञानी का नाम बताईए जिससे गेला पागोस द्विप समु का नाम जुरा हुआ है। तो वो है चाल्स डार्विन निम्रखित में से किसे सूपर नेटवर्क या मेटा नेटवर्क के कहा जाता है। किसी कहा जाता है तो इंटर्नेट को दोस्तों सूपर नेटवर्क या मेटा नेटवर्क के कहा जाता है इंटर्नेट को। Homosepiosabd Kia C Lineus Kia C Lineus Kia Lo leukeello इस्तित है तो याद के लॉसस बनोश में इस्तित है और Loss बनोश ये पंपिनस डेसमें इस्तित है ये आप याद रेखियेगा नेक्स्ट है वोई मनिला में निमलकित में से कौन सा ओफिस पैकेज नहीं है ओफिस पैकेज नहीं है कौन सा नहीं है तो याद रखेगा कौन्टम दोस्तों ये नहीं है कौन्टम ओफिस पैकेज ये नहीं होता है कौन्टम ठीक है बाकि सब है WPS है Microsoft Office 2010 भी है लोड लिब्रे भी है दोस्तों लेकिन Quantum नहीं है याद रखेगा Next Albert Einstein को 1921 में निमन में से किस के लिए नोवेल पुरुषकार परदान किया गया था Albert Einstein को परकास विद्धुत परभाव के लिए परकास विद्धुत परभाव के लिए Next निमलकित में से कौन सा भारती है वो निजीव अभ्यार्न ऍसयाई सेरों का अवास है गीड़ दोस्तों यह शेरों का अवास है और गीर कहां है तो यह GUJRAत में है समाने गेहु का वनसपत्तिक नाम क्या है समाने गेहु का तो याद रखेगा Triticum STivum है कक्छा में परचिपित किये जाने वाले पहले भारती उपगरा का नाम बताईए पहले भारती उपगरा का नाम है आरिभट आरिभट ग्रहों की गती के नियमों का परतिपादन किस ने किया था किस ने किया था तो याद रखेगा तो ये कैपलर ने किया था जोहंसन कैपलर नहीं किया था इन में से किसे सी लेंग्वेज को विक्षित करने का स्रे दिया जाता है सी लेंग्वेज को तो यह हो जाएगा डैनिस रिची याद रखेगा डैनिस रिची को सी लेंग्वेज को विक्षित करने का स्रे दिया जाता है निमलकित में से कौन सा देश ब्रिक्स सम सिखा समून नहीं है वर्ष 2009 में भारत रूस ब्राजिल और चीन ने एक नए आर्थिक संगठन ब्रिक्स ब्रिक का अस्थापना किया था इसमें भारत है रूस है ब्राजिल है और चीन है दोस्तों याद रखेगा इंपोर्टेंट है दोस्तों नेकस्ट शिरलंका नहीं है इसमें महतमा गांधी ने दच्छीन पिर का में कौनसा अकवार शुरू किया था महतमा गांधी ने Indian ओपनीयन यह दच्छीन पिर्का में सुरू किया था भारती राष्ट कंग्रेस की पहली मैला अध्याउट का नाम बता यह ॒ल्ई मैला अध्या पार दीप हल दिया ये पुर्वी तटप इस्तित है और कांडला बंदरगा कच की खाड़ी में इस्तित जवाड़ी तट मुख्यता आयात बंदरगा है दोस्तों याद रखेगा नेक्स्ट भार सरकार की किस योजना के अंतरगत गड़ी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले बीपील परिवारों को LPG सिलेंडर वितरित किया जाता है इंडिया डिवाइड पुस्तक के लिखक राजिन परसाद हैं दोस्तों सुतन्ता के बाद भारत की समीधान सवा के अध्यच कोन थे भारत की समीधान सवा के अध्यच डाक्टर राजिन परसाद जी थे वो संगटी तकारिकाल को राष्ट पैंसन योजना में जूरने हेतु परतोसाहित करने के लिए जुन 2015 में निमलकित में से कौन सी वित्ये समावेशन का सुवारम किया गया था कौन से किया गया था दोस्तों तो याद रखेगा अटल पैंसन योजना किया गया था वो संगटीत कारिया ले को राष्ट पैंसन योजना में जोडने है तो प्रतुसाहित करने के लिए जुन 2015 में अटल पैंसन योजना वितिये समावेशन का स्वारम किया गया था इंपोर्टेंट है याद रखेगा नई दिली में इस्थित इंडिया गेट का टीजाइन किस वस्तुकार ने तयार किया था किस वस्तुकार ने तयार किया था एडवीन लूटियंस ने दोस्तों तयार किया था एडवीन लूटियंस ने त्यार किया था तकला मकान मरोस्तल किस देश में इसी थे तकला मकान तो याद कि ये तकला मकान दोस्तों ये चीन में इस्तित है किस सवेधानिक संसोदर में नीती ने सकता तो को मोलिक अधिकारों पर वड़ियता दी गई तो ये हो जाएगा 42 से विधान संसुदर 1976 के तहट इंद्रागांधी राष्टिक कलाकेंदर का मुख्याले किस सार में इस्तित है किस सार में तो नई दिली में दोस्तों इंद्रागांधी राष्टिक कलाकेंदर का मुख्याले निमलकीत में से कौन सा जल्डवरूमदी अट्लांटिक महासागर को परसंत महासागर से जोडता है पर्थम लोगसवा अध्यच का नाम बताईए पर्थम लोगसवा अध्यच का नाम था जिवी मालंकर यानि गनेश वासुदे मालंकर निमलकीत में से कौन सा भारति वर निजीव अभ्यारन एस्याई सेरों का आवास है एस्याई सेरों का आवास है गीर दोस्तों ये एस्याई सेरों का आवास है परसित बांगला उपन्यास पाथर पंचाली के लेखक कोन है इन में से कौन सा भूमद सागर में इस्तित सबसे बढ़ा दूइप है तो ये सिसली दूइप है दोस्तों जो भूमद सागर में इस्तित है गल्प इस्ट्रीम डेस की खारी से निकलती है गल्प इस्ट्रीम दोस्तों मैक्सिकों की खारी से निकलती है गल्प इस्ट्रीम याद रखेगा नेमलकित में से कौन सा कारिकरम भारत में सरक परिवहन के विकासे समन्दित है सरक परिवहन के विकास से समन्दित है तो याद रखेगा सरनिम चतरभोज यानि गोल्ड एन कोडिलेटर लिए सरक परिवहन के विकास समन्दित है रामपरसाथ बिसमिल को फांसी किसलिये दी गाई थी किसलिये दी गाई थी काकुरी ट्रेन डकेटी के लिए दी गाई थी दोस्तों इनमेंसे किसे पड़ियावर्नीय मामलो को चिनित करने के लिए 2007 में 97 पुरुसकार से सम्मानिद किया गया था किसे किया गया था तो Intergovernmental Panel on Climate Change and Al Goree को किया गया था Important है दोस्तों पर्यावरनिय मामलों को चिनित करने के लिए 2007 में नोवेल संती पुरुषकार Intergovernmental Panel on Climate Change and Al Goree को सम्मानित किया गया था Important है निमलकित में से किसका समद भारती सोतनता संग्राम से नहीं है कृफी उत्पादक का देश कौन सा है तो यह है दोस्तों ब्राजील, याद रखेगा ब्राजील दचिन अमिर्का का देश ब्राजील को कहवा पात्र भी कहा जाता है दोस्तों और ब्राजील के कहवा के बागों को क्या फेजन्डा कहा जाता है important और इसका यह answer है और इस सेट में क्या क्या important था दोस्तों वो देखे एक साइड है क्या apps दुसरे साइड उद्देश उर्जा मित्र एप ये बिजली कटोती के परबंदन से समंदित है उर्जा मित्र एप सचित एप बैंक में धोका खड़ी से समंदित है आतराष्ट ये गेहुं सोद के अंदर कहा है मेक्सिको सेटी में अंतराष्ट गेहु सोध केंदर कहा है दोस्तों मैक्सिको सेटी में अंतराष्ट आलू सोध केंदर कहा है लीमा पेरू में वीसु मोसं विज्ञान संस्थान कहा है जनेवा में केंदरिय तम बाकु अनुसंधान केंदर कहा है राजमुंदरी में केंदरिये तमबाकव अनुसंधान केंदर कहा है राज मुंदरी में, केंदरिये रेसम अनुसंधान केंदर कहा है मेसुर में, राष्टी गन्ना अनुसंधान केंदर कहा है लखनों में, भारतिय डेरी अनुसंधान केंदर कहा है करनाल में, राष्टी वन अनुसंधान केंदर कहा है देहरादूर में राष्ट वन अनुसंधान के अंदर कहा है देहरादूर में है केंद्रिये चावल अनुसंधान के अंदर कहा है कटक में केंद्रिये चावल अनुसंधान के अंदर कहा है कटक में नेक्स्ट एक साहाइट है पोधे दुर्सरे साहाइट इसका वणसपतिक नाम अंगुर का वणसपतिक नाम वाइट अस वी नी फेरा होता है। नेक्स्ट है पुस्तक और एकसाइड लेखक, अनन्मट के लेखक कोन है? बंकिम चन चतरची, याद रखेगा, अनन्मट के लेखक हैं दोस्तों, बंकिम चन चतरची, Discovery of India के लेखक हैं जम्हालाल नहरू, My Experiment with Truth के लेखक हैं महत्मा गांधी, Indian philosophy के लेखक हैं डक्टर S. राधा किसन, Indian philosophy के लेखक हैं डक्टर S. राधा किसन, Post Office के लेखक हैं रवीद नाथ टाइगोर, India Wings Freedom के लेखक हैं अबूल कलाम आजाद, Wings of Fire होगा तो APJ अब्दुलकलाम, Prison diary के लेखक हैं जेप्रकास नाराएं, प्रिजन डाइड के लेखक हैं जेप्रकास नाराएं, नेक्स्ट एक साइट है योजना, दुस्य साजर है आरमतिती, इंपोर्टेंट है, पर्धनमंत्री जीवन जीवन जीवती बीमा योजना 9 माई 2015 को ये शुरू हुआ था, पर्धनमंत्री जीवन जीवन जीवती बीमा योजना 9 माई 2015 को ये शुरू हुआ था, ग्राम उजोला योजना 19 मार 2021 को ये शुरू हुआ था, नेक्स्ट अस्थान भवन और वस्तुकार है, देखिए संसत भवन का वस्तुकार को ने सर हर्बट बेकर, इंपोर्टेंट है याद रखनी है, संसत भवन का वस्तुकार को ने सर हर्बट बेकर, सर हरवर्ट बेकर चंडिगर नगर के वस्तुकार है ली कार्बोजियर चंडिगर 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 का वस्तुकार कोण है दूसरों ली कार्बोजियर छथपती सिवाजी टर्मिनल का कोण है एफ डबलू इस्टिवंस एफ डबलू इस्टिवंस छथपती सिवाजी टर्म कलकत्ता सहर के अकोन है दोस्तों जॉब चरनौक वस्तुकार कलकत्ता सहर की विक्टोरिया मेमोरियल का विल्यम इमर्सन है विक्टोरिया मेमोरियल का वस्तुकार विल्यम इमर्सन है ताजमहल का वस्तुकार उस्ताद अब्दूल हमिद लाहोरी है दोस्तों नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलबे एंटी पीसी 20 जनवडी 282 को सेकेंड सिप्ट में जो कोशन आया था वो देखिए दोस्तों काफी इंपोर्टेंट कोशन है सभी पहला कोशन ने उस जर्मन रसाइनगिये का नाम बताईए जिसने 817 में ततों के त्रिकों में समूबद किया था त्रिक नियम एक तरह से दिया था बताईए क्या होगा दोस्तों तो क्या होगा डोबे रिनर ने त्रिक का नियम कौन दिया था डोबे रिनर ने दिया था और अ करने में साहता थ unlocking test रों किस संचार हूप्गार का पर चिसका किया था तो किस Humanae पयर भारत में किस परकार के वनों में पाय जाते हैं किस परकार वनों में तो सुस्क पनपाती वर्ण में दोस्तों पाये जाते हैं तेनदू और अमलतास बेल जैसे समानी पेर केल्सियम ओक्साइड का दूसरा नम क्या है केल्सियम ओक्साइड का दूसरा नम अनबूजा चुना है दोस्तों अनबुझाऊचुना यहीं बुझाऊऊआः चुना अगर कहा जाता केलसियम हीड्रोकसाइड यानि C A O H का wear to हो जाएगा दोस्तों बुझाऊआः चुना और बीना बुझाऊचुना C A O यानि केलसियम ऐकसाइड निक्ष्ट भारत सरकार के द्वारा BCGT का करन और TV उपचार को सामिल करते हुए जिला TV सेंटर मॉडल के रूप में वर्सडेस में नेशनल TV प्रोग्राम लॉंच किया गया था किसमें कब किया गया था? उपचार को चिकना करने के लिए किया जाता है इस पदार्थ को आमतोर पड किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? किस नाम से जाना जाता है तो याद रखे प्लास्टर और पैडिस फर्मुला होता है CSO4 का होल 2S2O या CSO4 into half S2O प्लास्टर और पैडिस का और यह जिपसम से बना होता है दोस्तों जिपसम का फर्मुला CSO4 into 2S2O होता है किलसिम सलफिट निमन में से क्या किसी वीडियो फाइल का एक्स्टेंशन नहीं है वीडियो फाइल का एक्स्टेंशन क्या नहीं है बताइए तो यह दोस्तों .jpeg नहीं है jpeg यह नहीं है दोस्तों क्योंकि फोटो के लिए होता है jpeg इन्वे से कौन अमेरिकी कंप्यूटर कंपणी सन माइक्रो सिस्टम जिसका बाद में ओरेकल ने अधिग्रहन कर लिया था कि संस्थापकों में से कौन एक है दोस्तों तो याद रखे विनोध खोसला है विनोध खोसला है विनोध खोसला नेक्स्ट भारत के धुर्विय सफलता पुर्वा कहां से परचेपन किया था कहां से किया था तो सतीज दवन आंत्रिच के अंद्र से उन्हें सचोंसट में भारत का पहला प्रेस राइजड हेवी वाटर रियक्टर एटोमिक एनरजी ओप डैस लिमिटेड और भारत के एन पीसी आई एल एन पीसी आई एल का संयूक्थ उपकरम था कौन से था दोस्तों कनाडा याद रखें कनाडा था कनाडा मेक्स्ट एक या है तो पी-एच पेमाना है निम्लखेत में से कौन सा आयन के योगी का एक गुंधर्म है कौन सा है दोस्तों तो याद रखिएगा इसका कुतनाक एवं गलनाक उच्छ होता है नेक्स समानी अध्यन अब हम लोग पढ़ेंगे निमलकित मेंसे किस भारती राज में अभी भी रेट हॉल माइनिंग की जाती है तो कहां की जाती है तो यह म मेगाले में की जाती है रेट हॉल माइनिंग निमलकित मेंसे कोन केविनेट मंत्री नहीं है केविनेट मंत्री कोन नहीं है तो रक्षा मंत्राले में राज मंत्री यह केविनेट मंत्री दोस्तों नहीं है रक्षा मंत्राले में राज मंत्री केविनेट मंत्री नहीं होता है गिरी मंत्री के मिनिट माता है विदेश मंत्री भी कनुर और नया मंत्री भी, नेक्स्ट है, धचिन अफिरका से भारत लोटने के बाद महत्मा गानी ने 1916 में किस विश्विध्याले में पहली बार सार्जनिक तोर पर संबोधित किया था दोस्तों, सार्जनिक तोर पर, तो यह हो जाएगा दोस्तों, चंदरकांता, देविकी नंदन, खीतरी ने लिखे हैं, चंदरकांता, next, the nice guy who finished first, the nice guy who finished first, किस खिलाडी की यह जिवनी है, तो यह जिवनी है राहुल दरविर की, दोस्तों जिर्मिनी है, और इस मंदीर की एक विशिस्ताया है कि इसमें धोज दंड नहीं है बताइए तो यह हो जगा दूसरों राजेस्वर मंदीर है यह राज राजेस्वर मंदीर नेक्स्ट मानव संसाथन विकास मंत्राले में वन स्टॉप सेक्षिक पोटल तयार किया है जो प्रात्मिक सिक्षा के विद्यार्थियों से लेकर विद्वन अध्यापकों एवं जिवन परियतन सिक्षार्थियों का अवसकताओं को पूरा करेगा और इस पोटल का नाम क्या ह जो प्राथमिक सिख्छा के विद्यार्थियों से लेकर विद्वानों अध्याबकों एबं जीवन पडियंत शिक्छार्थियों के आवसकताओं को पूरा करेगा इस पौर्टल का नाम क्या है तो साक्षात भारती समीधान में मोलीक अधिकार किस समीधान में अंगिकार किये हैं मोली कदिकार टू यह होगा सयुक्त राज याद के संयुक्त राज सिली आ गया मोली कदिकार सभी पड़ेंगे आगर निखश गराम विकास मत्रा लेके तत्वा वधन में निवन में से किस परमुख कार करम का लग छे ग्रामीन निर्धन महिलाओं को उनके अपने ही संस्थानों जैसे स्वेंग सहाइता समों एबं उनके पडिसंगों उत्पादों संयोजो को आधी में संगटित करना और उनके लिए आर्थिक समावेशन और रोजगार इसका दोस्तों क्या होगा तो इसका राइट अंसर हो जाएगा दिन द्याल अंतो दे योजना national ruler लेवलि हूड मेशन हो जाएगा इम्पॉर्टेंट है दोस्तों आप लोग इसको रिपीट करके देख लीजिएगा भारत में निम्वन में से किस अस्थल को काला पानी के ना से जाना जाता है काला पानी के नाम से जाना जाता है अनमान दीप को काला पानी के नम से जाना जाता है लक्षदीप के अधिकांस लोगों द्वारा बोली जाने वाली भासा कौन सी है कौन सी है मल्यालम लक्षदीप के अधिकांस लोगों द्वारा बोली जाने वाली भासा यक्चिगान किस भारती राज के लोग पर श्तुती है यक्चिगान दोस्तों करना टकी है याद रखिया करना टकी उस नोवेल पुरुषकार विजेता का नाम बताईए जो वनो मुलन के खिलाब आरम हुए जन आंदोलन के संस्थापक है तो वो हैं दोस्तों वंगारी मथाई उस नोवेल पुरुषकार विजेता का नाम बताईए जो वनो उन मुलन के खिलाब आरम हुए जन आंदोलन के संस इसका राइट अंसर वियेना, इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस केमिसन आई सी पीसी की अस्थापर 1923 इसमी में वियेना में हुई थी दोस्तों, जो इंटरपोल की पुरवर्थी नाम है, याद रखेगा, उस जल निकासी मतलब पेटर्न का नाम बता ये, जहां नदीक एक पह 1988 में राष्ट जलमार्ग 2 घोसित किया गया था, राष्ट जलमार्ग 2 घोसित किया गया था 1988 में, तो ये ब्रहम पूत्र दोस्तों, ब्रहम पूत्र, निमलकित में से कौन सा राष्ट ये, समाजिक सहाइता कारकरम का भाग नहीं है, तो याद रखेगा, आयूस दोस्तों, यह नहीं है आई उस नहीं आईयोस राष्ट समाजिक सहयता कारकरम का भाग नहीं है यह आप याद रखेगा बांकि सब्बाकी सब्बहें इंद्रा गांती राष्ट ऎर विद्वा पेंसन योजना भी है उस रीट का नाम बताइए जिसके तहथ अदालत किसी गृपताड़ी का तड़ीग या अधार विदिक और संतोस जनाख नो हने पर गृपताड़ व्यक्ति को उसके सामने पेस किये जाने या मुक्त किये जाने का आदेश देती है तो यह हो जगा दोस्तों, बंदी परतियक चिकरन, बंदी परतियक चिकरन, 1909 में महत्मा गांदी दौडा लिखे तो उस पुस्तक का नाम बताईए, जिसमें यह लिखा था कि, यदि भारतिये उनका सहयोग नो करे तो, बेटरी सासन समात हो जाएगा, इम्पोर्टेंट है ब पर्तम भारते किर्केट क्लब दा कलकत्ता किर्केट क्लब किया स्थापना 1792 एसी में हुई थी बहुत पहले लुमनी बोध गया सारनाथ और कुसी नगर की यात्रा निमलखित में से किस विश्टिस्ट रेलगारी से की जा सकती है तो बोध्धिस्ट सरकेट ट्यूरिस्ट ट् से की जा सकती है 1930 में किसने दलितों को डिप्रेश्ट क्लासेस एसोसेशन में संगर्ठित किया और उनके लिए एक अलग निर्वाचन मंदल की मांग की तो यह हो जाला भीमरा अंबेदकर 1930 में किसने दलित को डिप्रेश्ट क्लासेस एसोसेशन में संगर्ठित किया और उनक लिए एक अलग निर्वाचन मंजल के मांग की भीमरा अम्बेत कर नेक्स्ट कौन सा मुगल असमारक उस्ताद अहमद लागोरी दुवरा डिजैन किया गया था जिसे युनिसको ने 1983 में 20 धुरुआर गोसित किया युनिसको ने तो यह हुझाएगा दोस्तों ताज महल याद परदेश ने मोडिलाल नेरों ने परीशद राजनिति में वापस के लिए बहस करने हैं थू कोंग्रेश के भीतरों सुराज पाति का गठर किसके साथ किया था तो किस के साथ CR-10 के साथ किया था? मोतिलाल नहरो ने परिशत राजनतिक में वापसी के लिए बहस करने हित्टु कॉंडेस के भीतर सुराज बाटी का गठन किस के साथ किया था? CR-10 के साथ किया था भारत में सैयुक राष्ट्र परियावरन कारिकरम UNEP का का गडियाल है? कहां इस्तित है? UNEP का यह नए दिले में इसका काडियाल है इस्तित है और इसका ये आंसर है और इस सेट में क्या क्या इंपोर्टेंट है वो देखिए दोस्तों पहले हम लोग लेखक और उस्तक के बारे में देखेंगे रस खान के लेखक हैं याद कि रस खान के लेखक हैं दोस्तों रस खान प्रेमवाटिका के लेखक हैं रस खान प्रेमवाटिका के लेखक हैं रस खान और मिर्श कटिकम के लेखक हैं सुदरक मिर्श कटिकं सुद्रग, बूध चरित्रम असगोस, बूध चरित्रम असगोस, देवदास चरित्रहीन सरद चन चोटोपादिया, और डिवाइन लाइब सिवानन, गीत गोविन जैदेव, इंपोर्टेंट है दोस्तों सभी, प्रेमवाटिका रस्खान, मिर्श कटिकं सुद मंदिर और अस्थान है इंपोर्टेंट है सभी को याद रखेगा अंकरवाट का मंदिर कहा है दोस्तों कमबोडिया में स्री रंगनात मंदिर कहा है तमिलाडू त्रीची में है अक्षरधा मंदिर कहा है नई दिल्ली में थिलाई नट्राज मंदिर कहा है तमिलाडू चितंबरम में बैलूर मत कहा है दोस्तों पशिम मंगाल कलकत्ता में विर्देश्वर मंदिर कहा है तमिलाडू भंजापूर में व्रिदेस्तर मंदिर कहा है तमिलाडू भंजापूर में है और अना मलाई मंदिर कहा है तमिलाडू में है दोस्तों अना मलाई मंदिर कहा है तमिलाडू में अना मलाई नेक्ष देश और सभिधान से लिये गए सब्ध इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा प्रस्ताबना मोलीक अधिकार और नियाईक ये सभी संयुक्त राज से लिया गिया है दोस्तों संयुक्त राज अमिर्का से देखे क्या क्या संयुक्त राज से लिया गिया है पर महवयों आधी लिया गया इwwww करने को a मद kita लुए अधिया पात निया-पालिका की सुतनता उप्राश्पति राष्टिपती पर महवयों यह अमरिका से से च टतरह ओंडा मूलिक आधिकार और नियाई के लिया गिया है दोस्तों, सभा के सभा के सदस्यों का निर्वाचन याद रखेगा दोस्तों, और समिधान संसुधन की किरिया तो लिया गिया ही है कनाडा के सविधान से देखिए संखात्मक विसिस्ताएं सक्तियां के अंदर के पास राजपाल की नियुक्ति विसेयक पडिकिरिया ये कनाडा के सविधान से लिया गिया है रूस के सविधान से मोली कर्तवियों का प्रावधान अस्टलिया के सविधान से प्रस्तावना की भासा संवर्ती सूची का प्रावधान विया पार वानी जी संसत के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक आधी लिया गिया अस्टलिया के सविधान से अस्चलिया के सविधान से प्रस्तावना की भासा समवर्ती सूची का π्रावधान वेपार वानिजीए संसित के दोनों सदरों की सहितर बैठक आधी अस्चलिया के सविधान से लिया गया है नेक्स्ट राज कैंसासी परदिश लोकनिर्थ देखिए करनाटक का लोक निर्थी क्या क्या है यक्षिगान हुटारी और सुगी कुनिथा करगा लंबी ये करनाटक का लोक निर्थी है किरल का लोक निर्थी कतकली मोनी अटम और क्या है कुरावार कली मोनी अटम कतकली ये किरल का लोक निर्थी है महराष्ट का लावनी दिन्डो काला और दही काला दसा वतार ये महराष्ट की है लोक निरती है लावनी दिन्डो काला दही काला और दसा वतार नेक्ट उरिसा लोग निरती है दोस्तों गोतिपुवा चावू चुमुरा रनप्पा संबलपूर निरती है पंजाब का लोग निरती है भांगरा गिद्दा दंप दंप धंकारा याद कि राजस्थान का लोग नीरती है दोस्तों धूमर यानि घूमर उसके बाद गंगोर जूलन लीला काले बेलिया और चारी यह कहा कि राजस्थान के लोग नीरती है इंपोर्टेंट है याद रखेगा अब है दोस्तों संगठन और मुख्याले जिसे आपको हमेशा में गेट का मुख्याले का है जनेबा में इमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्याले का है लंदन में नाटो का मुख्याले का है बुसेल्स में नाटो का मुख्याले का है बुसेल्स में रेट क्रोस का मुख्याले का है जनेबा में रेट क्रोस का मुख्याले का है जनेबा में उप्यक का मुख्याले कहा है वियाना में राष्टमंडल का मुख्याले कहा है लंदन में युनिसेव का मुख्याले कहा है नियॉयार्क में युनिस्को अस्तल सुची में सामिल होने का वर्स क्या क्या है वो देखिये आगरा का किला युनिस्को में सामिल हुआ था उनिस्को में उनिस्को में सामिल हुआ था उनिस्को में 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 उनिस्क सामिल हुआ था सुरी मंदी दोस्तों उनिस्को में याद रखेगा नेसट अब हम लोग पड़ेंगे एंटिपरिट्स एक hari जंवडी कुस्टन है निम्न में से कौन सा एक operating system नहीं है तो याद रखिएगा जावा दोस्तों operating system नहीं है और जावा बाकि सब MS-DOS है और क्या MINT है दोस्तों और Ubuntu ये operating system है निम्नलकित में से कौन सा मानव आँख का एक हिस्सा नहीं है मानव आँख का एक हिस्सा नहीं है तो याद रखिए करना वर्त यानि करना वर्त चोकलिया नहीं है बाकि सब है पुतली आईडि से कौनिया है और दोस्तों क्या पचमा भी मांस पेसिया यानि दोस्तों नेख्स्ट है मानव आँख में डैस दोवारा गुलंसील नाइट्रोजन योगिकों के रूप में उस्साजित उत्पादों को हटाया जाता है तो यह क्या होगा दोस्तों याद रखिएगा इसका राइट अंसर हो जाएगा नेप्रोन मानवों में वरिग में डैप्रोनों दोवारा गुलंसील नाइट्रोजन योगिकों के रूप में उस्साजित उत्पादों को हटाया जाता है नेविगेशन उपगरा के रूप में लौंच किया गया तो यह हो जागा दोस्तों याद रखेगा इंपोर्टेंट है नेक्स्ट है नेमलकित में से कौन सी एक पडियावर्निय चिंता नहीं है तो ओजोन प्रत का बढ़ना यह पडियावर्निय चिंता नहीं है तो बाकी सब है दोस्तों प्लास्टिक की उपियोग और उपियोग में विर्दी यह तो है ही और गलोबल वार्मिंग भी है पर दुसर्ण के अस्तर में विर्दी यह भी है लेकिन ओजोन प्रत बढ़ेगा तो अच्छा ही होगा निमलकित में से कौन सी गरंती माना स्रीर में पाया जाने वाली सबसे बड़ी गरंती है यकरी थे दोस्तों सबसे बड़ी गरंती माना स्रीर में पाया जाता है सबसे बड़ी दूसरी है अगना से निक्ष्ट वह पूछतक पैंक्रिया जिसको वह पूछतक जिसमें सभी लुप्त प्राय जनवरों और पोधों का रिकॉर्ड रखा जाता है उसे rate data book कहा जाता है rate data book जमीन में पानी के निस्यदन की परिक्रिया को desk रूप में जाना जाता है किसके रूप में जाना जाता है तो यहाद लखेगा अंतस्यदन की रूप में जाना जाता है जमीन में पानी के निस्यदन की परिक्रिया को विदूत के माध्यम से किसी अन्य पदार्थ के ऊपर किसी भी आनि वांचित धातू की प्रत चरहने की परिक्रिया को इलेक्ट्रो प्लेटिंग कहा जाता है निमलखित में से कौन सा एक नॉन बोलेटाइल मेमोरी का उधारन है तो रोम है दोस्तों याद रखेगा रोम रीड ओनली मेमोरी नेक्स्ट किसने भविस्वानी कि है कि नाविक्य प्रोदित की केवल बिजली छेत में ही नहीं बलकि जीवन के पहतरी तथा अन्य समाजिक उपयोगों के लिए भी बहुत आविस्त को मतलब हो जाएगी तो यह हो जाएगा दोस्तों होमी जे भावा होमी को पादन घर में होता है किस वर्स में इंटरनेशनल बैंक फोर रीकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट जिसे विस्व बैंक के रूप में जाना जाता है दुवित्य विस्यूद की तबाही से यूरोप को उबारने में मदद करने के लिए अस्थापित किया गया था यह हो किस वर्स में इंटरनेशनल बैंक फोर रीकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट आई भी आर्डीजी से विस्व बैंक के रूप में जाना जाता था दुवित्य विस्यूद की तबाही से यूरोप को उबारने में मदद करने के लिए स्थापित किया गया था उनिस्व चव स्टोक एक्षेंज ऑप इंडिया का मुझ्खाले का एइनल्स के जो तो इसका मुख्याले दोस्तोटोब मुंबई में याद रखेगा दूसर कणते तह आपको पता ही है दोस्तों ये किस से समन्दी थे उर्रक उत्पादन से समन्दी थे रविना टैगर को किस पुस्तक के लिए स्थायत के नोबिल प्रुषकर से सम्मानित किया गया थे रविना टैगर को गिता अंजली के लिए गिता अंजली के लिए निमलकित मैं से कौन सा प्रावधान 1947 के भारतिय सुत बनवाना चाहता था लेकिन इसका निर्मन कारे पूर नहीं हो सका तो यह हो जागा कौन सा सक दोस्तों तो अलाउदीन खिल जी अलाउदीन खिल जी निमलगीत में से कौन सा बेंक वर्स 1905 में राश्टिकरन के बाद भारती एस्टेट बेंक बन गिया और जिसकी दुनिया में सबस अधिक सा हैं तो यह हो जागा दोस्तों इंपरियल बैंक ओप नाम बताए जिसका समंद भारती 17 May के दौरान के विवाद अस्पद इलबर्ट बिल से था इलबर्ट बिल से था याद रखेंगा लॉडड रीपन का समंद इलबर्ट बिड्स से था किसका समं weit लौड रीपन का यू एन के पहले मासचीव कौन थे यू एन के पहले मासचीव कौन थे तो याद रखे इसके पहले मासचीव ट्रिगवेली थे ट्रिगवेली यह कहां के देशे दोस्तों नारवे के थे ट्रिगवेली याद रखेगा अब अर्तमार में कौन है इंट्रियो ग प्रचा किये थे बताइए तो जोन प्रत का बढ़ना ये प्रयावर्निय चिंता नहीं है बांकि सब्सक्राइब प्लास्टिक उपयोग उपवग और उपयोग में विर्दी तो है ये ग्लोबल वार्मी भी है और परदुसन के इस्तर में विर्दी भी है ये देखिए चलेत हवाई जहाज नए दिली इस्तित आई जी आई हवाई अडे पर ये उत्रा था नेक्ष बेटिस अंसद्वारा इस्ट इंडिया कंपणी की सक्तियां बेटिस राजितंत्र को किस वर्स हस्तंत्रित की गई थी वर्स अठावन इसी में वह पुस्तक जिसमें सभी क्या कहते हैं रेड डाटा बुक कहते हैं उसे रेड डाटा बुक नेमलकीत में से किस भारतिय राज की सीमा है नेपाल की सीमा के साथ नहीं लगती है नेपाल की सीमा के साथ जहारकन की दोस्तों नहीं लगती है उतर परदेश की लगती है बिहार की भी लगती है दोस्तों इमारत का निर्मान कराया गया था जो ताज महल की पर्तिकृति है और इस इमारत का नाम बताईए क्या है इस इमारत का नाम तो याद रखेगा Victoria Memorial है क्या है दोस्तो Victoria Memorial नेमलखित में से किस परकार क्यार्थिवेस्ता में उत्पादन के कारक एक अधिकार में होते हैं एक अधिकार में होते हैं दोस्तों, पूंजी वादी, क्या हो जगा पूंजी वादी, से कुन भारती रिजब बेंका गवर्नर कभी नहीं रहा के कैस्तुरी रगन डागर मन्हुवान सिंग रहा सी या डी सुबारा और रहा दोस्तों बीमल जलान भी रहा भारती सभीदान के अनुचित डैस के अंतरगाती हिंदी को संकी राजभासा घुसित किया गया संकी राष्ट की छब भासाओं में से एक अधिकारिक भासा है छे भासाओं में से तो यह हो जाएगा दोस्तों चीनी क्या है दोस्तों चीनी याद रखिएगा राष्टी परदूसन रोक्थाम दिवस भारत में किस दिन मनाया जाता है किस दिन मनाया जाता है दो दिसंबर को मनाया जाता है राष्टी परदूसन रोक्थाम दिवस पहली पंच वर्स ये योजना का मुख्य उदेश भारत में क्रिसी की इस्तिती में सुधार करना था यह वर्स डियास में सुरू की हुई थी किस हुई थी दोस्तों तो यह 1951 में सुरू ही थी पाली पंजवसी योजना का मुख्य उदेश भारत में क्रिसी की इस्तिती में सुधार करना था और यह वर्स डियास में सुरू हुई थी 1951 में करनाटक का में सुर प्लेस निमलखित में से किस राजवन्स का अधिकारिक निवास है? किसका है दोस्तों तो वाड़ियार का दिकारिक निवास है वाड़ियार का अवर इसका यह आंसर है दोस्तों और इस सेट में क्या क्या है इंपोर्टेंट है जिसे आपको याद रखनी वो देखिए ग्रे करांती उर्वक से समंदी थे गोल करांती आलो से समंदी थे काली करांती पेट्रोलियम से समंदी थे रजट फाइबर करांती कपा से समंदी थे रजट करांती अंडा से समंदी थे लाल करांती मास और टमाटर से समंदी थे, गुलाबी करांती जींगा मचली घर से समंदी थे, याद रखेगा, नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलबे एंटी पेसी, एक इस जनवरी दो याड़े कि इसको सकेंड सिप्ट में जो कुछ सनाया था वो देखे, परती वर् बसंद के मौसमें ओज़ोन चितर अंतार्टिका के ऊपर निर्मित होता है, नेक्से मानव सरीर की सवसे लंबी हढ्डी कोंसी है मानव सरीर की, तो यह है जांक की हढ्डी दोस्ट यानि फीमार है, जांक की हढ्डी, निमर्टित में से कौन सा तत्व कमरी ke ताप रुम टें तो यह हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल इंटर गवर्मेंटल पैनल और क्लाइमेट चेंज इन में से कौन से संगतन चलवायू परिवर्तन के प्राकर्थिक राजनितिक एबं आर्थिक प्रभावों के साथ इसका उद्देश परक वेग्ञानिक तुरिष्टिक परदान करता इंटर गवर्मेंटल पैनल और क्लाइमेट चेंज नेक्स्ट है निमलखीत में से क्या एक एस्टर है यह एक एस्टर का नाम है दोस्तों क्या एक एस्टर है याध रखिएगा शसीतर बलों की संचार छमताओं को बढ़ाने के लिए इस्टरो ने 2018 में कौनसा उपगरा लॉ के अथा ससरत्र बलों की संचार्चंताओं को बढ़ाने के लिए तो याद रखिएगा जी सेट सेबने कंप्यूटर सदावली के संदर्म में डी डी एल का पून रूप क्या है तो डाटा डीफी नेसंस लेंग्वेज याद रखिएगा निक्ष डी आडियोद वड़ा अंबिए तो यही दो से कौन सा विश्व का एक शंचालित नाभी के रेक्टर है जिसमें यू 233 इंधन का उप्योग किया जाता है तो ये हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल कामनी, क्या कामनी, युनियम दोस्तों 33 का, युनियम के अटोमिक नमर 92 होता है दोस्तों, हमारे सरीर में प्रोटीन की कमी से, तो कॉस्टी कोर रोग होता है दोस्तों, प्रोटीन की कमी से, कंप्यूटर में CPO के तीन घटक डैस होते है CPU के तीन घटक दोस्तों control unit ALU और memory होती है control unit arithmetic logic unit और memory होती है microphone dash रुपांत्रित करता है microphone microphone याद रखे दोनी उर्जा को बितुत उर्जाम रुपांत्रित करता है microphone चाल्स बेबेश द्वारा design किया गया पाला यांत्री computer किस नाम से जाना जाता है किस नाम से analytical engine चाल्स बेश द्वारा design किया पाला यांत्री computer किस नाम से जाना जाता analytical engine परतिडोध का यह साही मात्रक क्या है परतिडोध का तो ओम है परतिडोधकता का ओम होता है निच्ट राष्टरुबाद के परचार के लिए समाचार पत्र अलहिलाल का परकासन किस ने किया था मॉडाना अबूल कलम आजात ने दोस्तों अलहिलाल का परकासन मिनार के पास इस्थित कौन सा मस्जित के बारे में यह माना जाता है कि वह दिल्ली में बढ़ने वाली पहली मस्जित थी कुवत इस्लाम मस्जिद में से किस भारती राजक को 1972 तक North East तो यह हो जाएगा दोस्तों कर्म्ति का समध मतस्य पालं से भारती अर्थ व्यिस्था क्या है भारती अर्थ व्यिस्था दोस्टों मिश सिद Так भारती अर्थ और राइन संट्रल कमिशन फोर निविगेशन और राइन सहीं तो राष्ट यूएन का कौन सा निकाय परत्यक्ष रूप से मनुस्यों के परजनम स्वास से समन्दी थे तो याद रखें यू एन एप यू एप यू एप यू एप ये दोस्तों याद रखेगा नेश्च खुर बाकिया बॉल लोक निर्थी सेली का समन्द किस भारती राष्ट से है उत्राखंड से है भारत में बचत बैंक खाते पर दी जाने वाली बियाजदर डैस के द्वारा निर्धारित की जाती है किसके द्वार निर्धारित की जाती है तो समन्धित बैंक के द्वारा दोस्तों कि अस्थापना किस नहीं किया था तो अलाव दिन खिल जी नहीं निर्मित और नियातित वस्तों को परसासन दुवारा निर्धारित मुली पर बेचे जाने हैं तो दिली में एक विशेश बचार सेरा ए अदल कि अस्थापना किस नहीं किया था अलाव दिन खिल जी नहीं किया एवं पॉली सिप्ट बीड्प बील का यह विरोध कर रहे थे भारती सभीधान का कॉनसा संसोधन मौलिक-दिकार के रूप में संसोधन संसोधन तो यह आती है याद रखे सिक्षा मंतराले के कार चेदर के अंतरगत मध्यान भूजन योजना 1942 से भारती राष्ट कंग्रेस की ओर से निमलकीत मेंसे किस ने सबसे पहले भारत च्छोरव प्रस्ताव का मसोधा तयार किया था तो यह किया था, महातमा गांदी ने दोस्तों किया था, महातमा गांदी ने, निमलकीत में से किसे भारत के राश्टपती द्वारा नियुक्त नहीं किया जाता है, तो राजियों के मुख मंत्री, माकिसा को किया जाता है, राजियों के मुख मंत्री राजपाल द्वारा किया जाता है राश्पती की दूबार नहीं तो याद रखे हैं या पर्थी बजार के विकास को बढ़ावा मिसित क्रिशी की मुखी विश्ष्था क्या है मिसित क्रेशी की मुखी विश्ष्था दोस्तों पसों का पालन और फसनों की खेती एक साथ करना नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों रेलवेय इसमें बहुत ही confusion है दोस्तों विकल्प में दिये गए सभी उत्तर micro blogging site के उधारन है दोस्तों सभी है तो इसमें not आप इकर के कर लिजिएगा इन में से कोई नहीं तो वो हो जाएगा दोस्तों तो ठीक है इन में से कोई नहीं यहाँ जित्मा भी दोस्तों सभी micro blogging का यह उधारा है ठीक है तो देखे Pinterest है और Tumblr है और Plurker है और Twitter है इसको रद कर दिया गया था दोस्तों यह question को याद रखिएगा निक्स निमलकित में से क्या जेव निमनी करनी पदार्थ है जेव निमनी करनी पदार्थ है यह पोध है दोस्तों जेव निमनी करनी पदार्थ की उधारन होते है इंद्रागंदी विकास अनुसंधान संस्तान IGIDR कहां इस्तित है यह दोस्तों कहां इस्तित है तो याद रखिएगा यह मूंबई में इस्तित है मुंबई में इस इत्त है निम्न में से कौन सा तत्व कमरे के ताप पर एक अभी लाक्षिनिक गंद युगत हरी पीली गयस के रूप में होता है तो क्लोडीन होता है cyclone 30 एक particle exilateral है जिसका चिकसा में उप्योग किया जाता है यह किस रोग से ग्रसित रोगियों कि सहाइता करेगा तो यह हो जाएगा दोस्तों cancer याद रखें cancer कि सहाइता करेगा cyclone 30 next है किंद्रिये एक मार पडियोग सला भारत के लिए सहर में इस्तित है कौन से सहर में दोस्तों यह इस्तित है तो याद रखेंगा यह नागपूर में इस्तित है किंद्रिये एक मार पडियोग सला आधुनी का आवरत सारनी तत्तों के डैस पर यह अधारी थै किस पर यह अधारी थै परमानु करमांग पादारी थे मोसले का हिवा दोस्तों ये ...... निम्रखीत में आसे कौनसा पादा फार्मॉन है पादा फार्मॉन कहुंसा है। औक्षिनी एक पादप फार्मॉन है निक्षिमानव सरीर का कौन सा lensesræni khand और जन्गनास्थी की मेल से बनता है तो ये हो जाएगा दोस्तों तो नितम अस्ती नितम यानि हीप वोन बनता है डैस का अर्थ उन ओवानचीत वानजीक इमेल से है जिनकी इंटरनेट पर बाढ़ रहती है तो ये हो जाएगा दोस्तों याद रखेगा एस पेन जाने के लिए किसी वेक्ती को बायों के किस करम से गुजारना होगा 1990 में स्टेविज्ब का विष्कार किस ने किया था HTML का विश्कार किस ने किया था 1990 में तो याद रखेगा यह Team Burn Salih ने किया था Next आदी गरंथ किस समुदाय का धार्मी गरंथ है आदी गरंथ तो याद रखे यह सिख का है दोस्तों आदी गरंथ किस समुदाय का धार्मी गरंथ है सिख का कौन सी दो नदियों को पटी सीमा लिप्ट सीचाई प्रियोजना द्वाड़ा जोरा गया है तो ये हो जाएगा दोस्तों गोदावडी और किष्णा कौन सी दो नदियों को पटी सीमा लिप्ट सीचाई प्रियोजना द्वाड़ा जोरा गया है लोकसवा में निक्ष विस्व भार्ती की अस्थापना किसके द्वारा की गई थी जो बाद में एक केंद्रिय विस्विद्याले बना तो यह हो जागा रवीद न टाइगोड विस्व भार्ती की अस्थापना रवीद न टाइगोड द्वारा की गई थी जो बाद में एक परदान करना यह नहीं है दोस्तों बाकि सब है महिलाओं को नए उद्यम के लिए सक्षा बनाने के लिए सहायता परदान करना यह है और महिलाओं को कानूनी सहायता परदान करना यह भी है पीछे वर्ग की महिलाओं को आवास भुजन और कपड़े परदान करना यह भी है दो दोस्तों, तीन फरवड़ी उने सो अठास को, निमलिकित में से किस इमारत का निर्मान, पर्थम विस यूद में बलिदान देने वाले वो विभाजित भारत के सेनिकों के यूद असमारत के रूप में किया गया था, तो ये हो जाएगा दोस्तों, इंडिया गेट का किया गया देश बंदू के नाम से किसे जाना जाता है? तो चितरन्जन दास को देश बंदू के नाम से दोस्तों जाना जाता है। तो यह कनाडा नहीं है आपको पता है यह 5 आस्ताइस सदस्देश होता है दोस्तों 5 कौन-कौन वो याद रखे है चीन, बृतन, अमिरिका, रूस और फ्रांस चीन, बृतन, अमिरिका, रूस और फ्रांस ट्रीक याद रखे है फ्रेस फ्रांस, रूस, अमिर्का, चीन और इंग्लेंड जिसको ब्रिटन कहते हैं लेकिन कानारा नहीं आता है दोस्तों इसमें निमलकित में से कौन सी भासा संयुक्तदास्ट की च्छा अधिकारिक भासाओं में से एक है तो क्या हो जागा दोस्तों तो यह चीनी हो जाएगा इसके लिए बिट्रीक आपको यह याद रहा है प्रेसेस वही भीस हेना लगता ही स्वरी अमेरिकन हो गया ठीक है सिस चैनिज हो गया इसे इंगलीस हो गया और एसे एस्पेनिस हो गया ये याद रखे दोस्तों एसे अरभी हो गया ये अरभी है दोस्तों ये छे भासा चलता है वहां नेक्ष्ट निमलकित मैंसे कौन सी भासा संध्वत राष्ट की चा अतिकारिक भासाओं मेंसे एक हति है तो चैनी है ही चैनी नेक्ष्ट मिसण इंदर धनुस निमलकित मैंसे किस सरकारी योजनओ से समन्दी थ Crystal and Marta से समंधी थे भारत के इन में से किस सहर में परतिवारस होली के देन परसीध हाथी उतसम मनाया जाता है होली के देन तो यह हो जाएङा दोस्तों जैपूर याद के भारत के के रूप में मुलाने का निर्ने लिया गया तो यह हो जाएगा दोस्तों 25 जन्वरी को 25 जन्वरी निमलगित में से किस सार में जन्तर मंतर नहीं है किस सार में जन्तर मंतर नहीं है इंदोर्म दोस्तों जन्तर मंतर नहीं है वारा नसी में जैपूर में उजयन में यह जन्तर मं ने भारत के किस सहर में human space flight center का उद्गाटन किया तो यह हो जाएगा दोस्तो बैंगलुरू में किया बैंगलुरू में किसने किया क्या करस्तु रंगन ने भारत के समीधान में तो यह USSR से लिया गया यहाँ एक तरह सका सकते रूष से लिया गया है 1982 में भार सरकार द्वारा निमलकित में से किसे समुदरी सरक्षन के लिए समुदरी राष्टी उद्यान गोजित किया गया था, किसे कच की खारी को, गल्फ और कच का याद रखेगा, व्यपसाय का अधिकार की गारेंटी नहीं देता है, समनता का अधिकार देता है, स्वाधिनता का अधिकार देता है, धार्मिक स्वाधिनता का अधिकार देता है, डेस को कस्मीर के सेप्रोन टाउन के रूप में जाना जाता है तो याद के पमोर को सेप्रोन टाउन के रूप में जाना जाता है पंजाब के किस सहर को पहले रामदासपूर के नाम से जाना जाता था रामदासपूर के नाम से अमरी सहर को जाना जाता था दोस्तों नेक्स्ट पिर्थवी के पडियावरन और परदुसन के बारे में साजनी के जगरुकता बढ़ाने के लिए परतिक वर्स दुनिया भर में निमलकित में से कौन सा दिन पिर्थवी दिवस के रूप में मनाया जाता है। मोवाइल सेवाओं के वैस्विक पहुच भी है। निमलकित में से किसने कभी भारतिय राष्ट कंग्रेस की अधिक्स्ता नहीं किया। प्राकिर्तिक संसाधन प्रकिर्ति का ऐसा उपहार है जो कि मानब जाती के लिए उपयोगी है। याद रखेगा दोस्तों और इसका यह आंसर है। नेक्स्ट रेलबे एंटीपिसी 22 जन्मडी 2021 को फर्स सिफ्ट में जो कोशन पूचा गया था। चलिए इसके बारे हम लोग देखते हैं। फर्स सिफ्ट में देखिए कौन सा कोशन पूचा गया था। देखिए कि दूसरों यह रिपीट हो गया है। यह 37 नमर रिपीट हो गया है। याद रखेगा। हम लोग अभी देख रहे थे। और आघे देखते हैं। यह रिपीट है। 38 का हम आव पढखेगे ना दौस्तों यह सब पढ़ चुके है। 38 का क्या है। रेलबे एंटी पिसी 22 जनवरी दोशारी किसको सकेंड सिपन में जो कोशन पूछा गया था वो देखिए दोस्तों पहला कोशन क्या है पहला कोशन है निमलखित में से किस वेग्यानी को हेलिको बैक्टर पाइलोरी नामक बैक्टरियम जो पैप्टिक अलसर के लिए किसे किया गया है दोस्तों देखिए निमलखित में से किस वेग्यानी को हेलिको बैक्टर और पाइलोरी नामक बैक्टरियम जो पैप्टिक्स अलसर के लिए उतरदाई है कि खोच के लिए फिजियोलोजी एवा मैडिसीन के छेत में नोविल पूरुसकार से समानित किया गय निमलखित में से किसके द्वारा निमलखित में से किसके कारण काला जर नामक रोग होता है काला जर नामक रोग होता है दोस्तों प्रोटो जवा के कारण ही होता है निमलखित में से कौन सा पसू हार्मोन है पसू हार्मोन कौन सा है दोस्तों तो याद रखिएगा इंसुली का operating system है जिसमें DAS होता है MS-DOS में क्या होता है तो याद रखे MS-DOS में command line interface होता है command line interface पहली social media site कौन सी है तो याद रखे 6 degrees ये पहली social media site है दोस्तो intercropping पुर्ण नेक्स्ट इंटरी पुर्ण में किसी दर साती है और नंसर है याद रखे गार सी नमर यानि पास पास दो या दो से अधि expand our Today यह दर साता है वाईू के संपर्क में आने के कुछ समय बाद चान्दी के गहन culpa काली पर जाते हैं क्यों पर जाते है काले तो यादर कि चांदी वायू में मूझूस सलफ़र के साथ अभी किरिया करके सलफ़र।S electronic यह उदिक सलफ़ायड बना लिती है इसलिए दोस्तों थrates ओम ने यूं यो यूं वर्ड यूंवर्ड वाई Daha्ड लाइफ डे ने दा जनवरी 2018 में शुरू किये गए उस अभियान का नाम बताइए जो पर्यावरन सरक्षन से जुरे कारियों को मजबुती परदान करने के लिए वेक्तियों या संगठनों द्वारा किये गए छोटे-छोटे सकारात्मकारियों को परतोसाहन परदान करता है तो वह है दूस्तों इस मौलिक अधिकार का उलंगन माना जाएगा यह हो जाएगा दोस्तों संस्कृतिक एवं सेक्षनिक अधिकार पेटा-इंडिया की सुरुवात कब हुई थी तो 2000 इसलिए पेटा-इंडिया की सुरुवात हुई थी साट वर्स और इसे अधिकी आई वाले बुजर्गों को और निस्चित बजार इस्तितियों के कारण ब्याज के रूप में प्राप्त आय में संभावित भावी गिरावट से स्रक्षा पर्दन करने हैं तो सुरू की गई योजना का नाम क्या है बताइए क्या नाम है दोस्तों सामन कमिस्ट के विरूद करती हुए हुई थी नेक्स्ट परियावरन परियावरनी स्रक्षन एवं जलवाई परिवर्दन समंधी छेत्रों में भारत के वैस्विक नेतरित्व को ध्यान में रखते हुए इन में से की संगठरने भारत को 5-2-2-8-8 को आविद किये जाने वा औसकर की सबसेश्ट विदेशी भासास स्रेनी में नामकित होने वाली अंतिम्भारते फिल्म कोन सी है अंतिम भारते फिल्म दोस्तों लगान है ओसकर के सबसेश्च विदेशी भासा स्रेनी में नमकीत होने वाली अंतिम भारते फिल्म लगान है याद रखिएगा नेक्ष्ट इन में से किस मंत्राली ने इस सहज नमक वेब साइट लॉंच की है जो संगठनों फर्मों कमपनियों व्यक्तियों को कहीं से भी इंटरनेट के माध्यम से सेक्रूर्टी क्लियर्यंस के लिए आवेदन करने की अनुमति पर्दान करती है तो यह हो जाएगा दोस्त में अस्तबित भारतिय पसु कल्यान बॉर्ड एक सामे दीश सलाकार निका है जैस्तापना पसु कल्यान समन्धी क lidt उन्हों पर भाहर सरकार को सलादेने के लिए की गई थी यह किस मंत्राले के अंतरगत आता है तो परियावरन वन एवं जलवायू परिवरतन मंत्राले के अंतरगत आयूस विभा का पूरु नाम क्या था दिपार्टमेंट ओप एंडियन सिस्टम ओप मैडिसीन एंड होमियोपे थी भारत के पहले उप्राश्पती कौन थे जिन्हें राश्पती के चुनाओं में दुईत्य वडियता मतद गन्ना द्वारा राश्पती चुना गया था तो यह हो जाएगा दोस्तों विविगिरी याद के भारत के पहले उप्राश्पती कौन थे जिन्हें राश्पती के चुनाओं में दुट्य वडियता मतद गन्ना द्वारा राश्पती चुना गया था तो विविगिरी को चुना गया था सांग्पो और दिहांग किस नदी के अनिनामे सांग्पो और दिहांग तो याद रखे ब्रहंपूत नदी के अनिनामे सांग्पो और दिहांग इनमें से किस तिति को भारती राष्टे ओधुगी की दिवस के रूप में मनाया जाता है कि स्तिति को तो 11 माई को मना जाता है 11 माई को next Halt McKenzie Halt McKenzie ने भारत में राजस व संग्रहन की निमलखित में से कौन सी विधी विख्षित किया है Halt McKenzie Halt McKenzie दोस्तों महलवारी परनाली महलवारी परनाली निमलखित में से किस संगितकार को दो है 18 में Based Contemporary World Music मतलब Global Drum Project प्रुषिकार से समनित किया गया है तो यह हो जाएगा दोस्तों जाकिर हुसेन याद रखिएगा निमलखित में से किस संगितकार को 2008 में 2008 में Based Contemporary World Music एलबम Global Drum Project प्रुषिकार से समनित किया गया है जाकिर हुसेन को इनमें से किस वर्स में ए आर रहमन ने 2 ओसकर जीते हैं ए आर रहमन ने तो याद रखिए 2009 में 2 ओसकर जीते हैं सिक्किम को भारते संग में केस से विधानिक संसोधन के द्वारा सामिल किया गया था सिक्किम को बताईए तो इसका राइट आंसर होगा 236 संसोधन उस गवर्नार जनरल का नाम बताईए जिसने पेरा मौन्टिसी नमक निती का आरहम किया तो यह हो जाएगा दोस्तों लाड लाड हेस्टिंग्स ने लाड हेस्टिंग्स ने पेरा मौन्टिसी का नमक निती का आरहम किया था लॉड हेस्टिंस ने इनमे से किस सार में छिपरा नदी के घाटरे पर कुम मेलय का आयोजन किया जाता है कुम मेलय का आयोजन उजयन में दोस्तों चिपरा नदी नेक्स्ट विज्ञान एबंपुदेत की विभाग दोड़ा सुरू की गई उस योजना का नाम बताईए जो विज्ञान और एंजिनेरिंग के परमुक छेत्रों में मुलभूत या अनुपरयोगत विज्ञान के छेत्र में स्वधकारी में रत महिला विज्ञानिकों एवं तक्निक वीदों को एक मंच परदान करती है तो ये हो जाएगा तो विमेन इसकी कौनसा संगठन कोलकत्ता में इस्टित अपने मुख्याले और 16 छेत्रिये इस्टिसनों के साथ भारत की प्रानी संसाधनों के सर्वेक्षन के लिए जिमेदार है तो ये हो जाएगा दोस्तों जिलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जिलोजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बच हो जाएगा दोस्तों बिलकुल पर्धनमंतरी किसान समान नीधी इन में से किस यूद ने भारत में बेटिस उपनिवे सुवाद की नीव रखी है याद रखियें इन बीर्तिस उपनिवे सुवाद के निव रखी है जिसे 22 मार्च 1557 को ग्रेगरियन कलेंडर के सासत अधिकारी के पडियोजनों के लिए अंगे क्रित किया गया था तो ये हो जाएगा दोस्तों पहला माद चेत है अंतिमा फागुन है बरवड़ी 2003 में किस मन्तरा ले के अंतर्गत राष्ट ये पॉन्डूलिपी मीशन के अस्थापना की गई है नेक्शच बारदोच्षम बारदोच्षम डियस्का लूग निरती है बारदोच्षम इनमें से किस सार में भारत के पर्थम बायो रिफैनरी प्लांट का उधगाटन हुआ है हुआ था तो ये हो जाए दोस्तों पूने में बायो रिफैनरी प्लांट का उधगाटन हुआ है ये इसका दोस्तों आंसर है और इस सेट में क्या-क्या important point जिसे आपको याद रखने हैं वो देखी खुछ फसल पर मुख फसल एवां उनके मतलो जनक देशे जिसे आपको याद रखने है रबर की उत्पत्ती हुआ था ब्राजिल में रबर की उत्पत्ती हुआ था दोस्तों ब्राजिल में चाय चीन मतलो जनदाता देशे तंबाकु दचिन अफिरका तमबाकू दचिन अफिरका, मुंगफली ब्राजिल, रबर ब्राजिल, चाय, चीन, तमबाकू दचिन अफिरका मुतपत्ती हुआ था, मुंगफली की उतपत्ती ब्राजिल में हुआ था दोस्तों नेक्स्ट गन्ना की उत्पत्ती भारत में गन्ना की उत्पत्ती कहा हुआ था भारत में हुआ था गन्ना की उत्पत्ती मक्का की उत्पत्ती अमेरिका में हुआ था मक्का की उत्पत्ती अमेरिका में हुआ था काजू की उत्पत्ती ब्राजिल में हुआ था काजू की उत्पत 2005 में ओसकर के लिए नामित हुआ था पहली रंग दे बसंती 2006 में ओसकर के लिए नामित हुआ था रंग दे बसंती और स्लम डॉग मिलेनियर 2009 दोस्तों स्लम डॉग मिलेनियर 2009 में ओसकर के लिए नामित हुआ था स्लाम बंबै स्वास पहली रंग दे बसंती स्लम डॉग मिलेनि प्लास्टिक एखपत और इस्तमाल की विर्दी है, ग्लोबल वाद्मिंग भी है, प्रदुसरन असतर बढ़ना, ये बहुत बार कोसे पीट हुआ है, बारति आंतिश्कार कर्म किसके द्वड़ा शुरूख किया गया था तो याद रखेगा विकरम सरा भाई के द्वड़ा सुठो किया गया था जूर यह एक रूप है इए वार्ट का एक रूप है दूर स्टों फॉर्ष्ट नेक्स्ट मिदू तक मुर्दुतक और स्लेसुतक याद रखे हैं यह सरल अस्ताई उत्तक के यह परकाड है दैसुपईो करता और हार्टवेयर के बीछ एक इंटरफेस है तो यह हो जाएगा दोस्तों operating system क्या हो जाएगा operating system सागा 220 को भारती आंतिच अनुसंतान संक्टन दोड़ा विक्सित किया गया है सागा 220 क्या है दोस्तों सागा 220 ये एक सूपर कंप्यूटर है सागा 220 एस देखें CSIR का पूर्ण रूप क्या है CSIR का पूर्ण रूप क्या होता है तो याद रखें Council of Scientific and Industrial Research Council of Scientific and Industrial Research होता है इसका फूर्ण CSIR का निक्स सूरी और चंदमा दुवारा गुर्टवाकर्शन के माद्यन से पिर्थवी को एक ही दिशा में खिचने की कारण क्या उत्पन होता है क्या उत्पन होता है दोस्तों तो विरत जौर भाटा ये उत्पन होता है प्रकास नसलेसन के लिए आवस्ते के चार मुलभूत तत्तोवां में डिया से सामिल है तो याद करोड़ोपील सुरी के प्रकास और करण डाय उक्साइड और पानी पहले सुपर कंपेटर को क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है दोस्तों याद के परम 8000 जब ऑक्सिजन की अनुपस्तिती में भी सोसन होता है तो इसे डियास रूप है चितकारी का कौन सी रूप है तो याद रखेगा यह कौन सी रूप है धार्मिक रूप है दोस्तों चितरकरा के निश्चितरकाली की निश्च इन में से कौन सी निलगिरी पहाड़ियों की सबसे उची चोटी है निलगिरी पहाड़ियों की डोड़ा बेटा दोस्तों इन में से कौन सी निलगिरी पहाड़ियों की सबसे उची चोटी है डोड़ा बेटा पूर्दगालियों दौड़ा पर कब जाकिया गया था तत्या टोपे उने सेना नायकों में से एक थे जिन्होंने डैस के भारते सोतनता संग्रा में भाग लिया था तत्या टोपे तो 867 होगा दोसरो 867 वर्च 1937 में डैस में पहली बार किसी गौँ में कॉंग्रेस अधिवेशन का आयोजन हुआ था कॉंग िरररंडि betharn पर लंबे समय तक खुझे जाने के बाद भी नहीं पाए जा सकते उसे 10 परजाती कहा जाता है कौछरा दी कहा जाता है विलूत परजाती दोस्तो कहा जाता है इंच्ञ्ठीड का परसीद फेस्टिबल गेम हैं तो केरल का दोस्तों नौका दौर्धा यह केरल क उपरन्यास का ये हिस्सा है, किस उपरन्यास का आनद मठका दोस्तों ये एक हिस्सा है, तुरी वरूल और अजनता के मंदिरों की दिवारों पर किस परकार की चितकारी मुझूद है, किस परकार की चितकारी भित्ती चितकारी दोस्तों मुझूद है, गुजरात में इस सित प जहां लोब इस पर दूसरी पंचबसी यूजना पहला हेराल डोमर नेक्स 1973 में केस्वानद भारती केस में इस सवाल को उठाया गया था कि प्रिस्तावना को दोस्तों संसुधित किया जा सकता है 1903 में केश्वनांद भारती केस में इस सवाल को उठाये गया तकि संसोधन प्रिस्तावना को किया जा सकता है भारचुरा अंदरों के दोरान अरोना आसप अली ने डैस में राष्टे कॉंडेस का जंडा फाड़ाया था कहां तो या बंबई अब मुंबई में दोस्तों या पन पाति पेर है साल और सेग्वान घुप्त निवैस समंदित लीक लिये हुए दस्तावेज जो की पनामा पेपर्स के नाम से महसूर है ने किसे समंदित है तो मोसबेश कोसेका एंड कंपनी गुप्त निवेस समंदिली के लिए हुवे दस्तावेज जो कि पनमा पेपर्स के नाम से महसूर है डैस समंदित है तो मोसेक फोसेका एंड कमपनी नेक्स अक्ट्रबर 2020 तक प्रात जनकारी के अनुसर भारतिय समिधान कितने अनुच्यद है भारतिय समिधान में 448 अनुच्यद है दोस्तों नेक्स्ट, आहमद नगर की किसी रानी ने समराथ अकवर के खिलाप यूद लड़ा था, किसे लड़ा था दोस्तों, किस रानी ने? तो याद रखेगा चान बीबी ने लड़ा था, चान बीबी ने? किस भारती सहर के अंतराज़ची हवाय अट्डे का नाम डाक्टर भीमरा अंबेदकर के नाम पे रखा गिया है डाक्टर भीमरा अंबेदकर नागपूर दोस्तों नागपूर निम्लखित में से कौन सा संगीत बादी अंतरी इंडो-इस्लामिक मुलका नहीं है इंडो इस्लामिक मुल्का दोस्तों नहीं है तो ये वीना नहीं है याद रखेगा वीना नहीं है वीना तंत्री वाध्यों का सरचनात्मक नाम है दोस्तों सहिंगत राष्ट के समझ में संक्षित नाम CPU का पुनरूप क्या है CPU का ये तो आप लोग जानते ही बताए ये CPU है sorry UPU है CPU का था सेंटर प्रोसेसिंग यूनित होता है यहाँ UPU है UPU का यूनिवर्सल पोस्टर यूनियन यूनिवर्सल पोस्टर यूनियन होता है दोसे इसका फूल फॉर्म नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी 23 जनवरी 2021 को सकेंड सिप्ट में जो कोशन पूछा गया था वो देखें सकेंड सिप्ट में क्या कोशन पूछा गया था निमलकित में से कौन सा रोग विसानुजनित नहीं है तो ये बिलकुँ तपेदिक भी सनुजनित नहीं होता है क्योंकि तपेदिक जो हता है दोसों जीवानुस होता है चेचा के इंफ्लियंजा खसरा ये भी सनुस होता है निमलकित में से कौन सा कंप्यूटर के हाड़वेर का एक भाग नहीं है कौन सा एक भाग नहीं है तो Microsoft Office एक भाग नहीं है क्योंकि Microsoft Office एक लोग पर ये अप्लिकेशन प्रोग्राम है दोस्तों मॉनिटर कीबोर्ड सिप्यों ये है हाड़वेर नेक्स्ट है ओटो मॉवाइल वहनों में लगे उस उपकरन को क्या कहा जाता है जो यात्रा के दुरंते की गई दुरी को दरसाता है त किस से जुरा होता है दोस्तों मॉडेम तो याद रखेगा फोन लाइन से जुरा होता है मॉडेम निमलखित में से किस उपकरन का उपयोग परतियावरती धारा को दिश्ट धारा में परिवरतित करने के लिए किया जाता है तो ये हो जागा दोस्तों दिश्ट कारी निमलख रक्त में डेस नमक एक तरल मैट्रिक्स होता है जिसमें लाल रक्त कनिकाएं, स्वित रक्त कनिकाएं और प्लेटलेट्स तरते रहते हैं प्लाजमा रक्त में प्लाज्मा नमक एक्तरल मैट्रिक्स होता है जिसमें लाल रक्त कनिकाएं, स्वेत रक्त कनिकाएं और प्लेटलेट्स तर्थे रहते हैं प्लाज्मा नेक्स चस्मा थिरी नाविक किये सक्ति सयंत्र कहां इस्तित है ये कहां इस्तित दोस्तों पाकिस्तान में इस्तित है चस्मा थिरी याद रखेगा नेक्स्ट है ठोसे गैसिये माद्धिये में जाते समय धोनी की चाल क्या होती है धोनी की चाल दोस्तों क्या होती है घरती है ठोसे गैसिये में यूई ठोसमा दिक्तम होता है निमलकित में से कौन सी उत्पादन गतीविदियां CO2 की सबस बड़ी उत्सजग है CO2 की तो याद कि ताब विदूत उत्पादन, डैस को कोशिका के पावर हाउस के रूप में जाना जाता है, याद कि माइटो कॉंडिया को पावर हाउस के रूप में दोस्तों जाना जाता है, नेक्स भुकती भोग, भुकती भोग, विशे और विथी और मंडल डैस थे, ये क्या थे दोस्तों तो याद रख्या यहाँ गुप्त काल में किये गए परसासनिक विभाजन थे भुखती भोग वीशय और वीथी मंडल ठीक है निमलखित में से किस बहुत देशी प्रयोजना का निर्मन नदी पर किया गया है निर्मन नदी पर किया गया है दोस्तों सदार सुरवर प्रयोजना याद रखेगा भारती संकी कारपालिका का सेवेधानिक परमुकोन होता है सेवेधानिक परमुकोन होता है दोस्तों तो वो होता है राश्पती भारती संकी कारपालिका का सेवेधानिक परमुकुन होता है राश्पती होता है भारत है भारत है भी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेट यानि भेल एक डैस कंपणी है भेल एक डैस कंपणी है महरातन कंपणी है दोस्तों एक जनमरी 2021 के मुताबिक भारत को यूएन सुरक्षा परि याद रखेगा 1857 की विद्रोजी से भारत के पर्थम 186 रूप में भी जाना जाता है क्ये बाद भारत के आंतिमगल समराट बाहदुसा जफर को निरवासित करके कहाँ भीज दिया गया था बर्मा यानि म्यानमार में दोस्तों भेज दिया गया था याद रखेगा और वहीं इसकी मिर्थी हो गया था दो जो 11 की जंगन ना कि निसकर्सों की अनुसार भारत का सरवादी की संगन जंसंक्या वाला राज किनसासी परदेशों को छोड़ कर कौन सा है बताइए ये कौन सा है दोस्तों तो याद रखेगा इसका राइट अंसर होगा ये बिहार है दोस्तों सबसे ज़्यादा बिहार में दोस्तों बहुत ज़्यादा है बिहार में नेक्स्ट है 2017 में भार सरकार दुवारा शुरू की गई सोभाग योजना निवन में से किसी समन्दीते सोभाग योजना तो ये भारत के सभी घरों में बिजली पर्दान करने से समन्दीते सोभाग योजना 2019 में बंदना नेपाल नामक नेपाली लर्की ने 126 घंटे लगातार निर्ते करके किसी एक वेक्ती दुआडा सबसे लंबी निर्ती मेरा धन का गिनीज वल्ड रिकॉर्ड बनाया और ऐसा करने करके उसने किसका रिकॉर्ड तोड़ा किसका रिकॉर्ड तोड़ा दोस्तों तो याद रखेगा कला मंडलम हेमलता का कला मंडलम हेमलता का रिकॉर्ड तोड़ा बंदना नाम है जो कहां की है दोसों नेपाल की है याद रखे 126 घंटे सायमन कमिशन में कितने भारते सदस थे, सामन कमिशन कितने भारते सदस थे, तो इस सुन्य एक भी नहीं थे, उस वेक्ति का नाम बताईए जिसने, 1917 में महत्मा गांधी के चाम परन लाने में आम भूमी का निभाई थी, आम भूमी का निभाई थी दोस्तों, राजकुमार सुकल, याद रखेगा रा नगरपालिका का सदस सबन निकली एक इस वर्स, नेक्स्ट है, देखिए, पंपास, इस्टेपस, सावाना और प्रेडीज, सभी परसीदे डैस के नाम है, किसके ये नाम है दोस्तों, तो ये घास के मैदानों के नाम है, पंपास हो गया, मतलब स्टेपस हो गया, सावाना प तो उरोप ए यरेस्या किए और उसके बाद है दुसो सवंदा सवंदा करनीया थैनन चलता सवंदा मार्च 2016 में सभी राजमारगों को railway level crossing से मुक्त करके करने और उनके बने पूलों को नवनी किरित करने और उनपर नई पूलों के निर्मान हेतुं किस्य योजना के सुरवात की गई है किस योजना की सुरुवात की गई है तो सेतु भारतम प्रियोजना मार 2016 में सभी राष्टे राजमार्गों को याद एखेगा रेलबे लेवल क्रोसिंग से मुक्त करने और उनके बने पुराने पूलों को नतला नवनी करित करने और उन पर नए पूलों के निर्मान है तो किस योजना की सुरुवात की गई है सेतु भारतम प्रियोजना की सुरुवात की गई है नेक्स्ट सोतंत भारत की पहली नदी बांद इन में से किस नदी पर बनाया गया था किस नदी पर बनाए गया था, दामोदार नदी पर दोस्तों बनाए गया था नेक्स्ट वर्तमान वीनिमे दरों और मुल्लियों पर किसी अन्य मुद्रा के सापँज, किसी मुद्रा की क्रेच्छंता को क्या कहा जाता है घूमर डैस की लोग पर ये लोग के गीत और निर्थी से लिए घूमर गूमर दोस्तों ये राजस्थान किये राजस्थान किये सल्तनत सासक गया सुदिन बलवन ने किस अबधी के दुरंत दिल्ली पर कभजा कर यहां सासन किया था बताइए तो ये हो जाएगा दोस्तों 1286 से 1887 के बीच सुदिन बलवन ने किस अबधी के दुरंत दिल्ली पर कभजा कर यहां सासन किया था दोजार च्छासर से 1887 तक नेक्स्ट है भारत की संपरभूता एकता और खंडता को बनाए रखना और उसकी रख्चा करना डैस है क्या है यह एक मोलिक करता भी है भारत की महममत कुली कुदूबसा था यह आंसर है इसका दोस्तों और इस सेट के इम्पोर्टन पोइंट पहले देख लिची विसानोजनित रोग क्या वारस से होता है, गल्सवा मपस यह होता है, और क्या जुटी माता, खस राच्चे चग गल्सवा और जिनाटल हर्पीस और क्या है इन्फ्लेंज यह सभी दोस्तों विसानूस होता यानि वारस से होता है यह उपकरण है उपयोग ऐ समार के समय करने के समय क्लेनों मिटे नखर दनान और उचाई को माता है उर्धवादर दुरी मापता है छोटी उर्धवादर दुरी मापता है दोसों केठिचुमेटर क्या ब्रॉंक एसकोप ब्रॉंक Coach गोस्कोप विंड- migrants करता है विंड-- पावरेस्टेसन का है महरास्ट में और कौाड़ा पावरेस्टेसन का है आन्द प्रदेस में। मद पर्दिस में माही बंसुवारा पावर इस्टिसन का है राजस्थान में माही बंसुवारा पावर इस्टिसन का है राजस्थान में नेक्स्ट अब कुछ पुस्तक है देखे माल विकांगनी मित्रम विक्रामो वर्सियम अभिज्यान साकुंतलम रितु संघारम ये कालिदा की पुष्टक है मुद्रा राक्षास देवी चंद्र गुप्तम विसागदत की पुष्टक है मिर्श कटिकम सुद्रक की पुष्टक है मिर्श कटिकम स्वपन वासुबदतम और पर्ति ग्यायो और गंधार गंधार यहनम और क्या चारू दत्तम यह भास की पुष्टक है दो दोस्तों सावाना घश नेसिंती सवाना घास के मेदान थे। सावाना घास के मेदान्स परन कब चवांड मेन कुईस लेंस में औरु स 복ải में धाकर उत्तरपुर होइवास तरफे ली दा हैं पाताना घास के अटन्स परन को शरी नंका हैंग स्रिल्सलस्ट्रोट ृट सिल्वास। गारच्च्छ गारच्च्च्च्चछ अब आपंस। सब्सक्राच्च्च्चивает की साहत। इस्टेपी घास के मैदन यूरोप और यूरेसिया में है और प्रेडी घास के मैदन अमिर्का और कनाडा में है यादर के अमिर्का और कनाडा में है दोस्तों प्रेडी घास के मैदन अमिर्का और कनाडा में है पंपाज घास के मैदन अर्जेंटीना में है वेल्ड घास के दोस्तों हे उसलेजी है और पुष्टाज दोस्तों हंगरी में हैं सभी को याद रखनी है पुडियोजिना नदी और राज भागरा नंगल पुरोल सत्ली पर पर हैं और क्या उसके बाद पोचंपाद प्रियोजणा गदावरी नदेपर टेलगना में नेक्स्ट पापनासम ये तामर पल्री नदी पढ़े दोसो ये तमिलाडू में राम गुंडम पुरियो जिना गुदावरी नदी पढ़े तेलंगना में भारत मात्यम तमिलाडू का सास्ति निरती है देखिए दोस्तों भारत मात्यम तमिलाडू का सास्ति निरती है कत्थक उतरपरदेश का सास्ति निरती है कत्कली केरल का सास्ति निरती है दोस्तों परमुगरूप से आठ सास्ति निरती है आपको पता है ना भारत मात्यम तमिलाडू का सास्ति निरती है कत्थक की सास्त निर्ति है सतर्या आसम की सास्त निर्ति है उडिसी ओडिसा की सास्त निर्ति है उडिसी ओडिसा की सास्त निर्ति है मनिपोरी मनिपोर की सास्त निर्ति है सभी सास्त निर्ति को आपको याद रखने है दोसरो आठ सास्त निर्ति है भारत के परमुक लोक गित और निर रखेगा बिहार का जट जाटिन विदेशिया कजरी बिहार की जट जाटिन विदेशिया कजरी हर्याना का छोड़ा जोड़ा छापेली डांगी हर्याना की जोड़ा छापेली डांगी करनाटक का यक्षिगान सुगी लांबी करनाटक का लोक निर्ति है दोस्तों या फिर नि पंजाब का दोस्तों भाकरा, गिद्धा, धमाल धामल दोस्तों पंजाब का क्या है भाकरा, गिद्धा, धमाल राजस्तन का घूमर, रनगोर, जूलन, लीला, लीला, जूलन, लीला और कालवेलिया यह राजस्तन की लोक निर्थे हैं याद रखेगा दोस्तों रेल्वे एंटी पैसी पचीछ जनवरी 2020 को फश्जिव्टम जो कोसर आया था वो देखिए किसी अनिक कम्रे में बात कर रहे हैं लोगों की बाते हमें धोनी तरंगों के डेस के कारण सुनाई देती है किसके कारण सुनाई देती है तो वीवर्तन के कारण दोस्तों सुनाई देती है याद रखेगा वीवर्तन के कारण किसी अनिकम्रिय में बात कर रहे हैं लोगों की बाते हैं में धोनी तरंगों के वीवर्तन के कारण सुनाई देती है उस्मा संतुलन डैस है क्या है उस्मा संतुलन उस्मा संतुलन पिर्थवी द्वारा अपसोशित आप्तित उस्मा और वीकिरन के रूप में बाहर जाने वाली उस्मा के बिच संतुलन जो होती है उसे ही उस्मा संतुलन कहते हैं पेसी तंत्र का कौन सा भाग हड़ी को हड़ी से जोड़ता है, तो याद रखिएगा वो अस्ती बंद जोड़ता है, यानि लिगाबेंट जोड़ता है हड़ी को हड़ी से, और याद खिये टेंडन हड़ी को पेसी से जोड़ता है, डेस के अंतरगत भुकंपों का अध्यन किया जाता है सिस्मालोजी के अंतरगत धोनी की त्रिपता को मापने के लिए निमलखित में से किस मात्रक का उप्योग किया जाता है तो याद रखेगा डेसिबल का उप्योग किया जाता है हवा की गती को मापनी के लिए निमलखेत में से किस उपकरन का उपयोग किया जाता है तो एनिमो मीटर का उपयोग किया जाता है भारत के पहले बीम वेपन यानि काली 5000 को किसकी द्वारा विक्सित किया गया था किसकी द्वारा तो याद रखेगा DRDO एनिमोर के द्वारा विक्सित किया गया था नॉनवीलेटायल मेमोरी एक प्रकार की कंप्यूटर मेमोरी है जो कंप्यूटर के द्यास भी संग्रहेत सुचनाओं को प्राप्त कर सकती है तो यह कर सकती है दोस्तों चालू नो होने पर भी कर सकती है non volatile memory याद रखेगा 8 का D number हो जाएगा मा के गर्व में बच्चा DESS के माध्यम से अपना पोशन प्राप करता है किसके माध्यम से पोशन प्राप करता है बिजांसन के माध्यम से पोशन प्राप करता है निला थोता का रासानी की नाम क्या है तो निलात होता का रसाई की नाम copper sulfate है दोस्तों याद रखेगा copper sulfate computer सर्दावली में IDN का पूर्ण रूप क्या होता है IDN का फुल्फॉम क्या होता है तो याद रखेगा क्या होता है दोस्तों internationalized domain name internationalized domain name इसका फुल्फॉम होता IDN का भारत का सबसे बड़ा नाभी के सक्ति के अंदर DES में इस्तित है कहां इस्तित है तो यह तारापूर में इस्तित है तारापूर में nanoscience and technology nanomission mission की सुरवात DES में की गई थी किस में की गई थी 2010 में 2010 में निमलखित में से कौन 2011 में 979 railway engineer regiment of territorial army यानि T.A. में सामिल हुई थी वह भारती सेना की पहली महिला जवान थी तो याद रखिए का इसका राइट अंसर होगा सापेर सांती तिग्गा सापेर सांती तिग्गा मतलब D. नमर हो जाएगा तो सापेर सांती तिग्गा next कामित नम्चाबरवा गुर्ला और मंधता निम्न में से किसके नाम है यह किसके नाम है तो हिमाले की परवतिय चोटियों का नाम है हिमाले की परवतिय चोटियों का नाम है कहला सत्यार्थी डियास के संस्तापक थे कहला सत्यार्थी किसके संस्तापक थे दोस्तों तो याद रखिएगा केला सत्यार्थी बचपन बचाओ अंदोलोन के संस्थापक थे निम्लखित में से क्या संयुक्त राष्ट युएन का एक अंग नहीं है युएन का एक अंग नहीं है तो राज़ पड़िसादोसर युएन का एक अंग नहीं है याद रखिएगा अंतराष्ट निय जाले को परदान की जाती है तो यह हो जाग दोस्तों 1956 से संतावन निम्लकित में से क्या सार्जुनिक छेत्र की एक इकाई नहीं है सार्जुनिक छेत्र की एक इकाई नहीं है बीसीसीयल है और भेल भी है एंटीपीसीबी है दोस्तों 31 सक्टवर 2020 तक परात चनकारी से अनुसार अंतराष्टे मुद्राकोस आईयमेफ में 10 सदस्य देस सामिल है तो याद रखेगा 190 सदस्य दोस्तों सामिल है 190 सदस्य देस अंतराष्टे स्रम संगठन आयलो का मुख्याले कहां इस्तित है आयलो का मुख्याले दोस्तों जनेवास सुर्जर लेन में इस्तित है जनेवास सुर्जर लेन में इस्तित है नेक्स से 24 में जन तिर्थंकर का क्या नाम था 24 में जन तिर्थंकर का नाम महावीर था दोस्तों महाबीर कुलेरू जिल कहां इस Τित है तो याद रखे कुलेरू जिल यह आंध पर्दिश में इसْतित है आंध पर्दिश में इसका पूर्ण रूप क्या है तो इसका पूर्ण रूप दोस्तों यादर के इंटलेक्चुल प्रपर्ट्री अपिलेट बोर्ड है दोस्तों नेक्स्ट राष्टी मनवदिकार आयो के अध्यक्ष कौन होता है तो इसका राइट अंसर हो जाएगा दोस्तों भारत के सेवा निर्मीत मुक्य नियादिस होता है यानि सी निमर होगा चन्द गुप्त पर्धम के बाद गुप्त समराज के बागडोर किसने समाली थी गुप्त समराज के बागडोर दोस्तों याद रखेगा समुद गुप्त ने समाली थी समुर्थ गुप्त ने नेक्स्ट मदपर्दियसें भगवान बूद के सम्मान में समराथ असुक द्वारा बनवाया गया बोद असमारक क्या है तो बोद असमारक संची का अस्टूप है काठ्यावार प्राइदीप डैस का भोगोलिक और संस्क्रितिक विस्तार है काठ्यावार ये हो जाएगा आहमदाबाद दोस्तों आहमदाबाद नेक्स्ट मोट्सू पर्व भारत के किस भाग में मनाय जाता है भारत के किस भाग में मनाय जाता है दोस्तों तो याद रखिएगा ये नागा लेंड में मनाय जाता है नागा लेंड में निमलखित में से क्या ग्रामीन विकास का समर्थन नहीं करता है तो सहरी रीन दोस्तों नहीं करता है 1929 में दिली की केंद्रिय विधान सबा में किन दो सोतनता सिनानियों ने स्मॉक बम फेके थे तो वो फेके थे भगा सिंग और बटु के स्वर्दत ने फेके थे पुलूटोगरह की खोज किस ने की थी? पुलूटोगरह की खोज Clychleads Tromburg ने किया था, याद कि Clychleads Tromburgु ने किया था, दुनिया का पहला अधिकारी के एड ही एर मिल फरवरी 1911 में 10से 10 भेजा गया था, तो यह हुझाय गा दोस्तों, बिल्कुल इलाबाद के नेनी में भे उस्केविदम में दोसटों को का सक्रस्वां मुएख़ी आवाय विर्ट सेंसा इसने कि थोली यह इसा यह सातकी जैना देश और इसका आंसर है दोस्तों और इस सेट में क्या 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 इंपोर्टेंट पॉइंट है वो देखिए विज्ञान की साखा और अध्यन है लिथोलोजी में चट्रानों इवं पत्थरों से समधित विसेयों का अध्यन किया जाता है और ट्राइबोलोजी में घर्सन इवं सने का अध्यन किया जाता है कॉस्मोलोजी में ब्रहमांड का अध्यन किया जाता है योगिक और सुद्र के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे ओयल ऑफ मिर्बेन सिसक्स हफाइप आनोटो होता है या जो कि ऑईल आप मीर बेंद C6H5NO2 होता है, परले से CA2CO3 होता है, सोरा पोटासियम नाइटिट के NO3 होता है, के NO3 होता है सोरा का, टियर गैस क्लोरोपिकरीन CCL3NO2 होता है, CCL3NO2 होता है, फेरस सलफेट का और क्या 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 कहते हैं दोस्तों, नीरा, सोरी हारा कसिस करते ह फेरस सलफेट क्यूपरस सलफेट FESO4 into 7H2 होता है, और नार्वेजियन साल्ट पीटर CA NO3 का होल 2 होता है, नार्वेजियन साल्ट पीटर CA NO3 का होल 2 होता है दोस्तों, नेक्से परमनु उर्जा सेंत्र, देखे एक साइड परमनु उर्जा सेंत्र राज और कुल छमता तरापूर कहा है दोस्तों महाराष्ट में है तरापूर महाराष्ट में 1400 मेगावाट ये उत्पन करता है परमानु उर्जा सेयंद रहिए रावत भाटा राजस्थान में 1188 करता है 1180 इसका कूल मेगावाट है कूडन कूलम दोस्तों तमिलाडो में 2000 है इसका क्यगा करनटक में 880 है काकरा पारा गुजरात में 440 है कलपकम तमिलाडो में 440 है नरोरा उतर परदेश में 440 है तरापूर महाराष्ट में दोस्तों रावत भाटा राजस्थान में कूडन कूलम तमिलाडो में क्यगा करनटक म काकरा पारा गुजरात में कलपत कम तमिलाडू में नरोडा उत्तर पर्देश में है परतम महला लेप्टिनेट जेनरल पुनीत अरोडा है भारती वाहिसना में परतम महला पाइलेट हरिता कोर देयाल है भारते रेलवे की पहली महिला रेलगारी चालक है सुरेखा यादभ पर्थम महिला एरबस पालेट है दुरवा बनरजी पर्थम महिला कुमर्सिल पालेट है दोस्तोड प्रेमा माथोल राफिल विवान उराने वाली पहली महला पालेट है सिवांगी सिंग भारती वाय सेना की पहली महला पालेट है भावनाकांत भारती वाय सेना की पहली महला पालेट है सुवांगी स्वरूप और भारती वाय सेना की यहां वाय सेना की पहली महला पालेट भावनाकांत पहली महिला पालेट है सरला ठकडाल इंपोर्टेंट है याद रखेगा विरती माले की कुछ उची चोटियां है वो देख लिजिए माउंट एवरेश्ट दोस्तो आठाचार आठाचार आठालीज समलव मतलग एट सिक्स इमीटर इसकी हाइट है कंचन जंगा की आठाचार प 7,817 इसकी हाइट है कामेत की 7,759 इसकी हाइट है नामचा बरवा की 7,756 इसकी हाइट है गरूला मंधता की 7,758 इसकी हाइट है नदी घाटी के अधार पर हिमाले का वर्गी करन के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे पंजाब हिमाले सिंदु से 17 तक है दोस्तों कुमायव हिमाले 17 से काली नदी तक है। नेपाल हिमाले काली से तीस्ता नदी तक है। असम हिमाले तीस्ता से दिहांग तक है। नेक्स्ट जील और राज याक्यांसासी पर्दिस। डल जीर वुलर जील और बेरिनाग जील मनस बल जील ये जम्मु कसी में है। साथ ताल नेनी ताल और आकस्ताल जील ये उत्राखन में है। पुलिकट जील तमिलाडू में है लोक्टक जील मनिपूर में है चिलका जील उरिसा में है लोनार जील महराष्ट में है गोविन सागर जील दोस्तों पंजाब में है और कोलेरु जील हुसेन सागर जील आंध परदीस में है नेक्स्ट रत्न क्रिती रचना के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे हैं हरी सेन पर्याग परसिस्ती के लेखक है याद के रत्न हरी सेन पर्याग परसिस्ती इसकी रचना है वरामीर की क्या है दोसों विरत सहिता इसकी रचना है वरामीर की विरत सहिता है और वर्रूची की व्याकरन संस्क्रीत का है दोस्तों वर रूची की है बिल्कूल, धनवंत्री की आयरुवेद, चिकिसा आयरुवेद के किरिती हैं दोस्तों, कोन तो धनवंत्री, और छपनक जियोतिस सास्त, अमर सिंग, अमर कोस सब्दावली, अमर सिंग, अमर कोस सब्दावली, काली दास अभिज्यान साकूंतला मेग दुत्तम, संकू सिल्प सास्त्र, वेताल भट मंत्र सास्त्र है, पुर्वतर भारत के परमुक्तिहारों की सूची के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे, और नाचल परदेश, लोसार चालो लाकू ह दोस्तों, याद रखे हैं हम लोग क्या पर रहे हैं, पुर्वतर भारत के परमुक्तिहार की सूची, अबुपूर में योहो हंग और कांग चिंगबा मना जाता है, मिजोरम में चाप चार कूट मोहसब मना जाता है, नगालेंड में होनबील मना जाता है, सिक्की में सागा दावा मना जाता है, तिरपुडा में खर्ची पूजा मना जाता है, निक्षगरह और खोज, अरुनगरह की खोज दोस्तों, विलियम हरसले ने किया था, अरुनगरह की खोज विलियम हरसले ने किया था, वरुनगरह क लोँ फs 좀 कोन तैयान ए नहींके मोटते काल्य आ और द्ilippo thisEngi मिंषार्ष यह संविन्यम यह विजित्या कोच विपग मेरी नहींकिल मेरीस त Creator कि यह सिंदी आपात्वेश। सुकरगर की खोज मिखाईल, लोमी नी सोव ने किया था, सैरस बोनागर की खोज पियाजी ने किया था, याद रखेगा संगराले राज है राष्ट आधुनिक कला संगराले मूंबाई में है सलार जंग संगराले हैदराबाद में है विक्टोडिया मेमोडियल हॉल कॉलकाता में है याद रखेगा दोस्तों नेक्स रिलवे एंटी पिसी 25 जनवरी 2020 को second shift में जो question आया था वो देखिए दोस्तों क्या question आया था निमलकित में से किस कारण को Arctic हरित करन के लिए जिमेदार ठड़ाया जा सकता है तो यह क्या होगा दोस्तों तो याद रखेगा Global Warming Global Warming होगा इसका right answer याद रखे Global Warming को Arctic हरित करन के लिए जिमेदार ठड़ाया जा सकता है दोस्तों क्या होगा Global Warming आधुनी computer किसी भी कारी को करने के लिए निर्देश के एक समू का पालन करते हैं इन निर्देशों को समने तक क्या कहा जाता है प्रोग्राम कहा जाता है दोस्तों आधुनी computer किसी भी कारी को करने के लिए निर्देशों के एक समू का पालन करते हैं इन निर्देशों को समने तक क्या कहा जाता है तो प्रोग्राम कहा जाता है भुकम की तरिविता TES में मापी जाती है भुकम की तुरविता रियक्टर ऐस्केल में mudar दोस्तों मापी जाती है बाईगन का एक अनुवांसिक संसोधन प्रारूप विक्षित किया गया था इसका उदेश क्या है दोस्तों क्या था इसका उदेश तो याद रखे किट पर्तिरोधी बनाना next, microchip बनाने के लिए किस धातों का उपयोग किया जाता है microchip बनाने के लिए तो silicon का पड़ियोग किया जाता है silicon का, दल्दल एवं धान के खेतों से इन में से कौन से gas उस्जित होती है कौन से gas उस्जित होती है, methane बंधेन दलग एवं धान के खेतों से इन में से कॢ़न से गैस को सजीत होती है दोसकों मि इसकार किस ने किया था तो याद रखे हो एडवरड जेनर ने किया था जिट्निम्लखित में से कौन से दोध खेत भारत के परमुग जेघम गितव अस्तल परमुख जय बीविता अस्तल है पस्मी घाट और पुर्वी घाट पस्मी घाट और पुर्वी घाट नेक्स्ट निमलकित में से कौन सा परमुख महला सेक्स हार्मून है दोस्तों एस्ट्रोजन है याद रखेगा एस्ट्रोजन है अबर सार्नी का विसकार किस वेग्यानिक द द्वारा किया गया था, दमित्री मेंडलीब के द्वारा, नेक्ष्ट उत्तर धुर्वी जियोती के बारे में इन में से कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन तो यह पिर्थवी के आकास में दिखाई देने वाला एक सुन्दर प्राकिरतिक प्रकास है, नेक्ष्ट भारत की सब से लंबी मारक छमता वाली बैलिस्टिक मिसाइल कौन सी है, तो अगनी फाइप है दोस्तों, अगनी फाइप, काली मिट्टी के बारे में इन में से कौन सा कथन सही है, काली मिट्टी के बारे में, यह दचनी पठारों के अधिकांस हिसे में पाए जाती है, निमलकित में से कौ सा Central Processing Unit का एक घटक है Central Processing Unit का एक घटक है तो ये है दोस्तों मंडल के बाद मध्य मंडल उसके बाद आयन मंडल उसके बाद दोस्तों बहिर मंडल होता है याद रखे चो मंडल सबसे नजदी के उसके बाद समताफ मंडल और इसी में ओजोन मंडल है दोस्तों उसके बाद मध्य मंडल तब है आयन मंडल तब है बहिर मंडल एक जोई इन में से किस ने 1866 में भारत की परतिवेक्ति आयके गन्ना की और उसको अपने किताब पवर्टी एन अन बिडिश रूल इंडिया में प्रकासित किया था तो ये हो जाएगा दोस्तों दादा भाई निरो जी याद रखेगा अरजुन पुरुसकार किस छेत में विश्ष्ट निर्वेज ये बेंकों को रीन देता है इनमें से कौंसा पुरुसकार भारत में खेलों और परतियस प्रदाओं के कोचों को दिया जाता है निम्लकित में से कौंसा देश संयुक्त राश्च्चा-पषद की 28 सदसी हैं तो ये हैं दोस्तों फ्रांस है दोस्तों तो यह आपको पता ही इसके लिए ट्री के फ्रेस एफ आर ए सी ए तो फ्रांस है रूस है अमिर्का है चीन है और इंग्लेंड या ब्रिटेन है दोस्तों या या युनाटेट किंग्डम यह अस्थाई सदस्य है लाहूर एवं कस्मीर में इस्तित सालिमार गार्ड भारती सविधान का अनुचे 368 डे से समधित है 368 यह सविधान के संसोधन से समधित है सविधान के संसोधन से भारती सविधान द्वारप पर्दित इन में से कौन सी विसिस्ता है भारती नियापालिका से समधित है भारती नियापालिका से नियाइक सुतनता है दोस्तों न पर दोस्तों तो यह है गुजरात याद रखे हैं गुजरात यह सब से ज़्याधा समुधी मतरसे उतपादाक राज्य है। और दूरा निर्मीत पंच महल डेयस में इसित्त है। पंच महल कहा है इस थीत थैं फटेपुरसिक्रिमें पंच महल इस थ d लिए। सग्राम से इन में से कंसे समीति भारत में कर्षुधारों से समंदित हैं कर्षुधारों से दोस्तों राजाचलयाश मेती समंधिता भेवारतिय दन्र सहीता जो 66 में अध्याम थोई का मुसोधा तियार करने वाले आयोग की अध्यक्सता किस ने किया था दोस्तों लॉड मेकाले ने किया था सरकार अनिवारिता कितनी फसलों के लिए नियुतंटम समर्थन मूलिय मैस्प की गोशना करती है MSP की 22 करता है दोस्तों 22 नेक्ट भारा सरकार दोड़ा शुरू की गई नई मंजिल योजना इनमें से किसे समंदित है ये किसे समंदित है अल्प संख्यक युवाओं के लिए कोसल परसिक्चन वितिया आपातकाल समंदी प्रावधनों का उलेक भारते सवी धन कि निमलखित में से कौन से अनुछेद में है किस काल में भायत आया था किस काल में भाहरत आया था किस काल में भारत आया था, दिली सल्तनत के काल में भारत आया था, निमलखित में से कौन सा भारती दर्शन के च्छा विद्याले में से एक है, च्छा विद्याले में से एक है, योग, याद रखेगा योग, राजसभा के बारे में इन में से कौन सा कतन सही है, राजसभा के ब यूद के लिए भेजा था जैसींग को भेजा था, 28 में भाड़ा सरकार द्वाड़ा प्रकासित जलवाई पड़ी वर्टे हैं तो राश्ठ ये कारियी योजना यानी एन एन ए पी सीसी के अंतरगद इन में से किस मिशन की सुरुवात की गई थी, किस मिशन की तो नेशनल मिशन फोर एस्टेनिंग दा हिमालियन एको सिस्टम, नेशनल मिशन फोर एस्टेनिंग दा हिमालियन एको सिस्टम, नेमलकित में से कौन सा स्वक्ष भारत मिशन के समन में सत्य है, तो कौन सा सत्य दोस्तों, इसका लॉंच करने का उदेश सारभूमिक स्वक्षता प पोलियों की टिके का विस्कारक जॉन ईसालक है याद रखे पोलियों की टिके का विस्कारक जॉन फ्रैंकलीन एंडर्स है दोस्तों खसरे की टिके का विस्कारक जॉन फ्रैंकलीन एंडर्स है रेविज की टिके का खुचकरता लुईस पास्चर है रेविज की टिके का खुच का खुच करता एलेकजेंडर फ्लेमिंग है एंटीजन का दोस्तों लेंड इस्टिनर है एंटीजन का लेंड इस्टिनर है नेक्स्ट पुर्वानुमान और वर्तमान नाम है एका बोरोन दोस्तों इसकेंडियम को कहा जाता है एका बोरोन याद रखे एका बोरोन एक इसकेंड इंपोर्टें्ट है दोस्तों एका एल्मूनियम गेलीयम को कहा जाता था और एका सिलीकोन जर्मिनीम को कहा जाता था इका मेगनीज रेनियम को कहा जाता था, इका बोरोन इसकेंदियम को कहा जाता था, इका एलमुनियम गेलियम को कहा जाता था, इका सिलिकॉन जर्मिनियम को कहा जाता था, इका मेगनीज रेनियम को कहा जाता था, देखिए ये करम है दोस्तों, छो मंडल, समताप मंडल, छो मं मारा पिर्थवी है तो उसके बाद दोस्ति देखिए दोस्तों यह चो मंडल चो मंडल साथ से 18 किलो मेटर तक चो मंडल है और दोस्तों यह 50 किलो मेटर तक 50 किलो मेटर तक क्या समताप मंडल 50 किलो मेटर दोस्तों समताप मंडल है इंपोर्टेंट याद रखेगा यही समताप मंदल में दोस्तों ओजोन मंदल है और असी किलो मीटर तक क्या है मद मंदल असी किलो मीटर तक मद मंदल है उसके बाद दोस्तों मद मंदल के बाद आयनो मंदल है यानि थर्मो एस्पेर आयनो एस्पेर है दोस्तों 500 किलो मिटर तक है आएने स्पियर 500 से उपर बहीर मंदल है याद रखेगा छोब मंदल उसके बाद समताप मंदल इसी में ओजोन मंदल है उसके बाद मद मंदल तब आएन मंदल तब बहीर मंदल है नेक्स्ट निर्मान अस्ता निर्मान करता दिन पनान अगर कहा है दोस्तों दिली में निर्मान करता हुमायू है आगरा के किला आगरा में निर्मान करता अकबर है जावा मजिद फतेपूर सिक्री में निर्मान करता अकबर है जावा मज़िद फतेपुर सिक्री में निर्मान करता अकबर है मोती महजिद दिल्ली में निर्मान करता औरिंग जेव है जावां महजिद दिल्ली में निर्मान करता सा जहां है नेक्स संग सुची और इधरे विशे रेखी समीती और परत्यक्ष कर से यह समधित है रंगराजन समीती बचत एवव निवेस के आकलन के लिए यह समधित है मलोतरा समीती बीमाचेत में सुधार के लिए यह समधित है गोस्वमी समीती औद्योगी के रुगंता के लिए यह परसीत है मिरा सेट समीती हतकरदा विकास से समधित है ज्यान प्रकास समीती दोस्तों चीनी घोटाला से यह समधित है किरिट पा्रेक समीती पेट्रोलियम पदार्थ मुली निर्दारं समीती से समधित है विजे केलकर समीती प्राकरती गैस मुली से समधित है याद रखेगा याद रखेगा याद रखेगा इन में से कौन सा वाईउ पर दूस्ता के नाम से जाना जाता है कालिक के नाम से जाना जाता है दोस्तों विशिष्ट कर्मेपदार्थ विशिष्ट कर्मेपदार्थ ये कालिक के नाम से जाना जाता है next सालका और संकु कोशिकाएं डेस में पाए जाती है, किस में पाए जाती है ति या आख्यों सकती डेस से समन्दित है, miss contrast किससे समन्दित है तो याद रखिएगा मिसन सक्ति दोस्तों भारत के anti-satellite हतियार के पर्थम परिक्षन से समन्दित है मिसन सक्ति भारत के anti-satellite हतियार के पर्थम परिक्षन से ये समन्दित है नेक्से मानिक रत्न की रासानिक सरचना क्या है मानिक रत्न की रासानिक सरचना क्या है तो याद रखेगा एलमुनियम ओक्साइड है कम्प्यूटर सब्दावली में ALU का पुनरूप क्या है ALU का पुनरूप क्या है तो arithmetic logic unit भारतों वायू परदोसन की रोग थाम और नियंतरन अधिनियम कब लागू हुआ था तो कब लागू हुआ था 111 CC में भारतों वायू परदोसन की रोग थाम और नियंतरन अधिनियम कब लागू हुआ था 111 CC में SPIM 1 क्या है SPIM 1 क्या है तो याद रखेगा ओवांचित email है SPIM CPU का कौन सा हिसा कम्प्यूटर के सभी कारियों का समन्निय करता है तो याद रखे control unit करता है नियमलखित में से किस प्रानी के हिरदे में तीन पर कोष्ट होते हैं तीन पर कोष्ट होते हैं याद रखे साला मेंडर प्रानी के हिरदे में तीन पर कोष्ट होते हैं यह आप अच्छी तरह से याद रखेगा नेक्स्ट है नेक्स्ट है, उरिशा के लिंगराज मंदिर का निर्मान डेस में किया गया था, उरिशा के लिंगराज मंदिर का निर्मान दोस्तों नागर सेली में किया गया था, याद रखेगा नागर सेली में, राष्टी राजमार्ग विकास प्रियोजना के अंतरगत इस्ट वेस्ट को पर उपलब्ध है चावल अंतुदे अन योजना के अंतरगात तो यादो के तीन रूपिये परती कीलो के हिसाब से है सेंगत राष्ट के वर्तमर महसाचिव एंट्रियो गुटेरस किस देश से समंदित है एंट्रियो गुटेरस दोस्तों ये पूर्दगाल से समंदित है कराए एक संगठन है जो डैस के लिए कार करता है कराए तो ये बाल अधिकारों के सरक्षन से समंदित थे दोस्तों कराए कराए का फुर्फोम क्या होता है चाइल्ड राइट्स एंड यूड ग्राइट्स कराए की अस्थापना 1989 इस्वी में हुआ था दोस्तों संगाई कोर्पोरेशन और्गनाईजेशन की अस्थापना कब हुई थी तो ये 2021 संगाई कोर्पोरेशन और्गनाईजेशन की अस्थापना हुई थी आठ अपरिल 1929 को केंद्रिय विधान सवा में किसने बंफेका था दोस्तों तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बिलकुल बटुकेशुरदत और भगास सिंग ने बंफेका था बटुकेशुरदत और भगास सिंग भारती सविधान की कौन सी अनुसूची संग और राज के प्रिंजर पृसकार का प्रमन्द द्वारा किय जाता है तो यह हो जाएगा दॉस्तों काल बेल या विश्वित वी न्यार्क द्वारा किया जाता है नियम्र प्रिंग्षित में कौन सी अगन्य है advice नहीं आहिं तो ड़ॉमाइल माइट नहीं है यह एकद ग्रेनाइट है ले प्राइदुपय. को कम करके पचास तक कर दिया गया पचास तक किया गया दोस्तों तो यह हो जाएगा 1987 में भारत के केंदर वाज समंद्र के सुधार है तो उपायों का सुझा देने के लिए अप्रेल 2007 में निवक्त आयक का परमुक कौन था तो mm. enroll पुंची था सुभाश चन्दर भ्र ने सुधांत्र भारत की उष्थाई सरकार का गठन कहां किया था सिंगापूर में किया था दोस्तों दोष्थ EB सिंगापूर में किया था नेक्स्ट है पुस्तक तुजुक ए बाबडी बावर नामा मुल रूप से किस भासा में लिखी गई है किस भासा में तो यह याद रखेगा तो देखिए ऐसे तो तुर्क भासा में लेकिन वो तो अप्शन में है यह नहीं दोस्तों तो याद के आख्रों के अनुसाद 2016 में भारत की कुल परजन दर क्या थी, क्या थी तो यह 2.3 थी 2.3, संपत्तिक अधिकार 10 है, संपत्तिक अधिकार दोस्तों, विधिक अधिकार है, विधिक अधिकार है, संपत्तिक अधिकार, भारत के उच्तम जलपरपात, जोग जलपरपात को 10 के नाम से भी जाना जाता है, किसके नाम से, तो गोरसप्पा जलपरपात के नाम से जाना ज पूर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् के लिए अदोजल भासन दिया था तो यह हो जाएका दोस्ट सैसेल्स क्या होगा सैसेल्स इसका यह आंसर है और इस से इंपोर्टेटेंट पॉइंट देखें योईनय के महाश्याची और देश के नागरिक है ट्रिगवेली दोस्तो hon यह नार्वे के नार्वे कें ट्रिग वेली नार्वे के हैं, डेग हेमर सोल्ट शीरियन के हैं, यूद ठांट ब्यानमार के हैं, और कुर्त व्लादीहम अस्ट्रिया के हैं, जेवियर पेरेजदा, कुई यार ये पेरु के हैं, बुत्रस घाली ये मिस्र के हैं कोपी अनन ये घाना के हैं बान की मुन दच्छिन कोडिया के हैं एंटिनियो गुटेरस पुर्थगाल के हैं निक्षदेलवे एंटिपिसी 27 जनवडी 2020 को सकेंड सिफ्ट में जो कोशन आया था वो देखिए आंतिम पिर्थवी सीकर संभिलन कहां आयोजित क्या गया था कहां आयोजित क्या गया था तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों तो याद रखिएगा रियो डिजेनरियों में आयोजित क्या गया था रियो डिजेनरियों में Automated Tailor Machine नानी ATM नाम केस मसीन के विकास कसरे भारत मेजर में किस Scottish अविस्कार को दिया जाता है किसको दिया जाता है तो याद रखेगा John Seppard Baron को यानि D नमर होगा John Seppard Baron को दिया जाता है निमलकीत में से कौन सा Microsoft Office 2009 इस package का हिस्सा नहीं है तो keynote दोस्तों नहीं है याद रखेगा Outlook है OneNote है Excel है लेकिन keynote नहीं है Brasica Compestries किस पोदे का वनस्पतिक नाम है किस पोदे का वनस्पतिक नाम है दोस्तों तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्सों का वनस्पतिक नाम है Brasica Compestries नेमलखित में से कौन सा operating system नहीं है operating system कौन सा नहीं है तो ये टेली दोस्तों नहीं है Android है अब Ubuntu है और Mint है लेकिन टेली नहीं है टेली आखिर है क्या टेली का उप्योग accounting software के रूप में किया जाता है पक्शों कि इनमें से कौन सा पर जाती गंभी रूप से लुप्त परा है गंभी रूप से लुप्त परा है तो Great Indian Bastard Hygrometer से क्या मापा जाता है हाइगरोमीटर से क्या मापा जाता है आधरता मापा जाता है दोस्तों Hygrometer से Late organic party क्या है Late organic party PB PB, यानि इसका, इसका मुख्याले कहा इस्तित थे दोस्तों, तो याद रखें, एक यारे के होजाएगा D नमर, इसका मुठ्याले यानि गोवा में इस्थितुत है, राश्ट इस्मूद्र विज्जान सस्तान का, वो सिस्टम जो IP पते को असानी से याद रखे जा सकने वाले प्रारूप में परिवर्तित करती है, द्यास कहलाती है, क्या कहलाती है तो डोमेन नियम सिस्टम कहलाती है, डोमेन नियम सिस्टम, डियाडियो द्वारार निन में ते इन में से कौन सी मिसाइल हावा से हावा में वार करने में सक्छम मिसाइल है, तो ये हो जाएगा दोस्तों अस्त्र है, क्या है अस्त्र, नेक्स् निमलकित मेंसे कौन से करांतिकारी पत्रिका विदेश में प्रकासित नहीं हुई थी तो याद यूगांतर दोस्तों विदेश में प्रकासित नहीं हुई थी बुलंद दर्वाजा किस सहर में इस्तित है बुलंद दर्वाजा बुलंद दर्वाजा फतेपूर सिक्री में है द जुस्तो निम्लकित मैं से कौन सा अस्ताप्त महातमा गंदी दोड़ा अस्तापित नहीं किया गया था। तो इसका राइट अंसर होगा दोस्तो मुलाना अबूलकलं अजाद ने किया था。 मुलाना अबूल कलम आजाद ने, भारत में सरपर्थम, कम्यूनिस्ट सरकार किस राज में बनी थी, कम्यूनिस्ट सरकार, तो ये केरल राज में बनी थी, कम्यूनिस्ट सरकार, सार का विश्थित रूप क्या है, सार का विश्थित रूप साउध एस्यन एसोसेशन फोर रिज प्रख्यात निवत्यांगना पर्तिभा परलाद किस सास्तिय नेरते सेली से ये समन्दित है किसे समन्दित है भारत नाटियम से समन्दित है निमलकित में से कौन करंतिकारी संगठन अनुसिलन समिति से समन्दित नहीं है अनुसिलन समिति से राजन लाहिरी दोस्तों नहीं है ग्यानेंदर नाथ बसू है, वरेंदर नाथ घोस है, जतिन नाथ घोस है, लेकिन राजेंदर लाहिरी नहीं है, भारती रिजब बेंक का मुख्याले कहां इस्तित है, भारती रिजब बेंक का मुख्याले अब दोस्तों मूंबाई में इस्तित है, कहां तो मूंबाई में, निमलकित में से कौन सी योजना वर्ज 2006 में शुरू की गई थी महत्मा गांधी राष्टी ग्रामीन रोजगार गारेंटी योजना मुदा राक्षस नाटक किसने लिखा था विसाकत दत ने लिखा था भारत की इन में से कौन सी नाधी पुर्व से पसिम की और बहती है पुर्व से पसिम की और दोसो नर्मदा नाधी बहती है याद रखेगा 2016 में बनी Great Britain की दुईतिय महला परधन मंतरी कौन थी कौन थी दुईतिय महला परधन मंतरी यूनाटेट किंग्डम के यूरोपिय संग से निकलने की घटना को समने तक किस नाम से जाना जाता है तो याद रखेगा ब्रेकजिट के नाम से जाना जाता है ब्रेकजिट के नाम से कौन सी नदी लंदन से होकर बाती है तो यह याद रखे टेम्स नदी दोस्तों लंदन से ह भी नाम है दोस्तों याद रखेगा यूरोप का व्यस्तम समुदरी बंदरगा कौन सा है कौन सा है तो इसका राइट अंसरोगा रोटर डम है क्या है रोटर डम है भारती धोज का डिजाइन का सरे इन में से किसे दिया जाता है किसे दिया जाता है पिंगली वेंक के यागो न गास का मैदान नहीं है तो फ्यन दोस्तों गास का मैदान नहीं है सावाना है प्रेडी है स्टेपी है निमलकित में से कौन सा बंदरगा भारत की पुर्वी तट पर इस्तित है भारत का पुर्वी तट पर तूति कोरन दोस्तों इस्तित है तूति कोरीन याद रखेगा और यह साइसर एडिती नम है चन्हा का व Joining Most and S impatam Arahite नम है अलु का वेग्योनिक नम सोले नम टीवरो सम है normalized गन्ना का वेग्योनिक नम सेकेरव ओफि bachelor याधरके गन्नक का वेग्यानीक नां शेकरम उपिस्पीनिरम , Danzig का वेग्यानीक नां ranged Ży Crepl bears का वेग्यानीक नां consistent केय निर्ट है , प्याज का वेग्यानीक नां इलियं सेपा है , गाजार का वेग्यानीक नां डोकस के रोटा है, गाजर का वेग्यानिक नाम डोकस के रोटा है, सेव का वेग्यानिक नाम मेलस डोमेस्टिका है सेव का वेग्यानिक नाम मेलस डोमेस्टिका है भिंडी का वेग्यानिक नाम एवर मासकस याद के एसकुलेटस है, भिंडी का वेज्ञानिक नाम एवर मासकस एसकुलेटस है दोस्तों नेक्स्ट वेज्ञानिक उपकरन और उप्योग एनिमो मीटर हवा की गती को मापता है केलोरी मीटर उसमिय धारिता मापने हेतु यूज किया जाता है बोलो मीटर द्रब के सापेक्चिक घनतों के मापन हेतु किया जाता है ओडियो मीटर धोनी की त्रिवता मापन हेतु किया जाता है कार्डियो ग्राम हिर्दे गती के अधिन हेतु किया जाता है तातु और रासानिक पर्दिक मेगनीच का रसानिक परतिक MN है दोस्तों एटोमिक नमबर मेगनीच का क्या है तो याद रखेगा 25 है आइरन का एटोमिक नमबर 26 है दोस्तों और AP सिंबल है जिनका एटोमिक नमबर 30 है सिंबल जैडन है निकेल का क्या है दोस्तों निकेल का कितना है निकेल का है दोस्तों 28 याद रखेगा क्रोमियम का कि क्रोमियम का 24 एटोमिक नंबर है क्रोमियम का इंपोर्टेंट है याद रखेगा जीब और वेग्यानिक नाम है इसे याद रखनी है मनुस का वेग्यानिक नाम होमो सेप्यंस है, बिल्ली का वेग्यानिक नाम केलिस डोमिस्टिका है, कुता का वेग्यानिक नाम केलिस डोमिस्टिका है, कुता का वेग्यानिक नाम केलिस फेमलियर्स है, गाय का वेग्यानिक नाम बोस इंडिकस है, मक्ही का वेग्यानिक नाम तेंदुआ का वेग्यानिक नाम दोस्तों पनेडिया पार्डस है भेडिया का वेग्यानिक नाम कैनिस लप्स है राष्टी समुदर विग्यान संस्थान का मुख्याले कहा है तो गोवा में है संस्तान और ये अस्तान है भारतिय वनस्पातिक सर्वेक्चन संस्तान का मुख्याले कोलकाता में है भारतिय वनस्पातिक सर्वेक्चन संस्तान का मुख्याले कोलकाता में है कपास अनुसंधान संस्तान का मुख्याले मुंबई में है केंद्रिया नारियल सोज संस्थान का मुख्याले कासर गोट केरल में है केंद्रिया गेहू अनुसंदान साला का मुख्याले पूसा में है कौपी अनुसंदान संस्थान का मुख्याले चीक मंगलूर में है नेक्ट मिसाइल और पर्ति किरती है पिर्थवी सता से हवा में मार करती है दोस्तों एक साहरा थे दूसम्फय की नोगर है मसको मस्कवा नदी किना रहे और वालगोग्राड ये इस्प्री नदी किना मासको मास्प्री नदी कुना इंपोर्टें याद रखियेगा हैंबरकों.. क्या है दोस्तों, हेंबर्ग, एलवा नदी के किनारे है, हेंबर्ग, नेक्स्ट है, एक साइड है जोला मुखी के नाम, दूसरे साइड है देश का नाम, मांट सिनेबग कहां इंडोनेसिया में, मांट रोंग इंडोनेसिया में, मांट रोंग इंडोनेसिया में, मांट रोंग में है सिविल लग दोस्तों रूस में है विले रिका विले रिका कोस्टरिका में विले रिका दोस्तों कोस्टरिका में है और वल्ला रिका चीली में है और तुरी अलवा कोस्टरिका में तुली अर्वा कहां है कोस्टरिका में नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे ए पर्तिकों का उपीयोग किया जाता है कितने का दोस्तों किया जाता है तो इसका रायट आंसर होगा 16 का किया जाता है कितने का 16 का किया जाता है important है याद रखेगा इन में से कौन सा Google का उत्पाद नहीं है Google का उत्पाद नहीं है तो याद रखेगा iTunes नहीं है दूसरों Google का उत्पाद Gmail है YouTube है और Blogger ये सभी है वह system program क्या कहलाता है जो किसी निर्देश को एकी समय रुपांतरित और निस्पादित करता है तो ये हुजाएगा दोस्तों Assembler वह system program क्या कहलाता है जो किसी निर्देश को एकी समय रुपांतरित और निस्पादित करता है Assembler करता है निमलकित में से कौन सा अस्थान भारती आंतिशकार करम से समंधित नहीं है कौन सा अस्ता नहीं है दोस्तों तो यह याद एक श्री पेरु बुदूर नहीं है बाकि सभे थुमबा, अब्दूलकलाम, दुइप, स्री हरी कोटा है निवन में से क्या जमीन के नीचे नहीं उगता है जमीन के नीचे दोस्तों टमाटर नहीं उगता है सल्जर, मूली, आलू ये सभी जमीन के नीचे है किसका समन्ध है दोस्तों तो याद रखेगा इसका right answer होगा UNCED UNCED का है UNCED का फुल्पोम होता United Nations Conference on Environment and Development याद रखे UNCED का फुल्पोम होता United Nations Conference on Environment and Development याद रखे important है दोस्तों next है और इसका मुख्याले का है सुर्जर लेंड के ग्लेंड सहर में है भारती उब महादीप में पाए जाने वाला वाले किस पोधे का उनस्पतिक नाम ब्यूटिया मोनुअस्पर्मा है ब्यूटिया मोनुअस्पर्मा है प्लास का भारती उब महादीप में पाए जाने वाले किस पोधे का वनस्पतिक नाम ब्यूटिया मोनुअस्पर्मा है प्लास का है दोस्तों न मका, तो याल दोखे ना, siya Leone, नोस्तो, natel, नेवण में से किसे जूल में मा पा जाता है, जूल में किसे मा पा जाता है, उर्जाको, तो जोल में मा पा जाता है, उर्जाको, next, महत्मा गांधी ने पहली और अंतिमबार भारती राष्ट कुंग्रेस के वार्सी का दिवेशन के धिक्सता कहां की थी, किस वकील ने पाकिस्तान द्वारा कुल भूसन जादब को दिये गए मिर्टु दंड के विरूद हेग इस्थित अंतराष्ट न्याले में भारत का परति निजित तो किया था याद रखेगा हरी से सालवे ने क्या था हरी सालवे ने हिनियान और महायान किस धर्म के ये पंथ हैं किस धर्म के पंथ हैं वो धर्म के पंथ हैं दोस्तों हिनियान और महायान निवन में से कौन केबिनेट मिशन का सदसिन नहीं था केबिनेट मिशन का सरक्पर यह स्थित है किस सरक्पर है तो दलाब स्ट्रीट पर है दोस्तों बंबए stock exchange दलाब स्ट्रीट कींचासी परुदेस में धिली में दोस्तों एंदिवेशंग के अंतरगत प्रांतों में जिम्मेदार सरकार का प्राधान किया गया था 1935 का अधिनियम 1935 का अधिनियम मुस्विलिंग की अस्थापना किस सहर में हुई थी मुस्विलिंग की अस्थापना दोस्तों धाका में हुई थी कहां तो धाका में हुई थी निम्ली में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है विश्व का सबसबरा डिल्टा गंगा ब्रहंपुत डिल्टा है गंगा ब्रहंपुत डिल्टा लोकसवा में निर्वाची सदस्यों की कुल संख्यां कितनी होती है तो याद रखेगा पांसो तेतालिस होती है अरावली परवत माला भारत के निमलकित में से किस राज से होकर न पर्धनमंत्री पत की सपत लेते समय इनमें से किसकी आयो सरवादिक थी तो इसका राइट अंसर हो जाएगा मुरारीजी देशाई की आयो सरवादिक थी नेती आयो का अध्यच कौन होता है नेती आयो का अध्यच दोस्तो पर्धनमंत्री होता है पर्धनमंत्री इनमें से कौ वाइसराय ने पाडित किया था, किस वाइसराय ने दोस्तों पाडित किया था, लॉड करजन ने पाडित किया था, लॉड करजन ने, कौन सी नहर परसांद महासागर को अटलंटिक महासागर से जोडती है, तो ये हो जाएगा दोस्तों, पानामा नहर जोडती है, पानामा नह इंपोडेंटे याद रखेगा नेक्स्ट दिप समूँ ट्यारा डेल फ्युगो किस महादिप में यह इस्तित यह दच्षिन अमिरका में इसका यह आंसर है दोस्तों और इस सेट का इंपोर्टेंट पॉइंट देखिए वनस्पति और वेग्यानिक नाम है गाजर का वेग्या की नाम मेंगी फिरा इंडीका है आम का वेगन की नाम मेंगी फिरा इंडीका है सुरज मुखी का वेगन की नाम क्या है दोस्तों हेलियन थस एनस है सुरज मुखी का वेगन की नाम हेलियन थस एनस है अरंडी का वेगन की नाम क्या रिसीनस रिसीनस कम्यूनीस है अरंडी का वे प्राइटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरेटरे Na2CO3 यानि दोस्तों sodium carbonate होता है soda SAC को कहा जाता है दोस्तों धोबन soda और global salt यानि sodium sulfate होता Na2SO4 into 10S2O global salt का फर्मुला होता है horn silver AgCl होता है दोस्तों silver chloride को ही horn silver कहा जाता है सफेद कसिस zinc sulfate Z NaSO4 into 7S2O को सफेद कसिस कहा जाता है सहर देखे नहर और जोरती है किस को किस से सूनर सुप्रियल जिल को हुरन जिल से जोरता है सूनर सुप्रियल जिल को हुरन जिल से जोरता है सुईजनर लाल सागर को भूमत सागर से जोरता है सुईजनर लाल सागर को भूमत सागर से जोरता है किलनर उतर सागर को वाल्टिक सागर से जोडता है और अलबर्ट नगर एंट वर्प लीग और वैनेक्स से जोडता है केपी नगर आंध पर्देश और तमिलाडू को जोडता है नियू वाटर वे उतरी सागर और रोटर डम को जोडता है इरी नगर इरी जिल और मिसिगन जिल को जोड़ता है नेक्स्ट रेलवे एंटी पीसी 28 जनवरी 2021 इसको सकेंड सिप्ट में जो को सनाया था वो देखिए उस देश का नाम बताईए जिसके पास परमानु हत्यार नहीं है परमानु हत्यार नहीं है अप्सन के अनुसार बताईए किसके पास दोस्तों परमानु हत्यार नहीं है तो याद रखेगा ये जपान के पास परमानु हत्यार नहीं है देखे चीन, रूस और फ्रांस के पास है दोस्तों परमानु हत्यार इंपोर्टेंट है याद रखेगा नीम्र में से क्या computer के समणी पर्दसन को प्रभावित नहीं करता है तो याद रखेगा कौन नहीं करता है दोस्तों तो graphics card का आकार नहीं करता है बांकी सब करता है hard disk की गति करता है CPU की गति करता है RAM का आकार भी करता है Kl Vasily में नीम्र में से कौन सा तत्तू उपसीत होता है लिए क्लोरोफिल में भारत में इसीत वूप्यू ऊपकर्णा को परशेपित करने के लिए किया जाता है distoplokoll के लिए ये परयूख होता है P नेक्स्ट इन में से किसकी कमी के कारण रक्त का थक्का नहीं बनता है तो विटामिन के कारण दोस्तों रक्त का थक्का नहीं बनता है तो यह करता है दोस्तों DNS करता है एंटिबायोटिक्स के बारे में इनमें से कौन कथन सही नहीं है एंटिबायोटिक्स के बारे में तो याद रखेगा एंटिबायोटिक्स के दुस्प्रभावों में चेचक, फाइलेडिया और डिप्थिरिया सामिल हो सकते हैं ये बिल्कुल गलत है दोस्तों ये गलत है बाकी सब सही है वो देख लीजिए क्या एंटी बायोटिक्स विसनों के विरोध परभावी नहीं होते है ये बिल्कुल सही है एंटी बायोटिक्स जिवानु जनित रवों के विरोध परभावी होते है ये सही है सही नहीं है एंटी छेतरों में लाल रंग की मिट्टी देखते हैं मिट्टी का ऐसा रंग होने का क्या करन है दोस्तों फेरिक ऑक्साइड की परचूरता फेरिक ऑक्साइड की परचूरता नेक्स निमलखित में से कौन सा कथन मेगरोव वनों के बारे में सही नहीं है मेगरोव वनों के बारे में उखते हैं, यह सही नहीं है, बाकि सब सहिए, मेगरोव लवन, सहीन सुनु जरीव होते हैं, सही है, मेगरोव वन तट्रेखा को बनाए रखते हैं, और अपर्दन को कम करते हैं, वे हिमांग तापों को सहन नहीं कर सकते हैं, मेगरोव वन याद रखेगा, उस गैस का नाम बत यह जो विक टाइप लाइटर में भरी जाती है ब्यूटेन निम्लखित में से कौन सी नेविगेशन उपगरा परनाली नहीं है नहीं है तो यह दोस्तों निम्लखित में से किस संस्थान ने वाटर सेड प्रबंधन काड़ करम को बहतर बनाने के लिए निरांचल राष्ट ये वाटर सेड प्रयोजना को सहयोग परदान किया तो यह क्या हो जाएगा दोस्तों तो याद रखेगा विसु बैंक निम्लखित में से किस संस्थान ने व कौंसा कतन सही नहीं है तो उन्होंने क्या ये दोस्तों सही नहीं है. भारत के पुनर जागरन का अग्रदुद ये सही है. वो सभी मानवों की समाजिक सम्ता में विश्वास रखते थे ये भी दोस्तों सही है और उन्होंने अगिप्टी टू मोनो थीस्ट नामक पुस्तक लिखी थी ये भी दोस्तों सही है निमलखित में से किस आंदोलन का आरंब दांडी यात्रा से हुआ था, दांडी यात्रा से हुआ था सभी ने अवग्या आंदोलन, निमलखित में से किस आंदोलन का आरंब दांडी यात्रा से हुआ था, सभी ने अवग्या आंदोलन, भारत का निम्ण में से कौन सा राज यह ये दोस्तों गुजरात में हैं गुजरात में भू तर्ट्रेखा है दोस्तों नालन्दा विश्विद्याले को विश्व के महान प्राचें विश्विद्यालियों में से एक तथा महत्पुन बोधर सेक्ष्णिक सेक्षर्ण के ंदर Creed इसकी अस्थापना किस भारतिय सासक ने की थी किस भारतिय सासक ने की थी कुमार गुप्त पर्थम ने की थी कुमार गुप्त पर्थम ने भारतिय राष्ट कंग्रेस के कराची अदिवेशन का आयोजन 1931 में किया गया था इसकी अध्यक्सता किस ने की थी इसकी अध्यक्सता दोस्तों सरदार बल्लभाई पटिलने की थी सरदार बल्लभाई पटिलने राज सुची में अस्थानी महतो के विशे सामिल होते हैं इनमें से कौन सा राज सुची के अंतरगत आता है राज सुची के अंतरगत साजुनिक स्वास्त और स्वक्षता आता है अली नीनो के समद में नीवन में से कौन सा कथन सहीए अलीनो के समद में तो यह परसाथ महासागर के पृष्टिय जलका वह समयनी रूप से गर्म होना है दोस्तों यह बिल्कुल क्या है सही है बाकि सब गलत है उस देश का नाम बताईए जो दचनी सियाई मुक्त वेपार छेत्र यानी साप्टा का सदसी नहीं है सिंगापूर दोसों साप्टा का सदसी नहीं है पाकिस्तान मालदिप और अफगानिस्तान है निमलखित मेंसे कौन सा भारती अस्ताल यूनिस्को के विजदरोड अस्तलों की सुची में सामिल नहीं है कौन नहीं है तो याद रखेगा मांडू मत पर्देश में इस्तित असमारकों का समूई ये दोस्तो नहीं है बाकि सब है आगरा का किला है सुरिक मंदिर को नारक में ये भी है, फतेपुर्श शिक्री भी है, निवर में से किसे भारत का पाला, अस्तानी भासा समाचार पत्र माना जाता है, तो ये हो जाएगा दोसो समाचार दरपण, समाचार दरपण भारती सभीधान के किस अनुचेद के अनुचार प्राकर्तिक प्रियावरन की स्रक्षा पर्तियक नागडी का मोलिक करता भी है पर्तियक नागडी का अनुचेद एक्यावन का ए भारती सास्ते निर्ति सैलिक कुचीपूरी की उत्पत्ति किस राज में हुई थी तो याद रखेगा ये हुई थी दोस्तों आंध पर्देश में कुछी पूरी की उत्पत्ती हुई थी नेक्शे Pacific Ring of Fire के समन्द में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है कौन सा कथन दोस्तों सही नहीं है तो याद पेसिविक रीम उत्री अमिर्का और दचिन अमिर्का के पुर्वी तटों को कबर करता है यह सही नहीं है बाकी सब सही है इसकी लंबाई लगवाग 40,000 km है यह सेक्रिय जोला मुखी की एक बेल्ट है और पिर्थवी के 75 प्रतिस्त जोला मुखी Ring of Fire में यह दोस्तों इसी थे सही नहीं है बाकी सब सही है इन पहाड़ियों पर बड़े पैमाने पर चाय और कोफी उगाई जाती है डोड़ा बेटा इन पहाड़ियों की सब से ऊची चोटी है यह भारत की पस्मी घाटों में यह इस्तित है दोस्तों नेक्स्ट आयस्वन भारत योजना यानि ABS के बारे में इन में से कौन सा कतर सही नहीं है बताइए तो यह होगा वनिष्ट नाडिक स्वास्त भीमा योजना को इस योजना के तहत सामिल नहीं किया गया यह दोस्तों सही नहीं है बाकी सब सही है राष्ट स्वास्त भीमा यो मार्च 2020 तक प्राप्र जनकारी के अनुसर फिनलेंड को दुनिया का सरवादी खुसहाल देश माना गिया है विस खुसहाली रिपोर्ट का वार्षिक प्रकासन किसके द्वारा किया जाता है वार्षिक प्रकासन तो याद रखिएगा संयुक्त राष्टतत विकास समधान संयुक्त राष्ट यूएन पर नाली 6 परमुख अंगों पर अधारित है निम्न में से कौन सा अंग इसके अंतरगत नहीं आता है तो यह हो जाएगा दोस्तों संयुक्त राष्ट खाद एवं क्रीसी संगठन नहीं आता है माकी सब आता है आर्तिक एवं समाजिक प्रिसद सविधान सभा के सबिदान सभा के सविधान का मसुधा तियार किया और इसका गठन किसके अंतरगत किया गया थाícios केविनेट्स बिफसर माई फादर, ड्रीम्स फ्रॉम माई फादर, पुस्ता के लेखक कोन है, इसके लेखक दोस्तों ब्राक ओवामा है, याद रखेगा, ब्राक ओवामा है, ड्रीम्स फ्रॉम माई फादर, नेक्स्ट इसका ये आंसर है, और इस सेट का इंपोर्टेंट पॉइंट देखिए, अर् कार्तिय गहन अंत्रिक्सी नेटवर्ट कहा है ब्याला लू में इसरो द्वारा लाइसन काड़िया काड़िया मुंबई में मास्टर नियंतरन परतिस्टान भपाल में सौर वैदसला कहा है उदयपूर में सौर वैदसला कहा है उदयपूर में राष्टिय वाइमनली अनुसंधान प्रियोगसला कहां तुरुपति में नेक्स्ट है अब देखें कम्प्यूटर सब्दावली अब पुन रूप है HTML का पुन रूप होता है Hypertext Market Language HTML का फुन पुन होता है Hypertext Market Language HLL का हाता है दोस्तों High Level Language High Level Language HP का फुन पुन होता है तो याई Hewlet Packard GPRS का General Pocket Radio Service General Pocket Radio Service GSM का Global System for Mobile OCR Optical Character Recognition OCR का फुन पुन होता है Optical Character Recognition OOP का होता Object Oriented Programming OOP का होता Object Oriented Programming Vitamin और कमी का परभाव के बाड़े में देखिए Vitamin A की कमी के कारण Cornia वो तोचा की कोशिका कोशिकों का सलकी भवन रतुंदी कंठूती होता है Vitamin A की कमी कारण जिसका रासानिक नाम Retinol है Vitamin D की कारण सुखा रोग Osteomalysis होता है Vitamin D की कमी से Vitamin C एसकरविक रोग होता है Vitamin B1 से बैरे बैरे रोग होता है Vitamin D20 कारण चिंता तंत्रिका तंत्र की गरवड़ी होता है नेक्स रेलवे एंटिपेसी 29 जनवड़ी 29 जनवड़ी 2021 किसको फर्स जिफ्ट में जो कोशन आया था वो देखिए आवर सारी में किसी समू में नीचे जाते पर कौन सा गुन नहीं बदलता है कौन सा कुन दोस्तों नहीं बदलता है इंपोर्टेंट है बताईए इसका अंसर तो इसका राइट अंसर होगा संयो जक्ता दोस्तों नहीं बदलता है नेक्स पुरानी किताबों में पन्ने के भुरे होने की परकिरिया को क्या कहा जाता है क्या कहा जाता दोस्तों तो फौकशिंग कहा जाता है पुलानी किताबों में पन्यों के भूरे होने की प्रिक्रिया को फौकशिंग कहा जाता है चन्यान वन के परचेपन के समय इसरो के अध्यच कौन थे इसरो के अध्यच कौन थे तो याद के जी माधवन नायर थे जी माधवन नायर थे इंपोटेंट है याद रखेगा निमलकित में से कौन सा विकल्प मच्छनों के जीवन चक्र के चार चर्णों का सही करम दरसाता है इंपोटेंट ने बताइए तो यह हो जाए दोस्तों सीनम अंडा लर्वा पीपा वर्नक अंडा लर्वा और पीपा वर्नक होता है होट मेल डैस में सुरूख किया गया था होट मेल होट मेल दोस्तों याद रखेगा 1996 में सुरूख किया गया था होट मेल कब 1996 में सुरूख किया गया था नेक्स्ट ब्रेट को फ्लाने के लिए इसमें कौन सी समगड़ी मिलाई जाती है ब्रेड को फ्लाने के लिए इस्ट मिलाई जाती इस्ट निमलखित में से कौन सी गैस अमल वर्षा से समन्दित नहीं है अमल वर्षा से समन्दित नहीं है NH3 नहीं है दोस्तों NO है nitrogen oxide, SO2 भी है NO2 भी है लेकिन NH3 आमोनिया नहीं है गठिया गठिया जुरों के दर्द और पेड की बिमारी से प्रीत हाथियों के लिए हाइडो थेरेपी उपचार के अंदरे water clinic कहाँ है दोस्तों याद रखें मत्रा में पर्यावरन की रक्षा के लिए पहला अधिकारिक अंतराष्ट कदम निमलखित में से कौन सा था तो कौन सा था दोस्तों तो याद रखेंगा escort home सम्मेलन escort home सम्मेलन है निमलखित में से कौन सा वीकल्प टोंग्या पर्नाली का उची तो वर्णन करता है टोंग्या पर्नाली का तो यहां लगाए गए पेरों की पंक्तियों के बेच क्रिसी फसलों को उगाने की एक पर्नाली है यह लगाए गए पेरों की पंक्तियों के बेच क्रिसीफ हसलों को उगाने की एक परनाली है नेक्ष्ट एल्मॉनियम को जंग से बचाने के लिए इसकी सता पर एल्मॉनियम ऑक्साइड की एक मोटी परत के निर्मान की परिक्रिया क्या कहलाती है तो क्या लाती है थो या देखे लेकिगी एनोधी करन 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 लाती है नेक्स्ट है आई आइटी गांदी नगर छात्रो ने डैज्ड को उपियों कर दुणिया के सबसे प्तले पदार्थ का निर्वान किया था मेंगनेसियम डाय बढराइट यह क्या होगा दोस्तों तो याद रखे गाएट आंसर होगा ब्याज की उचिदर किसे रविया उद्रानी के नाम से भी जाना जाता है किसे दोस्तों तो यह दिल रास बानु बेगम को रविया उद्रानी के नाम से भी जाना जाता है भारती सभीधान के अनुचे 35 A किस वर्स जोरा गया था 35 A तो 1954 में दोस्तों जोरा गया था विश्व का सबसे बड़ा कोफी उत्पादक देश कौन सा है कोफी उत्पादक देश कौन सा है तो ब्राजील है दोस्तों मेची नदी किस नदी की साहिक नदी है मेची नदी तो ये दोस्तों महानन्दा नदी की साइक नदी है मेची नदी डियास का नाम गदाधर चटोपादिया है गदाधर चटोपादिया है किसका नाम है दोस्तों तो रामकिष्ण प्रमहंस का नाम क्या है गदाधर चटोपादिया है नेक्स्ट है, रायतु बंदू, रायतु बंदू योजना निमलखित में से किस राज की योजना है, किस राज की योजना है, ये तेलंगना की योजना है, रायतु बंदू, पुना समझोता का समझद किस से था, पुना समझोता का समझद पीछे वर्गों के लिए चुनावी स चीटों का अड़क्षन से था याद रखिएगा पूना समझो था निमलकित विकल्प में दी गई निर्ति सेलियों में से कौन सी उससे समधित राजी के साथ सुमेलित है तो गौड चतिसगर्ट याद कि गौड चतिसगर्ट यह सुमेलित है बाकी नहीं है दोस्तों धर्मसमा के संस्थापक निमलकित में से कौन था धर्म समा की संस्थापक कौन था दोस्तों को तरी याद रखिएगा को दी जाती है निम्न में से किस ने 16 अगास 1946 को परतेच कारवाही दिवस की रूप में मनाया तो यह हो जागा दोस्तों मुस्लिम लीग ने मनाया मुस्लिम लीग ने सीमा सरक संगठन डैस के अंतरगत आती है सीमा सरक संगठन रक्षा मंत्राले के अंतरगत आती है नेक्स्ट है डाक विभाग ने सितंबर 2020 में देश के ग्रामिन छेत्रों में डाक समन्देत इसकिमों की सारभूमिक कवरेज को सुनशित करने के लिए डैस नामक इसकिम शुरू किया कौन सी नामक तो याद खे फाई पेस्टार विलेज फाई पेस्टार विलेज बारी दवाब Vegas के बीच का छेतर है बारी दवाब दोस्टार वियास और रावी के बीच का छेतर है बारी दवाब नमंबर 2015 से सभी कर योगी उत्पाद पर लगाए गए 0.5% उपकर दवारा किस भारती योजना को वित पोसित किया गया विस पोचीस किया गया दोस्तों ती ये होगा स्वक्ष भारत अभियान दुलवनों द्वारा पहनी जाने वाली या पोट लोई पोटायओं पोशाग किस राज से संदित हैं किस राज से समन्नित है ये मनिपूर से दोस्तों समन्नित है मनिपूर से भारत में पहले बार किस राज में इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मसीन का इस्तिमाल किया गिया इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मसीन केरल में दोस्तों क्या गिया नेक्स लीचिंग भीर द्वारा गेर करोनी तरीके से पीट-पीट कर माट डालना के मामलों पर अंकुष लगाने के लिए करोन पारित करने वाला भारत का पहला राज कौन सा है भारत का पहला राज़ दोस्तों मनिपूर है याद रखेगा मनिपूर सभी तो राश्चा संगठन को किस वर्स से नोविल पुरुषकार से समनित किया गया था किस वर्स किया गया था दो हजार एक इसवी में किया गया था यह याद रखेगा विद्धुत्रीनात्मक्ता घरती है उपर से नीचे जाने पर परमनों का आकार दोस्तों उपर से नीचे जाने पर बढ़ता है याद रखेगा नेक्स्ट है उट अनुसंदान के अंदर बीका नेर में है, राष्टे मदुमक्य अनुसंदान संस्तान पूने में है, राष्टे याक अनुसंदान संस्तान डीरांग में है, इंपोर्टेंट याद रखेगा, नेक्स्ट है, देखिए सूची, संबेलन, संधियां और सूची है दोस्तों, ह 1965 में, London सम्मेलन 1925 में, Vienna सम्मेलन दोस्तो आश्टरिया में 19ipe tree ridi 19 स्मेलन 1923 में भीनैर्टी ओवे घुल अपत条 semaine 1625 म्हीं 2045ár लन्दन सम्मेलन 1925 में 1925 चुल सम्मेलन दोस्तो 31ût 1997 में 2745 प्रटोकल 1997 में हुआ था कबक जनित रोग और कारक है एतलिट फोट ट्राइको फाइटोन के कारण होती है ये कारक है दोस्तों एतलिट फोट ट्राइको फाइटोन खाज दोस्तों ये एके रस इसके बीज के कारण होती है खाज ये एके रस इसके बीज के कारण यह कवक जनीत रोग है, दाद यानि रिंग वार में ये ट्राइकोप हाईटाउन के कारण, पुरोटोजवा जनीत कारण देखिए, मलेरिया प्लाजमो डियाम बाई बैक्स के कारण, और मेबी आसे से एंट अभीबा के कारण होती है, घाला जार लिस्मेनिया डोनावाने के क कारण होती है पाइड या एंट अमीबा जेंजी वैलीस के कारण होती है सोने की बिमाडी ट्रेपनोसोमा से होती है सोने की बिमारी नेक्स्ट है रेल वेंटी पेसी 29 जन्वरी 2021 को सकेंड सिप्ट में जो कोस्टन आया था वो देखिए दोस्तों ओजोन परत के च्छैका मुखी कारण निमलखित में से क्या है दोस्तों तो इसका राइट आंसर क्या होगा तो यानि क्या क्लोरो फ्लोरो कार्बन है निमलखित में से कौन सा सुनामी का कारण नहीं है तो मिर्दा आपरतन दोस्तों सुनामी का कारण ये नहीं है समुदर के अंदर भुसकलन और जोलामो की विस्वोट ये सभी है कीबोर्ड मोनिटर और केविनेट टैस के घटक है किसके घटक है कंप्यूटर हाडवेर के घटक है कीबोर्ड मोनिटर और केविनेट किसके घटक है कंप्यूटर हाडवेर के next computer सब्दावली में EP-ROM का पुनरूप क्या है तो याद रखेगा erisival programmable read only memory erisival programmable read only memory next पाचन के बाद protein dash परिवर्थित हो जाता है तो यह हो जाएगा दोस्तों amino amino परिवर्थित हो जाती है पाचन के बाद protein Kyoto Protocol एक अंतराश्ट समझोता है जिसके उद्देश को dash कम करना है तो यह हो जाएगा दोस्तों greenhouse gas oxygen को कम करना है Kyoto Protocol एक अंतराश्ट समझोता है जिसका उद्देश dash को कम करना greenhouse gas oxygen को कम करना है राजा रमन्ना सेंटर फोड advanced technology की अस्तापना dash में की गई थी कब की गई थी दोस्तों 1984 इसरी में की गई थी radio धर्मी पदार्थ दोबारा उस्सजित होने वाले विकरन की मातरा को dash नामक प्रंपारिक एकाई में माप आ जाता है तो किसमें माप आ जाता है दोस्तों QD में माप आ जाता है याद रखेगा QD में माप आ जाता है बर्मो सुपरसोनिक मिसाइल डयास के बीच एक स υते उधियम है तो यह हो जाएगा दोस्तो भारत और रूस के बीच बर्मो स säउधी। है. Cytoplasm एक jelly जैसा द्रब होता है, جो das में मौझूद होता है. Cytoplasm ये केंदरक और कोसी का भीत्ती के बीच मौझूद होता है, दोस्तो, Cytoplasm Next, Pseudopedia Pseudopedia, DAS पर मौझूद अंगूली जैसी आकिर्थी वाली सरचना है, Pseudopedia तो यह हो जाएगी दोस्तों Amoeva, क्या हो जाएगी Amoeva, निर्ण में से कौन सा एक separate sit program नहीं है, तो Ubuntu दोस्तों नहीं है, Kelsey है, Excel है और basic Kelsey है, Ubuntu क्या है दोस्तों तो याद रखेगा, Ubuntu के बारे में तो हम लोग चर्चा कर चुके हैं, यह एक दोस्तों क्या है, Ubuntu, आप लोग comment स separate sit program यह नहीं होता है, दोस्तों Ubuntu, नेक्स्ट है, गोल किर्मी, गोल किर्मी में इन में से कौन सा तंतर मोजूद नहीं होता है, तो यह सोसन तंतर नहीं होता है, परजनन तंतर होता है, पाचन तंतर होता है, उससन तंतर होता है, डैस एक प्रियोगी के उपगरा है, जिसे हो जाएगा रोहिनी निमलकित में से कौन सा राष्ट नमुना सर्वेक्षन संगठन का परभाग नहीं है कौन सा दोस्तों नहीं है तो याद कि राष्ट विकास एजन्टा नहीं है राष्ट विकास एजन्टा बाकी सब है फिल्ड ओपरेशन डिवीजन है सर्वेक्षन डिज प्राचिन डैस सब्द से आया है जिसका अर्थ लंभी पूछवाला तारा है तो यह हो जाएगा दोस्तों यूनानी याद रखेगा यूनानी से आया है भारती सविधान के किन अनुचेदों के अंतरगत समंता की अधिकार का उल्ले किया गया है समंता का अधिकार का अनुचेद 14-18 तिबती पठार डैस का सब से अच्छा उधारने तिबती पठार तो यह याद रखेगा अंतरपरवर्तिय पठार का मलेसिया की मुद्रा डेस है मलेसिया की मुद्रा दोस्तों क्या है तो याद रखेगा रिंग रिट ये मलेसिया की मुद्रा है रिंग रिट भारत के योजना आयोक की अस्थापना डेस में होई थी योजना आयोक की अस्थापना दोस्तों की गई थी विशुपर्शित 36 गढ़ी लोक गाई का तीजनबाई लोक संकित की किस विद्या की परनेता है किस विद्या की परनेता है पंडवानी की ये परनेता है निम्लकित में से कौन सा सचनागत सुवधा के अंतरगत नहीं आता है कौन नहीं आता है मनुरंजन नहीं आता परिवहान विदुत सिवेज आता है दोस्तों भारती सभीधान के निवन में से कौन से अनुचित में मनी बील को परिभासित किया गिया है मनी बील को परिभासित किया गिया है अनुचित 110 में दोस्तों मनी बील को परिभासित किया गिया है ग्रेट इंडियन डेचर्ड भारत के किस भाग में ये इस्तित है किस भाग में इस्तित है पस्मी हिस्से में दोस्तों ये इस्तित है पस्मी हिस्से में भारती राष्ट धुवजित रंगा भिकाजी कामा दुवारा डैस में डैस में पहराया गया था तो ये हो जाएगा दोस तो कौन थे, इसका राइट अंसर होगा, जी संकर कुरूब थे, जी संकर कुरूब, डियास, यू एन, चार्टर की अस्थापना दिवस है, यू एन, चार्टर की अस्थापना दिवस है, तो याद, 24 अक्ट्वर, 1945, किस केबिनेट मिसन ने भारति सभी धान की निर्मान हेतु एक सविधान सवा का प्रस्ताव रखा था तो ये हो जाएगा दोस्तों केमिनेट मिसन योजना 1946 केमिनेट मिसन योजना 1946 बनारासी हिंदू विश्विद्याली के अस्थापना कब की गई थी कब की गई थी दोस्तोत याद रुखे 1916 सिंधु विश्विद्याली की अस्थापना की गई थी भारत की उच्तम नियाले की पर्थम महिला नियाधिस कौन थी कौन थी दोस्तोत याद रुखे M. फातिमा विभी थी पाथेर पंचाली इंडियन सिविल सर्विस में पदभार गरहन करने वाले पहले भारतिये कौन थे? सत्यांदर नाथ टाइगोर थे नेकस्ट, पेंदर नेता और अंग्रेज दमन करता है दोस्तों दिली याद रखेंगोर अंग्रेज दमन करता है निकोल अचन हट्कर ने इसको दबा दिया था लखनाओ में बेगम हजत महल ने अठार संतावन की करांती का नेतरित किया था केंप बेल ने इसको दवा दिया था अंग्रेज दवन करता है कानपूर में दोसों तात्या टोपे ने किया था कानपूर में अठार संतावन की करांती का नेतरित और केंप बेल ने इसको दबा दिया था जहांसी में राणी लक्षी बाई ने किया था दोस्तों जहांसी में राणी लक्षी बाई ने किया था जेनरल हिरोई ने इसको दबा दिया था जगदिसपूर में कुमर सिंग ने नितरित किया था दोस्तों विलियम टेलर और मेजर विसेंट आयर ने इसको दबा दिया था जगदिसपूर में कुमर सिंग ने किया था मुखे नियादिस बनने वाली पहली मैला थी दोस्तों लिला सेट आक्सपोड जाकर कनून की पढ़ाई करने वाली परता मैला बिरियस्टर कार्नेलिया सोरा बाजी थी देश की पहली मैला सतर नियादिस सुप्रीम कोट की पहली मैला अन्ना चांडी थी दोस्तों याद रखे और मुखी नियादिस हो सकती है 2027 में बीवी नाग रतना हो सकती 2027 में नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसे 30 जनवरी 2021 को फस्रिप्न जो को सनाया था वो देखिए वालमी की राष्ट उद्यान कहां इस्तित है वालमी की राष्ट उद्यान दोस्तों कहां इस्तित है इंपोर्टेंट है बताए तो यह इस्तित है दोस्तों बिहार में वालमी की राष्ट उद्यान दोस्तों बिहार में यह इस्तित है चंद्रयान वन को, डैस के उपीओ करके परचेपित क inadequata कर गया था, चंद्रयान वन को, तो यह हो जाए ऊर्फ पेसली C11, निक्स्ट इन्मों से कौन सा रंग, दो प्राथमिक रंगों के सईयों से निमित नहीं हुआ है, कौन नहीं हुआ है दोस्तों, यह नीला नहीं हुआ ह और दो प्राथ्मिक रंगों से मिलकर बना है तो याद रखेगा पीला हो जाएगा मेजंटा हो जाएगा दोस्तों पीला मेजंटा यह दूर रंगों से मिलकर बना हुआ है इंपोर्टनें है याद रखेगा लेकिन नीला हरा नीला लाल ये क्या प्राथमिक कलर होता है 1024 मेगाबाइट से डैस के बराबर होती है ये किसके बराबर होती है दोस्तों ये एक गीगाबाइट यानि एक जीवी के बराबर होती है यह किस के अईस्ट है अबराक के अईस्ट है। तो ये हो जाए दोसो पांच किये गए थे पांच, जिंक्सलफेट ठेपे, मतला क्या है दोसो हेप्टा हाइडरेट, मतला जिंक्सलफेट, जैदेनैसोफर इन्टू सेवन ऐस्ट्व को आमतौरपर डैस के नाम से जाना जाता है, किस नाम से दोस्तों, तो स्वेत तूतिया के के नाम से जाना जाता है स्वेट तुतिय यानी GRÜNEN के नाम से भारती आंत्रिच एनुसंधान संग्ठनंगन के lif"; , चीप के नाम से जाना जाता है किसके नाम से दोस्तों जाना जाता है तो याद कि Chip के नाम से जाना जाता है Computer के संदर में GUI का विस्तार क्या है तो Graphical User Interface Muslim Link की अस्थापना कभ हुई थी? Muslim Link की अस्थापना कभ हुई थी? 1906 में हुई थी मुशिविलिंक की अस्थापना चारो वेदों में सबस्पुराना वेद कौन सा है सबस्पुराना वेद दोस्तों रिग वेद है भारत में सुन्दरबन डिल्टा में किस परकार के वन पाए जाते है किस परकार के वन दोस्तों पाए जाते है तो इसका राइटा मेग्रोव वन पाए जाते हैं भारत में केंद्रिय मंत्री पत की सपत से समन्दित प्रावधान डैस में किये गए है तो ये किये गए हैं तीसरी अनुसूची में दोस्तों किये गए हैं तो याद दिके जुझनों की खेतरी महल से नोट जाड़ी करने के लिए भारती रीज़ा बैंक तो बार्ड कौन सी पनाली अपना ही जाती है कौन सा पनाली अपना जाती है तो याद रखेगा minimum reserve system minimum reserve system ये मनाई जाती है याद रखे हैं दोस्तों ये परनाली अपनाई जाती है नेक्स्ट आई बी आरडी और आई डी ये डैस के ये अंग है किसके ये अंग है तो विस्व बेंक के ये अंग है भारत माधिकां स्क्रोमाइट भंडार कहां पाये जाते हैं कहां पाए जाते हैं? उडिसाम दोस्तों पाए जाते हैं. भारत में इन में से कौन सा संगठन? RTI अधिनियम से बाहर नहीं रखा गिया है. बाकि सब को रखा गिया है. Research and Analysis Wing को रखा गिया है. Intelligence Bureau को भी रखा गिया है. और Aviation Research Center को भी दोस्तों रखा गिया है. किसी राज़तिक दल को राष्टी पार्टी के रूप में मनिता प्राप्त करने हैं तो कम से कम तीन अलग अलग राजियों में से लोग सभा की सिटों के कितने परतिसत जितना अनिवारी हैं? कितना परतिसत? याद रखेगा. नेक्स्टे दोस्तों, जब केबिनेट मिसन भारत आया था. तो इंग्लेंड में कौन सा राज़िक दल का सत्ता था दोस्तों? तो याद रखेगा, ये लेवर पार्टी का था, लेवर पार्टी का जब केबिनेट मिसन भारत आया था उस समय. डिया सहायक बेंकों के भारतिये इस्टेट बेंक में विले के लिए भारतिय संसतने इस्टेट बेंक मतला निर्शन एवं संसुधन विद्यक 2017 पारित किया था. च्छा दोस्तों, च्छा. साजनिक ओधियम सर्वेक्षन 2018 से उनाइस पाबलिक इंटरप्रेसेस सर्वे 2018 से उनाइस के अनुसार 31 मार 2019 तक भार यह अंतर नहीं है. कौन सा दोस्तों नहीं है? तो यह हो जाएगा, खोल नहीं है, बाकी सब है, तु रही है, सेक्सा पून है, और सहनाई है. विश्क की सास बड़ी, सेल भित्ती पर नाली, ग्रेट बिडियार रीप, किस समुद्र में इस्तित है? यह कोडल सागर में इस्तित है, इनमें से कौन से कमपणी, महारतन कमपणीों के अंतरगत सुची बाद नहीं है? तो यह हो जाएगा, सिपंग कार्पोरेशन औफ इंडियाया नहीं है, बाकी सब है, इंडियान ओयल कार्पोरेशन है, कोल इंडिया लि मिटेड है, नेन्सनल थरमल पावर कार्पोरäreशन यह सभी है। 2018 में राजिव गांदी खेल रतन पुरुषकार से सम्मानित साइखों मिरावाई चानू एक डैस है। यह एक क्या है? तो याद रखेगा इसका राइट अंसर होगा यह एक भारत तोलक है। तो यह हो जाएगा दोस्तों, पीवी नर्सिम भारा, जिस दिन भारत की सोतमता मिली थी और उस दिन महत्मा गांदी दोस्तों कहां थी? कहां थे महत्मा गांदी? तो यह कलकता में थे महत्मा गांदी? याद रखेगा उनिस सो से तालिस में। विशेस परिश्थित्यों में लोग सभा और राज सभा की संयुक्त बैठका प्रावधान भारतिय सविधान के किस अनुचेद में किया गया है तो याद रुखेगा यह अनुचेद 108 में किया गया है और यह राशपती बूलाता है अधिक्सता करता है लोग सभा अध्यर्ट मातमागादी डैस में चंपारण आये थे कब चंपारण आये थे 1917 में चंपारण आये थे इसका ये दोस्तों आंसर है और इस सेट का इंपोर्टेंट पॉइंट देखिए राज केंसासी परदेश और नेसल पार्क अनमान और निकोबार दू समूम अनमान और निकोबार दू समूम है और नाचल परदेश में नाम दफा नेसल पार्क मोलिंग नेसल पार्क अन्द परदेश में है और परदेश में श्री वेंकेटेश्वर नेसल पार्क अन्द परदेश में है गोवा में नालेम नेसल पार्क ये गोवा में नालेम नेसल प पार्क ये 36 गं में हैं इंपोर्टेंट है याद रखेंगे इसको repeat कर लिजिएगा दोस्तों हम repeat का निला बन जाएगा यानि मुड्पंक्री बन जाएगा याद रखेगा निला और लाल को मिला देंगा तो मेजंटा बन जाएगा और हागा किले के क्लर्ट रहें और या सिह क्लर पर जितने भी यह समय प्राथिम कलर एब प्राथ्मिक कलर के ही मेल से दोस्तों किसका निर्मन होता है तो ये दुद्तिय कलर का निर्मन होता है अब देखिए हरा और मेजन्टा को मिला देंगे दोस्तों प्राथ्मिक कलर और दुद्तिय कलर को तो सफेद बन जाएगा मोर पंखिय और लाल को मिला देंगे तो भी सफेद बन जाएगा निला और पिला को भी मिला देंगे दोस्तो तो सफेद बन जाएगा याद रखेगा हरा निला लाल को भी मिला देंगे तो सफेद ही कलर बनेगा नेक्स महारतन कमपणी उड़ा स्थापना इसे याद रखेगा अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पिसी तीस जनवरी 2021 की इसको फर्स रिफ्ट में जो कुशन आया था वो देखिए निमलकित मेंसे कौन से विलियन में विदूत का चालन नहीं होता है विदूत का चालन दोस्तों नहीं होता है किसमें नहीं होता है विदूत का चालन इंपोर्टेंट है बताइए तो इसका राइट अंसर हो जाएगा दोस्तों ये एलकोर और गुलकोच में नहीं होता है, बितुत का चालन बाकि सम होता है, एलकोर और आमल में होता है, आमल और चार में भी होता है, गुलकोच और चार में भी होता है, निमलकित मेंसे क्या, क्या, डैस की विसिस्ता नहीं है, किस की विसिस्ता नहीं है, याद कि इसे, वो एस्तिर मेमोरी के रूप में जाने जाता ये नहीं है दोस्तों, रोम की विसेस्ता ये नहीं है, बाकि सब है, कंप्यूटर बंद होने पर भी सुचनाई नहीं खोती है, रोम में ये बिल्कुल सही है, ये सुचनाओं को आस्थाई तोर पर संग्रीद करती है, ये भी सही है, चन्यान दो के रोवर पड़िज्ञान की विदू सक्ती उत्पादन चमता कितनी है? विदू सक्ती उत्पादन चमता दोस्तों कितनी है? तो ये 50 वाट है, 50 वाट. निमलकीत में से किसका उप्योग नाविकी रियक्टरों में मंदक के रूप में नहीं किया जाता है, मंदक के किया जाता है, तो 4 कराइट अंसर C नमर हो जाएगा दोस्तों Next भारत ने प्रोदित की पड़ियोग उपगरह नामक इमेजिंग उपगरह किस वर्स में परछे पित किया था, किस वर्स में दोसब परछे पित किया था, 2001 2001 इस्वी में पर्षे पित किया था 2001 इस्वी में सुध कारवन को डैस पर संसलिसित करके हीरा बनाया जा सकता है हीरा बनाया जा सकता है दोस्तों अतिधीक उच दाब और उच ताप मन पर अतिधीक उच दाब और उच ताप मन पर निमलकित में से कौन सा कारवन का एक अप्रूप है कारवन का एक अप्रूप है दोस्तों हीरा एक कारवन का एक अप्रूप है हीरा नेक्श बड़ फुलू बड़ फुलू किस के कारण होता है बड़ फुलू दोस्तों या दोखे हैं H5N1 के कारण होता है कितनी हड़ियां होती है 300 हड़ियां होती है दोस्तों 300 हड़ियां इन में से कौन सी फसल सुखा सहिन सुनता फसल है सुखा क्या सहिन सुनू फसल है तो कौन सा है दोस्तों याद रखेगा यह बाजरा है बाजरा है नेक्ष यूरेल क्या है यूरेल क्या है इंटरनेट पर निम्लखी तमें से कौन सा किला तमिलाडू में इस्तित है, तो इसका राइट अंसर हो जाएगा, क्या मनोरा का किला तंजावुर जिले में इस्तित है दोस्तों, याद रखेगा, नेक्स्ट, आइडिबी आई, भार्धी ओध्योगी की विकास बेंग की अस्थापना कब थी, 1964 इसी में हुई थी, IDBI की अस्थापना, खेरा जिले के किसानों की सहाइता के लिए माहत्मा गांदी ने सत्यागरा का आयोजन किस वर्स किया था, सत्यागरा का आयोजन, 1918 इसी में किया था, साजनिक छित के उपकर्मों में, परदत सेयर पुंजी का कितना परतिसत हिस् राज सरकार द्वारा या आंसिक रूप से किन सरकार और आंसिक रूप से एक या एक से अधिक राज सरकारों द्वारा धारन किया जाता है, तो यह हो जाएगा दोस्तों, 51% या इससे अधिक, 51% या इससे अधिक, कुतुमिनार का निर्मान किसने पूरा करवाय था, कुतु करता है तो यह हो जागा दोस्तों NH 15 कबर करता है अक्टवर 2020 तक प्राद जनकारी के अनुसर कितने भारती राजियों में दुई सदनिय विधा मंडल है दोस्तों च्छा याद रखेगा अच्छा पेरीज में इस्टित इंटरनेशनल इंस्टिट फोर एजूकेसनल सईम्त राष्ट के किस संगठन का ये अंग है किस संगठन का अंग है युनिस्को का दोस्तों ये अंग है याद रखे युनिस्को का एक अंग है सईम्त राष्ट पढ़्यावरन कारिकरम को किस वर्से CFC के उत्पादन को 1986 के अस्तर पर इस्तिर करने संबन देते समझोते पर आगे बढ़ने में सफलता हांसिल हुई थी, तो ये हो जाएगा दोस्तों 1987, भारत का राश्पती को सपत कौन दिलाता है, भारत का राश्पती को सपत भारत के मुख्य नियादीस दिलाता है, भारत के मुख्य नियादीस, नेक्स्ट, 1945 में UNO के गठन के समय इसके सदस्य देशों की संख्या कितनी है, इसके सदस्य देशों की संख्या दोस्तों 51 है, एक क्रिद बाल सरक्षन योजना, इंट्रिग्रेटेड़ चाइल्ट प्रोटेक्शन इसकिम किस वर्स सुरू की गई थी, किस वर्स सुरू की गई थी 2009 से 2010 में, दिली में इसी इंडियागेट का दिजाएन, तो याद के एडविन लूटियंस ने त्यार किया था, निमकित में से कौन सी नहर परनाली हर्याना में नहीं है, तो याद के गंड़क नहर दोस्तों हर्याना में नहीं है, क्या नंगल नहर है, पस्मी यवना नहर है, भाकरा नहर परनाली है, पहल योजना किस स समन्दित है पहली योजना दोस्तों ए लपीजी सबसिदी का परतिछ अस्थामतरन से ये समन्दित है बार्डोली सत्यागरह जो कि किसनों का एक आंदुलन था कि अगवाई किस भारती राष्ट वादी नेता द्वारा की गई थी तो किसके द्वारा ये दोस्तों की गई थी बार्डोली सत्यागरह तो यादो के बल्ला भाई पर टिल के द्वारा की गई थी इंपोर्टेंट है दोस्तों किस काल को भारती इतिहास का स्वन यूग कहा जाता है तो यादो के गुप्त काल को भारती इतिहास का स्वन यूग कहा जाता है निती आयो के बारे में निमलख पुर्ट ट्रांसफोर्मिंग इन्डिया है यह बिल्कुल सही है या साकारी संगवाद का एक प्लेटर हॉट मैं ये भी सही है या भारा सरकार के परमुक धिन टेक के रूप में कार करता है ये भी सही है निम्लकित में से कौन से केंद सासी पर्देस में तारपा उतसब मनाया जाता है दादर वर नगर हवेली में तारपा उतसब दोस्तों मनाया जाता है 1940 में भारत के सुतंत्र होने के समय बेटिस भारत का वाइसरा है कौन था बेटिस भारत का वाई सीराय Lord Mountbaton था दोस्तों निस मिलखा सींग ने कौन से उलंपिक खेलों में 400 मेटर दोर के अंतिम मुकाबले में 4 अस्तन प्राप्त किया था 4 अस्तन प्राप्त किया था रोम उलंपिक खेल मिलखा सिंग ने कौन से उलम्पिक खेलों में 400 मीटर दोर के अंतिम मुकाबले में चोथा अस्तन प्राप्त किया तो रोम उलम्पिक खेल भारत का समीधान किस वर्ष से लागू हुआ था भारत का समीधान तो ये 1950 से लागू हुआ था बार सरकार ने किस भारती ये मसाले के लिए US पेटेंट को चिनोती दी और उन्हें इसे रद करने के लिए मजबूत किया तो ये हो जाएगा दोस्तों हल दी याद रखेगा हल दी 326 इसापूर में भारत का आकरमन करने के लिए सिकेंदर ने सबसे पहले निमलखित में से किस नदी को पार किया था तो ये सिंदू नदी को दोस्तों पार किया था याद रखेगा और ये इसका आंसर है रेलबे एंटी पीसी 31 जनवरी 2021 को फस्ति में जो कोशन पूछा गया था वो देखे पोधों में उर्जा का अंतिम सुरोत क्या है उर्जा का अंतिम सुरोत दोस्तों सुरी का प्रकास है याद रखेगा सुरी का प्रकास कोडियो लिस बल के समझ में इने से कौन सा कथन गलत है कौन सा कथन दोस्तों गलत है या वाय मंडलिये दाब में अंदर के कान उत्पन होता है ये दोस्तों गलत है बाकी सब सही है या अक्छांस के कोन के अनुकर उनुपाती होता है बिलकुल या धुरूओं पर अधिक्तम यह भूमद रेखा पर नहीं होता है यह भी सही है रोकेट डैस स्रक्षन के सिधान पर कारी करते हैं तो रोकेट दोस्तों संब्यक स्रक्षन के सिधान पर कारी करते हैं निम्लकित में से कौन सी धातु द्रव अवस्ता में मोजुद होती है द्रव अवस्ता में मोजुद होती के लिए सब्सक्राइब को सब्सक्राइब थे सज्क्राइब के टूट जाने के करण समाप्त हो गया, तो यह यह जाएगा दोस्तों, 29 अगत 2009 को समाप्त हो गया, वह सकीन छेदर जहां भुमी, जल और वायू मिलते हैं, उसे क्या कहा जाता है, तो उसे जय मंडल कहा जाता है, जय मंडल कहा जाता है, computer में RAM dash में होती है computer में RAM dash में होती है तो याद रखे, motherboard में RAM होती है next, chloro-fluorocarbon से निकलने वाली dash gas से ओजन परत के लिए हानी का रख है ओजन परत के लिए हानी का रख है तो chlorine दोस्तों ये ओजन परत के लिए हानी का रख है यदि नदी के पानी का पीएच मान डैस हो तो उसके पानी को अमलिय अपसिष्ट से परदुसित माना जाता है तो ये हो जाएगा दोस्तों सा से कम, सा से कम याद कि ये अमलिय हो जाएगा नेर में से किस वेद में संगीत से समधित ज्यान संग्रहित होता है तो ये होता है सामवेद में संग्रहित होता है इन में से कौन भारती संसत का हिस्सा नहीं है भारती संसत का हिस्सा दोस्तों विधान परिशद नहीं है राश्पती लोकसभा और राजपरिशद मतल राजसभा है next हेली धुम के तु अब कब दिखाई देगा हेली धुम के तु अब कब दिखाई देगा दोस्तों तो इसका राइट अंसर होगा 1961 में दिखाई देगा हेली धुम के तु याद रखेगा यह 76 वर्स बात दिखाई देता है इसे पहले 1986 में यह दिखाई दिया था के अंदर सरकार की मन्तरी परतिसद में कितने मन्तियों को सामिल किया जा सकता है। लोका सबागी कुल सदस्यों के 15% को किया जा सकता है। निमलकित में से कीज देश में एक से अधिक मानक यामुतर रेखा हैं, मानक यह मुतर रेखा हैं दोस्तों USA में है भारत के सब से लंबी अंतराश्टे भूसीमा डेस के साथ जूरी हुई है किसके साथ जूरी हुई है तो याद रखेगा यह बंगला देश के साथ जूरी हुई है कितनी है दोस्तों यानि 4096 यानि 496 किलोमीटर है धोलो यानि धोलो डेस का एक लोग पिडिया धार्मिक लोग निरती है तो ये हो जाएगा दोस्तों गोवा का है याद रखे गोवा का नेक्ट सबसे पूर्वी अरोचल परदेश में सुर्यदे सबसे पस्मी गुजरात में सुर्यदे से कितने घंटे पहले होता है कितने घंटे पहले होता है दो घंटे पहले होता है बेंगिंग चेतर में EDD का पुनरूप क्या है EDD का पुनरूप enhanced due diligence है याद रखे डिलिजन्स है हम भी डैस समराज की राजधानी थी हम भी हम भी वीजे नगर समराज की दोस्तों राजधानी थी हम भी हर स्चरीत का लेखक कौन है हर स्चरीत का लेखक दोस्तों कौन है तो याद रखिएगा बहुत यह important question है बान भट है दोस्तों हर स्चरीत का लेखक बान भट निक्ष धूपगट की सर्वोज चोटी किस स्रेनी का है ये किस स्रेनी का है तो याद रखे सत्पूरा स्रेनी का है भारत का राष्टी जलमार्ग थिरी किस राज में ये इस्तित है किस राज में इस्तित है केरल राज में ये इस्तित है नेक्ष लॉड क्लाइव भारत में इंग्लेंड अंतिता कब लोटा था लॉड क्लाइव तो याद रखेगा सत्रस सरस्टी सी में लोटा था खुज्रों का भवी मंदीर डेस के सासों को द्वारा बनवाया गया था दूनिया का सब बड़े दूल उत्पादक देश का क्या नाम है बताईए तो याद रखे इसका राइट अंसर हो जाएगा भारत है अपना प्यारा देश भारत है भारती राश्ट कमड़ेस के पर्थम मुसलिम अध्यक्ष कौन थे पर्थम मुसलिम अध्यक्ष बदरू दिन तेव जी थे दिजिडल सक्षत्ता में उस उधार के लिए डिजिडल इंडिया कारिकरम कब शुरू किया था तो याद रखे एक जुलाई 2015 को शुरू किया था एक जुलाई 2015 और इसका दोस्तों ये अंसर है इस सेट का इंपोर्टेंट पॉइंट देखिए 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 पी के एस और सलफर प्रोटेन और तेल के निर्मान में सहीक होता है सलफर सोडियम सुखा पर तिरोद में विर्दी होता है सॉडियम याद नेक्स्ट वेद, उपवेद और प्रोहित, रीग वेद का उपवेद है आयर वेद और इसके प्रोहित को खोतरी कहते हैं, साम वेद का उपवेद है दोस्तों गंधर वेद, इसके प्रोहित को उद गाता कहते हैं, यजुर वेद का उपवेद है धनुर वेद, इसके प्रोहित को अधरवीव काते हैं अधरवेद का उपवेद है सिल्पवेद इसके प्रोहित को ब्रह्म काते हैं याद रखेगा नेक्स्ट है सूची वन देश का नाम है और सूची दो में सीमा की रेखा की लंबाई जिसे आपको याद रखनी है सबसे लंबी सीमा दोस्तों के साथ लगती है के साथ सबसे ज़्यादा पूछा जया तो बंगलादेश के साथ लगती है अब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों रेलवे एंटी पीसी 31 जनवरी 211 को सकेंड स्रिप्र में जो कोशन पूछा गया था वो देखिए पहला कोशन है दोस्तों असंधारियों की हिर्दे में कितने पर कोश्ट होते हैं चार पर कोश्ट होते हैं मानव सरीर के कौन से दो मुख्य अंगों में काफी मात्रा में चुम्बक्य छेतर उत्पन होता है तो हिर्दे और मस्तिस्क में चुम्बक्य छेतर उत्पन होता है निमलकित में से किस परनाली को निजी नेटवर्क पर या निजी यह भासा में दिये गए परतेक निर्देस को रुपांतरित करता है और अगले निर्देस पर जने से पहले इसे निस्पादित करता है तो याद रखे वो कौन सा है दोस्तों तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो होता है इंटरप्रेटर इंटरप्रेटर नेक्स्ट इन में से किसकी द्वारा जाड़ी State of the Global Climate Report में पीछले चार वर्सों के दरौन समुदरी अस्तर के रिकॉर्ड विर्दी और भूमी और समुदर के ताप मैतिदीक विर्दी का खुलासा किया गया है तो यह हो जाएगा दोस्तों विस मोसम संगठन विस मोसम संगठन डैस एक समानी सब्द है जो इंटरनेट एवं वर्ल्ड वाइव वेव के सभी विधी के एव नियामक पहलवों को संरभीत करता है तो यह हो जाएगा दोस्तों साइबर लौ साइबर लौ ने मिलकित में से किसे स्टार्ट की रूप में संगरीत किया जाता है जिसे पोधों की पोधे जीवन के लिए आवसक अनों का इस्सा भी है तो यह हो जाएगा दोस्तों नाइट्रोजन क्या है नाइट्रोजन किस हार्मोन के सराव के कारण हिर्दे की धरकन एवं सोसंदर में एक साथ विर्धी होती है तो एडरा नाइलाइन इन में से किसे राजिव गांधी खिलरत न पुरुषकार प्राथ करने वाला तिसरा किर्केटर होने का गोरब प्राप्त हुआ तिसरा किरके टड़ विराट कोली दोस्तों विराट कोली भारत के पुर्वी तड़ पड़ इस्तित इन में से किस अस्थन पर अंग्रेजों ने 611 में अपना पाला कारखना खोला 611 में अपना कारखना खोला मुसली पटनम में याद रखेगा मुसली पटना में खोला नेक्स्ट केंदरीय मंती मंडल ने डेस की अवदी के दोरन पाँच जी एसलवी उरानो युक्त जी एसलवी चरन फोर कारकरम को जारी रखने की मंजुरी दे दी है तो ये हो जाएगा दोस्तों 2021 से 2024 2021 से 2024 उस Metro Rail Corporation का नाम बताईए जिसे कच्रे से उर्जा उत्पन करने वाले सई अंतर से विदूत प्राप्त करने वाली देश की पहली प्रियोजना होने का गुरप प्राप्त है तो ये है दोस्तों दिल्ली मेट्रो दिल्ली मेट्रो नम्रिकेद मेंसे किस मंतरा लेने 2021 इसमें वायू पर्धुसन पर एक थीम सौंग हवा आने दे लॉंच किया है तो याद रखेगा पडियावरान वन एवन जलवायू पडिवर्तर मंतरा लेने दोस्तों लॉंच किया है सविधान के इनमेंसे किस अनुच्छेद में केंद्रिय बजट को वार्षिक वीत्य विवरन के रूप में संर्वित किया गया है तो ये हो जाएगा दोसरा अनुचित 112, इसमें केंद्रिया बजट को वार्षिक वित्य विवर्ण की रूप में संद्रवित किया गिया है, बजट सदका उप्योग नहीं किया गिया है, 24 में राष्ट्पती की जैनती पर इनमें से किस अभियान का सुवारम किया गिया है, इस वर्ष में पहली बार 26 जनवरी को सोतंता दिवस के रूप में मनाया था, तो याद रखेगा 1930 इसमें को मनाया था, तो मिलाडू के नेमलखित में से किस सहर को 2019 में हल्दी की खेती के लिए भोगोलीग पहचान टैग परदान किया गिया, भोगोलीग पहचान, तो जुलाई 2016 में किस केंसासी परदेश के विधान सवापडी सर को ली कारवोजियर के वास्तु सिल्प कारिये के अनुलेखन के तहत यूनिसको विस्विरासत अस्थल के रूप में घोसित किया गया था, तो ये हो जाएगा दोस्तों, चंडीगट को घोसित किया गया था, चं परदेश का लोग निरते दोस्तों, लावनी, याद रखिया का लावनी, नेक्शनेमरकित में से किस अनुछेत में यह प्रावधान किया गया है कि राश्ट्पती का आदेश द्वारा एक अंतराजे परिशत का गठन किया जा सकता है, तो अनुछे 263, लकडी के विभीन कि पिडिया निरती गंभीरा, इन में से किस राश से समन्दित है गंभीरा, किस राश से समन्दित है दोस्तों गंभीरा, इंपोर्टेंट है इसका राइट अंसर होगा दोस्तों, यह पसी मंगाल से समन्दित है गंभीरा, निवलकित में से कौन सा विकल्प अरविंद सुर रुमनियम समीदिस समंदित है यह समंदित है जी एस्टी दोसों जी एस्टी आयर कूट के नेत्रित में ब्रीटिस सेना ने कब पोट्रो नोवो में हेदर अली को हडाया और मद्रास को बजाया था तो यह हो जाएगा दोस्तों जुलाई 1751 जुलाई 1781 में इन में से किसे एक जुलाई 2017 को भारती सविधान के 101 में संसोतन के रूप में पेस किया गया था तो ये हो जाएगा दोस्तों वस्तु एवं सेवाकर किस ने 21 अक्ट्रवरら 1943 को आजाड़ हिंद की वस्ताई सरकार के गठन की खुसना की थी आज दोनों में संस्धिय लोक तंत्र के रूप में सासन की डैस सरचना का प्रावधन किया गया है। तो ये हो जाएगा दोस्तो, संग्हीय का किया गया है, संग्हीय का, next निमलखित में से किस अधिनियम ने भारेत में कम्पनी के व्यापडिक एक आधिकार को समप्त कर दिया और इसे चाय के अलावा सभी बेंडिस अधिनस्त करोवारों के लिए खोल दिया है, तो ये हो जाए देखिए दोस्तों, एक साइड समीथी दूसरे साइड अभी से, स्वामिन अथन समीथी जनसंक्या समीथी से समन्दित है, जानकी रमन समीथी पर्ति भूती घोटाला से समन्दित है, याद रखेगा, गोसामी समीथी वद्योगी के रुगंता से समन्दित है, रंगराजान सम समिति भुक्तान संतुलन से समन्दी थे, खुसरो समिति क्रिसी साक से समन्दी थे, सत्यम समिति वस्त्र निती से समन्दी थे, महाजन समिति चीनी उद्योक से समन्दी थे, और भुड़े वाला समिति दोस्तों मोटर वहन करों में विर्धी से समन्दी थे, आविद हुसेन समि नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटीपेसी, रेलवे एंटीपेसी एक फरवड़ी दो जाड़ी कि इसको फर्सिफ्ट में जो कोशन आया था वो देखिये दोस्तों HIV का इलाज नहीं होने पर डेस हो सकता है, क्या हो सकता दोस्तों HIV इलाज अगर नहीं होगा तो क्या हो सकता है तो याद रखेगा ये क्या, sorry AIDS हो सकता है, HIV का इलाज नहीं होने पर AIDS हो सकता है और AIDS का फुलपर मोता, Acquired Amino Deficiency Syndrome LPG का पुनरूप क्या होता है, LPG का पुनरूप Liquified Petroleum Gas परकास वर्स डेस की इकाई है, परकास वर्स दोस्तों दूरी की इकाई है, दूरी की तो ये परागकन के कारण, आधुनी कंप्पिटर का जनक के किसे माना जाता है, आधुनी कंप्पिटर का जनक एलन ट्यूरिंग को मना जाता है, भारत में पर्थम प्रमानुबम का प्रिक्चन किस वर्स किया गया था, 1934 को निमलकित में से कौन सा उर्जा का एक नवी करनिय स्रूत है तो ये हो जाएगा दोसों संसलेशन गैस संसलेशन गैस एक नवी करनिय स्रूत है नेक्स्ट है भारत में इंटरनेट की सुरुवात कब हुई थी भारत में इंटरनेट की सुरुवा दोस्तों 15 अगस 1995 हुई थी इफेडरा पोधे को किसके अंतरगत वर्गी क्रित किया गिया है तो ये हो जाएगा दोस्तों अनाविर्थ बीजी निम्लकित में से कौन से विटामिन में इस्ट परचूर मातरा में पाया जाता है भारती राष्ट कोंडेस की पपली भारती मेला अध्याच कोन थी तो याद रखी गए अगरए शरोजनी नैडू थी यंग बंगाल अंदोलन किसने शुरुक क्या था? यंग बंगाल अंदोलन तो ये हन्री विलियंम डेरु जीयों ने सुरु क्या था जीन पियरे हेरी सन द्वारा लिखी गई निम्न में से कौन सी पुस्तक कलपना चावला के जीवन पर अधारी थे? कौन सी पुस्तक अधारी थे दोस्तों तो याद रखेगा इसका राइट अंसर होगा इस पुस्तक कलपना चावला के जीवन पर ये अधारी थे? तो ये हो जाएगा दोस्तों, पर्धनमंत्री को महाभियोग से नहीं हटाया जा सकता है, मुकी चुना आयकत को हटाया जा सकता है, भारत के राश्ट्पती को भी, भारत के मुकी नियाधिस को भी हटाया जा सकता है निमलकित में से कौन सा सतत विकास 2030 के लिए UN का एजंडा नहीं है UN का एजंडा नहीं है तो विस्व की कुल जन संख्या में एक बटे तीन तक कमी करना ये एजंडा नहीं है दोसों UN का बाकि सब है देखे गड़िवी कहीं भी किसी भी रूप में हो उसे समाप्त करना ये तो हैं 2030 तक खाद सुरक्चा प्राप्त करना और राष्ट के भीतर और राष्ट के मध्धी और समनता को कम करना नेक्षे पुना समझोते पर किस किस ने हस्ताक्चर किये हैं, पुना समझोते पर किस किस ने हस्ताक्चर किये हैं, एमके गांधी और भीमरा अंबेदकर ने दोस्तों हस्ताक्चर किये हैं, दीफु दर्रा कहा इस्तित है, दीफु दर्रा याद रखेगा, और विश्व के सब से अधिक प्राकिर्तिक गैस भंडार किस देश में है इंपोर्टेंट है ये रूस में है रूस में वैस्वी खुस हाल रिपोर्ट पहली बार किस वर्ष प्रकासित की गई थी पहली बार तो ये 2012 में दोस्तों प्रकासित की गई थी 2012 में नेक्स्ट जिला और सत्र नियादिस डैस के सीधे नियंतरन के अधिन कारी करता है तो ये हो जाएगा राज के उच नियाले के अधिन कारी करता है दिलवारा मंदी डैस में इस्तित है दिलवारा मंदी दोस्तों माउंट आबू में इस्तित है दिलवारा मंदी चार मिनार नेम नाम से दोस्तों जाना जाता है आमर वर्सा के नाम से जाना जाता है आमर वर्सा दचनी धुरूप पर पहुंचने वाली भारते पुलिस सेवा की पहली महला अधिकारी का नाम क्या है पहली महला अधिकारी के नाम अरपरना कुमार अपर या अरपरना कुमार निमलखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी तेल कंपणी है भारत की सबसे बड़ी तेल कंपणी दोस्तो भारत पेट्रोलियम है भारत पेट्रोलियम निमलकित में से कौन सा एसिया का पहला एस्टोक एक्चेंज है तो यह है दोस्तो बॉंबाय एसिया का पहला एस्टोक एक्चेंज है भा तो इसका राइट अंसर होगा एक टिस का दोस्तों वैसाली में हुआ है घरों के बाहर फर्स को सजाने के लिए अकला की निम्र में से किस सेलिका उपयोग किया जाता है किस सेलिका तो कोलम का परियोग किया जाता है कोलम का दोस्तों भारत में खिलापत आंदोलन के बारे में क और Automobile Capital के नाम से लोक पीडिये है, तो यह हो जाएगा दोस्तो चेन्नाई लोक पीडिये है, Automobile Capital के नाम से चेन्नाई, नेक्स्ट नमक पर बेटिस एका दिकार का विरोत करने के लिए, गांधी जी ने किस वर्समें समुधर तक डांधी मार्च सुरू किया था, तो याद रख आप दोस्तों की जाती है नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे इसका दोस्तों आंसर है अब देखे इस सेट का इंपोर्टेंट पॉइंट दिवस है और विसे है अंतराष्ट खोगोल विज्ञान दिवस दोसों दो मैं को मनाया जाता है अंतराष्ट खोगोल विज्ञान दिवस दो मैं को विस प्रेश सतंता दिवस तीन मैं को मनाया जाता है अंतराष्ट ये अगनी समन दिवस चार मैं को मनाया जाता है अंतराष्ट ये मिडवाइब दिवस और विस अस्तमा दिवस पांच मैं को मनाया जाता है वेशाग दिवस विशु एथलेटिक्स दिवस साथ मही को मनाया जाता है अंतराष्टी थेलिसिमिया दिवस आठ मही को मनाया जाता है राष्टी प्रोदित्की दिवस एक्यारा मही को मनाया जाता है वीशु नर्ष दिवस बारे मही को मनाया जाता है विश्व पडिवार दिवस 15 मही को मनाया जाता है विश्व उच रक्ट चाप दिवस और विश्व दूर संचार और सुचना समाज दिवस 17 मही को दोस्तों मनाया जाता है नेक्ष दर्रे और समंदर राज है वो देखिए बोमडिल्ला दर्रा अरुनाचल परदेश में है यांगयाब दर्रा अरुनाचल परदेश में है जलेपला दर्रा दोस्तों सिक्की में है बरालाचा दर्रा हिमाचल परदेश में है बारालाचा दर्रा हिमाचल परदेश में है, पीर पंजाल दर्रा जम्मु कस्री में है, जोजिला दर्रा जम्मु कस्री में है, नीती दर्रा उत्राखन में है, नेक्स्ट, रोतांग दर्रा हिमाचल परदेश में है, माना दर्रा हिमाचल परदेश में है, बुर्जी दर्ला ज मुका स्रीर में है दोस्तों नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलबे एंटी पीसी एक फरवड़ी एक फरवड़ी दोजार एक इसको सकेंड स्रिफ्ट में जो को सनाया था वो देखिए दोस्तों लाई डिटेक्टर उपकरन को डैस्क रूप में भी जाना जाता है किसके टाइ भाल जंक रवोड़ी दो अब लाई कर आन्थी यान्तीक रांतिि माक्रोसप्ट एक्सल में वर्क्बूक डैस का एक शंग्रह होता है । किसका एक संग्रह होता है ? वर्क शिट्स somebody थे कौन थे दोस्तों तम स्लीया अस्पतलों से निकलने वाले जेविक कच्रे के निप्टान का सबस अच्छा तरीका क्या है? सबस अच्छा तरीका दोस्तों भसमी करन है, याद रखेगा भसमी करन है, नासा की अनुसार पिर्थवी की भू अस्तर, भू सता का कितना भाग वना चिद है? कितना भाग वना चि है, याद रखेगा, टेलिफॉन का अभिसकार डेस में किया गया था, टेलिफॉन का अभिसकार दोस्तों, आठाए POLndhasa प्रकास दिवस किस दिन मचा जय जय जैता है नेजीन, भारत में किस तरिक को वर्स का सबसे छोटा दिन वर्ष का छोटा दिन होता है 22 दिसंबर को दोस्तों भारत में निमलकित में से किसे अस्तानी सोसासन का जनक कहा जाता है तो यह हो जाएगा दोस्तों इंदरा अवास योजना भार सरकार दुवार किस ग्रामिन आवास योजना को पुनर सनरचित करके पर्धनमंत्री ग्राम आवास योजना का सिजन किया गया इंदरा आवास योजना रवीन आटागोर ने डैस की वजन से अपनी नाइट होड की उपाधी वापस लोटा दी है तो याद रखियेगा जलियावला बाग नरसंगार में लोटा दिया दोस्तों भारचरो आंदोलन डैस सहर से सुरू हुआता भारचरो आंदोलन तो ये सुरू हुआता बंबई से निमलकित में से कौन सी पूस्तक विशन सर्मा दुआरा लिखित है कौन सी पूस्तक पंचिनो तंतर दोस्तों विशन सर्मा दुआरा लिखित है भारती निर्वाचन आयो के अनुसार 2020 तक भारत में मतदान करने हैं तो नियुंतम आयू कितनी है तो याद रखे 18 वर्ष नियुंतम आयू है दोस्तों इर्मी से किसे Grand Old Man of India के नाम से जाना जाता है तो दादा भाई नरोजी को Grand Old Man of India के नाम से जाना जाता है पुना समझोता कब हस्थांग चरित किया गया था पुना समझोता तो ये किया गया था दोस्तों 1922 में हस्थांग चरित किया गया था पुना समझोता प्लासी के यूद के समें बंगाल का नवाब कौन था कौन था तो सिराजी दोला प्लासी के यूद के समें बंगाल का नवा तो ये हो जाएगा 1995 में की है दोस्तों एस्टेटिक सोसाइटी और बंगाल की अस्थापना किस वर्स में की गई थी? किस वर्स में की गई थी? 1784 में की गई थी अटल मीसन फोर रेजिव विनेशन एंड अर्मन ट्रांसफोर्मेशन इन में से किस समंदित है? ये किस समंदित है? दोस्तों तो याद रखेगा मुल्भूत नागरिक स्विधाएं से ये समंदित है हमारा रस्वर्मन्डल किस गलेक्सी का एक हिस्सा है? किस गलेक्सी का एक हिस्सा है? अकास गंगा का दोस्तों एक हिस्सा है निक्ष राई सीना हील कहां इस्तित है राई सीना हील्स दोस्तों या राश्पती भवन वाले अस्थान पड़ इस्तित है राई सीना हील्स निम्रखित में से किसे 24 दिसंबर 24 दिसंबर 24 को भारत के सर्वोच नागरी पुरुसकार भारत रतन से समानित करने की घोसना किया गय तो मदन मोहन मालविये, याद रहता है, मदन मोहन मालविये को 24 तिसंबर 2014 को भारत के सर्वोच नागडी पुरुसकार भारत रत्म से समयंट करने की घुशना किया गया है, क्या गया था दोस्तों, मिल चुका है, गुपत समराज के निमलखीत राजाओं में से कौन एक मूँखी खत्रा बनी हुई है देखे काजी रंगाराष्ट उद्यान से क्या हो कर गुजरनेवाले किस राष्ट यह राजमार की सिम उद्यान के वन्ने जीवों के लिए मूँखी खत्रा बनी हुए एनेस 37 सचीन तंदुलकर ने अंत्राश्ट किर्केट में अपना 117 किस टीम के खिलाब बनाया था दोस्तों इन में से सिधी करवाही दिवस की घोषना किस ने की थी सिधी करवाही दिवस की घोषना दोस्तों मुहमद अली जिन्ना ने की थी मुहमद अली जिन्ना ने अक्छांस का एक डिगरी लगभग 10 किलोमेटर के बड़ाबर है 10 किलोमेटर के बड़ाबर 111 किलोमेटर के दोस्तों बड़ा से समंदी थे, स्वेत करांती दूद उत्पादन से समंदी थे, स्वेत करांती दूद उत्पादन से समंदी थे, नेली करांती मचली उत्पादन से समंदी थे, रजत करांती अंडा उत्पादन और कुकुट उत्पादन से समंदी थे, रजत फाइबर करांती कपास से समंदी रजत फ्यावर करांथिक winning टा पाज से समन्दित यें ग्रेकरांथि उरुषरख से समन्दित हैं नेक्स्ट दिवस और विसे 16 जुन को अंतराष्ट ये परिवारिक प्रेशन दिवस, 7 अप्रिल को विश स्वास दिवस, विश साइकिल दिवस 3 जुन को मनाया जाता है, विश दुख दिवस 1 जुन को मनाया जाता है, विश खाद सुरक्षा दिवस 7 जुन को मनाया जाता है, विश रक्तदान दिवस 14 जुन को मनाया जाता है, विश सारनार्थी दिवस 20 जुन को मनाया जाता है, राष्टी संकिकी दिवस 29 जुन को मनाया जाता है, राष्ट इसंखीकी दिवस 29 जुन को मनाया जाता है, 20 अलमपिक दिवस 23 जुन को दोस्तों मनाया जाता है अभिसकार और अभिसकारक है दोस्तों, देखे हवाय जार्च का अभिसकारक है राइट ब्रोदर्स वायव दाप मापी के विष्कारक है तो याद रखेगा क्या एवगलेस्टा टोडी सेली हैं दोस्तों वायव दाप मापी के हैं एटोडी सेली याद कि एटोडी सेली ऐसे आप याद रखेगा तार के विसका रखे हैं Samuel Morse, पंडुबी के विसका रखे हैं David Bushman, दुरभाव के विसका रखे हैं Alexander Graham Bell, रेडियों के विसका रखे हैं G. Marconi, गरमफोन के विसका रखे हैं Thomas Edison, याद रखेगा Next, दिवस और विसे हैं, देखें, एक माई को विस्व स्रमिक दिवस मना जाता है, दो माई को अंतराष्ट खगोल विज्याओं दिवस मना जाता है, दो माई को अंतराष्ट खोगोल विज्याओं दिवस मना जाता है तीन माई को विशु प्रेश दिवस मना जाता है आट माई को अंतराष्ट थेलिसीमिया दिवस मना जाता है आट माई को अंतराष्ट थेलिसीमिया दिवस मना जाता है 21 माई को विशु तमबाकुनी से दिवस मना जाता है 24 माई को राष्ट मंडल दिवस मना जाता है 23 माई को विशु कछवा दिवस मना जाता है एक जुन को गलोबल डे ओप पैरेंट्स मना जाता है एक जुन को गलोबल डे ओप पैरेंट्स मना जाता है जुनको संगीत दिवस मना जाता है नेक्ष्ट संगठन और मुख्याले है देखिए Amnesty International का मुख्याले दुसों लंदन में है और APV का मुख्याले दुसों मनिला में है और ASEAN का मुख्याले दुसों जाकरता में है OAU का मुख्याले आदिस अवावा में है राष्ट मंडल का मुख्याले दुसों लंदन में है और क्या है EEC का मुख्याले दुसों जनेवा में है WCC का मुख्याले दुसों जनेवा में है UNEP का मुख्याले दुसों जनेवा में है UNEP का मुख्याले दुसों नेरोवी में है NATO का मुख्याले दुसों बुसेल्स में है और पिरकी का आर्थिक सहयों का मुख्याले आदिस अबावा में है नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पीसी दो फ़रवी 2020 को फ़र सिप्ट में जो कोशन आया था वो देखिए दोस्तों पहला कोशन भारी जल सर्द निवन में से किसे समंदित है भारी जल तो ये समंदित है नाविके सक्टी उत्पादन सयंद से अंतराष्टी आंतिच एस्टेशन के बारे में निमलखित में से कौन सा कथन सही है और पिर्थवी की निचली कक्छा में इस्तित है निमलखित में से कौन सी output device नहीं है आटपूट डिवाइस नहीं है दोस्तों यह printer आटपूट डिवाइस नहीं है याद रखेगा 3 का, sorry 3 का B-Nimer printer तो है, यह scanner दोस्तों आटपूट डिवाइस नहीं है, यह input डिवाइस है, monitor, printer और speaker यह output डिवाइस है PPM, यानि PPM का फुल्पम होता है Page, Pages per Minutes याद रखेगा, PPM GPS के संदर में निमलकित में से कौन सा कतन सही है GPS के संदर में तो याद रखेगा, परवत और Building Block GPS सिंगनल के लिए बाधा बन सकते हैं ये बिल्कुल सही है दोस्तों क्या है, परवत और Building Block GPS सिंगनल के लिए बाधा बन सकते हैं निमलकित में से किसकी कमी से वनन दता और कम जोर द्रिष्टी की समस्या उत्पन होती है तो ये हो जाएगा Vitamin A से Vitamin A अभिज्ञान प्रोदितकी में OMR का उप्योग होता है इनमें M का पुनरूप क्या होता है M का पुनरूप क्या होता है दोस्तों साथ का क्या हो जाएगा D नंबर यानि क्या होता है मार्क होता है याद रखेगा मार्क पारा का समणी नाम क्या है पारा का समणी नाम Quick Silver है सोडा वाटर में कौन सी गयस पाए जाती है सोडा वाटर में दोस्तों अनुमांसिक रूप से संसोधित GM फसल की कानूनन खेती करने की अनुमती दी गई है। तो यह हो जाएगा दोस्तों, तो BT का पास, या दोखे BT का पास की दी गई है। युएन सुरक्षा प्रिशद के 10 ओवास थाई सदसे हैं और उनका चुना महासवा द्वारक कितनी अवधी के लिए किया जाता है। कौन से प्रांत का था दोस्तों अधिकतम तो संयुगत प्रांत का अधिकतम था। भारती राष्ट कुंग्रेस का पहला अधिवेशन 885 सिम आयोजित किया गया था। और इसका आयोजन भारत के किस सहर में किया गया था। तो बंबई में दोस्तों किया गया था। बंबई म किस लेखक ने नन्य बच्चे स्वामी से जूरी अपनी कहाणियां के लिए पिष्ट भूमी की रूप में मालगुडी नामक छूटी से गों की प्रिकलपना की थी आर्के नरायन ने निमलकित में से कौन सा भारत के सभी एटियम को जोरने का काम करता है भारती राष्ट भुकतान निगम भारती राष्ट भुकतान निगम दोजर एक ज्यारे के जंगरना के अनुसार निमलकित में से कौन सा राज भारत का सबसे कम सहरी कृत राज है तो यह है दोस्तों हीमाच नेक्स्ट प्रमप्रागत किरिसी विकास योजना याने पी के भीवाय के बाड़े में निमलकित में से कौन सा कतन सही नहीं है। नेक्स्ट प्रमप्रागत किया गया था ये भी सही है। नेक्स्ट इसी का नाम था दोस्ट चाना के कोटलिये जो बोलिये। नेक्स्ट प्रतिक वर्स डेस दोड़ा वेपार करने की सुगमता समन्दी सुचकान को जाड़ी किया जाता है। तो ये हो जाएगा दोस्तों विशु बैंक समू के दोड़ा। नेक्स्ट सिंग चतुर मुख अस्तम कहां इस्तित है। ये कहां इस्तित है सारनात में इस्तित है। नेक्स्ट उलट वासी किस भक्द कभी का एक विशिष्ट योगदान है। नेक्स्ट कच के महान और रन के बारे में बिखित में से कौनसा कथन वस्तित है ये बताए। तो यह एक मिठे पणी का जिले यह एक वस्तित बांकी सब सही है। या कच्छ वास्यों द्वारा बसाया गया है ये बिल्कूल सही है, या थार रेगिस्तान में मोजुद एक लवनिय दलदले ये भी सही है, और राज हंस बड़ी संख्या में यहां आवास के लिए आते हैं बड़ी संख्या में ये भी दोस्तों सही है, भारत के इन में से किस को सुरत में अपना पहलाकार खना अस्तापित करने के अनुमति दी थी जहांगीर ने दी थी भारती सभी धान के किस अनुचेद में पंचायतों और अस्थान ये निकाय सासन से समंदित प्रावधन सामिल है प्रावधन दोस्तों सामिल है तो इसका राइट आंसर होगा अनु निदेशानु सारक्रिंप्स मीशन भारत आया था बताईये किस परधन मन्तरी की निदेशान अनुचार तो ये हो जाएगा दोस्तो विश्टन चर्चिल के अनुचार ये आया था दोस्तों 30 का भी नम मर हो जाएगा निक्ट भार्त और चीन के बीच इस्तित्त कारकोरम दर्रा नामक पहाडी दर्रा इनमें से किस के निकट ये इस्तित्त है तो याद कि कारगिल के निकट दोस्तों ये इस्तित्त है कारगिल के निकट इस्तित्त है इनमें से कौन सा गरा दच्छिनावर्त दिसामें गुमता है दच्छिना वर्त दिसाम दोस्तों सुक्र और अरुन घुमता है दो ही गरह है दोस्तों दच्छिना वर्त दिसाम घुमता है माकी सब वाम क्या दोस्तों बाकी सब जो दोस्तों इसके दच्छिना वर्त नहीं घुमता है ये वामा वर्त में ये घुमता है किस ने हासिल किया है, माइकल फ्लैप्स ने दोस्तों नि तयार है माइकल फ्लैप्स ने गठन तो 1 जनवरी 2015 को नीती आयोका गठन दोस्तों किया गया था निक्ष एन सिष्टोzd के एक्सेंज और अप इंडिया का मुख्याले कहां इस्तित है तो यह मुंबाई में इस्तित है दोस्तों मुंबाई में याद रखेगा यह इसका आंसर है और इस से related देखिए क्या क्या important point है GPS system यानि देश है बहुत ही important दोस्तों कौन सा देश का कौन सा GPS system है देखिए चीन का BDAO यानि BDS GPS system है चीन का गलेलियों दोस्तों ये रूस का गलो नास GPS system है रूस का और भारत का है दोस्तों IRNSS यानि NA NAVIC नाविक है GPS system भारत का IRNSS या फिर नाविक है important है और जपान का दोस्तों क्या QZSS ये जपान का GPS system है याद रखेगा विटामिन्स और कमी का परभा देखिए विटामिन की कमी से रक्त का थका नो जबना याद रखेगा विटाइमिन D की कमी से सुखा रोग या ओस्टियो मेलेसिस होता है विटाइमिन E की कमी से जनन चमता की कमी होता है विटाइमिन C की कमी से स्करवी रोग होता है थायमिन की कमी से बेरी-बेरी रोग होता है बिटाइन एच यानि बायोटीन की कमी से चर्म रोग बालों का ज़र्न होता है बिटाइन बित्री की कमी से पिलागरा बिमारी होता है Next, कम्पिटर सब्धा वाली पुन रूप देखिए क्या कि OCR का फुल्फम होता अप्टिकल का एक्टर रिकोगनाजेशन OCR का फुल्फम होता है दुसो उप्टिकल का एक्टर रिकोगनाजेशन OOP का होता pulling object oriented programming OSI का łपन सिस्ट्म इंटर कोनेक्शन OSI का उपन सिस्ट्म इंटर कोनेक्शन OSS का होता पुल्फम होता पुल्फम होता ओपें सोर्स सोप्ट्ट्बिय मेन का फूर्पम होता है मेट्रोपोलिटन एरिया नेटवर्क मेट्रोपोलिटन एरिया नेटवर्क MICR का होता है मैगनेटिक इंक कायक्टर रिकोगनाज़सन MICR का फूर्पम होता है मैगनेटिक इंक कायक्टर रिकोगनाज़सन MIPS का होता है million instruction per second समानी नाम और राशानिक सुत्र के बाड़े में Butter of tin Butter of tin किसे कहाता है तो याद रखेगा Tink chloride यानि SNCl2 into 5H2 को Pearl S K2CO3 को Potassium carbonate को कहाता है Pearl S दोस्तों और Tear gas या अस्रू gas CCl3 NO2 को CCl3 NO2 को Tear gas या फिर अस्रू gas कहा जाता है 14 का दोस्तों Potassium N2 KNO3 Potassium N2 KNO3 Sinogen C2N2 C2N2 कहा जाता है Zeno Gink oxide को Zeno Gink oxide कहा जाता है निला कसिस Copper Sulfate यानि COSO4 into 5H2 को निला कसिस कहा जाता है केले माइन Gink carbonate यानि ZnCO3 को केले माइन कहा जाता है और उसके बाए copper glass दोस्तों Cu2S को यानि copper sulfide को copper glass कहा जाता है Fulz gold को Fe S2 को Fe S2 को दोस्तों Fulz gold कहा जाता है याद रखेगा निक्स बाग अभ्यारन और राजी है काजी रंगा बाग अभ्यारन कहा है दोस्तों असम में काजी रंगा बाग अभ्यारन कहा है आसम में बुकसा बाग अभ्यारन कहा है पसी मंगाल में मुकुंद्रा हिल्स है राजस्थान में मुकुंद्रा हिल्स कहा है दोस्तों राजस्थान में सत कोसिया बाग अभ्यारने उडिसा में, मेल घाट बाग अभ्यारने महराष्ट में, कावल बाग अभ्यारने तेलंगना में, ना मेरी बाग अभ्यारने असमें, पक्की बाग अभ्यारने अरुना चल पर देश में, संझे धूपरी राश्ट उद्ध्याने मद परदेश में सविधान सवा में राजयों की पर्तिनी दी के बारें में हम लोग पढंगे कौन से राज़ से कौन से पर्तिनी कितना पर्तिनी दी से स्हिंक्त प्रांट नहीं ते 255 प्रतियनी थे मदराज से 21 प्रतियनी थे पसीमंगाल नहीं ह softer है पूरवी पंजाब से 12 प्रतियनी थे भी हार से 239 परतियनी थे यादर क्या ब्हार से कितने परती निदी 36 मध्य प्रांत एवं बरार से दोस्तों 17 परती निदी थे मध्य प्रांत एवं बरार से 17 परती निदी थे आसम से दोस्तों 8 परती निदी थे याद रखेगा उडिसा से दोस्तों 9 परती निदी थे अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पेसी दो फरवड़ी 2021 को सकेंड स्रिप्ट में जो कोशन पूछा गया था वो देखिए काजीरंगा राष्ट उद्यान किसके लिए परसीद है अब जर्श्ट हम लोग इसके बारे में पढ़े हैं बताइए क्या होगा दोस्तों काजीरंगा राष्ट उद्यान जो है ये दोस्तों एक सिंग वाले गेंडा के लिए परसीद है एक सिंग वाले गेंडा नेक्ष्ट आ उत्पन होती है। नीचे बट जाना क्या कलाता है अब साधन कलाता है दोस्तों याद रखेगा अब साधन कलाता है निमलकित में से कौन सी विशु के सबसे लंबे वरिक्षों की पर जाती है सबसे लंबे वरिक्षों की पर जाती कौन सी है दोस्तों तो याद रखेगा रेड वूड है रेड व Executive Support System होता है, Entomophilia प्रागन इन में से किस की मदब से होती है, किस की मदब से होती है, प्रकृती में पाए जाने वाले धातु योगी को क्या कहा जाता है, धाती योगी को दोस्तों खनीज कहा जाता है, याद रखेगा, खनीज कहा जाता है, जहलम का यूद किस ने जिता था, जहलम का यूद, तो ये दोसो सिकंदर ने जिता था, परधनमंति मुद्रा योजना की किसोर स्रेनी के समद में इन में से कौनसा कथन सत्य है, तो छोटे करवारियों को 50,000 से लेकर 5,000,00 तक रिन परधन होता है, किसमें दिया गिया है दोस्तों सारभूमिक वयस्ग मतदिकार का प्रावधान तो ये दिया गिया थी। में भारती वाई सेना का किया स्थापना कब हुई थी भारती वाई सेना किया स्थापना आट अक्टुबर 1932 को हुई थी निक्स्ट डेस भारत का एक मात राज्य जहां संगाई हिरन पाए जाते हैं संगाई हीरन पाए जाते हैं दोस्तों मनीपूर में संगाई हीरन पाए जाते हैं भारत के परधन मंत्री द्वारा राश्ट कोसल विकास मिशन का सुभारम कब किया गया था तो याद रखेगा 2015 में किया गया था जनरल ऑफ एंप्लाइमेंट और इंटरेस्ट एंड मनी नमक पुस्ता के लिखा कोन है तो याद रखेगा जॉन मेनाड किन से बावर ने इबराहिम लोदी को किस लडाई में हराया था किस लडाई में हराया था पानी पत की लडाई में इबराहिम लोदी को हराया था नेक्से जनवरी 2020 तक प्रात जनकारी के अनुसार इन में से कौन सी महारतन कंपनी नहीं है जनवरी 2020 तक बतानी है तो यह हो जागा दोस्तों हिंदुस्तान न्यूज प्रिंट लिमिटेर यानि एट्ट एनल नहीं है बाकी सब्सक्राइब लिमिटेड है बारत है भी इलेक्टिकल्स लिमिटेड यानि भेल भी है दोस्तों निम्रखित में से किसे नोविल पुरुषकार से समनेत किया गया है संती के लिए नोविल पुरुसकार डेनिस, डेनिस मुकवेज और नाधिया मुराद को डेनिस मुकवेज और नाधिया मुराद को 2008 में संती का नोविल पुरुसकार मिला है 1991 में सरकार ने किसकी अधिक्स्ता में कर सुधार समीति का गठन किया है कर सुधार समीति का राजा जयत चले या राजा जयत चले या निमलखित में से कौन लोग सभा के पुर्ण प्रादिकार का परतिनिधित्व करता है कौन करता है दोस्तों तो ये इस्पीकर करता है याद रखे गया क्या दोस्तों इस्पीकर करता है निमलखित में से किस वर्स म महरानी विक्टोरिया की उद्गोसना में यहां एलान किया गया था कि इसके बाद से भारत बेटिस राजद्वारा और उसके नाम पर एक राज सचिव के माध्यम से सासित होगा तो यह दोस्तों याद रखेगा अठारा सो अंठावन 1858 सिपाई विद्रो या बेटिस सासन के विरुद आजादी की पहली लडाय किस वर्स में हुई थी कुल लोग से मैं कार्यपालिका से प्रिथक करने हें तो कदम उठाएगा कदम उठाएगा जोस्तों इसका राइट अनुछिख 10 566 हवा महाराजा सवाई परताफस ने कर वाया था और पे सेष टू installed in अबकू उपनयास के लेखक कोझ है तो याद रह्खेंग म स्थी नेक्स्ट भारचरो आंदोलन किस वर्स सुरू हुआ था भारचरो आंदोलन 1942 से सीवें सुरू हुआ था OECD Organization for Economic Cooperation and Development का मुख्याले कहां इस्तित है यह कहां इस्तित दोस्तों पैरिस में इस्तित है अमीर खुसरो का जन्म उतर पर्देश के डैसन हुआ था उतर पर्देश के दोस्तों पट्याली में हुआ था अमीर खुसरो का जन्म नेक्स्ट है और यह दोस्तों इसका आंसर है और इस सेट से Important Point देखिए Computer सवदावली है EDP का फुल्पोम होता Electronic Data Processing EDP का फुल्पोम होता Electronic Data Processing और यादखे ERNET का फुल्पोम होता Education and Research Network ERNET का फुल्पोम होता Education and Research Network और EEPROM का फुल्पोम होता Erisible Programmable Read Only Memory और WORM का फुल्पोम होता Write Once Read Many WEP का फुल्पोम होता Wired Equivalent Provice यादखे Wired Equivalent का Privacy इसका फुल्पोम होता है When का फुल्पोम होता है Value Added Network Next Entomo Philly Pragan Kit की मदश से होता है Entomo Philly Pragan Kit की मदश से होता है अब देखिए एक साइड है साधन दूसरे साइड है प्रागन का प्रकार Kit यादखे Kit का प्रागन का प्रकार है Kit Pragan पक्ची पक्ची प्रागन जानवर जन्तु प्रागन जल जल प्रागन कुछ नहीं दोस्तों इजी है वायू वायू प्रागन सिंपल सी दोस्तों देखिए इंगलिस ने पुछा जा जा तो वो चेंज होता है Kit Insects Entomophilly पक्ची क्या अरिंतो फिली जानवर जियोफिली जल हाइडोफिली वायू याद की ऐनिमोफिली वायू यह प्रागन का प्रकार है एक साट संगठन स्थापना वर्स और मुख्याले है दोस्तों असम राइफल्स का अस्थापना 2835 स्वीम हुआता सिलोंग में इसका मुख्याले है ने जिली में इसका मुख्याले है नी दिली में इसका मुख्याले है और I.T.P. का 1962 में अस्थापना रहा था नए दिली में इसका मुख्याले है ITBP का 1962 में अस्थापन हुआ था नई दिली में इसका मुख्याले है BSF का 1965 में अस्थापन हुआ था नई दिली में इसका मुख्याले है BSF का और NSG का 1986 में अस्थापन हुआ था नई दिली में इसका मुख्याले है तोरित कारेबल यानि आरपी एप का उनी सुभरानवे में स्थापनाववाता नई दिल्ली में इसका मुख्याले है निक्ष समीती और विसे है वो देखिए स्वामिनाथन समीती जनसक्या निती से समदीत है और रेखी समीती पर्तेचकर से समदीत है रेखी समीती पर्चेचकर से समनी थे, गोसामी समीती ओद्योगीक रुगंता से समनी थे, नर्सिमन समीती वित्य सुधार बैंकिंग छेट से समनी थे, बी-एस व्यास समीती क्रिसी एवं ग्रामिन साख विस्तार से समनी थे, पारिक समीती पेट्रोलियम उत्पादों की मुल ये परनाली से समनित है, खुसरो समिती क्रिसी साख से समनित है, सचर समिती मुसल्मानों की समाजिक आर्थिक और सेक्षिनिक इस्तिति पर अध्यन से समनित है, और एस एस तारपोरा समिती रूपिय की पुझी खाते पर प्रिवर्तन ये से समनित है, रंगराजन समिती भुकतान संतुलन से समनित है, निश्च सूची जलपरपात और देश है, तुगेला जलपरपात दचिन अफिरका में है, और योसे माइट जलपरपात केली फोर्निया में है योसे माय जलपरपाथ केली फॉर्निया में माडल सूपौसेन जलपरपाथ नार्वे में है माडल सूपाथ शुस इदी epo steril में है। dlatego में एस्ट्रेलिया में मैं रिज़य जलपरपाथ शुद चुरू जलेड़ियमें में है। निर्मान कारी और निर्मान करता देखे, फता सागर का निर्मान करता है दोस्तों महराना फता सिंग, महराना फता सिंग ने फता सागर का निर्मान किया था, जे संबत का दोस्तों महराना जे सिंग ने निर्मान किया था, डिग महल का राजा बदन सिंग ने निर्मान किया था सुख निवास का राजा बिशन सिंग्ने निर्मान किया था और उम्भेद भवन का महराजा उब्यद सिंग्ने निर्मान किया था सती बुर्ज का राजा भगवान दासने निर्मान किया था और नागरगड फोट का सवाई जे सिंग्ने निर्मान किया था नागरगड फोट का सवाई जे सिंग ने निर्मान किया था जगमोहन महल का राजकुमार बजरकुमार ने निर्मान किया था पुराना की लाका सेरसा ने निर्मान किया था मेरगड दुर का राव जोधाजी ने निर्मान किया था नेक्स्ट संगठन और मुख्याले है दोस्तों, गेट का मुख्याले जनेवा में है, एमनेस्टी इंटरनेसल का मुख्याले दोस्तों, लंदन में है, नाटो का मुख्याले बुरुसेल्स में है, यूरोपीय उर्जा आयो का मुख्याले जनेवा में है, यूनिसेव का मुख् इंडिया विंस प्रीडम के लेखक मुलाना अबूल कलम आजाद है नभजीवन का महत्मा गांदी है नभजीवन का दोस्तों महत्मा गांदी है दरनेशन का एसेन बनरजी है बाम का दरशन भगवती चरन बोहरा है भवानी मंदिर का बडिंद्र कुमार घोस है Next while socialism का जे प्रकास नराइन है Next सत्याद परकास का स्वामी दयानन सोसुत्ती है सत्यात प्रकास का दोसों स्वमी दयानन ससुती है रेलवे एंटी पिसी तीन फरवरी दो हाड़ी कि इसको फसिपन जो कोशन आया था वो देखिए दोस्तों कोशिका का वह बायतम आवरन वह बायतम आवरन मतलब कौशिका के अवयवों को उसके बायवत आवरन से अलग करता है वह कौशा है दोस्तों तो याद रखेगा इसका राइट आंसर हो जाएगा वह प्लाजमा जिल्ली होता है प्लाजमा जिल्ली होता है दोस्तों प्लाजमा जिल्ली उस वेग्यानी का नाम बता ये जिसने इस सिध्धान का पर्तिपादन किया था कि इलेक्टरन एक धनावेशित गोले में धसे वे होते हैं धसे वे होते हैं जेजे थॉमसन ने किया था नास कौम का पुनरूप क्या होता है दोस्तों तो या नेसल एसोसेशन ओप सौटरवियर एंड सर्विसेश कमपणी नेसल एसोसेशन ओप सौटरवियर एंड सर्विसेश कमपणी निमलखित में से कौन सा दुरगटना वस या इराद तन रूप से डेटा के अनाधिकरित वेक क्ट्रथन के लिए दुनिया का फाला मरेटिया वैक्षिद किया तो विख्षित किया तो किस ने वैग्षिद किया दोस्तों एस्मित क्लśl 그대로 202 दोस्तों औक्सीजन का कियाikat याद रखेगा ऑक्षिजन का किया जाता है डैस वेज्ञानिक और गनितिय उपियों के लिए एक उच अस्त्रिय प्रोगांबिक भासा है तो यह है दोस्तों फोट्रों याद के फोट्रों निम्लकित में से कौन सा तत्व एक बहुमुखी तत्व है जो सभी सजीवों और हमा जाता है जो है ट्रोजन के फेस्चाका्यट भाड़ी समस्तानिक होता है नेक्स्ट समानी अध्यान देखाभ ओप्रेशन विजए निम्लकित में से किसी यूद से समन दित है उप्रेशन मुझे तो यह समन दित है दोस्तों याद रखेगा कारगेल यूद 2019 में से समन दिता उस राज का नाम बताई है जहां सियांग नदी पर भारत के सब से लंबे सिंगल लेंड इस्टिल केवल सस्पेंसर पूल का उधगाटन किया गया था। तो किस ने रचा है याद रख़ेगा मेड़ी कौम ने रचा है नेक्स्ट समाचर पत्र बंगाल गजट 1780 भारत का पहला समाचर पत्र के संस्टापक कौन थे तो कौन थे याद कि J.A. ही की थे जेम्स A. ही की थे निम्लकित मेंसे पस्यमी तट में इसनते चेत का नाम बताईए कौन सा चेतर है दोस्तों तो ते याद रखेगा मलावार चेतर निम्लकित मेंसे कौन सा समुद्धतर blue flag certification प्राप्त करने वाला Asia का पहला समुद्टर बन गिया है यह चंदरभागा समुद्टर बन गिया है भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा क्या कह लाती है रे走吧 area trade clip रेखा नेमर्खित में से कौन साकी प्रम्पारिक रंगमंछ जहां आठ दिनों में आठ नाटक पर्दिसित किया जाते हैं, आठ दिनों में आठ नाटक, तो यह हो जागा किशना अट्रम, किशना अट्रम, निम्लखित में से किस अनुचित में समानता की आवधारना को पड़िभासित किया गया है, पड़िभासित किया गया है दोस्त, अ वादी ग्रेफाइट भंडार है कौन से राज में हैं दोस्तों तो यह अरुनाचल्क परदेश में सबसे जयादा ग्रेफाईट भंडार हैiernाचल Graduate मैं तो इसका प्रदन हेतू, बिर्टिस लोग अधिकारियों को प्रभावीत करने के लिए लंदन में इस्ट इंडिया एसोसियेशन के गठन किस ने किया था, किस ने किया था, दोसरो दादा भाय नरोजी ने किया था, संग और केंद सरकार के खातों के समध में सेवेधानिक सक्तियों और क पर्तवियों का पर्योग नेमलेकित में से किस के द्वारा किया जाता है, किस के द्वारा किया जाता है, तो भारत के नियंत्र के वा महाले का प्रिक्षक के द्वारा किया जाता है, काली दाज द्वारा लिखे गए नाटक अविज्ञान साकुंतला में साकुंतला का पूत्र क परंगाबाद में निमलकीद में सिक्की से भारत के सोतनता आंदुलन के दोरान चरम पंति नेता के रूप में जाना जाता है तो बाल गंगा धरतिलक को जाना जाता था याद रखेगा इसका यह आंसर है और इस सेट में क्या क्या इंपोर्टेंट पॉइंट है वो देखिए मारम रियक्टर की संखियां 33 है और साउथ कोरिया को दोस्तों 24 रियक्टर की संखियां साउथ कोरिया भारत के पास 22 रियक्टर है कनाडा के पास 59 रियक्टर है यूक्य के पास 15 रियक्टर है यूक्रियन के पास 215 रियक्टर है सुरियन के पास 6 रियक्टर है इंपोर्टेंट तत्व नहीं है, कौनसा एक तत्व नहीं है, सिलिका दोस्तों एक तत्व नहीं है, सिलिका का राशानिक सुत SiO2 होता है दोस्तों, ग्रेफाइट जर्मेनियम और सिलिकोन एक तत्व है, RDX क्या है, RDX एक विस्फोटक है दोस्तों RDX, एक विस्फोटक है, नेक्ट भारत की पह परतिकिया एक तीरी के रूप में डेक्स्टॉप पर मोजूद होते हैं तो यह हो जाएगा दोस्तों करसर क्या हो जाएगा करसर मोजूद होते हैं अकास का निला रंग निमलखित में से किस के कारण होता है अकास का निला रंग यह प्रकास के पर किर्णन के कारण होता है निम अनुसंदान संस्थान कहां ये इस्तित है कहां इस्तित है दोस्तों ये देहरा दोन में भारती वन अनुसंदान संस्थान कम्पूटर मोनिटर को डैस के नाम से भी जाना जाता है किसके नाम से दोस्तों जाना जाता है तो ये वीडियो के नाम से जाना जाता है यदि कोई वि करके दर्पन का उप्योग किया जाता है तो याद रखेगा अब्तल दर्पन का उप्योग किया जाता है अब्तल दर्पन का नेक्स्ट गंगा एक्षन प्लान का मोखी उदेश क्या है तो गंगा नदी में परदुसन में कमी वह बल जो पिर्थवी के अपने धुरी पर घुर्णन करने के कारण उत्पन होता है और हवा की दिशा को प्रभावित करता है उसे क्या कहा जाता है दोस्तों तो याद रखेगा उसे कोडियो लॉसिस ब कहा जाता है नेक्स्ट अक्टवर 2020 तक प्राप्त जनकारी के अनुसार इन में से कौन सबसे कम आयू के नोवेल प्रुसकार विजिता है सबसे कम आयू के तो कौन है दोस्तों मलाला यूसुप जाई है याद रखेगा ये कितने के हैं दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 17 वर्स की नेक्स्ट पिर्फवी का बाहतम हिस्सा कौन सा है पिर्फवी का बाहतम हिस्सा क्रस्ट होता है याद रखेगा दोस्तों 1922 में गांदी जी द्वारा ओसायोग अंदरन को वापस लेने का मुकी कारण क्या था मुकी कारण दोस्तों क्या था तो याद रखेगा भीर ने उतर पर देश के चोड़ी चोड़ा में एक पुलिस एस्टेशन में आग लगा दी थी छेदपल की दिश्टी से विश्व का च्छटा सबसे बड़ा देश कौन सा है च्छटा सबसे बड़ा देश दोस्तों यह आस्ट्रेलिया है याद रखेगा अस्ट्रेलिया इन में से कौन सी फेम दो इंडिया इसकीम की मुकी विसेस्ता नहीं है कौन दोस्तों नहीं है तो इसका लक्ष केवल नेजी परिवान यह नहीं है बागी सब है कूल खर्च कूलखज़ 20,000 क्रोर होगा यह बिल्कुल सभी है और इसके तत एक मिलियन इलेक्ट्रिक दूपया वहनों यानी 5 लाख इलेक्ट्रिक दूपयों वहनों यारखेगा कितनी है दोस्तों 55,004 पया वहनों और 7,000 इलेक्ट्रिक बश्टों क को सयोग परदान किये जाने की योजना है ये सभी सही है दोस्तों इसके ताथ इलेक्ट्रिक एवं हाइबरेड वानों को तेजी से अपनाये जाने के लिए प्रतोसाहित किया जाना है निक्ष नीचे दिये गए विकल्पों में से नबाड का सही पुन रूप क्या है नबाड क है नेपाल से जुरी हुई है नेपाल से जुरी हुई है दोस्तों पाँच् यादर के पाँच् कऌन को रखेगा उत्राखन उतर पर्दीश भिहार पशी मंगाल और सिक्क्रिक्ष नेश्ट् दोस्तो करनाटक राज मी स॥ीथ है। इन में से किसे भारत के लोपुरूस के नाम से जाना जाता था। लोपुरूस के नाम से सरदार बलाभाई पाथिल को जाना जाता था। Next early history of India नामग पुस्ता के लेखक कों है। नामकुस्ताप के लेखक दोस्तों, विंसेट और्थर इस्मित, किस उवर्स में भारत के गवनार जेनरल को वायसराय की उपाधी दी गई थी, तो याद रखेगा 1905 इसवी में, सोड़ी, 1905 केसे होगा, 1859 इसवी होगा दोस्तों, 1859 इसवी, नेक्स्ट, भारत सरकार डैस को लोक सेवकों के लिए, लोक सेवा दिवस के रूप में मनाती है, ताकि वे स्वेंग को पुना नाडिके हितों के लिए समरपित कर सके, और साजनी के सेवा एवम काड़े की उतकिष्टा के परती अपनी परतिवाधता को नवनी कृत कर सके, तो दोस्तों भारा सदस्य नहीं है संगाई कारोप्रेशन ओर्गनाईजेशन का है संयोकतर राष्ट का भी है जी 20 का भी है इन में से किस अफसर पर चंद्रगरन होता है किस अफसर पर दोस्तों चंद्रगरन होता है याद रखेगा पूर्निमा के दिन चंद्रगरन होता है तो स्री अर्विन्दो घोस दोस्तों सामिल था नेक्स्ट अनुचिद अठातर के अंदरगात मंत्री प्रिशत के सभी निर्नियों के बारे में इन में से कौन राश्पती को सुचित करेगा परधर मंत्री दोस्तों सुचित करेगा भारत की केंदे सरकार दोड़ा भारती लोग सभा के परतम आम चणा 10 में आयोजित हुए थे 1951 से 1952 में दोस्तों आयोजित हुए थे अजमेर इन मेंसे किस सुपी संत से समusta थे अजमेर? अजमेर घुये जा मयोधिन चिस्टी से समने थे अजमेर बहार सरकार के किस मंत्राली ने वस्तु एवं सिवाकर अधिनियम 2017 प्रकासित किया किस मंत्राली ने दोस्तो किया विधी एवं निया मंत्राली ने किया विधी एवं निया मंत्राली यानी option number D और इसका आंसर है दोस्तों और इस सेट में क्या-क्या important point है जिससे हम लोग आगे पढ़ेंगे वो देखिए सस्तान और अस्तान है भारती प्रानी विध्यान सर्वेक्षन केंदर कोलकाता में है भारती वन प्रमंदन सस्तान भपाल में है भारती वन प्रमंदन सस्तान दोस्तों भपाल में है इंडियन फोरेस्ट कोलेज कहा है देहरादून में इंडियन फोरेस्ट कोलेज दोस्तों देहरादून में है इंडियन फोरेस्ट रेजर कोलेज देहरादून में है अब देखे दोस्तो इंपोर्टेंट इसे याद रखेगा ये उतरी दुर्वे दोस्तो पिर्थवी का ये दच्छी दुर्वे है पिर्थवी का थीक है और ये दोस्तो मिडिल पॉइंट है ठीक है यह मिडिल पॉइंट है यानि विश्वतिय रेखा जिसको हम लोग भूमद रेखा करते हैं या फिर equator line करते हैं ये बीज में है और याद रखेगा भूमद रेखा से उपर भूमद रेखा से उपड़ी जो भी है दोस्तो ये सब य या इसे उतरी गुलार्द करते हैं भूमद रेखा से नीचे जो भी है दोस्तों इसे दच्छनी दूरूब suited for Mono कहा जाता है आप यह आद रख्ध दोस्तों बहुत यह आपको याद रखनी है दोस्तों नेक्स्ट है सूची वन और सूची दो के देखे क्या है बंगलादेश से कौन-कौन राजिस शर्ता है दोसों पाकिस्तान से गुजरात, राजस्तान, पंजाब, जम्मु कस्मिर और लद्दाग सरता है चीन से हिमाचल परदेश, उत्राखन, सिक्किम, अरुनाचल परदेश और लद्दाग सरता है म्यानमार से अरुनाचल परदेश, नागलेंड, मिजुरम और मनिपूर सरता है अफगानिस्तान से लद्दाग पियोके सटता है अफगानिस्तान से लद्दाग पियोके दोस्तों सटता है नेक्स्ट है अब दिखे दिवस और विसे हैं अंतराष्ट सिक्षा दिवस 24 जन्वरी को मनाया जाता है राष्ट मदाता दिवस 25 जन्वरी को मनाया जाता है एवं उत्पाद दिवस 26 जन्वरी को मनाया जाता है वीशो रचनात्मक्ता और नवाचार दिवस 21 अपरिल को मनाया जाता है एविशो रचनात्मक्ता और नवाचार दिवस 21 अपरिल को मनाया जाता है अंतराश्ट निर्ति दिवस 29 अपरिल को मनाया जाता है आतंगवाद विरोधी दिवस और वीशो संस्कِّति क्विविदता दिवस 21 म CARE को मनाया जाता है नेक्स्ट अंतराष्ट जै विवता दिवस 22 मही को मनाया जाता है विसु खाद दिवस 16 अक्टवर को मनाया जाता है राष्ट एकता दिवस 21 अक्टवर को मनाया जाता है विसु साकाहारी दिवस 1 नमबर को मनाया जाता है वीशु साकाहारी दिवस एक नमबर को मनाया जाता है नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे रेलवे एंटी पिसी चार फरवरी 2021 को सके फर्स सिप्ट में जो कोसन आया था वो देखिए दोस्तों पहला कोसन है MPG, MPG का पुनरूप क्या है MPG का पुनरूप क्या होता है दोस्तों तो याद रखिएगा इसका राइट अंसर हो जाएगा मुविंग पिक्चर एकसपर्टस ग्रूप मुविंग पिक्चर एकसपर्टस ग्रूप होता है एकसल 2010 की एक सीट में कितने कोलम होते हैं जिसका लक्ष एक साथ एक स्रे अप्टिकल और यूवी स्पेक्ट्रल बेंड में खगोलिये सुरोतों का अधिन करना है तो ये हो जाएगा दोस्तों याद रखेगा एस्ट्रोसेट नेक्स्ट जीव जो अधिक दूर के समन्दी है और उनके डियेने में अधिक अंतर होंगे इस विचार के अधार पर निर्मित द्रिश्ट कोन को क्या कहा जाता है क्या कहा जाता दोस्तों तो आन्वी के जाती वृत कहा जाता है इन में से कौन सी computer system की memory की सबसे बड़ी इकाई है सबसे बड़ी इकाई दोस्तों योटा बाइट है योटा बाइट भारत दुआरब पर छेपित विश्व के सबसे चोटे आंत्रिशियान का क्या नाम है तो इसका राइट अंसर होगा दोस्तों क्या सप्राइट्स क्या सप्राइट्स नाम है बहुत यह अच्छा नाम है दोस्तों सप्राइट्स वनसागती नियम की खोज किस ने किया था तो ग्रेगर जोन मेंडल ने किया था याद रखेगा दोस्तों क्या सवाई वल अब दा फिटेस्ट वाक्यांस किसने गड़ा है ये किसने गड़ा है तो हरबर्ट एस्पेंसर ने गड़ा है सेयोजी इलेक्ट्रोन दोस्तों परमनों की सबसे बाहिक अक्छा में मोजुद होते हैं सेयोजी इलेक्ट्रोन वाई कोस का क्या कारी होता है वाई कोस का दोस्तों गैसों के आधन परदान वाले अस्तान पर एक सता परदान करना वाई कोस का ये कारी होता है नेक्स्ट है, 30 नमवर 2020 तक प्राद जनकारी का अनुसर अंतराष्टी मुद्रा कोस आईयमेप के सदसे देशों की संखियां कितनी है, तो कितनी है, 190 है दोस्तों, 190, भारत की पर्थम 25 योजना का मुख्य केंदर बिंदू क्या था, मुख्य केंदर बिंदू क्या था, तो किर इरान का प्राची नम, इरान का प्राची नम दोस्तों फारस है, याद रखेगा फारस, नेक्स्ट, इस्ट इंडिया कंपणी ने भारत के किस सहर में अपना पहला विया पारी केंदर अस्थापित किया, तो यह हो जागा दोस्तों, सुरत में अपना विया पारी केंदर अस म cohort से कौई सा देश से अधिक टाइम जो उनका पलं करता है एक से अधिक टाइम जो उनका पलं इसे करता है Minsk USA करता है अजनता गुपाये की चित्रकाडी क्या दरसाती है क्या ज्रतां धरसाती है दूसरों जातक कथा है भारती istate bank SVI के अस्थापन वर्सट C trillion हुई 806 में भारतिय एस्टेट बैंक, इंपोर्टेंट इसको अच्छी तरस देखिए, भारतिय एस्टेट बैंक के SVI के अस्थापना 806 हुई थी दोस्तों, 806 स्विम इसके अस्थापना हुई थी, जबकि SVI का राष्ट करन 1 जुलाई 1955 इस्विम हुई थी दोस्तों, ठीक है, एक 1905 में राष्ट करन हुआ था, G7 क्या है, ये G7 क्या है, आई-ए में दोस्तों की गई थी, तो इसका राइट अंसर होगा, मुंबई में की गई थी, निक्ष राज सभा सदस्यों का चुनव, 10 की अबदी के लिए किया जाता है, तो याद रखेगा, तो 6 वर्स की अबदी के लिए किया जाता है, बेटिश इस्ट इंडिया कंपणी का अगठन किस वर्स में किया गया था, किस वर्स में किया गया था, 1750 इसी में किया गया था भारत का अधिकांस विदेशी वेपर कैसे होता है दोस्तों समुदरी और हवाई मारगों के माध्यम से स्ट्रेचियो अफ यूनिटी जिसका ओधगाटन पर्धन मंत्री स्री नरेन मोधी जी दुवारा 31 सक्टवर 2018 को किया गया था को किसने डिजाइन किया था किसने डिजाइन किया था दोस्तों राम देखिये राम वंजी सुतार ने दोस्तों इसका किया था डिजाइन डी नमर हो जाएगा राम जी सुतार ने ऐसे याद रखिएगा निमलकित में से किसने खिलापत आंदलोन का नेतर किया था कंग्रेस पाटी ने 26 जनवे 1930 को डैस के तورपर मनाया था भारत का पुर्वी तठ एक डैस है पुर्वी तठ एक क्या है दोस्तों ती याद रखेगा यह बहुत यह इंपोर्टेंट है दोस्तों यह निम्ण अवसादी तठ है निम्ण अवसादी तठ है पुर्वी तठ next खराई उट भोजन के लिए मुक्यतर डैस्प आसित रहने के लिए जाने जाते हैं तो ये हो जाएगा समुदरी खरपतवारों पर आसित होने के लिए जाने जाते हैं उजबेकिस्तान का कौन सा यातरी एक ग्यार्मी सतावदी में भारत आया था एक ग्यार्मी सतावदी में भारत आया था या दोखे आल बरोनी दोस्तों उस परसित भारती लेखा का नाम बतलाई ये जिसे अंटेचेबल और कुली जैसे उपनियास लिखे हैं अंटेचेबल जैसे कुली मुल्क राच आनन ने लिखे हैं सेनी चाबनी सहर है दोस्तों जाल अंधर है नेमन में से कौन सा ग्लोबल कॉमंस का एक भाग है अंटार्क्टिका मुरकों और इस्पेन को विभाजित करने वाला जल्रवुमद्य का नाम क्या है जल्रवुमद्य का नाम दोस्तों जिवराल्टल जल्रवुमद्य है 2016 में भारत में कहाँ पर दुरलव डाइनोसोर क्या एक तियोसोर का सरवाधिक पुर्णी जिवासन पाया गया था तो ये होगा दोस्तों गुजरात में पाया गया था और इसका दोस्तों ये आंसर है इस सेट का क्या का इंपोर्टन पॉइंट है वो देखिए दोस्तों कंप्यूटर सब्दा बली है MSDN का फूलपम होता है Microsoft Developer Network MSDN का फूलपम होता है Microsoft Developer Network MAN का फूलपम होता है Metropolitan Area Network MAN का फूलपम होता है Metropolitan Area Network MBPS का फूलपम होता है Megabits per second MBPS का फुर्णपों होता Megabits per second. MICR का पुर्णपों होता Magnetic Inc Character Recognization. MIDI का होता Musical Instrument Digital Interface. MOPES का फुर्णपों होता Million Operations Per second. नेक्स्ट देश का प्रवारा नाम और नया नाम देखि भार का प्रवारा नाम क्या था आडिया वर्थ भार का प्रवारा नाम आडिया वर्थ था म्यानमार का प्रवारा नाम दोस्तो बडमा था अंगोरा का प्रवारा नाम अंकारा था अंगोरा का प्रवाण नाम दोस्तो अंकारा था, इरान का प्रवाण नाम मेसोपटामिया था, जपान का प्रवाण नाम निप्पन था, तैवान का प्रवाण नाम फार्मोस था, प्रांस का प्रवाण नाम दोस्तो फार्मोस था, फ्रांस का प्रवाण नाम दोस्तो गोल था सिलोन का पुरानिक नाम क्या था स्रिलंका स्रिलंका का पुरानिक नाम क्या था स्रिलंका का पुरानिक नाम सिलोन था घाना का पुरानिक नाम दोस्तों गोल्ड कोश था कांगो का प्रवाण नाम जैरे था चेक गनराज का दोस्तों क्या बोहे मिया था तंजानिया का प्रवाण नाम जांजीवार था और थाइलेंड का प्रवाण नाम दोस्तों सियाम था निदरलेंड का प्रवाण नाम हॉलेंड था नेक्स्ट दिवस और विसे हैं सितंबर अंतराष्टी समान वेतन दिवस अठाड़ सितंबर केंदरी ओद्योगिक स्रक्चा बलकिया स्थापना दिवस दस मार्च राष्टी मतस्य किसान दिवस दस जुलाई विश युवा कोसल दिवस पंदर जुलाई अंतराष्टी निया दिवस सत्र जुलाई को मनाय जाता है राष्ट परशारन दिवस 23 जुलाई अंतराष्ट विद्वा दिवस 23 जुन सेयुत राष्ट लोकसेवा दिवस 23 जुन को मनाय जाता है वीशु संग्राले दिवस 28 माई को मनाय जाता है नेक्ष लेखा और किताब है दोस्तों वो देख लीजिए सेक्स का है मेर्णा, सेक्स पुष्तक के लेखा है मेर्णा, मिसन टु इंडिया पुष्तक के लेखा है सेस्टेनलेक कल पागे, Mission to India के लिखा के एं स्टेलेक कल पागे गांधी और स्टालीन के लिखा के लुईस फीसर हाप गल्फेंड के लिखा के चेतन भगात A New World के लिखा के अमी चोधरी Bruce with Life के लिखा के 237 गुजराल Suitable Boy के लिखा के विक्रम सेट Mother Tracer के लिखा के नवीन चावला Mother Tracer के लिखा के नवीन चावला Netaji and Gandhi के लिखा के ससी अहुलवालिया ओपेन के लिखा के लिखा के दोस्तों आंद्रे अगासी Next सूची और अस्थान है दोस्तों National Defense Academy कहा है खड़क वासला Army Center कहा है आहमद नगर Army Center कहा है दोस्तों आहमद नगर Artillery School कहा है देवदाली Infantry School कहा है मउ Elementary School कहा है दोस्तों मउ और क्या Elementary Flying School कहा है बीदर Defense Services Stop College कहा है वेली गटन National Defense College कहा है नई दिल्ली Air Force Academy कहा है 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 हैदराबाद Air Force Academy कहा है दोस्तों है जलसंदी किस को जोड़ती है और भोगलिक इस्तिती कहा है देखे टोकरा जलसंदी दोस्तों पूर्वी चीन सागर एवं परसंत महा सागर को जोड़ती है यह जपान में है युकाटन जलसंदी मेक्सिको की खाड़ी और केविरियन सागर को जोड़ती है दोस्तों केविरियन सागर को यह मेक्सिको की वाम है युकाटन जलसंदी यह मेक्सिको की खाड़ी और केविरियन सागर को जोड़ती है मेक्सिको की वाम है तसमान सागर एवं जावा सागर फोबेक्स को जोड़ती है न्यूजलेंड में है जपान सागर एवं परसंत मा सागर सुगारू को जोड़ती है जपान में है नेक्स्ट है काला सागर एवं मार्मारा सागर बास फोड़ती है तुर्की में है जावा सागर एवं सेलिबीज सागर माकासार को जोड़ती है इंडोनेसिया में है जावा सागर एवं सेलिबीज सागर माकासार को जोड़ती है इंडोनेसिया में है जापान सागर एवं पूर्वी चिन सागर ये सुसीमा जो है दोस्तों जापान सागर एवं पूर्वी चिन सागर को जोड़ती है जपान में है बाब अलमंदव अल लाल सागर को अरब साग यमन जवूती में है आब हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों रेलबे एंटी पेसी चार फरबड़ी दोजाड़े किसको सकेंड सिप्रम जो कोशन पूची गए थी वो देखे जी सेट 6A को कब और कहां से पर्चेपित किया गया था तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा द या रेखा जो समुदी जल सता के नीचे समर गहराई वाले सभी बिंदों को जोड़ती है उसे क्या कहा जाता है उसे दोस्तों या आईसो बात कहा जाता आईसो बात डैस मन सहारी पोधा नहीं है तो टाइगर लेली दोस्तों मन सहारी पोधा नहीं है कौक इसक्रूख है सें पूर्जा एक रूप है नेक्स्ट कम्प्यूटिंग के संदर में एक स्पाइडर क्या है एक स्पाइडर क्या है एक प्रोग्राम जो वेब साइटों का क्या है के टेलोग त्यार करता है एक प्रोग्राम जो वेब साइट का के टेलोग त्यार करता है बहांस में फूल आना बह फल के अंदर बीज मोजूद होते हैं फल के अंदर बीज मोजूद होते हैं दोस्तों आविर्त बीजी में आविर्त बीजी में हेंडी बेक्रल ने निमलखित में से किस की खोच की थी हेंडी बेक्रल ने तो याद के रेडियो धर्मिता की खोच की थी हेंडी बेक्रल ने पस् निम्लखित में से किस keyboard shortcut का उपयोग करेंगे, किसका उपयोग करेंगे, alt plus shift plus tape का, alt plus shift plus tape का परयोग करेंगे, निम्लखित में से कौन सरकारी विधे को परस्तावित कर सकता है, परस्तावित कर सकता है, दोस्तों तो याद रखेगा, संसत के किसी भी सदन में मंत्री, संसत के किस इसी भी सदने मंत्री कर सकता है देवी आहल या भाई होलकर हावाई अड़ा कहां इस्तित है यह कहां इस्तित है दोस्तों ती याद रखिएगा बारे का सी नमबर यह इंदोर में इस्तित है इंदोर में 1784 इस्वी में येरोपियनों दोरा भारत में पुरा तत्व समंधी काड़ी सुरू करने के साथ साथ एस्याटिक सोसाइटी और बंगाल का गठन किया गया था इसकी संस्थापक कोन था तो यह दखें विलियम्स जॉन्स दोस्तों विलियम्स जॉन्स डैस भारत का सबसे पुर दोस्तों तो याद रखेगा अरविंद केजरिवाल ये रमन मेकसे से पुरुसकार्ट सम्मानित होने वाले में से एक है अरविंद केजरिवाल याद रखेगा नेक्स्ट दोस्तों कौन सा राष्ट राजमार दिली और मुंबई को जोड़ता है दिली और मुंबई को जोड़ता है तो यह हो जाएगा यह हो जाएगा दोस्तों मंडी ट्रेड भारत के राष्पती बनने से पहले इन में से किसे भारत रतन पुरुषकर से सम्मनित किया गया था तो यह होगा ऐस राधा किसन हिमाले में धोला धर परवतमाला डैस का एक भाग है किसका एक दोस्तों यह भाग है तो याद रखेगा निम्न हिमाले का यह एक भाग है निम्न हिमाले का निक्स जनरल माइकल ओडायर को किस सुतंता सेनानी ने गोली मारी थी, उधम सिंग्न दोस्तों गोली मारी थी, पर्धनमंती संसत आधर से ग्रामी वजना कब शुरू की गई थी, 11 अक्टवर 2014 को शुरू की गई थी, सिक्किम के लोगों को उनके अदभूत मुखोटा के इस रूप को क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है दोस्तों चाम कहा जाता है, चाम, निमलकित में से किस राज की सीमा सबसे अधिक राजियों केंसासी पर्देशों से जुरी हुई है, तो ये हो जाएगा दोस्तों, ओतर पर्देश, याद रखेगा ओतर पर्देश, सार् क्रिप्स मिशन को भारत वेजर था विस्टन चठचिल ने दोस्तोर। भारत वेजर था क्रिप्स मिशन को। जुराई 2017 में भारत की पहली सवरूर जसां चलित ट्रेन को डेस्क रेलवे इस्टेशन से शुरू किया गया था तो ये हुगा दोस्तों दिल्ली रेलवे इस्टेशन से शुरू किया गया था नेक्स्ट हंगूल कस्मीरी बारा सिंगा हंगूल कस्मीरी बारा सिंगा ठीके बारा सिंगा किस वणने जीव अभ्यारन या र दाची गम राष्टी उद्यान में नेक्ष निमलकीत मैं से कौन सा भारति एसमारक यूनिस्को बाल गंगधर बाल गंगधर तिलक Y triggered संग की प्रेरख सक्ती और कारिकारी निकाय क्या है तो यूरोपिय आयोग है दोस्तों नेक्स्ट माइकल जेक्सन के 1991 के हीट गाने ब्लैक और वाइट के म्यूजिक वीडियो में प्रस्तुत एक मात भारते सास्ति निर्ति रूप कौन सा था कौन सा था तो याद रखेगा ODC था दोस्तों ODC भारते संसत के पहले स्पिकर कौन थे भारते संसत के पहले स्पिकर जीवी मालंकर गणे स्वासुदे मालंकर थे इनमें से किसे भारत में सिविल सेवाओं के जनकी रूप में जाना जाता है किसे जाना जाता है चाल्स कानवाल इसको जाना जाता है, चार्स करनवाल इसको दोस्तों जाना जाता है, नेक्स्ट, ब्रिक्स में सामिल होने वाला अंतिम देश कौन सत था, ब्रिक्स में सामिल होने वाला अंतिम देश दोस्तों याद के दच्छिन अफिरका था, और ये दोस्तों इसका आंसर है, इस से प्राकृतिक गैस परमानु उर्जा, सेल गैस ये और नवीकर्निय उर्जा संसादन है। नवीकर्निय उर्जा का स्रूत है दोस्तों। और इंटर रवर्थमान सेल से एक सेल नीचे जाना। इंटर दोस्त वर्तमान सेल से एक सेल नीचे जाना, कंट्रोल प्लस टेव एक वर्क बुक से दूसे वर्क बुक में जाना, कंट्रोल प्लस टेव एक वर्क बुक से दूसे वर्क बुक में जाना, कंट्रोल प्लस इंड वर्क सीट के अंतिम सेल में जाना, अल्ट प्लस इंटर उसी सेल से एक सेल नीचे जाना उसी सेल से एक सेल नीचे जाना अल्ट प्लस इंटर नेक्स्ट हंगूल कस्मीरी बारा सिंगा दाची गाम वणने जीव अभ्यारन राष्टी उध्यान में ये पाया जाते हैं अब देखे दोस्ट अभ्यारन और परसिदी का कारण देखे दाची ग्राम में हंगूल म्रीग काला भालू सेराव तेंद्वा मरमोटा आधी पाया जाता है दाची ग्राम में याद रखेगा कन्हा में चितल गोड काला मिर्ग बारा सिंगा अजगर आधी पाया जाता है कन्हा में काबुल नम्जाओं में हिडन, संगाय, जंगली बिली आदी पाया जाता है। सांथ घाटी अभ्यारन में डॉलफिन, मगर और डूगों, घरियाल, जलगो और हक्स बिल आदी पाया जाता है। और क्या दोस्तों केला मेरू पक्षी अभ्यारन में पेलिकन एवं समुदुरी पक्षी के लिए ये परसिद है केला मेरू पक्षी अभ्यारन नेक्स्ट पाखल, पाखल में बाग, तेंदुवा, चीतल और निलगाय पाया जाता है पाखल में दोस्तों पेडियार में सांभर, चीतल, हाथी, जंगली भैसा, कुत्ता तेंद्वा आधी पाया जाता है पेडियार में, याद रखेगा, निक्ष खुजराओं, भारती एसमारक युनिस्को की विश्दरोर अस्तलों की सूची में ये सामिल है, अब देखिए दोसे कोन कब कब सामिल वो देखिए, आगरा किला ताज महल अजनता की गुपाएं, एलोरा की गुपाएं, एलोरा की गुपाएं में, और ऐसमील हुआ था युनिस्को में, भीम बेटका की गुफाएं 2003 में, अहमदाबाद दोस्तों 2017 में, जैपूर सीटी 2009 में, काजिरंगा राष्ट उद्यान 1985 में, काजिरंगा राष्ट उद्यान सामिल हुआ था युनिस्को में 1985 में, और युनिस्को में बत्ति संस्कितिक अस्तल, साध प्राकिर्तिक अस्तल और म मिश्रित एक मिश्रित अस्तल समलित है दोस्तों, इंपोर्टेंट है, इसे आपको अच्छी तरह से याद रखें, जैपूर सीटी 2009 में सामिल हुआ था, और यहीं पर दोस्तों ये 60 सेट को हम लोग कम्प्लीट किये, यह वीडियो दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा, आस करतें आप जरूर कीजिएगा दोस्तों, चलिए दोस्तों दूस्तों दूस्तों मेंसा याद रखेंगा दोस्तों, महिनत का फल जो भी होता है दोस्तों बहुत ही अच्छा होता है, इसलिए आप लोग अधिक साधिक दोस्तों महिनत किजिए, फल भी अधिक साधिक और अच झाल झाल